Welcome to our session, मेरा नाम अंकित तिवारी और हमने जो सीसाइट की सीरीज इस्टार्ट की है for 2024 उसमें आज हम लोग एक important section cover करेंगे which is known as number system हर साल 15-20 question number system topic से पूछे जाते हैं out of 80 questions में से और अगर आप इस lecture को end to end देखते हैं तो अगर 20 questions आ रहा है करते हैं सेशन स्टार्ट करने से पहले important information अगर मैं सीसाइट को two months में cover करना चाहता हूं that is by April end तो you can join our सीसाइट batch जिसका admission स्टार्ट हुआ है 8th of March से दस लास्ट 10 years का पीवाई क्यू discussion 1500 plus questions in form of practice sheet 10 mock test basic to advanced level preparation जो formula based questions होते हैं उसको change करके जो logic और concept based questions है वो सारी की सारी चीज़ों को cover की जाएंगी the price for the course is 3999 and the code for maximum discount is 80 life usually session start करते हैं hello friends welcome to our session बता दो audio visual clear है then we will start yes Nikhil Shafia अधित्य नितिक्का इस बहुत सारे students है काफी दिनों बाद मिल रहे हैं हम लोग येस नो लास्ट टाइम कब मिले थे एट्थ फेब को थीच है फ्राइडे को इस किस्टार्ट करें फिर session देखो आज हम लोग पढ़ेंगे नंबर सिस्टम यार प्रश्सट्रि इस टॉपिक धी धुर टॉपिक यर गोई टॉपिक नंबर सिस्ट्ट सिस्टम सर्ण नवंबर बैच इंड़ अब कौन से बाश्यों समीर कि नॉंबर बैच में ने पढ़ाया टॉपिक नंबर सिस्टम एक बार कंफर्म करना तो शायद आपके बैच में इन्होंने शेडियूलिंग में कुछ प्रॉब्लम किया है कि अगर अगर हो चुका है अगर नंबर सिस्टम पूरा का पूरा मैट्स अगर कवर हो गया है तो आपके बैच में सिर्फ और सिर्फ रीजनिंग के कुछ सेक्शन्स बचे होंगे रीजनिंग के ही कुछ टॉपिक स्पेंडिंग होंगे मैं बाकी बैचे से नहीं बोल रहा हूं मैं सिर्फ और सिर्फ बात कर रहा हूं समीर से तो जो भी आपके टॉपिक स्पेंडिंग होंगे वह वीकेंड्स में होगा विकॉज आम स्टार्टिंग इस टॉपिक नंबर सिस्टम तो अभी वीग्डे में मंदे से लेकर फ्राइड तक के वी आर गोइंग टॉपिक नंबर सिस्टम अनली तो मैं एक बार चेक कर वा लूँँगा जो आपके बैचेस में टॉपिक हो चुका होगा वो फिर हट जाएगा ठीक तो चलिए यह डिस्कुशन एंड हो गया अब स्टार्ट करें नंबर सिस्टम इक शाल भी स्ट ड्विस्ट लूपिक तो पिक श्रों स्टीं अधा यह टॉपिक से चुपर सिर्फ सिर्फ वा अप सिर्फ पंदरा से बीस कोशिन अप एक्सपक्र सकते हैं तो वें टेज वाइस इस वेस्ट वाइस अब देखो नंबर सिस्टम में आपको पढ़ना क्या क्या है अगर नंबर सिस्टम के अंदर मैं टॉपिक्स की लिस्टिंग करूँ तो यू नीट तो कवर दे टॉपिक्स सच आज बेसिक्स ऑफ डिफरेंट टाइप ऑफ नंबर्स कुछन कभी नहीं आएंगे बट आपको एक्जाम में अपको जो इन्फोर्मेशन देता है वह इन यंकानसेप्स के था से स्थितरों देने तो बेसिक्स ऑफ डिफरेंट टाइप सौफट अफ नंबर्स सिस्टम इन फैक्ट अगर मैं बात करूं तो नंबर सिस्टम बहुत सारे डिफरेंट डिफरेंट टाइपस के होते हैं ठीक बहुत सारे डिफरेंट डिफरेंट टाइपस के होते हैं हमारा फोकस कहां पर रहेगा हमारा फोकस रहेगा सिर्फ और सिर्फ इसमें डेसिमल नंबर सिस्टम्स यह हमारे स्लेबस में है रिक डेसिमल नंबर सिस्टम तो पहले पढ़िण है different types of numbers के बारे में different types of numbers system के बारे में basic idea लेंगे main focus होगा decimal number system पे इसके अलावा और क्या-क्या topics पूछे जाते हैं जो हम cover करेंगे The third topic is number of factors वाले question, number of factors, sum of factors, कुछ-कुछ condition देगा कि find the factors which are perfect square, find the factors which are not perfect square, एक बड़े से number का, तो वहाँ पर आ जाता है ये topic, इस पे दो question इस साल पूछे गए थे, 2023 में, number of factors, अगर चौथा topic मैं देखूं तो, number of zeros, एक बड़ा से expression देगा, पूछेगा कि कितने zeros exist करेंगे end में, ठीक हमेशा end में कितने zeros आएंगे, मैं वही find कर सकता हूँ, अगर middle में कोई zero आ रहा है, तो वह find करने का कोई process नहीं होता, इसलिए जब भी number of zeros पूछेगा, वो end में कितने zeros आ रहे हैं, उसकी बात करता है, और क्या है इसमें पढ़ने के लिए, इसमें पढ़ने के लिए आप देखते है, remainder theorem problems, remainder theorem problems, एक बड़े से expression को divide करेगा किसी prime number से, और पूछेगा कि remainder कितना आ रहा है, इसी का extension हो जाता है, unit digit problems, प्रॉब्लम बेज़्ट अन unit digits, तो यह तो मेरे 6 main topics हुए, जिसको मुझे number system में cover करना है, इसके अराबा बहुत सारे miscellaneous topics भी होते हैं, फर एक्जामपल, अगर मैं इसी में include कर दूँ, तो they are asking questions such as word problem, इसमें solve करने के लिए कोई formula नहीं होता, आपको equation form करना पढ़ेगा, question के accordingly, और फिर आप उसको solve करेंगे, तो these are the major 6-7 topics which we are going to cover in 5-6 sessions, इसको बहुत detail में पढ़ेंगे, क्योंकि questions आ रहे है, maths में दो topic हैं, जो हम बहुत detail में पढ़ते हैं, first is number system, second is permutation combination, इसका मतलब ये निए कि बाकी topics कम पढ़ेंगे, बढ़ा, ये पढ़ते वक्त focus ज़्यादा होगा, clear है यहां तक के, shall I start, अपने doubts को hold करके रखियेगा, जब मैं doubt पूछने बोलूँगा, तब पूछना, otherwise हम type करते वक्त मैं हमेशा कहता हूँ, कि focus समझने पर कम रहता है, और ये topic जो है, वो important है, चलिए फिर, सबसे पहले मैं बात करता हूँ, सबसे पहले number system के बारे मैं बात करेंगे, क्या number system के different types बता सकते हो, कुछ idea है, कि कितने type के number system होते हैं, do we have any idea, कि सरक कितने-कितने types के number system होंगे, number system की बात कर रहा हूँ, देखो, एक type होता है, there are multiple types, first one is decimal number system, एक और type होता है, binary number system, एक और type होता है, octal number system, अलग-अलग number systems होते हैं, एक और type होता है, hexadecimal number system, there are multiple number systems, hexadecimal number system, तो हमारे स्लेबस में कौन सा portion है, हमारे स्लेबस में सिर्फ ये portion है, decimal number system, by default हमें सिर्फ और सिर्फ ये पढ़ना है, अब decimal number system क्या बता रहा है, number system मुझे बता रहा है, कि मेरे पास, कितने different symbols available होंगे, किसी number को express करने के लिए, number system क्या बता रहा है, कितने different symbols होंगे, एक बात बताओ, decimal number system में मेरे पास, कितने symbols होते हैं, any idea, अगर मुझे decimal number बनाना है, तो मैं 0 का इस्तमाल कर सकता हूँ, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, यहां तक कि यूज़ कर सकता हूँ, क्योंकि अगर 10 लिखना होगा, तो एक बार 1, एक बार 0, यूज़ कर लूँगा, अगर 28 लिखना होगा, तो एक बार 2, एक बार 8, यूज़ कर लूँगा, तो decimal number system में, these are the different types of symbols available, हम इसे number की तरह पढ़ते हैं, यहां पर कितने symbols होते हैं, 0 और 1, जो आपका computer में use होता है, digital communication में, आपके पास सिर्फ दो ही symbol होते हैं, 0 and 1, और आप कुछ use नहीं करते, आप इन्ही को use करके, A, B, C, D, E, F, 100, 200, 1000, यह सारी values बना लेते हैं, यह सारी values आप बनाते हो, इन्ही numbers को use करके, तो दो ही symbol हैं किसमें binary number system में, अगर octal की बात करोगे, तो यहां पर 8 symbols होते हैं, 0 से लेकर 7 तक के, यहां पर 9 नहीं होता, 9 और 10 नहीं होता, 0 से लेकर 7 तक, count करोगे तो 8 symbols आते हैं, octal number system में, और अगर hexadecimal की बात करोगे, तो यहां पर होते हैं 16 symbols, 16 symbols मतलब, 0 से लेकर 9 तक के, कान कौन से symbols लोगे, 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, और 9 के बाद क्या आता है, 9 के बाद आ जाता है, A, B, C, D, E, F, यहां तक के, तो इसमें हो जाते हैं आपके 16 symbols, but these are not of our use, पूरा का पूरा focus कहाँ पर है, सिर्फ और सिर्फ इसमे, पूरा का पूरा focus कहाँ पर है, सिर्फ और सिर्फ इसमे, वो सब microprocessor वगेरा में यूज करते हैं, coding में, हमारा aim सिर्फ और सिर्फ यहां पर, decimal number system, अचा एक और चीज, जो नए student है उनके लिए, कि पूरा focus समझने के लिए रखो, यह PPT जो है, class खतम होने के बाद upload हो जाएगी, question solve कर रही है, real time में, बट जब मैं कोई theory चीज पढ़ा रहा हूँ, तो इसमें पूरा focus समझने पर रखना, ठीक, इसमें जो है, question solving पूछेगा, तो अब मैं बात करता हूँ, किसकी decimal number system की, decimal number system, अब देखो, किसी भी number system में, जितने आपके पास different symbols होते हैं, किसी भी number system में, number of different symbols, इसको क्या कहते हैं, इसको कहते हैं, base of that number system, इसको कहते हैं, base of that number system, decimal number system में, कितने symbols अविलेबल थे, बताईए, decimal number system में, में मेरे पास, कितने symbols अविलेबल थे, 10 अविलेबल थे, तो यहाँ पर base कितना आता है इसका decimal number system का base होता है 10 binary number system का base होता है 2 octal number system का base होता है 8 और इनका होता है 16 जब आप count करते हैं तो जितने different symbols available हैं वही कहलाता है base वही कहलाता है base Is this point clear? decimal number system में base क्या होगा 10 अब इस base का significance क्या है यह दीरे-दीरे सीखेंगे चलो एक decimal number लेता हूँ मैं 1379 इस 1379 को क्या मैं ऐसे लिख सकता हूँ 1000 प्लस 300 प्लस 70 प्लस 9 इसको ध्यान से समझना होगा इसको 1379 को ऐसे लिख सकते है 1000 प्लस 300 प्लस 70 प्लस 9 क्योंकि कोई formula based question नहीं पूछ रहा है UPST logic पे question पूछ रहा है जब तक नहीं सीखेंगे concept हम परिशान होते रहेंगे सवालों में इस देखो इस 1000 को लिख सकता हूं वन इंटू थाउजेंट प्लस 3 इंटू हंड्रेड प्लस 7 इंटू 10 प्लस 9 इंटू 1 करोगे तो आपको यह नंबर फिर से मिल जाएगा आपको यह नंबर फिर से मिल जाएगा अब देखना हर एक नंबर के साथ multiply क्या हुआ है 9 के साथ मैंने क्या multiply किया है जब मैं इसको expand कर रहा हूं तो 9 के साथ क्या multiply हुआ है 1 multiply हुआ है तो 9 को कहते है unit digit 9 is known as unit digit जब भी unit digit की बात होगी सबसे last dollar digit लेंगे 7 के साथ क्या multiply हुआ है what is multiplied with 7 sir multiply हुआ है 10 तो यह हो जाएगा आपका 10th digit यह हो जाएगा 10th digit 3 के साथ क्या multiply हुआ है 100 तो 3 कहलाएगा 100th digit और 1 के साथ क्या multiply हुआ है जो सबसे यहां पर left side में है इसके साथ multiply हुआ है thousand तो यह क्या लाता है 1000th digit क्या यह point clear है सबको किस तरीके से में unit digit 10th digit आपका hundred digit and thousand digit बोल रहा हूं क्या आप expand कर दोगे कोई भी number दूँगा आपको तो क्या सक्वाइब कर सकते हो four times one को क्या four times one को आप decimal numbers में decimal number system में expand कर सकते क्या आप इसको expand कर सकते यस वन इन्टू thousand प्लस वन इन्टू hundred प्लस वन इन्टू 10 प्लस वन वही आ जाएगा add होके add होके वही value आ जाएगी good तो यह अगर आप समझ गए हो अगर आप यह चीज समझ गए हो तो UPSC जो questions देता है उसमें information कई बर ऐसे लिखे होती है एक आपको नंबर दे देगा seven three nine a इसको क्या मैं decimal में expand कर सकता हूं seven three nine a क्या इसको decimal numbers में expand कर सकते हैं बताओ तो क्या बनेगा बताइए कर सकते नहीं हमको करना पड़ेगा question बनाने के लिए हमारे पास option नहीं है we need to solve क्यासे solve करेंगे देखो seven thousand plus three hundred plus 90 plus a क्योंकि a कहां पर present यह प्रेजेंट था unit digit में तो यह पूरा वैल्यू कितना बन जाएगा it is seven three nine plus a ऐसे लिख सकता हूं मैं seven three nine a को seven three nine zero plus a can I write like this क्योंकि a था unit digit इसे लिए इसको one से multiply किया इसे लिए मैंने उसको one से multiply किया because a is unit digit a is unit digit इसलिए one से multiply हो गया अगर expression ऐसा होता तो seven eight three nine तब इसका expansion कैसा आता है तब इसका expansion कैसा होता है तब इसका expansion कैसा होता पर को final value बताओ क्या बनेगा क्या बनेगा आपको पता है कि यह unit digit है तो nine multiply होगा one से three जो है tenth digit है तो multiply होगा 30 से plus a जो है hundredth digit है तो multiply होगा seven thousandth digit है तो multiply होगा seven thousand से तो final value क्या आएगी अगर मैं सारे numbers को add करू तो यह बन जाएगा seven zero three nine plus hundred a clear है seven zero three nine plus hundred a तो यह expansion आपको सीखना पड़ेगा तीन से चार सवाल इस logic पर आ रहे हैं हर साल हर साल तीन से चार सवाल आ रहे हैं आपको सिर्फ पॉजिशन देखकर multiply करना है और तो बन जाएगा एक दो कुशन और देकर देखता हूं जो इस बार पूछा गया था इसका पूछा गया तो शार ऐसा लिखा था seven three double d इसका expansion कितना आएगा बताओ तो seven three double d seven three double d यह पूछा गया था इस बार किया मैं ऐसे लिख सकता हूं seven thousand plus three hundred plus 10 d plus d इस तरीके से लिख सकते डी जो था वह यूनिट डिजिट में था फिर यहां पर आ गया था यह वाला d 10 से multiply हुआ यह multiply हुआ हुआ हंड्रेट से यह multiply हुआ थाउजेंड से जब जोडूंगा तो क्या हो जाएगा seven thousand three hundred plus यह 10 d और one d मिलाकर कितना हो जाएगा 11 d हो जाएगा यह 10 d और one d मिलाकर 11 d नहीं हो जाएगा तो कि इसका कोईफिशेंट क्या था कुछ नहीं था तो one into d मान लूंगा इसको मैं yes or no yes or no yes or no yes अच्छा इसको कैसे लिखेंगे a double 1a क्या इसको expand किया जा सकता है आपको भी लग रहा होगा कि a b c d क्या है बट रुक जाओ we will come to that question a double 1a इसका expansion कैसे होगा इसका expansion कैसे होगा देखो पहला thousandth place पे है तो यह बन जाएगा thousand a यह hundredth place है तो बन जाएगा hundred यह tenth place है तो बन जाएगा 10 और यह unit place है तो बन जाएगा यह value आ जाएगी पूरी addition कितना बनेगा यहां पर a वाले terms को add कर दो तो यह हो गया 1001 into a plus 110 this is the final answer ठीक ठीक है देखिए एक्स्ट्रा मत सोचिए कि end में answer क्या होगा real number है तो क्या होगा जो प्रोसेस बता रहा हूं वो सीखते जाओ एक बार में हम पैरलल नहीं सीख सकते चीजों को मैं सीरियली ही expand करूंगा पहले एक concept सीखेंगे फिर दूसरा concept सीखेंगे फिर उसके दो-तीन concept मिला के जो यूपिएस्टी कोश्यन बना रहा है उसको solve करेंगे बट हर एक step important है हर एक step जो है वह important है यह 1000a है यह 1a है अगर यहां पर आपको problem आ रही है एडिशन में तो मैं इसको ऐसे लिख दे रहा हूं ना यह देखो 1000a प्लस ए यहां पर से मैं a को अगर common ले लूँ तो अंदर में क्या बचा 1000 प्लस वन तो कितना बन जाएगा 1001 इंटू ए जो मैंने आ पर लिखा है ठीक कि एस और नो कि यह और वैल्यू और इसे कराने की ज़रूत है कि आइडिया लग गया क्या फील लग गया चले किसका बताओ तो ए ए ए ए इसका expansion कैसे होगा इसका expansion कैसे होगा last कैसे expand करेंगे देखो 1000 इंटू ए प्लस 100 इंटू ए प्लस 10 इंटू ए प्लस ए यह फॉर्म बन गया अब यहां से आप चाहो तो ए को common ले लो तो क्या बन जाएगा ए अगर जैसे लिख सकता हूं ट्रिपल वन इंटू ए जो है कोई भी मेरा नंबर हो सकता है जीरो से लेकर नाइन के बीच में जो यहां पर मैं पूरा ABCD यूज कर रहा हूं न क्योंकि हम questions नहीं कर रहे हैं अभी एक concept को सीख रहे हैं तो जो ABCD आप जहां पर भी देख रहें दे आर नंबर से बिट्वीन जीरो टू नाइन ठीक देयार नंबर से बिट्वीन जीरो टू नाइन और कुछ नहीं है यह यह एक क्लियर है यह question अब एक बात बता इसको कैसे एक्सपैंड कर सकता हूं मैं XY XY इसका एक्सपैंशन बताये दो अलग-अलग तरीका सिखा चाहरू omniblyрь को कैसे एक्स पाइंड करोगे और वह और वह वैंड एके रही सबूआ कि संबढ़ी एक्सपैंड थमआ गिश्रेंड शैते था सइक्स प्लस 100Y प्लस 10X प्लस 1Y 10X प्लस 1Y तो ये कितना बन जाएगा आड़ करने पे 1010X प्लस 101Y ठीक ये ऐसा दिख जाएगा 1010X प्लस 101Y येस अच्छा देखो मैं आपको ये बोल रहा हूँ कि मैं इसको थोड़ा अलग तरीके से expand करूँगा मैं इसको अलग तरीके से expand करूँगा कि एक method तो आप सीख गए हो अब हम दूसरा method सीखते हैं XY XY को मैं ऐसे लिख सकता हूँ क्या क्या ऐसे लिखा जा सकता है इस नंबर को कुछ समझ के रेखना अगर 1212 है तो इसको मैं 1200 प्लस 12 लिख सकता हूँ यस और नो 1200 प्लस 12 यस अब देखो इस 1200 में अगर मैं 12 common ले लूँ तो यह बन जाएगा 100 प्लस 1 यह मल्टिप्लाई करने से यही नंबर आ रहा है यह मल्टिप्लाई करने से यही नंबर आ रहा है यस और नो यस तो वन टू वन टू एंड में क्या है 12 इंटू 101 12 इंटू 101 क्योंकि यह 100 प्लस 1 क्या हो गया तो 1212 का मतलब क्या है 12 इंटू 101 ट्वेल इंटू 101 इंटू 101 सिमिलरली एक्स वाई एक्स वाई को मैं कैसे लिख सकता हूँ एक्स वाई जीरो जीरो प्लस एक्स वाई अब यहां से अगर आप एक्स वाई को कॉमन ले लोगे मतलब दजाए तो यह क्या बन जाएगा एक्स वाई इंटू सर्य हंड्रेट प्लस 1 कि एक्स वाई लिए लसमें तो यह क्या आगिए एक्स वाई इंटू 1-0-1 कि एक्स वाई इंटू 1-0-1 कि ए एक的是 ने तरीक है यह हम मैं आपको मैंने एक नमबर ले लिया था यह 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 जैसा यह एकस वाई एकस वाई है जैसा बन टू बन टू है वैसा ही एकस वाई है कि यह नहीं समझ में आया क्या किये आ गया अच्छा तो एक कोश्चन सॉल्फ करके बताओ एक्जाम में आया था इसी साल एकस वाई जैड एकस वाई जैड इस डिविजबल वाई में एक्जाक्ट औप्शन याद नहीं है पटा में option की जरूर्द भी नहीं है इस डिविजबल वाई कुछ नंबर्स DIA हुए थे मैं आपको कोई divisibility rule नहीं पढ़ाया हूं अब तक ना पको कई divisibility रूल नहीं पढ़ाया हूं बट हम लोग इसको इसको राइंगे बताओ इसको xy-z xy-z कौन-कौन से नंबर से डिविजबल होगा क्या डाउट है सर सीच के जो ओल्ड वीडियोस है बिल्कुल देख सकते हैं किसका डाउट था अमल का येस बताओ कौन-कौन से नंबर से ये डिवाइड होगा 7 से होगा 11 से होगा 13 शार ऑप्शन यही था चेक करके बताना तो क्या ये 7 11 और 13 से डिविजिबल है गोड नित्या का एंसर आया है अपने इसको एक्सपैंड कर दिया देखो वही लॉजिक लगा फिरसे एक्स वाई जेड जीरो जीरो अग्स शाथ ऑई ज К्या ऐसे लिखा जा सकता इसको किया इसको ऐसे लिखा जा सकता है x y z x y c x y z triple zero plus x y z yes or no जल्दी xy z triple zero plus xy z आप add करोगे तो वहीं आ जाएगा अब आईड करेंगे तो आपको यहीं मिल जाएगा मुझे यहीं नंबर दिया है मैं इसी को थोड़ा change कर रहा हूं अब यहां से अगर मैं xy z को common ले लूं तो अंदर में क्या बचेगा 1000 प्लस वन अब यह देखिए कि XYZ को इस से मल्टिप्लाई करूंगा तो क्या मिलेगा XYZ ट्रिपल जीरो प्लस वन से मल्टिप्लाई करूंगा तो XYZ बन जायेगा यह 1000 प्लस वन कितना आ गया यह आ गया XYZ इंटू 1001 एक्स वाई जड इन्टु वन थाउजन वन एक्स वाई जड क्या है इट कैन भी एनी नंबर एनी सिंगल डिजिट नैच्छुरल नंबर अभी नाच्छुरल नंबर नहीं पढ़ा है वह से लिए वर्ड यूज नहीं कर रहा हूं कि यह डाउट मत पूछना की सर जिरो जिरो हो जाएगा तो क्या होगा इक नाच्छुरल नंबर की बात हो रही है तो यह जो अपका फैक्टर आ गया एक्स वाई जड की वैल्यू क्या होगी मैं नहीं जानता एक से लेकर नौ तक कुछ भी हो सकता है पर यह जो वन थाउजन वन है अब यह किस से डिवाइड होगा यह यह जो नंबर है अगर कोई नंबर इस फॉर्म में दिया हुआ हो फॉर एक्जामपल वन तू थ्री वन तू थ्री यह जो नंबर है आपका इस ओल्वेज डिविजिबल बाई इट इस ओल्वेज डिविजिबल बाई 7 11 एं 13 अपने क्यालकुलेटर से डिवाइड करके देख लो अपने क्यालकुलेटर से डिवाइड करके देख लो मोबाईल के कि 1 2 3 1 2 3 जो है हमेशा 7 11 और 13 से डिविजिबल होगा और सिर्फ इस फॉर्म में नहीं आप कोई भी 921 यह भी अवेशा 7 11 और 13 से डिविजिबल होगा अपने क्यालकुलेटर से करके देख लो क्योंकि हमने इसका प्रोसेस समझ लिया यह 1001 मुल्टिप्लाई हो जा रहा है चेंज करने पे 123 रैंडम एज्यूम किया तिया जस्ट पर शेक आफ एक्स्प्लेनेशन कुछ भी नंबर ले लो 567 567 यह भी 7 11 13 से डिविजिबल होगा यह भी डिविजिबल हो जाएगा 719719 अब कुछ भी ले लिजिए इस ओल्वेस डिविजिबल बाइ बस जीरो मत अज्यूम करना एक जीरो मत करना क्योंकि नाच्रल नंबर्स के लिए वैलेट था इसमें क्लियर है यह तक देखो पहला टॉपिक हमने कवर कर लिया हमने बहुत इंपोर्टन चीज कवर किया क्योंकि यह डारेक्ट कुश्चन नहीं आएगा एक डारेक्ट कुश्चन आयता है 2023 में यह वाला तैसे सी साट 2023 बट इंडारेक्ट ली हर कुश्चन का पार्ट रहता है नंबर सिस्टम के इंडारेक्ट्ली यह हर कुश्चन का पार्ट हो जाता है आपको इंफॉर्मेशन इस फॉर्म में देगा कभी भी आपको डारेक्ट 123 वाला नंबर नहीं देगा आपको नंबर देगा डेसिमल नंबर बट वह ABCD के टर्म्स में देगा तो आप पहले ही कन्फ्यूज हो जाओगे कि 1234 देखने के आदत है अब नंबर बोल दिया डी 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 आप कोश्चन वहीं पर स्किप कर दिये कि डी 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 क्या है ठीक तो चलिए यह तो हो गया थोड़ा सा और बेसिक्स कवर करते हैं डिफरेंट टाइपस ओफ नंबर डिफरेंट टाइपस ओफ नंबर्स इसको पार्ट्स पार्ट्स में पढ़ाऊंगा ठीक है तो मैं अगर दस बारा यह च्छे साथ बेसिक नंबर बताने के बाद नेक्स्ट टॉपिक में जा रहा हूं तो यह मत कमेंट करना कि सर यह यह टाइप के नंबर बचे हुए हैं दीरे-दीरे सब सीखेंगे दीरे-दीरे सारी चीज़े सीखेंगे बट यूप्यस्टी का कुश्चन अभी दो क्लास में नहीं बनेगा दो क्लास के बाद यूप्यस् नंबर बताओ तो कि कुलिशन आपका डाउट नहीं समझा मैं 12AB कैसे होगा ठीक वाट इस नाचिरल नंबर इस डे टूदे काउंटिंग वाला नंबर है यह जो हम नॉर्मल लाइफ में काउंटिंग के लिए यूज करते थे देखो नंबर्स का इवोल्यूशन भी ऐसे ही ह हुआ है नाचिरल नंबर्स क्या हो जाएंगे 12345 यहां से स्टार्ट होते हैं क्या नाचिरल नंबर कभी नेगेटिव हो सकता है नहीं ठीक क्या नाचिरल नंबर कभी जीरो हो सकता है क्या नाचिरल नंबर कभी जीरो हो सकता है नहीं क्या नाचिरल नंबर कभी डेसिमल में हो सकता है क्या नाचिरल नंबर कभी 6.53 हो सकता है नहीं ठीक गुड क्लियर है यहां तक क्ये यह हो गया पहला नाचिरल नंबर इस सारे डेफिनेशन्स यूज में आएंगे आगे चल रखाता है वर्ट इस होल नमबर एक और चीज़ बता देता हूं नाच्छल नमबर को रिप्रेजेंट करते हैं capital N से UPSC कोई भरुसानी UPSC कोई भरुसानी तो याद रखना शिंबल नाच्छल नमबर को रिप्रेजेंट करते हैं capital N से हुए एक कापिटल एंड से सब 653 वाइन और नाच नंबर किस ने कहा कि 653 नाच इंबर नहीं होगा यह डेसिमल देखिए वहाई है शीच्प पॉइंट फाइफ फ्री नहीं होगा मैंने यह बोला है 643 तो होगा नाच उना नमबर वार्डेज होल नंबर में जितने भी नाचुरल नंबर्स होते हैं, उनमें 0 को एक आड कर देते हैं, यहां पर हम 0 को आड कर देते हैं, सिर्फ और सिर्फ एक 0 का एडिशन हो रहा है, यहां पर भी same problem, negative कभी नहीं हो सकता, और decimal में 4.53 कभी नहीं हो सकता, whole number, ठीक, यह जो है, कभी भी negative में नहीं हो सकता और कभी भी decimals में नहीं हो सकता, यह problem होती है whole number में, whole number को कैसे represent करते हैं, anyone, whole number is represented by capital W, whole number is represented by capital W, तीसरा जो categorization है, वो होता है even number, यह रोखो, even number के पहले, integers, what are integers, what are integers, what are integers, what are integers, ठीक, negative भी included रहते हैं, जैसे कि 0, 1, 2, 3, 4, ऐसे चल रहा है, और यहाँ पर minus 1, minus 2, minus 3, इधर से आ रहा है, तो these are the examples of integers, यह होते हैं, integers के example, यहाँ पर positive natural numbers भी होंगे, 0 भी होगा, और उनका negative counterpart भी होता है, ठीक है, इनका negative counterpart भी होता है, क्या integer कभी भी minus 2.67 हो सकता है, क्या यह कभी भी minus 2.67 हो सकता है, नहीं, ठीक, यह नहीं हो सकता, तो integer को represent किया जाता है, capital I से, integer को represent किया जाता है, capital I से, किसी ने कुछ doubt पूछा था, उपर चला गया, 0 is not included natural number, भी 0 include नहीं कर रहे है, 10 एक different number है, clear, अब देखो integer हो गया, एक और बता रहेता हूँ आपको, इसी से मिलता जुलता, fourth one, real numbers, real numbers, real numbers, real numbers क्या क्या होते हैं, real numbers में सारे numbers आ जाते हैं, जैसे कि सारे के सारे integers आ जाएंगे, और सारे के सारे fraction वाले numbers आ जाते हैं, everyone is included in this list, जितने भी number reality में exist कर रहे हैं, वो सारे के सारे होते हैं real numbers, वो सारे के सारे numbers होते हैं real numbers, सब कुछ आजाएगा 0 आएगा 1 आएगा 2 आएगा माइनस 3 आएगा माइनस 7 आएगा माइनस 3.5 आएगा 6.72 आएगा all the numbers are included in this list all the numbers are included in this list तो यह हुआ real number की कहानी ठीक यहां तक के यह को यह exam में नहीं पूछने वाला आप से बट इक्जाम में question में जो information दी जाती है वो जान मुझके इन words को use करता है और अगर आपने थोड़ा सा भी गलती किया तो answer नहीं आएगा अच्छा इस real number पर बाद में बात होगी फिर से अभी नहीं होगी बट बाद में बात होगी यहां पर एक और basic number लिस्ट होता है रहता है आर से denote करते हैं capital R से capital R से इवन नंबर्स क्या-क्या होते है डिविजिबल बाइटू वो नंबर्स जो डिवाइड हो जाए तू से जैसे कि 2468 अब एक बात बताओ क्या 0 even number है यह बताने का मेरा रीजन यही था कि इस पर discussion करेंगे क्या 0 even number है क्या 0 even number है क्या minus 2 minus 4 क्या यह सब even number है क्या यह सब even number है yes they all are even numbers अगर यह कहीं पर mention करने के लिए बोल दे smallest positive even number क्या होगा स्मॉलेस्ट पॉजिटिव इवन नंबर स्मॉलेस्ट पॉजिटिव इवन नंबर टू होगा टू नॉट जीरो जीरो पॉजिटिव या नेगिटिव कुछ नहीं होता अगर पॉजिटिव नंबर की बात कर रहा है smallest पॉजिटिव इवन नंबर क्यांकि देखो यह प्लस जीरो लिखो या माइनस जीरो लिखो बात तो एक ही होगी तब कैसे बोल सकते हूं कि जीरो पॉजिटिव है या नेगिटिव है दीकेनोट से एनिधिंग अबाउट जीरो smallest positive इवन नंबर इस टू एक smallest positive इवन नंबर इस टू क्या और नंबर के बारे में लिखवाना है या हमको पता है और नमब्स के बारे में लिखवाना है या पता है पूंग शाथ तो जीरो इसने वन नमबर मैं कहां कुछ कह रहाओं तीक है थीज़े फाइव सेवेन नाइन यह सारे के सारे होते हैं और नमबर त सीसको यहां पर एंड करते हैं एक और टाइप होता है रैश्नल नमबर्स कि वाटार रैशनल नंबर्स पर जीरो और नमबर नहीं होता है पर रैशनल नंबर जो आपको पता है इस फॉर्म में हो पी बाई क्यू के फॉर्म में जो बच्पन वाली डेफिनेशन जो किताबों में पढ़ते हैं जिसमें से क्यू जो है वो कभी जीरो ना हो गयू जो है वो कभी भी जीरो ना हो पी बाय क्यू का फॉर्म हो रैशनल नंबर्स में और जो आपका क्यू है वह कभी जीरो ना हो ≈ icon six by four seven by nine eight क्या एट राशनल नंबर होगा क्या एट राशनल नंबर होगा क्या एट राशनल नंबर होगा येस क्यों क्यों कि अगर कुछ नहीं लिखा तो मैं नीचे में वन मान लेता हूं अगर कुछ नहीं लिखा है तो मैं इसको नीचे में वन मान लेता हूं ठीक और क्या बोल सकते हैं तो seven point five क्या ये राशनल नंबर होगा इस दिस राशनल नंबर seven point five येस क्यों क्योंकि seven point five को आप क्या लिख सकते हो 75 बाइटेन अगर इसको further simplify कर दें तो ये कितना हो जाएगा fifteen by two fifteen by two तो आप इसको राशनल नंबर के forms में express कर सकते हो क्या ये मैं लिख सकता हूं all integers आर राशनल नंबर ये statement सभी है गलत है अब आप कि ओल इंटीजर सारे राशनल नंबर सारे की सारे इंटीजर्स क्या होगा सब में डिवाइड बाइब बन वाला केस रहेगा इसे लिए वो राशनल नंबर कहलाता है अच्छा एक और चीज़ है two by zero क्या ये राशनल नंबर होगा या नहीं होगा इस दिस राशनल नंबर इस दिस राशनल नंबर two by zero नहीं दिस नॉट अरशनल नंबर डिनॉमिनेटर कभी भी जीरो नहीं हो सकता जो रैशनल और इर्रैशनल की डेफिनेशन आती है उसके बारे में अभी बात नहीं कर रहे हैं बिकॉस आगे चलके में कंसेट सीखेंगे टर्मिनेटिंग और नॉन टर्मिनेटिंग के बारे में एक टर्मिनेटिंग और नॉन टर्मिनेटिंग के बारे में then we are going to discuss about irrational rational and real numbers in detail अभी सिर्फ रफेरेंस दिया हूँ जब हम लोग उसके बारे में पढ़ेंगे तब आप discussion होगा कि रैशनल रियल इर्रैशनल इनके बीच में क्या एक इनके बारे में इनके बीच में क्या रिलेशन अवो टॉपिक अभी नहीं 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 हो रहा है तो यह जो बेसिक आईडिया था रैशनल नंबर का वो मैंने आपको दे दिया पीबाए क्यूड के फॉर्म में होता है बस डिनामिनेटर जीरो नहीं होना चाहिए अप ठीक पस डिनॉमिनेटर जीरो नहीं होना चीए अकांचा मैंने क्या बोला कि यह रैशनल नहीं होगा मैंने क्या बोला है कि यह रैशनल नहीं होगा अब यह रियल है कि नहीं है मैंने आपको बताया यह चीज अभी तो कि इसके बारे में डिसकेशन बाद में करेंगे इंटीजर में डेसिमल नहीं आता रैशनल में तो आ रहा है अरे भाई ठीक है अब क्या है चीज ठीक है तुम्हें बात को बिल्कुल सिर्यस्ली नहीं लेते अरुण अरुंधा कहने कि सब्सक्राइब फ्यू प्रीवेस एर कुश्चन इन क्लास आज मैं मैंने आप से कहा तो स्टार्टिंग में की प्रीवेस एर कुश्चन दो क्लास के बात करेंग तुम्हें लोग बताओ कि बेसिक पढ़ना है और डारेक्ट एडवांस लेवल पर स्टार्ट करो क्या बेसिक पढ़ना है एडवांस लेवल पर क्योंकि यह चीज़े नहीं समझोगे तो कुश्चन में फस जाओगे यूपीस्ट ट्राप यहीं पर सेट करता है पहली क्लास का पहला गंदा भी नहीं हुआ है एको यसने डाउट पूjisता को रैशनल नंबर के अंदर में एंटीजर्स भी आते हैं fractions भी आते हैं सब कुछ आते हैं तीक है rational number में integers भी आते fractions भी आते हैं सारी values आती है यह तो हो गया अब देखो rational numbers को ही fraction भी कहा जाता है rational number को fractions भी कहा जाता है 1 by 2 1 by 3 इस तरीके से तो देखो fraction को मैं कैसे लिख सकता हूं a by b के form में लिख सकता हूं can I write like this a by b किसी भी rational number या fraction को जो p by q लिखा था उसको a by b भी लिख सकते कोई problem नहीं है यह जो a होता है इसको कहते है numerator और जो b होता है इसको कहते है denominator ठीक this is numerator and this is denominator अब ध्यान से देखना numerator and denominator जिस भी नंबर में numerator less than denominator हो उस नंबर को कहा जाता है proper fraction या proper rational number कुछ भी हो सकता है तो अगर आपको exam में यह word यूज कर रहा है कि proper fraction proper fraction का मतलब क्या होगा numerator की value हमेशा denominator से छोटी होगी the value of numerator is always less than denominator जैसे की 1 by 2 2 by 3 7 by 9 इस तरीके की जो values है numerator is always less than denominator यह वह प्रॉपर अच्छा इंप्रॉपर का केस क्या होगा इंप्रॉपर fraction इंप्रॉपर fraction यह होता है जिसमें denominator जो है वो numerator से बड़ा हो या बराबर हो ठीक या तो बड़ा हो या तो बराबर हो तब मैं बोलूँगा इंप्रॉपर fraction जैसे की इस सेम चीज लिख दिए कैस सॉरी numerator denominator denominator से बड़ा हो या बराबर हो numerator denominator से बड़ा हो या बराबर हो फर एक्जामपल 7 by 2 9 by 8 6 बताये तो 6 किसमें आएगा इंटीजर जो इनटीजर है से छूकैस मैं अटो इंप्रॉपर फ्रैक्शन में आएगा और ऩाउं ऐसमें मैं 6 लिख रहा हैं तो उसका मतलब क्या है डिवाइड़ भाइट बाइवन सीक्स लिख रहे हो तो वो डिनॉमिनेटर से बढ़ा है तो जितने भी इंटीजर्स होते हैं जितने भी इंटीजर्स होते हैं देख कम अंडर दा क्याटिगरी ओफ इंप्रॉपर फ्रैक्शन जितने भी इंटीजर्स होते हैं देख कम अंडर दा क्याटिगरी ओफ इंप्रॉपर फ्रैक्शन ठीक ठीक है यहां तक कि अच्छा एक और बेसिक चीज की जरुद पड़ेगी कई बार questions में आता है एक होता है mixed fraction what is mixed fraction mixed fraction इस form में लिखा रहेगा A B by C A B by C तो mixed fraction का मतलब क्या हुआ suppose 7 1 by 8 इस form में लिख दिया 7 1 by 8 का मतलब क्या होगा 7 1 by 8 का मतलब यह होता है कि 7 into 8 plus 1 divided by 8 कितना आता है यह आपका 8 7s are 56 तो 57 by 8 यह form आती है mixed fraction में तो A B by C इसका मतलब क्या होगा A B by C का मतलब होगा A into C plus B divided by C देखो अगर question में आएगा तो मैं direct use करूंगा इसका question में आएगा तो मैं direct use करूंगा यह formula याद रखना पहले multiply फिर B के साथ add और then C से divide ठीक यहां तक तीन टाइप के fractions देख लिए proper, improper और mixed fraction अब देखो वापस से ना basics of numbers पे चलते हैं हम लोग discuss किये थे natural numbers को we have discussed about natural numbers अब natural numbers जो है they are of three types natural numbers are of three types कौन-कौन से तीन टाइप होते हैं second is prime number and third is composite number पहला क्या होता है type what is the first type natural numbers are divided into three categories prime number composite number unity exactly first type होता है unity unity means one अब इस पे कभी confusion मत करना one जो है वो ना तो prime number होता है ना composite होता है one is neither prime nor composite it is neither prime nor composite अब प्राइम नंबर क्या होगा prime number वो numbers होते हैं which are divisible by one and itself prime number वो numbers होते हैं जो सिर्फ और सिर्फ वन से डिवाइड होंगे और अपने आप से डिवाइड होंगे और किसी से डिवाइड नहीं होते वो और वो किसी से डिवाइड नहीं होते सिर्फ वन से होंगे और अपने आप से होंगे क्या मैं यह चीज़ लिख सकता हूं number of factors of prime number कितने होगा भई number of factors of prime number कितने आएंगे कितने factors आएंगे यह fix रहता है दो ही factors आएंगे दो ही ऐसे numbers होते हैं जो prime number को divide कर सके एक one और एक itself एक one and एक हो जाएगा itself ठीक अच्छा example अगर मैं लिखू प्राइम number का तो क्या क्या होगा 2,3,5,7,9,11,13,17,19,23 और क्या हो सकते है 29 इस तरीके से चलता जाता है इस तरीके से चलता जाता है यह वो numbers है जो सिर्फ और सिर्फ one से और अपने आप से divide हो ठीक अच्छा 9 नहीं sorry 9 लिख दियागा मैंने हटा दो हटा दो 9 नहीं आएगा 9 तो 3 से divide हो जाता है yes क्या prime numbers clear है 2,3,5,7,11,13 and what about composite numbers composite number कैसे define करोगे how you are going to define composite number the numbers which have at least three factors ठीक है at least word use किया है मैंने कम से कम तीन नंबरों से तो divide हो दो नहीं दो factor पर तो prime बन जाता है दो factor पर तो prime आ जाएगा तीन या तीन से जादा ठीक या तो more than two factors ऐसे आप लिखो ठीक या तो तीन आएगा या तीन से जादा for example four के कितने factors होते number of factors of four number of factors of four four किस किस से divide होता है one से होता है two से होता है और four से होता है है ना one से होता है two से होता है four से divide हो जाता है what about six six जो है one से होगा two से होगा three से होगा और six से भी तो divide होगा it is divisible by six also तो आपको यहां पर तीन factor यहां पर चार factor दो से जादा होने चाहिए दो से जादा मतलब minimum तीन या तो तीन हो जाए चार पांच छे फरक नहीं पड़ता बट इस आर कॉंपोजिट नंबर फ़र एक्जामपल eight फ़र एक्जामपल nine ten twelve यह सबके सब examples of composite number these all are examples of composite number ती यहां तक के prime number composite number जल्दी से बताओ अब देखो जो important चीज इसका मेरे एक्जाम में यूज आएगा क्या लिखाए मैंने बार रीड करो एक बार रीड करो एक बार रीड करो कि एनी कॉंपोजिट नंबर देखो वर्ड यहां पर कौन सा इंपोर्टेंट है वर्ड इंपोर्टेंट है पहला तो एनी एनी मतलब किसी भी कंपोजिट नंबर को मैं express कर सकता हूँ as a multiplication of prime numbers ठीक है मैं किसी भी composite नंबर को prime numbers के multiplication के form में लिख सकता हूँ और इसी को कहते हैं इस process को factorization अगर आप factorization सीख लिए तो एक्जाम में दो तीन कोश्चन इसी लॉजिक पर बनते हैं और अगर यह नहीं सीखे तो आपका दो तीन क्लास वेस्ट जाएगा क्योंकि यहीं से LCM निकलता है यहीं से HCF निकलता है यहीं से factors निकलते हैं अब वाला question देखे हो जो आजकल exam में आ रहा है कि in how many ways different solutions can be find इस टाइब की questions देखे हो exam में in how many ways different answers can be find या ऐसे लिखता हूँ in how many different ways answer can be find ऐसे वाले questions देखे हैं नहीं देखे हैं अगर question paper देखे होगे तो खासकर पिछले दो सालों से बहुत ज्यादा trend में आ रहा है यह किसी topic का नहीं होता यह वो permutation में भी बना सकते हैं वो normal percentage के question में वो logic को आप apply कर सकते हैं तो आपको उसके लिए factorization सीखना पड़ेगा जब तक आप factorization नहीं सीखोगे तब तक कि आप different तरीके से answer को नहीं find कर सकते हैं और factorization process क्या होता है किसी भी composite number को prime number के multiplication में express करना किसी भी composite number को prime number के multiplication में express करना चलो एक छुटा सा number लेकर देखते हैं दे नंबर is 24 इसको मैं कैसे factorize करूंगा ध्यान से देखना process 24 को मैं लिख सकता हूं 8 into 3 कि आप 12 into 2 से भी start कर सकते हो कोई फरक नहीं परता 8 into 3 लिख दिया अब यह थ्री प्राइम नंबर है कि नहीं है इस थ्री अ प्राइम नंबर इस थ्री अ प्राइम नंबर अच्छा क्या 8 प्राइम नंबर है तो इसको ऐसी रख दो यह प्राइम नंबर है तो इसको ऐसी रख को मैंने कैसे लिखा मैंने 24 को लिखा 2 cube into 3 this is the meaning of factorization 2 cube into 3 2 cube into 3 एक चीज याद रखना power में कोई भी नंबर आए फरक नहीं पड़ता even odd कुछ भी आ जाए बट यहाँ पर जो नंबर आते है multiplication में they should be prime number अगर मैं factorization लिख रहा हो तो यह प्राइम होने चाहिए टिक 2 cube into 3 power 1 लिखा है बट आपको प्राइम कौन सा डूढ़ना है यहाँ पर जो numbers है जो multiply हो रहे है जो multiply हो रहे है numbers उनको मैं कहता हूं प्राइम numbers एक बात बताओ 144 को कैसे लिखा जा सकता है factorization में मैं आपको आधा मिनिट दे रहा हूं करो उसको solve 144 को कैसे लिख सकते हैं प्राइम में हेलो फ्रेंड्स वेलकम टू आर सेशन मेरा नाम अंकित तिवारी और हमने जो सीसाइट की सीरीज स्टार्ट की है for 2024 उसमें आज हम लोग एक important section cover करेंगे which is known as number system वहर साल 15 से 20 question number system topic से पूछे जाते हैं out of 80 questions में से और अगर आप इस lecture को end to end देखते हैं तो अगर 20 questions आ रहा है तो 15 questions आप easily solve कर सकते हैं by using all the concepts which we are going to discuss in today's video तो चलिए session को start करते हैं session start करने से पहले एक important information अगर मैं CSAT को two months में cover करना चाहता हूँ that is by April end so you can join our CSAT batch जिसका admission start हुआ है 8th of March से 10 last 10 years का PYQ discussion 1500 plus questions in form of practice sheet 10 mock test basic to advanced level preparation जो formula based questions होते हैं उसको change करके जो logic और concept based questions है वो सारी की सारी चीज़ों को cover की जाएंगी the price for the course is 3999 and the code for maximum discount is 80 life कैसे लिखेंगे इसको factorize करके 144 को भाई factorize करते जाना पड़ेगा जब तक क्ये प्राइम नंबर नहीं मिलता जब तक क्ये प्राइम नंबर नहीं मिलता तब तक factorize करते रहना पड़ेगा 144 को क्या लिख सकता हूं simply 12 into 12 लिख देता हूं 144 को लिख देते है 12 into 12 बड़ प्राब्लम क्या है यह भी composite है और यह भी composite है यह भी composite है तो मैं इसको इस तरीके से नहीं शोड़ सकता इसको और ब्रिक करो 3 into 4 into 3 into 4 12 को क्या लिख सकते हैं 3 into 4 अब यहां पर देखो यह और यह तो प्राइम नंबर हैं तो इनको कर लो क्या बचा 4 into 4 into 3 square यह तो प्राइम नंबर आ गया यह तो प्राइम नंबर आ गया अब क्या बचा 2 square into 2 square कितने बार आ रहा है 2 power 4 into 3 square अब को multiplication पर focus करना है यह है factorization टीक टू पावर 4 into 3 square टू पावर 4 into 3 square अब किसी भी तरीके सॉल्फ करो एंड में factorization यही आएगा ठीक जल्दी क्लियर है यह चीज यह बहुत important step है यह जब तक maths पढ़ेंगे तब तक use में आएगा अगर आप यहां पर नहीं समझेंगे तो आप फस जाएंगे I'm telling you yes अच्छा एक और solve करो तो 140 इसको कैसे लिख सकते 140 को कैसे लिख सकते 140 को कैसे लिखेंगे यह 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 अब तब तक ब्रेक करोगे जब तक प्राइम नंबर नहीं आदे को प्राइम नंबर मिल गया तो उसको अलग कर दो और आउनका composite को ब्रेक करते जौँ और composite नंबर को करते जौँ आप 430 को कैसे लिखुंगा मेरे को पता है यह यह हो जाएगा 70 इंटू तू तो प्राइम नंबर नंबर सेवेंटी को कैसे लिख सकते пड़ेंटू 1997 как प्राइम नंबर है और 7 भी प्राइम नंबर है बचा क्या 10 10 को मुझे ब्रेक करना पड़ेगा 10 को कैसे ब्रेक करते है 10 बन जाएगा 2 into 5 तो जब इस सब को multiply करोगे तो 2 आया है 2 बार तो 2 square into 5 into 7 यह हो गया factorization this is the factorization of 140 this is the factorization of 140 ठीक येस्ट नो एक आखरी करा रहा हूं factorization फिर आगे चलेंगे एक लास्ट वन 720 इसका बताओ क्या आएगा एंसर 720 इससे लास्ट वन अखांचा लार्जिस्ट इवन नंबर जान के क्या करोगे पहले वर कुई यह बताओ परपस बताईए आपके सवाल का ठीक है मिथुन अंजनी भविन एंसर आया है ओल्मोस सही लग रहा है मिरको ठीक है शिवा कृष्णा अंजली टू का पावर सेवन तो नहीं आना ची चलो देखते हैं कैसे बनेगा 720 को मैं इतना जानता हूं कि यह हो जाएगा 72 इंटू 10 एंसर के साथ साथ यह भी देखो कि मैं कैसे ब्रेक कर रहा हूं नंबरों को 72 Շंटेन शिवेंटीटिव एंट उंता नाइन इंटी इंटी टेन यह हो गया सारे के सारे कमपोर्जेट नंबर ब्रेक कर दिजे नाइन क्या हो जाएगा ध्री स्कॉएर एट ना होता है टू क्यूब इंटू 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 फाइव तैंध डिया त्न किया बन कि यह एंसर आ गया एंड में यह सब्सक्राइब कि लार्जेस्ट इवन नंबर का यूज क्या है कि आविल गिफ यू दा एंसर और कोशन बट पुझे परपस समझ नहीं आ रहा ठीक है यहां तक कि फैक्टराइज कर लोगे कि किसी भी नंबर को किसी भी नंबर को फैक्तराइज कर लोगे हाँ रहना इस अब देखो फिर से स्टार्टिंग से चलता हम अनद चार कुश्यन किये हैं हमने फैक्टराइजेशन में चार question किये हैं पहला 24 144 और 140 और 720 अगर आप से पूछे 24 इसको मैंने factorize करके कैसे लिखाता इसको मैंने factorize करके कैसे लिखाता जल्दी बताओ ये था 2 cube into 3 power 1 yes or no 2 power cube into 3 power 1 अब को यह भी reason नहीं पूछेगा थोड़े देर के लिए सिर्फ process समझो अगर आपसे 2 cube तक जा रहा है तो यहां पर आपको factors मिलते हैं 4 अगर 3 power 1 तक जा रहा है तो एक बढ़ा के factors मिलते हैं 2 यह याद रखना जितनी भी power होती है क्यों होती है मैं 10 मिनट बात समझाओंगा बट जो भी power है यहाँ पर 3 तो आपको कितने factors मिलेंगे 4 यहाँ पर power 1 है तो कितना मिलेगा 2 तो number of factors of 24 कितना आएगा 4 to the 8 क्या चीज़ clear है number of factors कैसे निकालेंगे आप factorize करने के बाद जो भी prime number का power है उसको एक बढ़ा कर multiply कर देना उसको एक एक increase करके multiply करना ठीक 24 के अलावा हमने और एक number लिखा था 144 कैसे लिखेते 144 को 2 power 4 into 3 square 2 power 4 into 3 square बताओ तो यहाँ पर number of factors कितने आएगा यहाँ पर total number of factors कितने आएगे देखो 2 का power 4 है मतलब यह देगा 5 factor यह देगा आपको 5 factor 3 square है तो यह देगा 3 factor 5 3 is a 15 ठीक 5 3 is a 15 क्लियर यह चीज़ जो भी प्राइम नंबर का power होगा उसको एक increase करके multiply करना उसको आप एक increase करके multiply करना एक और question हमने solve किया था कौन सा 140 लिए थे ना 140 कितना बना था 2 square into 5 into 7 बताओ तो number of factors कितना आएगा कितना आएगा इसमें number of factors कितना आ जाएगा यहां पर number of factors यह कितना देगा यहां पर power 2 है तो तीन factor यहां पर one है तो मिलेगा दो factor 7 जो है वो देगा दो factor 3 टूजा 6 टूजा 12 इस आदा number of factors इस आदा नथिंग बट number of factors ठीक एक और question किये थे ना 720 किये थे कितना आए था उसका 2 power 4 3 square into 5 2 power 4 3 square into 5 बटाओ तो number of factors what are the number of factors here कि यह कितना देगा पांच यहां पर कितना आएगा तीन और यहां पर power कुछ नहीं है तो one मान लो दो 5 3 is a 15 2 is a 30 30 is the number of factors of 720 30 is the number of factors of 720 चलो इसका बता सकते हो number of factors find number of factors पहला number है 1728 और दूसरा number है 1780 इसके बता सकते है number of factors what are the number of factors here 1728 and 1780 take your time and solve this question 1780 के 12 factors आ रहे हैं और 1728 के 28 factors आ रहे हैं क्या यह एंसर आया सबका चलो करके solve कर देते अगर मुझे 1728 को पहले solve करना है what is 1728 अगर नहीं पता है तो आप जान लीजे है it is 12 into 12 into 12 मैं आपको एक list दे दूंगा 12 क्यूब होता है 1728 ठीक 1728 जो होता है वो होता है 12 का cube तो आपको पता है 12 कितना लिखते है 12 होता है 3 into 4 3 into 4 मतलब 2 square into 3 2 square into 3 2 square into 3 2 square into 3 ठीक है 12 कितना होता है 4 into 3 तो मैं 4 को भी ब्रेक करके लिख दे रहाँ 2 square into 3 2 square into 3 2 square into 3 इस तरीके से लिख दिया अब एक बात बताओ final कितना बन जाएगा जब इसको multiply करोगे तो यह बन जाएगा 2 power 6 into 3 cube यह हुआ factorization किसका 1728 का this is the factorization of 1728 yes or no यह यहां तक समझ में आया किसी को doubt तो नहीं है इसमें यहां तक समझ गए गरां समझ गए तो आपको पता है 2 power 6 तो कितना लूंगा 7 3 cube है तो कितना लूंगा 4 7 forza 28 हमेशा power को बढ़ा कर लिखना हमेशा power को बढ़ा कर एक value से increase कर दीजेगा कितना हो गया 7 forza 28 तो 28 factors are there for 1728 कि यह answer आया भी था आप लोगोंगा यह answer आया भी था 1728 अच्छा अगला question क्या था 1780 यही था ना क्यूब रूट कहां तक का पता मैं लिखवा दूंगा गुल्शन अभी सिर्फ इनर फोकस जो पढ़ा रहा हूं सिर्फ उस पर ध्यान दो क्या चीज़ कहां तक आनी चाहिए जब वह topic आएगा तो आपको सिखा दिया जाएगा बट यह बहुत इंपोर्टेंट कंसेप्ट है जो सीख रहे हैं हम लोग जितने भी different types answer can be found यह जो questions का चलन बड़ा है UPSC में पिछले दो सालों से जब तक आप factorize नहीं कर पाओगे जब तक आप actual factors नहीं find कर पाओगे आप वो question नहीं बना सकते कोई formula नहीं है उसके लिए कोई short trick नहीं है C set में success की कोई short trick ही नहीं है सिर्फ और सिर्फ एक ही trick है hard work तो देखो अब 1780 में को normal multiplication तो नहीं दिख रहा मैं को याद भी नहीं है यह कि किसका multiplication होगा तो मैं rough में divide करके देख लेता हूं 1780 को 10 से divide करेंगे तो कितना आएगा भी 178 आ जाएगा 178 को किस से divide करें इस फोर से डिवाइड हो रहा है नहीं हो रहा है तो टू से डिवाइड कर देते हैं तो कितना आएगा तू एड़ जा 16 और 89 यह बन गया मैंने इसको इसको डिवाइड करके देख लिया 1780 क्या है 10 इंटू 89 इंटू तू यह किसी को याद नहीं रहता यह सोचना कि इस डारेक्लिक दे रहे हैं नहीं वहीं एक्जाम में कोई भी नंबर दे देगा बड़ा सा नंबर भी देगा तो मैं इसको डिवाइड करके चेक कर लूँग ठीक यहां तक कि अब देखो टेन एक कंपोजिट नंबर है तो यह बन जाएगा फाइव इंटू टू इस टू को आज़ेट इस लिख लेते हैं अब यह बताओ 89 प्राइम है की नहीं है 89 प्राइम है की नहीं है 89 जो किसी से डिवाइड नहीं होगा तो यह एक प्राइम नंबर है तो फाइनल थेक्ट रिजेशन क्या हुआ तू स्क्वेर इंटू 89 इंटू 5 तो स्क्वेर इंटू 89 इंटू 5 तो यहां से कितने मिल जाएंगे 3, यहां से मिल जाएगा 1, sorry not 1, यहां से मिल जाएगा 2, यहां से भी मिल जाएगा 2 because इनकी power 1, 1 है, तो 3, 2s are 6, 2s are 12, 12 are the number of factors of this 1780, 1780 की कितने factors होंगे? 1080 के होंगे, 12 factors, clear? अब इना उसका कोई वो तरीका नहीं होता, आपको divide करके check करना पड़ेगा, 89 एक prime number होता है, normal, आपके single digit या double digit number उसे divide नहीं हो रहा है, है, hit and trial ही एक लोटा step होता है, तो यहां तक अगर आप सीख गए, यहां तक अगर आप सीख गए, तो अब चलो, एक और concept सीखते हैं, सबसे पहला number कौन सा लिया था मैं, number of factors के लिए, है, what is the first number for number of factors, पहले number क्या था, 24 था ना, तो इस 24 को मैंने कैसे लिखा था, टू क्यूब इंटू 3 पावर 1, ठीक, टू क्यूब इंटू 3 पावर 1, अब जो मैं लॉचिक सीख रहा हूँ, वो है, finding sum of the factors, कि जितने भी factors हैं, उनका sum कैसे find करेंगे, ठीक, उनका sum कैसे find करेंगे, देखो, जो 2 क्यूब आया है, इसको मैं किस तरीके से expand कर रहा हूँ, 2 क्यूब का मतलब ये हो रहा है कि 2 का पावर 0, 2 पावर 1, 2 स्क्वार और 2 क्यूब, ये सारे के सारे factors हैं इसके, ये जितने भी मैंने number लिखा है, ये 24 को divide करेगा, अब समझ में आया, कि अगर power 3 है, तो number of factors 4 क्यूब लेते हैं, क्योंकि इसको भी consider करो, 24 is always divisible by 2 power 0, 24 is always divisible by 2 power 0 कितना होता है, 1, इसे लिए हमेशा एक बढ़ा के लिखता हूँ, ये जो 3 power 1 है, इसको कैसे लिखेंगे, 3 power 0 plus 3 power 1, क्या ये expansion समझ में आया, आपको इस तरीके से इसको लिखना है, 2 power 0, 2 power 1, 2 square, 2 cube, और ये 3 power 0 से start हुआ, इसे लिए जो भी power होती है, उससे एक ज़्यादा factor लेते है, because factor जब हम calculate करते हैं, तो जीरो से लेते है, calculation, ये कितना आएगा, 1 plus 2 plus 4 plus 8 multiplied by 1 plus 3, कितना आ रहा है, 1 plus 2, 3, 3 plus 12, 15 into 4, क्या 60 आ रहा है, 60 is the sum of the factors, क्या कुछ गलत तो नहीं किया, मैंने, 1 plus 2, 3 plus 4, 7, 15, 15, 14, 16, 15, 15, 14, 16, 60 is the sum of the factors, 60 is sum of the factors, clear ये चीज, sum of the factors कैसे find करेंगे, जबारे कमेंट आने बंद हो गए, ठक गए क्या, हूं, जबारे ठक गए, जल्दी कोर्स अगर खतम करना है, एक्जाम आ रहा है, तो थोड़ा तो हमें effort लगाना पड़ेगा, हूं, आ गया, ठीक है, जिनको नहीं आया, घबरानी की बात नहीं है, अगला नंबर क्या लिए था, फैक्टराइजेशन में, फैक्टराइजेशन अगला वाला क्या लिए था, 144 था ना, अच्छा, 144 का फैक्टराइजेशन क्या आया था मेरा, 12 इंटू 12, 12 मतलब हो गया आपका, 2 पावर 4 इंटू 3 स्क्वार, यह यह आया था, 16 इंटू 9, 16 इंटू 9, 144 को ऐसे लिख दिया मैंने, अब देखो, आपको क्या करना है, आपको यह देखना है, कि 2 का पावर 4 एक्च्वल में कौन-कौन से फैक्टर्स दे रहा है, यह दे रहा है फैक्टर, 2 पावर 0, 2 पावर 1, 2 स्क्वार, 2 क्यूब, 2 पावर 4, यहां तक के, और यह जो 3 स्क्वार है, यह कितना दे रहा है, 3 पावर 0, 3 पावर 1, 3 स्क्वार, 3 square तक है तो 3 power 0 से लेकर 3 square तक लिख दीजे मैंने इस तरीके से लिख दिया यह लिखने का तरीका है यह लिखने का तरीका है अब 2 power 0 कितना होता है 1 2 power 1 कितना होता है 2 2 square कितना होता है 4 2 cube कितना होता है 8 2 power 4 कितना होता है 16 यहां पर three power zero one three power one three three square nine बता दो multiply करके कितना रहा है one plus two three यह पहले है और यह आड कर ले तो 24 28 30 31 into कितना रहा है आपर 13 what is the value we are getting 31 into 13 यह अलागा एंसर क्यों आ रहा है 31 into 13 करना 310 जाएगा और यहां पर आजाएगा 93 310 93 jorda 403 आएगा answer what is 403 it is some of the factors it is some of the factors ठीक अब आया process समझ में जिन लोगो first time में नहीं आया था जिनको भी first time में नहीं आया था 19 कैसे होगा some of the factors multiply करेंगे ना क्या doubt विशाल में नहीं समझ रहा we are doing summation of factors then why adding digits digits कहां यह सारे के सारे individual factors है भाई मैं कहां इसको वो कर रहा हूं these all are individual factors जितने भी numbers को मैंने green circle करके रखा है जितने भी number को मैंने green circle करके रखा है 144 उन सबसे divide हो रहा है the 144 एन सबसे डिवाइड हो रहा है, don't overthink just understand the process अब यह कैसा doubt हुआ रोहित, number of factors counting है, एक, दो, तीन, चार, पाँच sum of factors, actual factor का addition है, तो दोनों same कैसे होगा number of factors कितने होंगे, एक, दो, तीन, चार, पाँच, एक, दो, तीन, तो यही मैं करता था 5 into 3, 15 number of factors भाई, no shortcut, मैं पहली कहा दे रहा हूँ, shortcut, ना मैं बताऊंगा, ना exam में काम आएगा, आप process समझी, अगर आप process नहीं समझेंगे, तो exam में कोई method काम नहीं आने वाला, बिल्कुल, straight forward questions पूस्टे हैं वो लोग, चलो, अगला factor क्या लिए था, अगला number क्या था, इसका भी sum of factors लेते, नहीं विशाल, question क्या था है, बेदो मैं रुको, 144 के, मान लो 144 के कितने factors थे, 15 factors थे, इन 15 factors का मैं नाम दे देता हूँ, F1, F2, F3, F4, up to F15, ठीक, इतने 15 factors थे, उन numbers का मैंने नाम लिख दिया, F1, F2, F3, F15, तो sum of the factors का मतलब होता है, F1, plus F2, plus F3, up to F15, यह आएगा 403, यह आएगा 403, अब समझे, sum of the factors का meaning, कि जितने भी इसके factors होंगे, उन सब का addition बनता है 403, बाकी किसी को भी doubt थाएगे, What is the next number? 140 था, 140 का prime factorization करो, कितना आता है, 2 square हो गया, into, कितना कर लेंगे, 14 है, 7 into 2, और 15, 7 into 5, यही आया था, 140 का prime factorization यही आया था, अब इसमें अगर आपको sum of all the factors करना है, तो मैं यहाँ पर कैसे लिखूंगा इसको, 2 power 0, 2 power 1, 2 power 2, 7 का बन जाएगा, 7 power 0, 7 power 1, और 5 का बन जाएगा, 5 power 0, 5 power 1, कितना आ रहा है, multiply करके, कितना आ रहा है, multiply करके, यह 1 plus 2, 3 plus 4, यहाँ पर आ जाएगा, 7 into, 1 plus 7, 8, into, 1 plus 5, 6, 7 into 8, into 6, 7 into 8, into 6, कितना आएगा, 8, 7's are 56, 56 into 6 किये, 6, 6 is the 36, उपर, 3, 3, 36 आ रहा है क्या, ऐसा कुछ आ रहा है क्या, yes, 3, 36, multiply करना है, addition करके, इसको add करोगे, तो 7 आ जाएगा, रोशन, इसको add करेंगे, तो 7 आ जाएगा, इसको add करेंगे, 7 power 0, plus 7 power 1, तो 8 आ जाएगा, 5 power 0, plus 5 power 1 करोगे, तो 6 आ जाएगा, the answer is, 3, 36, तो अब क्या, आप sum of factors, निकाल लेंगे, किसी भी question का, sum of factors, आप find कर लेंगे, generally, sum of factors, नहीं पूछता, exam में, exam में, number of factors, पूछता है, बट यह process भी, हम सीख लिए, येस, अच्छा, 720 की बात करते हैं, थोड़ा सा question को, change कर रहा हूँ, find a number of factors, of 720, which are, perfect, squares, बताओ, तो answer क्या होगा, इस question का, what is the answer of this question, अब question ध्यान से पढ़ना, number of sum of factors, को change कर दिया हूँ, अब मैं कुछ और पूछ रहा हूँ, जो UPSC पूछता है, 720 के ऐसे factors, जो perfect square हो, number of factors of 720, which are perfect, perfect square का मतलब समझते हो न, perfect square का मतलब तो समझते हैं न, येस, अच्छा देखो, कैसे बनाओगे इस question को, process सबका सेम रहता है, 720 को, सबसे पहले, prime factorization में हम लोग change कर लेते हैं, prime factorization में change कैसे करोगे, ये हो जाता है, 10 into 9 into 8, तो कितना आया था, 2 power 4, 3 square into 5, यहां तक clear है, क्या यहां तक clear है, prime factorization में convert कर लिया, total number of factors कितने आ जाएंगे, total factors कितने हो जाएंगे, 5 into 3 into 2, 5 into 15 into 30, total factors मैंने निकाला था, वो आ रहे थे 30, अब देखो, अगर मिर से यह पूछ रहा ही, कि perfect square वाले कितने हैं, ठीक, perfect square वाले कितने हैं, तो मैं इसको क्या करूँगा, वैसे यह expand कर दूँगा, पहले, 2 power 0, 2 power 1, 2 square, 2 cube, 2, 4, ठीक, यहाँ तक क्ये, multiplied by 3 power 0, 3 power 1, 3 square, 5 power 0, 5 power 1, मैं some of the factors, निकालने वाले तरीके से, मैंने इसको expand कर दिया, ठीक, यहाँ तक clear है, अब ध्यान से देखो, इन में से कौन कौन से number है, जो perfect square है, 2 power 0 क्या होता है, 1, क्या 1 perfect square है, जल्दी से बताइए, क्या 1 perfect square है, यह सौर नो, यह भाई, 1 square 1 होता है, क्रिशना निक्की, क्या नो लिख रहे हो, 1 square 1 होता है, तो 1 एक perfect square नहीं होगा, कि इस आरी majority of students ने लिखा है, नो, 1 का square 1 होता है न, तो 1 तो एक perfect square हो गया, अच्छा, यह 2 तो है, वो perfect square नहीं होता, 2 square perfect square होता है, येस, 2 square क्या है, 2 square is nothing but 4, तो एक perfect square यह मिला, एक perfect square यह मिला, यह तो नहीं होगा perfect square, ठीक, अच्छा, 2 power 4, 16, 16 is a perfect square, किसका है यह, मैं आपर value लिख देता हूँ, देखो, 4, और 16, यह तीनों की तीनों perfect square है, इसके बाद, यहाँ पर क्या आएगा, 3 power 0, 1 is a perfect square, 1 is a perfect square, यह नहीं है perfect square, बट 3 square 9, यह तो है perfect square, 9 is a perfect square, अब अगर यहाँ पर चले, 5 power 0, 1 is a perfect square, यह नहीं है perfect square, यह नहीं है perfect square, तो यहाँ से जो perfect square वाले terms है, वो मैंने लिख लिए, वो मैंने लिख लिए, अब देखो, मेरे से क्या पूछा है, इक्जाम में मेरे से पूछा है, number of factors, number of factors, which are perfect square, तो कितने हो जाएंगे, 2 वाले मिलेंगे, 1, 2, 3, यहाँ से मिलेगा 2, और यहाँ से मिलेगा 1, तो क्या लिखूंगा यहाँ पर, 2 वाले मिल गए आपको 3, into 2, into 1, answer is 6, the number of factors, which are perfect square, is nothing but 6, 6 factors हो गए, जो perfect square है, मैंने यहाँ से calculate कर लिया, आया समझ में, कि बाउंसर चला गया, आपको यहाँ पर सिर्फ यह देखना है, कि कौन कौन से square वाले terms बन रहे है, question को change करता हूं, answer बताओ मेरे को, find the number of factors, which are not perfect square, किता आएगा, find the number of factors, which are not perfect square, perfect square नहीं है, वो कितने factors होंगे, बताओ इसमें स्देख के, which are not perfect square, कहां इतना लिख रहे होंगे, total factor 30 है, perfect square वाले 6 है, तो 30-6 नहीं लिख दूँगा, 24, अब उदर से भी count करके solve कर सकते हो, वहाँ से भी 24 यह answer आएगा, but find the number of factors, which are not perfect square, 30-6, 24, 30-624, अगर मैं इस table में से लिखूँ, तो देखो, एक मेर को ये term मिला था, अगर मैं not a perfect square वाला लूँ तो, एक, दो, ठीक, तीन, और यहां से एक मिल गया था मुझे, ठीक, यहां से मुझे मिल गया था, बट इनके multiplication भी exist करते हैं, वो हम अगले step में सीखेंगे, इसे लिए, अगर आपको पूछे, अगर आप से पूछे, नहीं, इसको हम direct नहीं निकाल सकते हैं, अगर आपको पूछे कि find the factors which are not perfect square, वो आप यहां से calculate नहीं कर सकते, आप कैसे calculate करोगे, total, minus, जो number of perfect square से, समझे, अब direct वहाँ से, विचार not perfect square को मत calculate करना, एक problem आती है, जिसको हम आगे सीखेंगे, एक issue आता है, सारे के सारे included हैं, अच्छा, इसी question को थोड़ा और change करता हूँ, find, number of, factors, which are, perfect cube, बताईए इसमें से, find the number of factors, which are perfect cube, मैं इसको clean कर देता हूँ, find the number of factors, which are perfect cube, कितने आएंगे हैं आपर, आपको count करना पड़ेगा, perfect cube वाला कौन सा number है, क्या one perfect cube है, is one a perfect cube, पताईए, क्या one perfect cube है, येस, अच्छा, two power one, two power two नहीं होगा, two power cube कितना होता है, eight is a perfect cube, तो यहां से आपको कितने मिल गए, यहां से मिल गए, दो, perfect cube वाले, ठीक, अच्छा, इन में से कौन सा होगा perfect cube, इन में से कौन सा होगा perfect cube, सिर्फ और सिर्फ three power zero वाला, क्योंकि three और nine perfect cube नहीं हो सकता, three और nine जो है, three and nine, they are not perfect cube, और यहां पर मिलेगा एक, तो answer कितना आएगा, two into one into one, two into one into one, answer is two, इसके जो भी perfect cube, इसके जो भी आपके factors होंगे, उन में से दो ही factor ऐसे होंगे, जो perfect cube है, जो perfect cube है, clear है इस वाल, four कैसे होगा, four कहां से perfect cube हो रहा है, two power four is 16, थोड़ा बताना, 16 जो है, वो किस number का perfect cube है, 16 जो है, वो किस number का perfect cube है, not perfect cube में क्या करोगे, 30 minus 2, 28 is the answer, 30 minus 2, 28 is the answer, number of factors which are not perfect cube, क्योंकि मेरे को multiply करने नहीं बोला था, मुझे बोला था कि सिर्फ number of factors निकालो, अगर sum of factors बोलता है, तो मैं multiply कर देता, देखो कलम क्या पढ़ेते है, number system, पहला जो important concept था, वो basics को अटा दूँ तो, we have learned this process, factorization, क्या factorization clear है, क्या factorization का concept clear है, कि मैं कैसे किसी भी composite number को, prime numbers के multiplication में लिख सकता हूँ, मैं कैसे करके, बदब किसी भी composite number को, मैं prime number के multiplication देखो, ये factorization का method बहुत जगे यूज में आएगा, आगे चलके, दूसरा हमने सीखा था, जो second topic कल था, वो था, number of factors, and, sum of factors, ये हमने सीखा था, किस तरीके से number of factors, and sum of factors, find किया जा सकता है, क्या ये point clear था, कि जो भी prime number के power में है, उसको एक बढ़ा कर काउंट करेंगे, और जब sum करना है, तो सारी values को add करके multiply कर देंगे, yes or no, ये दो चीज़ें हमने कल सीखी थी, number of factors, and sum of factors, yes, अब end में question मैंने कराय था, कि इस पे अगर मैं special conditions लगा दूँ, तब किस तरीके से answer change हो जाएगा, इस टाइप के questions में हमने special cases ये special conditions, कि भई perfect square हो, perfect cube हो, तब क्या करोगे, इसका हमने question किया था, तो mostly कैसे questions आएगे, या तो perfect square हो, नहीं तो perfect cube हो, है ना, अच्छा perfect square का मतलब क्या होगा, एक बात बताईए, यहीं पर मैं concept बता देता हूँ, फिर एक और question करेंगे solve, कल मैंने कहा था कि हम एक दो question और solve करेंगे, perfect square का मतलब क्या होगा, मान लो, मेरे पास एक number given है, the number is 32, एक सिर्फ 32 given है, पलक आपको कल का एक बार lecture देखना पड़ेगा, ठीक है, वो perfect square, perfect cube वाला case में बता रहा हूँ, बट number of factors वाला कल मैंने पूरा detail में समझाया था, तो एक बार कल वाला lecture देखना, मेरे पास number क्या given है, 32, 32 को factorization क्या होगा, यह कितना होगा, यह कितना होगा, 2 पावर 5, अब number of factors कितने आएंगे 32 के, यह बता हूँ, यह क्लियर है, कि 6 हो जाएंगे number of factors, 2 पावर 5 है, तो total factors मिलते हैं 6, अच्छा, अगर sum of the factors बोलता है, तो मैं क्या करता, अगर मुझसे पूस्ता है कि sum of factors बताओ, तो sum of factors चालू होता है, 2 पावर 0 से, 2 पावर 1, 2 स्क्वार, 2 क्यूब, 2 पावर 4, अप टू टू पावर 5, यहां तक जाता, यहां तक जाता, अप टू टू पावर 5, यहां और नो, जल्दी, जो भी एडिशन आर, एडिशन इस नॉट इप्पॉर्टन फॉर मी, यह अब देखो, अगर इस पे मैं यह जोड देता, कि फाइंड दा फैक्टर्स, विच आर पर्फेक्ट स्क्वार, पर्फेक्ट स्क्वार का मतलब अगर आप नहीं समझ पा रहे, तो आप इतना याद रखिएगा, इवन पावर वाले टर्म्स, ठीक, पर्फेक्ट स्क्वार का मतलब यह होता है, कि इवन पावर वाले टर्म्स, तो यहाँ पर अगर मैं लिखूं, even power वाले terms कौन कौन से हैं, एक है 2 power 0, दूसरा है 2 power 2, तीसरा है 2 power 4, सिर्फ तीन ही factors होंगे, जो perfect square है, क्या इस चीज़ clear है, अगर perfect square पूछा है, तो मैं देखूंगा even power, तो 2 power 0 को ले लूँगा, 2 power square, 2 power 2 को ले लूँगा, 2 power 4 को ले लू से find करना है, जो भी आपका some of the factors का expression होगा, जो भी आपका some of the factors का expression होगा, उसमें आप even power वाले term कंसिडर कर लेना, उसमें आप even power वाले term कंसिडर कर लेना, अब अगर पूछता है, कि perfect cube कौन कौन से होंगे, अब अगर पूछता है, perfect cube कौन कौन से होंगे, तो आप वो ले न इसके बाद एक और टर्म है जो थी का मुल्टिपल है पावर कौन सा टू क्यूब इसके अलावा टू पावर वन टू फोर फाइब इस आर नोट मुल्टिपल्स तो मेरे पास perfect cube वाले कितने factors होंगे दो ही factor होंगे इस question के लिए इस question के लिए मेरे पास perfect cube वाले दो ही factors होंगे perfect square में even power consider कर लो perfect cube में वो पावर लेना जो मल्टिपल उफ 3 हो ठीक start करें class को यह हमने कल पढ़ा था यह आज का नहीं है यह कल का है यस चलो एक सवाल बनाते हैं इस पर सपोस्ट तर नंबर इस गिवन नंबर इस 544 ठीक 544 अब पहला कोश्चन इसमें मल्टिपल कोश्चन बना रहा हूं मैं इस पहले मिर को बताओ what is the number of factors of this number आप answer देते जाएं मैं लिखते जाओंगा 544 के number of factors कितने होंगे 544 के number of factors पहले तो इसका factorization करना पड़ेगा पहले तो इसका factorization करना पड़ेगा बताओ क्या आएगा ठीक इसको multiply करके आपको देखना पड़ेगा ऐसे हमको नहीं पता तो division करना पड़ेगा यहां पर एक्जाक्ट याद नहीं रहता किसी को बहुत बड़ा नंबर है तो 544 क अगर टू से डिवाइड करूंगा कितना आएगा तू से डिवाइड करोगे तो टू टू जा 414 272 फिर से एक बार टू से डिवाइड कर दो 146 क्या फिर से टू से जा रहा है 73 नहीं कुछ गरबढ़ किया है मैंने टू बन से चला गया तू थ्री जा सॉरी यहां पर थ्री आना चाहिए त्री टू जा सिक्स और 136 फिर क्या और डिवाइड होगा तू सिक्स जा 12 1668 इसको फर्दर डिवाइड करते जाओ क्या बन रहा है मेरा मेरा एंसर आएगा फैक्टराइजेशन करने पर टू का पावर इंटू 17 पावर वन क्या यह रिजल्ट आ रहा है तू पावर फाईव इंटू 17 पावर वन फैक्टराइजेशन करने पर तो यहां से आपको कितने फैक्टर मिलेंगे 6 यहां से कितने मिलेंगे 2 6 इंटू 2 12 अर्दा नंबर ऑफ फैक्टर्स 12 अर्दा नंबर ऑफ फैक्टर्स हमेशा एक बढ़ा के काउंट करना क्यों क्यों कि मैं 2 पावर 0 से स्टार्ट करता हूं मैं 2 पावर 0 से स्टार्ट करता हूं तो 12 फैक्टर्स आ गए इस कुश्चन का एंसर 17 को नहीं डिवाइड कर सकते आगे कोलिशन ट्राइम नंबर है अब नेक्स कुश्चन इस नंबर ऑफ फैक्टर्स विच आर परफेक्ट स्क्वाइर अब बताओ एंसर क्या आएगा इसका वाले कितने टर्म से ओंगे मेरे पास कितने होंगे प्रफेक्ट स्क्वाइर वाले टम्स लिख तो हम यहाँ 2 power 0, 2 power 1, 2 square, 2 cube, 2 power 4, 2 power 5, यह यहां तक चला गया, multiplied by 17 power 0, 17 power 1, इसको ऐसे लिख दिया मैंने, अब यहां से perfect square वाले terms निकाल लो, आपको पता है, even power मतलब 1, 2, 3, तो कितने आ जाएंगे, 3 into, यहां से 1 मिल रहा है, 1, 3 into 1 is 3, number of factors which are perfect square, number of factors which are perfect square, एक, दो, तीन, और यहां से 1, 3 into 1 आगे आपका answer 3, clear है, count करना है सिर्फ, अगर question में यह पूश्टा, कि find number of factors, which are, perfect cube, इसका answer क्या आएगा, perfect cube वाले कौन-कौन से होंगे, perfect cube वाले कौन-कौन से terms होंगे, आपको clear यहां पर दिख रहा है, 3 का multiple वाला power ले ना, ठीक, 3 के multiple वाला power कौन सा होगा, 1, 2, ठीक, एक यह वाला term मिलेगा आपको, एक term मिलेगा यह वाला, ठीक, और यहां पर कौन से term मिलेगा, यहां पर सिर्फ यह होगा, 17 power 0, 17 power 0, तो आपका answer कितना आएगा इस case में, 2, the number of factors are 2, क्यों, यहां bracket में लिख देता हूँ, 2 power 0, 2 power 3 multiplied by 17 power 0, तो यहां पर मैं count करता हूँ, यहां पर मैं count करता हूँ, तो number of factors which are perfect cube, answer is 2, answer is 2, अच्छा, अगर question में यह पूस्ता, find some of the factors which are perfect cube, तब answer क्या होता मेरा, find the sum of the factors which are perfect cube, sum of the factors, 32 की जगा हम 2 power 5 भी ले सकते थे, मैंने 32 को factorize किया, तो वही तो आएगा factorize करने पर, some of the factors कैसे निकालोगे, some of the factors में इसकी value put कर दो, 2 power 0, 1, 2 cube हो जाएगा 8, 17 power 0 हो गया 1, तो कितना आएगा, 9, वो factors जो, cube है perfect cube, उनका जब आप addition करोगे, क्योंकि यहां से आपको perfect cube कितने मिल रहे हैं, यहां से आपको perfect cube दो ही मिलते हैं, 1 and 8, ठीक, 1 and 8, तो जब 1 plus 8 into 1 करूँगा, तो answer आजाएगा 9, ठीक, 1 plus 8 into 1 करूँगा, तो answer आजाएगा 9, तो अगर पूछेगा, find some of the factors, then my answer is 9, ठीक, देखते जाएए, इसारी चीज़ें कल की पढ़ी हुई है, class में, जितना जल्दी yes लिखोगे, उतना जल्दी आगे बढ़ेंगे, yes, अच्छा, अगर question ऐसा पूज देता, कि find some of factors which are, which are, perfect square, तब क्या करता, find the sum of the factors which are perfect square, find the sum of the factors which are perfect square, कितना answer आएगा इस case में, इस सवाल का answer, देखो, क्या करेंगे यहाँ पर, यहाँ पर हम लोग क्या करेंगे, आपके perfect square वाले कौन कौन से टाम, जीरो था, टू था, फोर था, और यहाँ पर था, 17 का पावर जीरो, means, 2 पावर जीरो, 2 स्क्वार, 2 पावर 4, multiplied by 17 पावर जीरो, अगर मेरे से नंबर बोला है, तो मैं सिर्फ इनको count करूंगा, बट अगर सम बोला है, तो मैं इसकी exact value पुट कर दूंगा, कितना आता है वो, 1 प्लस 4 प्लस 16, इन टो 1, तो कि 17 पावर जीरो इस 1, कितना आ जाएगा, 21 विल बीडा एंसर, 21 इस दा, फाइनल आंसर, वह factors, जो परफेक्ट स्क्वार है, उनका एडिशन कितना होगा 21, वो factors, जो परफेक्ट क्यूब है, उनका एडिशन होगा 9, उनका addition होगा 9 मैं खा 351 कैसे आ गया वही इतनी बड़ी value जब addition करना है तो इन सब को add कर देना sum अगर पूछ रहा है तो अगर number पूछ रहा है तो बस count कर लेना एक दो तीन और 3 into 1 यहां पर 1 है आगे चले अच्छा एक और इसी में एक और पार्ट बना देता हूँ sixth question find number of factors excluding 1 & 544 इसका अंसर कितना आएगा इसका अंसर कितना आएगा find the number of factors excluding 1 & 544 total number of factors कितने आए थे मेरे जब मैंने question को solve किया था तो total number of factors आए थे 12 इस 12 में दो factor यह भी तो होंगे 1 & 544 ठीक एक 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 factor 544 होगा एक factor वन होगा तो टोटल में से टोटल कितना का 12 माइनस टू कर दो answer is 10 थेक ट्वेल्ब माइनस टू करोगे the answer is 10 थेक यह भी एक बन सकता है डिएक डिफ्रेंट डिफ्रेंट टाइप यूपिस्टी का जो मन करें वो पूछ लेगा यूपिस्टी का जो मन करें वो पूछ लेगा कि हुआ है थेक आगे बढ़ू चले कुश्चन बनाते हैं यूपिस्टी जो पूछा था उसी से लैंग्वेज चेंज होता है कुश्चन का बट कंसेप्ट यही रहता है टोटल माइनस टू कर देंगे दीपक टोटल बारा था दो फैक्टर्स यह हो गए तो हटा दिया ट्वेल माइनस टू टिन कुश्चन यह है लेट एक्स बीए पॉजिटिव इंटीजर सच दा 7x 186 झाल झाल खक्स how many values of X how many values of X are possible yeah question options are 10 11 12 or option D is infinite but also this is this 20 23 questions or I say he's a while exam me Millie Valley I say he's a while me Millie Valley I'm gonna have a multiply divide up to my power on speed and needed a good students I'm a power on speed and needed a well a concept seek me to go she's career by sorry cheese is सीखेंगे बटेट के बाद एक आप मिक्स करेंगे तो आप कुछ नहीं सीख पाएंगे किसी ने कहा था लसी अम से भी बन जाएगा जब लसी यंप पढ़ेंगे तो लसी आम के बारे में बताएंगे अभी multiply divide minus कहां से आ रहा है जो simple logic मैंने बताए था आपको count करना है और जवाब देना है पताओ क्या answer आएगा इसका what is the answer of this question let x be a positive integer such that 7x plus 96 is divisible by x आपको बताना है how many values of x are possible सोचना पड़ेगा question को क्योंकि सवाल ऐसे ही मिलने वाला है वो कभी भी straight forward question नहीं देंगे कि किसी से तो बनना चाहिए किसी से भी नहीं बना कि नहीं बना कोई बात नहीं बट सॉरी अंब्रेश 415 से class start नहीं हो सकता class जो है हमारी timing fix है ठीक है हरशित शाफिया correct answer आया है infinite option D हो नहीं सकता लो देखो द्यान से क्या हो रहा है पहले सवाल को समझो आप कोई comment नहीं करेगा अगर आप comment करेंगे तो फिर आप नहीं समझ पाएंगे लेट एकस भी आ पॉजिटिव इंटीजर पॉजिटिव इंटीजर का मतलब क्या हो रहा है पोजिटिव इंटीजर का मतलब क्या हो हो सकती है एक्स की क्या-क्या वैल्यू पॉसिबल है एक्स की क्या-क्या वैल्यू पॉसिबल हो सकती है भई पॉसिटिव इंटीजर बोला है मतलब 1 2 3 4 5 6 8 9 100 200 कुछ भी हो सकता है पॉसिटिव इंटीजर मतलब आपको पॉसिटिव नंबर्स मिलेंगे कुछ भी हो सकता है क्या रही जीज जीरो जीरो नहीं होगा पॉसिटिव बोला है तो 1 2 3 4 करके मैं 1000 इंफानाइट कहीं तक भी जा सकता हूं अब क्या बोल रहा है 7x प्लस 96 डिविजिबल बाई एक्स इसका मतलब क्या होगा 7x प्लस 96 डिविजिबल बाई एक्स मतलब जब आप इसको डिवाइड करोगे एकस से तो कोई रिमेंडर नहीं बचना चाहिए यह बात समझ में आ जब भी आप 7x प्लस 96 को एक्स से डिवाइड कर रहे हो रिमेंडर कुछ नहीं बचना चाहिए हाँ अना कुछ भी रिमेंडर नहीं रहना चाहिए कोशन में इस इसको अगर मैं डिवाइड करूं तो यह इस फॉर्म में लिखा जा सकता है 7x by x प्लस 96 by x 7x by x divided by 96 by x यह x तो cancel हो जाएगा final expression क्या बचा मेरा 7 plus 96 by x क्या यह बात समझ में आई मैंने 7x plus 96 by x को ऐसे लिख दिया मैंने 7x plus 96 by x को लिख दिया 7 plus 96 by x 7 plus 96 by x अब ध्यान से देखो कुछ भी रिमेंडर नहीं बचना चाहिए इसका मतलब क्या है 96 by x जो है वो perfectly divisible होना चाहिए this should be perfectly divisible perfectly divisible का मतलब क्या होगा x जो है वो factor of 96 होना चाहिए हाई अना भई x अगर factor of 96 होगा तभी तो उसको perfectly divide कर पाएगा वरना आपका कुछ ना कुछ remainder बच जाता और remainder बच जाता तो सवाल solve नहीं होता सवाल solve नहीं होता question में क्या बोला है कि x कितनी value ले सकता है question में पूछा है कि x कितनी value ले सकता है असल में question कुछ नहीं बोल रहा है question यह पूछ रहा है कि 96 के number of factors कितने होंगे क्योंकि x यही value ले सकता है x और कोई value नहीं ले सकता एक जो है और कोई value नहीं ले सकता उसको 96 का factor होना पड़ेगा तो 96 के कितने factors होते हैं यह सवाल simple simple number of factors का था this question is simple question about number of factors इसको factorize करो और number of factors निकाल लो कितना दिख रहा है यह 32 into 3 दिख रहा है विर को 96 is equals to 32 into 3 means 2 power 5 into 3 power 1 2 power 5 into 3 power 1 कितना आ जाएगा 6 into 2 answer is 12 x जो है 12 values ले सकता है x जो है 12 different values ले सकता है जिस case में यह जो है आपका perfectly divisible हो तो answer क्या आएगा इस case में answer is option number c answer is option number c आया समझ में कि नहीं क्या करना था इस question में आपको question simple सा था उन्होंने language को complicate कर दिया आपको find यहीं करना था number of factors आपको find करना था number of factors और एक option वो हमेशा देंगे कि infinitely many ताकि बहुत सारे students वोई टिक करके आ जाएं कि हाँ भई multiple values are possible हम कैसे count करेंगे tricky question ही आने वाला भी है exam में इसलिए तो हम prepare कर रहे हैं अपने आपको six square कहां लिखा मैंने थीक आगे चलू और और पी वाई क्यों देखो आशे तो च्लास का sequence मैं सब्सक्राइब करूंगा कौन सा टॉपिक कप पढ़ना है कौन सा कुशन कप सॉल्फ करना है आपको सिर्फ यह make sure करना है कि हम समझ रहे हैं कि नहीं समझ रहे हैं वह जो कोर्स है क्लास का वह मेरे उपर है 32 x 3 मैं उसको फैक्टराइज कर रहा हूं वह जो लोग फर्स्ट क्लास नहीं देखें हैं प्लीज रिक्वेस्टिंग यह जो शुरू के दो-तीन क्लास है यह बहुत इंपोर्टेंट है कल मैंने बताया था कि 96 को फैक्टराइज करना पड़ेगा एक कॉंपोजिट नंबर को प्राइम नंबर के मल्टिप्लिकेशन में लिख सकते हैं आपको सारी क्लास देखनी पड़ेगे अगर एक भी क्लास मिस करोगे तो कंसेट चला जाएगा को वो ऑठीक सबंक कुछ नहीं हुआए को सबर Pokémon के नीछे तो ऐसे भी बन है तो यह तो हमेशा सब्सक्राइण होगा मुझे यह देखना है कि 96 के नीचे क्या-क्या नंबर आ सकते हैं जो इसको डिवाइड कर सकें जो इसको डिवाइड कर सकें तो 48 इंटू लोगे उसके बाद 48 को तो आप सिंप्लिफाई करेंगे ना सुमित आप 48 को सिंप्लिफाई करेंगे आगे तो यही एंसर आएगा इसको कवर कर लीजेगा इट विल बी क्लिए चलते हैं अच्छा एक और कंसेप्ट है जिसको मैं यहां पर इंट्रोड्यूस करने वाला हूँ आपको एक बड़ा सा मैथमेटिकल एक्सप्रेशन देगा ठीक और उसमें आपको बोलेगा कि नंबर ओफ जीरोस फाइंड करो यह सेकेंड टाइप है हमारा यह एक नया कंसेप्ट है इसको सीखते हैं पहले नंबर ओफ जीरोस सर्ट टाइमिंग इशूज है वह तो प्रॉब्लम है बट आप अगर कोई प्रेजेंट लेक्चर देखने आ रहे हैं तो अगर पास्ट लेक्चर नहीं देखेंगे तो फिर कंसेप्ट समझने में प्रॉब्लम आ जाएगी अम्रेश मैं आपकी प्रॉब्लम समझ रहा हूँ इशू है यह अगर आप पास्ट लेक्चर नहीं देखेंगे तो मैं वापस से अगर पास्ट लेक्चर रिपीट करने लगूँगा तो क्लास आगे कैसे बढ़ेगी और क्या डाउट एक बर पहले सारे डाउट्स पूछ लो भई फिर मैं आगे बढ़ूँगा एक सीकोल टू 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 वैल्यूस विच कें डिवाइड नैंटिसिक येस निक्की 12 factors exact find करने की जरूत नहीं है चाहते हो तो कर सकते हो 12 factors find अगर चाहते हैं तो आप individually लिखके इस तरीके से 2 power 0, 2 power 1, 2 power 2, 2 power 3, 2 power 4, 2 power 5 into 3 power 0, 3 power 1 इन सब को multiply करके individual factors निकाल सकते हो individual factors निकाल सकते हो पर वो पूछा नहीं है मेरे से उसको आगे सीखेंगे उसको हम लोग आगे सीखेंगे कि इंडिविज्वल फैक्टर्स पर टोटल नंबर ऑफ फैक्टर्स ट्वेल भी आएंगे आपके आगे चले ऑप्शनल क्लास ने कि सीसाट की क्लास चल रही है सीसाट डिसकस करते हूं कहां ऑप्शनल और इन सब चीजों में फस रहे हैं मेरा बस एक रिक्वेस्ट है कि अगर आप प्रेजेंट लेक्चर किसी भी रीजन के कारण नहीं देख पा रहे हैं तो प्लीज मेक्शोर कि नेक्स्ट क्लास में प्रीवियस लेक्चर फिनिश कर ले ठीक ठीक बस ये रिक्वेस्ट है मेरी चलो अब यहां पर आओ नंबर आफ जीरोस पर आपको क्या बोलेगा एक बड़ा सा मैथमेटिकल एक्सप्रेशन देगा और उसमें ये बोलेगा कि मल्टिप्लाई होने के बाद एंड में कितने जीरोस बन रहे हैं ठीक एंड में कित इसको फिल कर सकते हो जल्दी से क्या इसको फिल कर सकते हैं नहीं हर्षित वो लॉजिक बहुत डेंजरेस हो जाएगा नहीं नहीं यह वो सिर्फ कोइंसिडेंस है वो लॉजिक नहीं लगा सकते सवाल सॉल्फ करने में गलत हो जाएगा एंसर वो चीज पूछा ही नहीं है आपसे टू बंजा टू फोर सिक्स एट टेन ट्वेल्फ फोर्टीन सिक्स्टीन एटीन ट्विंटी ठीक है यह तक के यह वैल्यू आ गई अब देखो मुझे क्या फाइंड करना है जीरो तो मेरा फोकस कहां पर है मेरा फोकस है जीरो पे मेरा जो फोकस है वो है जीरो पे अब बताओ जीरो कहां कहां पर मिल रहा है जीरो आपको कौन-कौन से मल्टिप्लिकेशन में मिल रहा है जीरो आपको कौन-कौन से मल्टिप्लिकेशन में मिल रहा है एक यहां पर मिल रहा है टू इंटू फाइव पे ठीक और एक मिल रहा ह है 2 into 10 पे बाकि आपको कहीं पर भी 0 नहीं मिल रहा बाकि कहीं पर भी 0 नहीं मिल रहा अच्छा यह 10 प्राइम नंबर है कि composite नंबर है यह 10 प्राइम है कि composite नंबर है तो मैं इसको फैक्टराइज कर सकता हूं 2 into 2 into 5 ऐसे सकता हूं मैं 2 into 2 into 5 तो आपको एक लोजिक यहां पर लिखना है कि दन नंबर ओफ जीरोज इसी क्वल टू नंबर ओफ टाइम्स तू क्रॉस फाइफ का पेर बने जितने बार टू और फाइव मल्टिप्लाई होंगे उतना आपको 0 मिलेगा यहां पर एक बार टू और फाइव मल्टिप्लाई हुए एक 0 मिला यहां पर भी एक बार टू और एक बात बताओ अगर मैं 10 into 10 करूंगा तो कितनी value आएगी 10 into 10 करेंगे तो क्या होगा एक 10 का मतलब क्या होता है 2 into 5 ठीक दूसरे 10 का क्या मतलब होगा 2 into 5 जितने बार 2 और 5 multiply होंगे यहां पर 2 pair बन रहा है देखो पहला pair 2 5 का दूसरा pair इसलिए आपको answer में क्या मिलता है double 0 जितने बार 2 और 5 multiply हो रहे हैं मेरे expression में उतनी बार 0 आ रहा है उतनी बार 0 आ रहा है ठीक क्या है point clear है जितने बार 2 और 5 multiply होगा उतने बार आपको 0 मिलेगा मान लो किसी expression में यह question नहीं है यह मान लीजिए किसी एक बड़े से expression में number of 2 आपको मिल गया 10 ठीक and number of 5 आपको मिल गए 13 ठीक यह मैं number of 2 और number of 5 को count कर लिया अलग से मैंने number of 2 और number of 5 को count कर लिया तो बताओ तो इस expression में number of zeros कितने होंगे number of zeros कितने होंगे इस expression में 2 जो है वो 10 बर आ रहा है 5 जो है वो 13 टाइम्स आ रहा है यह बात समझ में आ रही है कि 2 इंटू 5 कितने बार multiply होंगे जो minimum value होगा वही decide करेगा जो minimum value होगा वही decide करेगा तो number of zeros आते है 10 ठीक यह question कराते है वक्डाउट आता है students को इसलिए मैंने अलग से समझा दिया कि आप क्या करेंगे number of two और number of five को count कर लो उसकी जो minimum value है वही decide करेगी तो कि उतने ही pair बन पाएंगे उतने ही pair बन पाएंगे जो भी minimum होगा टू और फाइव में से उतने ही number of zeros मिलेंगे clear क्यों कुछ questions बनाते हैं ठीक चलो इसका answer बताओ तो क्या होगा 24 32 17 23 19 number of zeros in this expression number of zeros in the expression अर्चिता और गुल्षन कितने zeros आएंगे देखो आपको क्या करना है आपको हर एक number में two और five की power find करनी है आपको हर एक number पे two और five की power find करनी है 24 के अंदर two का power कितना होगा 24 क्या होता है eight into three तो मैं इसको लिख सकता हूं two cube three को ignore कर दे रहा हूं 24 के अंदर two की power कितनी होगी factorization करते वक्त है two cube yes or no answer important नहीं है process बताओ 24 के अंदर two cube 32 के अंदर कितना होगा two का power two power five यहाँ पर होगा two power five अच्छा 17 एक prime number है 23 भी prime number है 19 भी prime number है तो इनको आप further factorization नहीं कर सकते 17 23 and 19 के अंदर further factorization नहीं किया जा सकता तो अगर मैं calculate करूं number of twos कितने आ रहे हैं इस पूरे expression में दो कितनी बार आ रहा है इस पूरे एक्स्प्रेशन में दो कितनी बार आ रहा है जल्दी बताओ इस पूरे एक्स्प्रेशन में दो कितनी बार आ रहा है टू क्यूब और टू फाइव कितनी बार आ रहा है आठ बार आ रहा है ठीक नंबर ऑफ टू कितने बार आ रहा है अच्छा फाइव कितनी बार और आ रहा है number of five 5 कितनी बार आ रहा है बताव थो एक भर-bdh5 आ रहा है क्या factor में Factorization में एक बर-bdh5 आ रहा है नहीं आघा तो जह टाइम्ट सा रहा है 55-C DM 0 टैंप टो एक बारई जही पर है क्या 2 भर भी मल्टिप्लाई हो सकते हो हां क्या 2 और 5 मल्टिप्लाई हो सकते हैं नहीं इसे लिए number of zeros इस इक्वाल टू जिरो एक बार भी नहीं आ रहा जिरो इसे लिए एक बार भी 0 नहीं आ रहा ठीक एक बार भी आपका 0 exist नहीं करेगा औरे तो यहां पर तीन बार आघार दो यहां पर पाँच बार आ रहा है 5 प्लस 3 8 5 प्लस 3 8 मान लीजे इस question में अगर मैं यह लिख लिये हो गया इसको note कर ली हो मैं इस question को थोड़ा change कर रहा हूं क्या इस सवाल का solution लिख ली है अच्छा मान लो अगर अगर यह expression में लिखा होता तो number of zeros कितने आते अगर यहाँ पर यह expression होता मेरा तो number of zeros कितने आते क्यों क्योंकि number of twos कितने हैं यहाँ पर तो कुछ change नहीं होगा number of twos जो है 15 क्या बनता है 5 into 3 तो 5 जो है एक ही बार आ रहा है 5 जो है एक ही बार आ रहा है तो 2 कितनी बार था 2 था मेरा 8 बार 5 कितनी बार है 5 है मेरा एक बार तो 2 क्रॉस 5 कि कितने पेर बनेंगे एक ही बार multiply हो पाएगा तो number of zeros आ जाते हैं 1 एक बार एक zero मिलेगा आपको अब आया समझ में minimum इन दोनों में से जो minimum होता है वह ही decide करता है कितने zeros मिलेंगे क्योंकि पेर उतना ही बन पाएगा पेर जो है आपका उतना ही बन पाएगा इन में जो भी minimum होगा 5 और 2 में से वह आप find कर लेना ठीक number of zeros one yes चलो देख लो मैं कुछ और कुछन देता हूं आपको एक और सवाल एक फिफ्टीन ट्वेंटी थ्री एट फिफ्टीन ट्वेंटी थ्री सेवेंटीन 25 22 इसमें कितने zeros आएंगे बताओ इसमें कितने zeros आएंगे 8 15 23 17 25 22 आपको टू और फाइव दोनों काउंट करना पड़ेगा ठीक टू और फाइव दोनों काउंट करोगे तभी answer आएगा क्या मैं solve करूँ अब देखो answer comment करना बन करो जिन से नहीं बना उनको मैं solve कर रहा हूं क्योंकि आपके answers अलग अलग आए हैं ध्यान से रेखना मिरेको टू और फाइव की power चाहिए बाकी नहीं चाहिए एट के अंदर टू कितनी बार आता है एट को एट को जब factorize करोगे तो क्या बनेगा टू क्यूब बनेगा ठिक टू क्यूब बन जाएगा अच्छा what about 15 15 को मैं लिखता हूं factorization में 5 इंटू 3 मेरेको 3 की जरूत नहीं है मुझे सिर्फ टू और 5 ढूनना है मुझे सिर्फ और सिर्फ 2 और 5 ढूनना है यह प्राइम नंबर है यहां पर कितनी बार 5 आएगा यहां पर आएगा फाई 2W में आता है दो बार 5 और 22 में 2 कितनी बार आता है यह बनता है 2 into 11 मतलब 2 power 1 मुझे सिर्फ 2 और 5 ढूंड़ना है ठीक यहां तक लियर है प्राइम फेक्टराइजेशन यह हर जगे करना पड़ेगा आपको अब बताओ नंबर आउख टोज कितनी बार आ 핏 दो कितनी बार आ Crystal और एक बार यहां पर यह कितनी बार आ रहा है टूटल चार बार ए ठीक नंबर ऑ फंट राहgebन नंबर आ फाइफ लग election अ नंबर ओन्ट एन्मैं से इनमिंखम वैल्यू किसकी है इन मेंसे minimum value किस की है 5 की तो 2 x 5 का कितना pair बनेगा 2 x 5 का बनेगा 3 pair तो number of zeros is 3 number of zeros is nothing but 3 hello friends welcome to our session मेरा नाम अंकित तिवारी और हमने जो seaside की series start की है for 2024 उसमें आज हम लोग एक important section cover करेंगे which is known as number system वही हर साल 15 से 20 question number system topic से पूछे जाते हैं out of 80 questions में से और अगर आप इस lecture को end to end देखते हैं तो अगर 20 questions आ रहा है तो 15 questions आप easily solve कर सकते हैं by using all the concepts which we are going to discuss in today's video तो चलिए session को start करते हैं session start करने से पहले important information अगर मैं CSAT को two months में cover करना चाहता हूं that is by April end you can join our CSAT batch जिसका admission start हुआ है 8th of March से 10 last 10 years का PYQ discussion 1500 plus questions in form of practice sheet 10 mock test basic to advanced level preparation जो formula based questions होते हैं उसको change करके जो logic और concept based questions हैं वो सारी की सारी चीज़ों को कवर की जाएंगी तप्राइस फॉर्ड़ कोर्स इस 3999 और कोड़ फॉर मैक्सिमुम डिसकाउंट इस एटी लाइफ आगे चले है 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 काउंट करके आया भाई 3 यह 5 एक बार आया है यह 5 दो बार आया है इस चलो आगे चलते एक और सिंपल सा कोशन फिर कुछ टफ कोशन करवाऊंगा आपको यह वाला केस ले लो आसान है 12 इंटू 15 इंटू 5 इंटू 13 इंटू कितना है 12 15 5 13 24 इंट 17 बताना तो आंसर इसका नंबर आफ जीरो तू जीरो आ रहे हैं देखो क्या बन जाएगा 12 को कैसे लिख सकता हूं मैं 12 को लिख सकता हूं मैं 4 इंटू 3 मीनस 2 स्क्वार इंटू 3 15 कैसे बन जाएगा 3 इंटू 5 5 में क्या रहेगा एक ही बार 5 है 13 तो वैसे भी नंबर है 24 को क्या लिख सकते हैं 2 क्यों इंटू 3 यह आगे इस तरीके से नंबर आफ 2 कितने होंगे नंबर आफ 2 देखो यह 2 बार आया यहां पर यहां पर तीन बार मतलब टोटल आगया 5 टाइम्स तोटल आगया 5 टाइम्स पांच की क्या कहानी है number of 5, 5 कितनी बार आया, एक बार यहाँ, एक बार यहाँ, और कहीं नहीं आया तो दो ही बार आया है number of 5, ठीक, तो answer क्या होगा, इन में से minimum value answer is equals to 2, number of zeros is 2, ठीक, number of zeros is 2 आगे चले, देखो यह concept के लिए आसान questions थे, क्या ऐसे questions और करानी की जरूरत है, आगे बढ़ू, थोड़ा advance level के questions देखें, थोड़ा advance level के question देखा जाए, बताओ इसका answer, number of zeros find करने है, 2 square, 5 power 4, 4 power 6, 10 power 8, 6 power 10, 15 power 12, 8 power 14, और क्या है यहाँ पर आपका, 20 power 16, 10 power 18, and 25 power 20, इसमें आपको बताना है number of zeros, इसमें आपको बताना है number of zeros, इसमें मैं timer लगाता हूँ आपके लिए, take one and a half minute to solve this question, कहाँ गया भाई? कितना answer आएगा? देखो जो advance question करवा रहा हूँ, उसमें लिख लो cset 2024, कहीं न कहीं फर्स जाएगा, अगर इस topic पर advance question पूछे, तो हम सारे के सारे आज कर लेंगे 2024, कितना आएगा? ना वो तो उतने number of zeros थोड़ी आएगा है, बहुत ज्यादा value है, हो गया? क्या मैं solve करूँ? येस, प्रधान का answer सही आए, तापती का answer सही आया है, दो students का answer सही आया है, गोलिशन गलत है answer, कहीं पर silly mistake की हो, exact value नहीं आई है, चलिए solve करते हैं, देखो, इसके पहले कि तुम doubt पूछो, मैं basics को cover कर दे रहा हूँ, ठीक, a power b power whole c, कितना होता है? a का power b और इन सब का power whole c की value कितनी आती है? anyone? अब answer छोड़ दीजे, process छोड़ दीजे, यहां focus करो, a का power b का power c कितना आता है? क्योंकि मैं ये बिना बताया जाओंगा, तो फिर doubt यहीं पर आएगा, a power b into c, ठीक, यह मुझे पता है, for example, 2 square का power cube, कितना आता है? 2 square का whole power cube, इसकी value होती है, 2 power 2 into 3, which is nothing but 2 power 6, क्या ये formula मुझे याद रहेगा? क्या ये formula मुझे याद रहेगा? Yes, अच्छा, मैं एक 6 के power को ये expand कर रहा हूँ, देखो, 6 का power 10 कितना होता है? 6 के power 10 को मैं लिख सकता हूँ, 2 into 3 power 10, 6 power 10 को लिखा जा सकता है, 2 into 3 power 10, तो ये actually में क्या बन जाएगा? 2 power 10 multiplied by 3 power 10, ठीक, ये दो basics हैं, समझ में आ रहा है हमें? अगर इसमें doubt नहीं है, तो मैं इसको expand करना start करूँगा, 6 power 10 को लिख सकते हैं, 2 into 3 power 10, which is nothing but 2 power 10 into 3 power 10, अगर clear नहीं है, तो बता दो, please, मैं question solve करने के बाद फिर basics पर नहीं आएंगे हम, clear? चलो, question को एक बार फिर से लिखता हूँ, मैं, question क्या था? Let me write it once again, 2 square into 5 power 4 multiplied by 4 power 6, 10 power 8, 6 power 10, 15 power 12 multiplied by 8 power 14 multiplied by 20 power 16 into 10 power 18 multiplied by 25 power 20, अब देखिए, इनको जब मैं factorize करने जाऊंगा, इसको जब factorize करने जाऊंगा, तो मुझे बहुत सारे numbers मिलेंगे, बट मेरा focus कहां पर है, सिर्फ और सिर्फ 2 and 5 find करना, क्या ये point हमें clear है? मुझे सिर्फ 2 or 5 point करना है, यहां पर 3 भी आएगा, बट उस 3 को मैं neglect कर दूँगा, परकि मुझे कुछ लेना देना नहीं है 3 से, तो सबसे पहले, 2 square को कैसे लिख सकते है prime में, ये तो simple है, 2 square आ गया, 5 power 4 को कितना लिख सकते हो? 5 power 4, 4 power 6 क्या होगा, 4 is nothing but 2 square, 2 square का power 6 मतलब 2 power 12, क्या ये clear है, क्या ये चीज चीज clear है, 4 power 6 is nothing but 2 power 12, 4 power 6 is 2 power 12, जल्दी, ठीक है, वो जो मैंने a power, b power, c लिख वाय था, वो ही property का use करके मैंने direct लिख दिया यहां पर, अच्छा, 10 power 8 क्या हो जाएगा, 10 हो जाएगा, 5 into 2, मतलब, 5 power 8 multiplied by 2 power 8, 10 power 8 को मैंने ऐसे लिख दिया, अगला क्या होगा, next expansion, 6 power 10, 6 होता है, 2 into 3 power 10, तो लोग तुम्हारे ने लिख दे रहा हूँ मैं पूरा, 2 power 10 into 3 power 10, हलाकि मुझे चाहिए सिर्फ 5 और 2, मुझे सिर्फ 5 और 2 ही चाहिए, और कुछ नहीं चाहिए, 15 power 12 क्या हो जाएगा, 3 power 12 into 5 power 12, 15 को मैंने क्या लिखा, 5 into 3, 15 को लिखा, 5 into 3, अच्छा, ये क्या बनेगा, 8 is 2 cube, 8 क्या होता है, 2 cube, तो 2 cube कितना बन जाएगा, 2 into, 14 into 3, कितना आएगा, 4 3s are 12, और 14 into 3 कर रहे हैं तो 42, 8 power 14 is nothing but 2 power 42, अब यहाँ पर बचा, ये कितना होगा, 20, what is 20, 20 is 4 into 5, तो पहले तो आगया, 5 power 16 into, 4 power 16 को क्या लिख सकता हूँ, 4 is 2 square, तो 16 2s आ, 2 power 32, ठीक, 2 power 32, इसको कैसे expand करोगे, 2 power 18 into, 5 power 18, और what about 25 का power 20, 25 is nothing but 5 square, 5 square into 20 करोगे तो कितना आजाएगा, 5 का power 40, ये मैंने expansion लिख दिया सबका, अगर आपको किसी term में doubt है, तो you can ask, अगर आपको किसी term में doubt है, तो you can ask, otherwise मैं counting start करूँगा, otherwise मैं counting start करूँगा, ठीक, no doubt, good, क्या वह कहीं गलती लिखा क्या मैंने, फॉर्थ, कहां पर गलती है, 8 का power 14 गलत है, कहां 8 का power 14, टू क्यूब ना 14 इंटू 3 करेंगे न, कितना आ जाएगा, 4 थ्री जा 12, 1 उपर 3 वन जा 3, 42 तो आ रहा है, 42 तो आ रहा है, ठीक, अच्छा, सुनो, तरीका तो सेम है concept, number of 2 find करते हैं, find number of 2, कितने हैं, दो बार, 12 बार कितना हो गया, 16 हो गया, 16 प्लस 8, 16 प्लस 8 कितना आएगा, 24, 24 में 10 जोड दिया, कितना आ गया, 34, 34 में, यहाँ पर तो हाई नी टू, 34 में 42 जोडो, कितना आएगा, 34 प्लस 42, 76 यहाँ तक के, फिर 76 में 32 और 18, 76 में 32 और 18, कितना आएगा answer, 76 में जोड दो 32 और 18, 6 प्लस 2, 8 प्लस 8, 6 बन ऊपर, 8 3 11, I think, 126, number of 2's, 126 आ रहे हैं क्या, number of 2's, 126 आ रहे, add करने पर, सारे की सारे 2 की वैल्यूस को, add कर दिया, जो पावर था, जल्दी जल्दी, help कीजिए मेरी, 124 आ रहे हैं, कहीं कैलकुलेशन मिस्टेक है, 8 प्लस 8 तो 16 होना चाहिए, is it coming out to be 124, कहीं पर कैलकुलेशन मिस्टेक है, ये कह रहे हो, चलो ठीक है, आप कह रहे हैं तो 184, 124 कर देता हूं, एक बार चक कर लेंगे, 124 लिख दे रहा हूं, कोई बात नहीं, इधर आओ, 5 कितनी बार आ रहा है, 5 कहा है, 4 बार, 4 प्लस 8, 12, 12 प्लस 12, 24, 24 प्लस 16 करो, कितना आ जाएगा, ये हो जाएगा, 40, 40 प्लस 18, प्लस 40, I think ये आ रहा है, 98, ठीक, 98, ये आया समझ में, 5 कितनी बार आ रहा है, 98, तो यहाँ पर मिनिमम पे यार, कितने बनेंगे, 98 के ही, तो इस एक्स्प्रेशन में, 0's कितने आएँगे, 98, 0's, इस एक्स्प्रेशन में, कितने 0's आएँगे, 98, 0's, ठीक, ठीक है, 2, 126 आरा, 124 आरा, फरक नहीं पड़ता, मिनिमम तो यह ही है, 5, तो नमबर ओफ जीरो स्कॉन, डिसाइड करेगा, नमबर ओफ जीरो स्टिसाइड करेगा, 5, ठीक, तो दिस इस दा फाइनल आंसर, 98, 0's, और दिस इस दा रफ वर्क, एक और कुश्चन देता हूँ, ऐसा ही, वन का पावर 1, 2 स्क्वार, 3 क्यूब, 4 पावर 4, 5 पावर 5, 6 पावर 6, 7 पावर 7, 8 पावर 8, 9 पावर 9, 10 पावर 10, इसमें नमबर ओफ जीरो स्कितने आएंगे बताओ तो, इस एक्स्प्रेशन में नमबर ओफ जीरो स्कितने आएंगे? What is the number of zeros in this expression? ठीक है? Good. देखो, इधर इधर ध्यान दीजे, इधर ध्यान दीजे, एक ट्रिक बता रहा हूँ, एक ट्रिक बता रहा हूँ, जो mostly successful रहता है, हर बार नहीं होता, बड़ मोस्टली successful होता है, कहां से शुरू किये थे, solve करना इसको, यहां से, एक बात बताओ, पहला जो question था हमारा, this is the first question, यह multiply करने के बाद, बड़ा number बनेगा, कि छोटा number होगा? यह multiply करने के बाद, बड़ा number बनेगा, या चोटा number होगा, small number, या big number, क्या होगा यह? ठीक, ठीक है? अच्छा, इधर, यह multiplication के बाद, बड़ा number होगा, या चोटा number होगा? ठीक, यह multiply होने के बाद, expression जो है, बड़ा सा number देगा, या क्या value देगा? बिग और small? ठीक, अच्छा, इधर आओ, इसकी क्या कहानी होगी? इसकी क्या कहानी होगी? यह भी एक number देगा, मान लेते हैं, अच्छा, यह, जो शुरू के तीन question थे, जो शुरू के तीन question थे, उनके comparison में, यह वाला number बड़ा होगा या small होगा? अब बताओ, उनके comparison में, यह number big होगा या small होगा? यह बहुत ज़्यादा बड़ा number आएगा, same process, यहाँ पर भी, यह जो पूरा multiply हो रहा है, यह भी बहुत बड़ा number देगा, multiplication के बाद, शुरू के तीन question के comparison में बोल रहा हूँ, ठीकर के big और small हमेशा comparison में होता है, यह ना big और small हमेशा comparison में होता है, इसकी बाद बताओ, यह भी multiply, 10 का power 10 है, multiply होने के बाद, बहुत बड़ा number देगा यह भी, यह भी multiply होने के बाद, बहुत बड़ा number देगा, 5 power 5, 9 power 9, 8 power 8, 10 power 10, याद रखना, एक logic, whenever, यहाँ ने, नीचे में लिखते हैं, whenever, the number is, या whenever, the product of number, is very big, whenever product of number is very big, तो मैं यह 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 करके चलता हूँ, कि number of twos, is always greater than number of fives, जैसे यहाँ पर भी हुआ था, जब आपका number बहुत बड़ा होगा, तो two कितनी बार आ रहा है, और five कितनी बार आ रहा है, number of times two is occurring, is always greater than number of five, ठीक, क्या यह बात हमें समझ में आ रही है, कि number of two जो है, वो हमेशे number of five से, बड़ा आएगा, अगर आपका number बहुत बड़ा है, तो, number of zeros find करना है, तो मैं क्या करूँगा, क्या मैं लिख सकता हूँ, इस case में, number of zeros is equal to, number of five, अगर number of two जादा हो रहा है, तो हमेशे कौन डिसाइड करता है, minimum बाला quantity, तो अगर two जादा बार अकर कर रहा है, तो five ही decide करेगा, कितने बार zero आएगा, तो आप ये point याद रखिएगा, आप ये point याद रखना, हमेशा, कब कौन सा case में apply करना है, वो मैं सिखा दूँगा, बट इस point को याद रखना, कि अगर number बहुत बड़ा है, तो आपको two calculate करने की जरूत नहीं है, आप सीधा five calculate कर लीजे, आप सीधा-सीधा five calculate कर लो, वो ही आएगा number of zeros, यहाँ पर number of five कितना आएगा मेरे को बताओ, मैं दोनों calculate करता हूँ, चलो, तू आ रहा है यहाँ पर two square, three को छोड़ दो, four power four कितना होगा, four is nothing but two square, तो four power four हो जाएगा, two power eight, यहाँ से आगया एक five power five, six power six में आपको क्या मिलेगा, two power six मिलेगा, मैं three को नहीं लिख रहा, because I don't want three, मुझे सिर्फ two चाहिए, seven power seven एक prime number है, eight power eight का क्या होगा, eight is two cube, तो eight into three, I think 24, तो यह बन जाएगा two power 24, nine को छोड़ दो, यह क्या बन जाएगा, ten power ten, यह बनेगा two power ten into five power ten, यह मैंने expand कर दिया, इस तरीके से, मैंने expand कर दिया, मुझे बताओ, number of twos, count करके, कितना आ रहा है, दो कितनी बार आ रहा है, दो कितनी बार आ रहा है, count करने पे, दो, 8, 10, 16, 16 plus 24, 40, 40 plus 10, 50, I think 50 times आ रहा है, यह, it is coming out to be 50 times, five कितनी बार आ रहा है, number of fives, number of fives, calculate करते है, एक बर यहां आ आया है, पांच बर, और यहां पर आया है, 10 बार, तो यह आ रहा है 15 times, हमेशा ही number बढ़ा होगा, तो number of times five occurring, is less than number of times two, तो number of zero कितना आएगा, इस question में, number of zeros is 15, this is your final answer, number of zero is 15, समझ में आया है यह चीज़, क्या चीज़ समझ में आई, क्यूंकि अगर आप number of two को calculate करेंगे, तो तरीका गलत नहीं है, बट आप unnecessary time waste करेंगे, आप unnecessary exam में time waste करेंगे, इसे लिए जब भी number बढ़ा हो, आप सीधा five calculate करो, और answer आगया आपका, आप five calculate करो, और answer आगया, ठीक, अब कब calculate करना है, यहाँ देख लो ध्यान से, जब भी आपको question, ठीक, जब भी आपको question, इस form में दिया हुआ है, ठीक है, भले ही multiplication कितनी बार हो रही हो, बट एक finite सा number given है, तो आप two और five दोनों calculate करना, अब two और five दोनों calculate करना, अगर question इस तरीके का है तो, eight into this this this, power में कुछ नहीं है, power में कुछ नहीं है, अगर simple सा number दिया है, तो two और five दोनों calculate करना, और answer tick करना, क्योंकि यह UPSC का question था, किसी में से एक question को UPSC का है, बट जहां आपको power में बड़े-बड़े numbers दिख रहे हैं, जहां भी आपको power में बड़े-बड़े numbers दिख रहे हैं, no need to calculate number of two, सीधा number of five calculate करो, वही answer आएगा, जब भी power में बड़े-बड़े numbers दिख रहे हैं, two को calculate करनी की जरुत नहीं है, देखो यहां पर भी, यहां पर भी आपको power में बड़े-बड़े numbers थे, two calculate ही नहीं करना, सीधा five calculate करूँगा, answer लिखूँगा, clear है यह point, जब भी power में बड़े number हो, सिर्फ five calculate करो, और अगर आपका simple expression है, जहां पर power वगेरा कुछ नहीं है, तो वहां पर आप number of two और number of five दोनों calculate कर लेना, ठीक, हाँ, ओके, आगे चलूँ एक question और दू, homework में, एक question homework में दूँगा, यह सवाल देखके डरना नहीं है हमें, क्योंकि may be UPSC, यह पूरा का पूरा, यह advanced level के questions है, ठीक है, UPSC या तो पूरा question दे दे, या UPSC इसका part दे दे, एक छोटा सा हिस्सा, हमें नहीं पता, UPSC क्या पूछ रहा है, इसलिए हम पूरा question solve कर रहे है, question क्या है, 1 power 1, 2 power 2, 3 power 3, 4 power 4, up to 49 power 49, you have to find a number of zeros, जो इसके पहले वाला question था, मैं इसी question का part बना कर पूछा था आपसे, actual में question यह है, इसमें कितने number of zeros आएंगे, यह आपको बताना है, 8 की power 8 को काजल मैंने बताया है न, 8 is 2 cube, 8 is 2 cube, 2 cube का power 8 is nothing but 2 power 3 into 8, जो मैंने आपको formula बताया था, बना लोगे इस question को home work में, कि नहीं, अंजी, number of zeros, कि अभी solve करना है, बताओ, यह question अच्छा question है, can't do, जल्दी जल्दी, अभी करना है तो अभी करेंगे, एक और question है, इसी पर based, मैं लिख देता हूँ, आगया, यह तो हम कर चुके हैं, ठीक है, यह यह question है, अभी कर लेते हैं, चलो, बताओ, एंसर क्या आएगा, find number of zeros of this expression, यह question पूरा भी पूछा जा सकता है, यह question by parts में भी पूछा जा सकता है, पहले एक बात बताओ, यह जो multiply होके आएगा, यह चोटा number आएगा, यह बहुत बड़ा number आएगा, multiply करने पर, यह बहुत छोटा number आएगा, यह बहुत बड़ा number आएगा, बहुत बड़ा number आएगा, मतलब मैं लिख सकता हूँ, number of zeros is nothing, बट number of fives, अब मुझे इस expression में, number of five ढूणना है सिर्फ, यह question आपका 2 मिनट में अराम से बन सकता है, आपको number of five ढूणना है सिर्फ, अब बताओ five कितनी बार आ रहा है, five कितनी बार आ रहा है हाँ पर, कुछ नहीं करना, one power one, two square, three cube, four power four, सब को neglect कर दो, मुझे चाहिए सिर्फ और सिर्फ five की power, मतलब, पहले काम का term होगा यह, दूसरे काम का term होगा यह, third term होगा मेरे काम का यह, फिर twenty का power twenty, twenty five का power twenty five, thirty power thirty, thirty five power, thirty five, forty power, forty, forty five power, forty five, हो गया, और आपको कुछ लिखना ही नहीं है, यह पूरा question सिमट गया सिर्फ इतने expression में, यह पूरा का पूरा question जो है, वो सिमट गया इतने ही expression में, अब मुझे बताओ, ध्यान से, number of five कितने होगे, यह वाला term कितने five देगा, यह पांच बार देगा five, ध्यान से, यह पांच बार five देगा, answer बताने कि हर बड़ी में हम, concept समझना ना भूल जाए, यह पांच बार देगा five, यह कितनी बार देगा, मैं expand नहीं कर रहाँ जानते हो, 10 power 10 क्या होता है, 10 power 10 होता है, 2 into 5 power 10, तो यहां से आपको मिल जाएगा, 10 बार five, यहां से आपको मिलेगा, 10 बार five, यहां से कितने बार मिलेगा five, 15 कितना होता है, 5 into 3, means 3 power 15 into 5 power 15, यहां से मिल गया 15 बार five, यहां से मिला 15 times five, यहां पर, यह कितना बनता है, 20 का power 20 होता है, 5 into 4 का power 20, यहां पर कितने बार मिला, 20 बार, अच्छा यहां पर 5 कितनी बार मिलेगा बताना तो जिल्लों का एंसर 225 आ रहा है वो लोग यही गलती कर रहे है 25 के पावर 25 में कितना 5 आएगा 25 is nothing बट 5 square का पावर 25 5 square का पावर 25 कितना हो जाता है यहां पर 50 बार आएगा 5 यहां पर आएगा 50 times यह क्या होगा 5 into 6 power 30 मतलब 30 बार आएगा यह होगा 5 into 7 मतलब 35 बार 5 into 8 power 40 मतलब 40 times 5 into 9 power 45 means 45 times जोड दो यह सबको this is your answer जोड दीजिये सबको एंसर कितना आएगा 5 10 15 15 15 15 30 30 20 50 50 और 50 हो गया आपका 100 130 165 फिर आजाएगा आपका 205 और 45 जोड़े तो 250 number of zeros in this expression number of zeros in this expression आया question समझ में 250 zeros आएंगे exam में इतना बड़ा question देख क्या हम घबरा जाते शायद attempt ही नहीं करते ज्यान रखना कि हर question जो इतना टफ नहीं होता अगर आप logic समझ लिए तो अगर आप logic समझ लिए हैं तो ऐसी एक और question कराऊंगा factorial वाले में आगे चलके शाली नी टू पावर 20 यहां से आया वे 20 पावर 25 इंटू 4 का पावर 20 तो यहां से मेरे को 5 कितनी बार मिल गया 20 टाइम्स यहां से मेरे को 5 मिल गया 20 टाइम्स आगे चले नहीं 270 नहीं आएगा रेनू 250 आएगा एड करने पर आपके सामने ही तो एड किया मैंने नेक्स कुश्चन पर चलू अब एक्सपैंड करके देखो न राहूल आपको अपने आप मिलेगा वैल्यू 35 क्या होता है 7 इंटू 5 तो 5 की पावर कितनी बनेगी 35 यहां पर 40 कितना होता है 5 इंटू 8 तो 5 इंटू 8 का पावर 40 कितना मिलेगा आपको 40 टाइमस ही मिलेगा 5 आया समझ में चलो आगे चलते हैं यह जो फेक्टोरियल वाले कुश्चन होते हैं इनमें एक और लॉजिक पूछता है the concept of factorial इसको भी यही पर सीखता है factorial को represent कैसे करते हैं इस तरीके से factorial को कैसे represent करते हैं इस तरीके से what is the meaning of 5 factorial 5 factorial का मतलब क्या हुआ 5 factorial का मतलब क्या हुआ 5 factorial का मतलब हुआ 5 into 4 into 3 into 2 into 1 एक-एक value कम करके multiply करते जाओ, एक-एक value कम करके multiply करते जाओ 1 तक के, अगर 8 factorial लिखा होता तो क्या होता, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, ठीक, इस तरीके से मैं इसको लिखते जाओंगा, क्या, factorial का concept clear है, value जो भी है, वह आप multiply करके लिख लेना, what do you meant by 0 factorial, इसकी value कितनी आती है, इसकी value कितनी आती है, बही, 1 factorial भी 1 होता है, 0 factorial भी 1 होता है, ठीक, यह याद रखना, 0 factorial 1 होता है, 1 factorial भी 1 होता है, यह factorial का concept actually permutation and combination से आया है, इसे लिए 0 factorial भी 1 होता है, कितने तरीके से 0 item को arrange कर सकते हो, वो भी एक तरीका कहलाता है, इसे लिए 0 factorial 1 होता है, आप इतना याद रखो बस, तीक, आप इतना याद रखो सर्फ, ने, 0 factorial समझना ही नहीं है, रोही तह मैं, 0 factorial 1 होता है, इतना याद रखना है, बस, आपने लिखा है, समझ नहीं आया, उस पर मेरा जवाब यह है कि मैंने समझाया ही नहीं, तो आप समझेंगे कैसे, मैंने बस लिखा है, 0 factorial 1, अब चलो, question कैसा आएगा exam में, आप से question पूछ zeros in, कितना ले लूँ, 367 factorial, अब कैसे find करोगे, बताओ, या तो question ऐसा देगा, नहीं तो question ऐसा देगा, find a number of zeros in, in this expression, क्योंकि 367 factorial का मतलब यही होता है, 367 factorial का मतलब यही होता है, इसको कैसे solve करेंगे हम लोग, how we are going to solve these kinds of questions, कौन से formula से, बहुए, concept तो एक ही है, कि number of, सबसे पहले, यह बड़ा number होगा, कि छोटा number होगा, यह बड़ा number होगा, कि बहुए, छोटा number होगा, कि very big number it is, 367 से multiply करते आ रहा हूँ, तो क्या यहां लिख सकता हूँ मैं, यह concept यहां पर आपको use करना है, कि number of zeros is equal to number of fives, ठीक, number of zeros is equal to number of fives, ठीक, यह तो logic हो गया, अब एक और चीज़ यहां पर सीखते हैं, मैं इस bracket का नाम नहीं बताऊंगा, क्योंकि फिर बच्चे confused होते हैं, आपको बस इतना याद रखना है, कि एक function होता है, जिसको मैं कहता हूँ ऐसा है, big bracket के अंदर, ठीक, ध्यान देओ यहां पर, एक function होता है, जिसको मैं बोलता हूँ, यह big bracket के अंदर, इसके आप जो भी number डालोगे, इसमें, suppose मैंने 3.6 डाला, ठीक, तो यह output क्या देता है, यह output क्या देता है, अगर आप इसको greatest integer function बोलते हैं, इसमें जब आप 3.6 डालोगे, तो यह हमेशा एक previous वाला integer value देता है, यह हमेशा less वाला integer value देगा आपको, 3.6 put करोगे तो 3 मिलेगा, ठीक, 4.9 अगर इस bracket में आप put करोगे, तो आपको क्या answer मिलेगा, 4 मिलेगा, ठीक, हमेशा एक integer less पे, हमेशा एक integer less पे, अगर आप यहाँ पर इस greatest integer function में 0.37 डालेंगे, तो आपको क्या मिलेगा output, 0 मिलेगा, ठीक, अगर आप इस greatest integer function में 5 डालेंगे input, तो आपको आउटपूट क्या मिलेगा आपको पूट क्या मिलेगा कर फाइव डालोगे तो एक्जाक्ली फाइव इंटीजर पर ही लाके राउंड अप करता है समझे 4.99 तक यह 4 देता पर जैसे ही 5 आया अब यह 5 देने लगेगा क्या समझे इस फंक्शन के बारे में नाम पर मच जाएगा कंफ्यूज होगे मैट्स का कंसेट है इसका यूज आएगा इन सब कुश्चन सॉल्फ करने में ठीक है यह ग्रेटेस्ट इंटीजर फंक्शन समझ गए आप जो भी नंबर डालोगे वह आपको उससे एक लेस वाली इंटीजर देगा ठीक अगर आप इंटीजर डालोगे तो सेम वाल्यू मिल जाएगी अगर यहाँ पर किसी ने 7 इसमें पूट किया तो एंसर 7 आएगा बट किसी ने अगर 7.1 पूट कर दिया तो एंसर 7 हो जाएगा एक लेस वाली इंटीजर एक लेस वाला इंटीजर ठीक clear है यह दो concept एक factorial और एक यह greatest integer function यह दो चीज़ clear 7.5 डालोगे तो 7 आजाएगा अब देखिए अगर आपको question क्या था 367 factorial number of 5s in 367 factorial मैं कैसे find करूँगा मैं factorial symbol को हटा देता हूँ 367 by 5 plus 367 by 5 square plus 367 by 5 cube plus 367 by 5 power 4 यह ऐसे करके चलता जाएगा इस greatest integer function के अंदर मैं इसको 5 से divide करते जाओंगा 5 के successive power से 5 के successive power से कहां तक divide करेंगे यह भी सीखते हैं पहले बताओ 367 by 5 कितनी value आती है अगर divide करेंगे तो point मैं answer बताना मुझे 5 5 7s are 35 फिर 1 आ गया 73 point something आएगा answer 73 point something आएगा जब आप इसको divide करोगे तो 367 को 5 से 73 point 4 something greatest integer function कहां पर round up करेगा इसको greatest integer function इसकी value को कहां पर round up करेगा 73 point something आ रहा है तो यह इसको round up कर देगा 73 पर very good very good अच्छा इसमें क्या होगा बताओ तो 367 by 25 इसको divide कर सकते हैं क्या 367 by 25 को यह कितना बनेगा डिवाइड करने पर एनिवन 14 point something आएगा 14.68 चलो आपने बताया मैंने लिख लिए यह 14.68 को कहां पर राउंड अप करेगा 14.68 को greatest integer function कहां पर ले आएगा 14 पर ठीक greatest integer function कहां पर ले आएगा 14 पर अच्छा इसमें क्या होगा 367 by 5 cube मतलग 367 by 125 अगर 125 से डिवाइड करोगे ना तो 125 आपका कितना आता है 250 125 टूजा मेरे साब से यह टू पॉइंट सम्थिंग बनेगा टू पॉइंट सम्थिंग तो कहां पर इसको राउंड अप करेगा टू पर टू पर टू पॉइंट सम्थिंग आएगा ना 125 250 से तो बड़ा है कि हम हम है 250 से बड़ा है अच्छा इसमें क्या होगा 5 फावर 4 तो बहुत बड़ा हो जाता है तीख फाइव की फावर 4 बड़ा हो जाता है यह वैल्यू किसमें आएगी निउम्रेटर इस लेस देन डिनोमिनेटर तो आपको जीरो पॉइंट सम्थिंग मिलेगा answer आजाएगा zero answer आजाएगा zero five power five भी करूँगा तो answer आजाएगा zero greatest integer function उसको वापस zero पे ले आएगा तो यह चीज याद रखना कहां तक divide करोगे जब तक के मेरा denominator less than numerator है ठीक जब तक मेरा denominator numerator से छोटा है डिवाइड करते जाएगे जैसे ही बड़ा हो जा रहा है अब आगे division करने का जरुद नहीं क्यों क्योंकि greatest integer function zero ही देगा answer greatest integer function जो है वो zero ही देगा answer तो number of zeros कितने आए जोड़ो सबको 73 plus 14 plus 2 75 plus 1489 आ रहा है क्या this expression has 890 this expression has 890 ठीक यस क्या process समझ में आया पहले 5 से डिवाइड करो फिर 25 से फिर 125 से फिर 625 से अगर बड़ा नंबर है तो डिवाइड करना नहीं तो उतने पर रुख जाना आया समझ में एक यह कोश्यन बना के बताओ तो फिर 200 factorial में कितने zeros होंगे बताइए तो 200 factorial में कितने zeros होंगे आयूशी प्लीज आफ पेशेंस दीपक कुमार इस वन अफ दीजिएस्ट टॉपिक ऑफ नंबर सिस्टम 200 factorial में कितने 0 होंगे 200 को हटा दो ठीके factorial को अटा दो पहला क्या होगा 200 by 5 212 plus 200 by 5 square कितना होता है 25 plus 200 by 5 cube कितना होता है 125 क्या इसके आगे करने की जरूरत है क्या इसके आगे करने की जरूरत है बताओ तो 5 power 4 से क्या 5 power 4 से डिवाइड करना है नहीं क्यूकि denominator बढ़ा हो जाएगा denominator जैसे ही बड़ा होता है आपको 000 मिलने लगेगा यह कितना आएगा 200 divide by 5 यह बन जाएगा 40 ठीक है 40 रहेगा तो greatest integer 40 पे ले आएगा यहाँ पर क्या होगा 200 by 25 करोगे 8 आ जाएगा 8 एड कर दो plus 200 by 125 करोगे तो कितना मिलेगा one point something one point something मतलब one answer कितना आ गया 49 number of zeros is 49 ठीक one point six time इसे लिए उसको मैंने one लिख दिया one point six time इसे लिए मैंने इसको one लिख दिया कि कि आ लिखे हो फाइव से डिवाइड करने से फाइव से एंड होने वाले हो consider करना है फाइव से डिवाइड करते जाओ आपको number of five find करना है तो number of five से डिवाइड करते जाओ मैं आगे इस concept पर बात करूंगा ठीक आ गया अच्छा एक और question बना दो ऐसी कितना ले ले 632 फेक्टोरियल इसमें कितने number of zeros आएंगे find number of zeros in 680 फेक्टोरियल find number of zeros in 680 फेक्टोरियल फिर अलग अंसर आ रहा है 168 169 ऐसा क्यों मैं समझ नहीं पा रहा हूं तुम्हारे डाउट कारती के complete question 5 से डिवाइड करने से वो 5 से एंड होने वाला question समझ नहीं पा रहा हूं तो यह एंसर मुझे नहीं पता मेरे से मत पूछिए दो पूछिए अभी निख दिया है मैंने 169 एंसर आ रहा है 169 होगा क्या solve करना है question को number of zeros आ रहे है 169 चलो देख लेते हैं solve करके 680 को पहले डिवाइड करते है 5 से फिर 680 को डिवाइड करते है 25 से प्लस 680 को डिवाइड करते है 125 से फिर अगला क्या होगा 680 डिवाइड हो जाएगा 625 से 5 पावर 4 इस 625 आप लोगे आखरी वाले को भूल रहे होगे आप लोगे आखरी वाले को भूल रहे होगे कितना आएगा इसमें डिवाइड करने पर फाइव वन्जा फाइव एटीन थ्रीजा फिफ्टीन ट्विंटी क्या 134 आ रहा है यह एंसर 134 आ रहा है कुछ गलत किया है मैंने वाइव फाइव बंजा फाइव एटीन फाइव थ्रीजा फिफ्टीन और अच्छा थ्री है न तो थर्टी इट शुड भी सिक्स इट शुड भी सिक्स नॉट 134 अच्छा यहां पर क्या मिलेगा देखो 25 इंटू 20 करोगे तो 500 आ जाता है ठीक 24 करोगे तो 600 26 27 आता है क्या 27 पॉइंट सम्थिंग सॉल्फ करने पर 27 पॉइंट सम्थिंग आता होगा 680 by 25 करोगे तो येस नो येस अच्छा यहां पर क्या हो जाएगा 125 टूज़ा 250 250 में 500 500 में 125 आड करो 625 मतलब यह आपको देगा थ्री पॉइंट सम्थिंग ये थ्री पॉइंट सम्थिंग देगा नहीं कुछ गलत किया मैंने अरे सॉरी 125 फोर्जा हो जाता है 500 ना तो फाइव फाइव पॉइंट सम्थिंग इस अच्छा यहां पर क्या मिलेगा यहां पर 680 by 625 सीधा-सीधा बना जाएगा वन जोड़ दो सब को कितना answer ला कि Ho your name saving ऐा है जोडने पर जाएगा डॉंट नो आई डॉंट नो ठीक है मैं बस यह देखूंगा कि डिनॉमिनेटर हमेशा न्यूमेरेटर से छोटा होना चाहिए अगर यह बड़ा हो गया तो ग्रेटेस्ट इंटीजर फंक्शन 00 वायल्यू देने लगेगा अब देखो एक्जाम में कोश्चन कैसे पूछे जा रहे हैं इस पर हलाकि एक्जाम वाले कोश्चन पर अभी नहीं पहुंचा हूँ पर एक सवाल बनाते ने कोश्चन इस अब बताओ वन वन एट फेक्टोरियल में नंबर ऑफ जीरो तो मैं निकालना सीख गया नंबर ऑफ फाइव निकालके पर अब मैं यह पूछ रहा हूं कि नंबर ऑफ थी इस कैसे फाइंड करेंगे हाँ वी नंबर ऑफ थी हाँ वी नंबर ऑफ थी अन्य आइडिया अन्य आइडिया यस प्रशान्थ यूर विजिबल यूर मैसेज्ज आ विजिबल क्या करेंगे डेखो 118 by 3 प्लस 118 by 3 square कितना होता है 9 118 divided by 3 cube कितना होगा 27 प्लस 118 by 3 power 4 कितना होता है 81 इसके आगे लिखने की जरूरत नहीं है क्योंकि denominator जो है वो बड़ा हो जा रहा है denominator जैसे ही बड़ा हो जाएगा डिवाइड मत करो greatest integer टेटाइज क्रेटेश्ट पंक्शन जिरो देटाई वेल्यू क्रेटेश्ट लेटाइट सम्झेट तो इन्सेर किसे अन्सेर घाए कुश्चन कितने नंबर अफ रिजाएंगे इसको डिवाइट करो वहले भी हार गेटिंग यह जाएगा 9 से तो यहां पर आ रहा है 39 ठीक यहां पर कितना आएगा अगर 9 से डिवाइड करूं तो 9 1 जा 9 28 1 और 3 13 ठीक है 13 पॉइंट सम्थिंग आ जाएगा अच्छा 27 से अगर डिवाइड करोगे तो 27 तूजा होता है 54 54 प्लस 54 आइटिंक यह फोर पॉइंट सम्थिंग तक जाएगा और यह वन जोड दिये कितना वैल्ली आ रहा है 39 प्लस 13 52 56 प्लस 157 समझे रहे हो 57 तो आप से किसी भी प्राइम नंबर का पावर पूछे तो आप यह मैठेड अप्लाई कर सकते हो आप इसको मल्टिप्लाई कर सकते हो नहीं हर इंटीजर पर नहीं होगा मैं आ रहा हूं उस पर समझे यह जीज देखो कुश्चन यूपीस्टी में क्या पूछेगा यूपीस्टी का कुश्चन ही लेते हैं चलो एक कुश्चन यूपीस्टी में पूछ सकता है कि फाइंड यह हमवग दे रहा हूं चलो मैक्सिममम वैल्यू आफ एन यूपीस्टी का कुश्चन है फाइंड मैक्सिमम वैल्यू आफ एन सच दैट ने एक्सप्रेशन कितना ले ले एक्सप्रेशन को 200 एक्सप्रेशन दिवाइड बाइड सेवन पावर न विल अल्वेज गिव इंटीजर वैल्यू यूपीस्टी में कुश्चन कभी भी स्ट्रेट फॉर्वर्वड नहीं आएगा क्या अंसर करेंगे इसका फाइंड मैक्सिमम वैल्यू आफ एन सच दैट एक्सप्रेशन 200 फेक्टोरियल डिवाइड बाइड सेवन पावर न यह हमेशा एक इंटीजर वैल्यू दे यह जो डिविजन है ठीक है पॉइंट में एंसर ना आए रिवेंडर कुछ ना बचे एंसर आपका कभी भी पॉइंट में ना आ है चलो तुम्हें बात बताओ मेरे को छोड़ दो कुश्चन को इधर फोकस करिए मेरे सवाल का जवाब दीजे 200 factorial में number of twos क्या ये find कर सकते हो क्या ये find कर सकते हो इले 200 factorial में number of twos find कर सकते है कितना आएगा बताओ तो find करके कितना आएगा find करने पर 200 बाइ 2 फिर 200 बाइ 4 200 बाइ 8 200 बाइ 16 200 बाइ 32 ऐसे करके डिवाइड करते जाओ ऐसे करके डिवाइड करो लेको मैं इसको solve नहीं कर रहा है मैं इसको कल solve करूँगा बट आप से एक मैं सवाल पूछ रहा हूं कि इसमें number of 3 कितने आएंगे और number of 2 कितने आएंगे number of 5 कितने आएंगे बताओ तो मेरे को solve करके कि help कीजिए मेरा number of 2 number of 3 number of 5 कितने-कितने आएंगे और एक और find कर लेना number of 7 2 आ रहा है 197 ठीक है 197 3 5 और 7 कितनी बाहर आ रहा है 3 5 और 7 ये कितनी बाहर आ रहा है 93 किसका है number of 3 है 93 फर्स्ट का 197 आएगा not 179 भई एक answer दो बरना answer ही नहीं आ पाएगा हमारा प्लिस ग्रेक्टाइञा एंशर सेवेन आ रहा है 32 थीक रहा है और 3 और 5 कितनी बाहर आ रहे है बताना 3 और 5 कितनी बाहर आ रहे है आपको तरीका पता है सौल्फ करने का कि फाइव आ रहा है फॉर्टी नाइन टाइम्स ठीक है और यह थी कितनी बार आ रहा है नंबर आफ टाइम्स थ्री इस कमिंग थ्री आ रहा है नाइन्टी सेवन टाइम्स यह हूंवर्ग है यह आप सॉल्व करके देख लिए ना में भी एंसर गलत हो इसको मैं अभी सॉल्व नहीं कर रहा है यह कल का टॉपिक है बड़ आपको एक कंसेप्ट समझा रहा हूं कि 200 फेक्टोरियल में 2 आ गया 197 टाइम्स थ् ऐवन आ गया 32 टाइम्स अभी के लिए मान लेते हैं कि यह एंसर सभे है ठीक कर बात के लिए अभी के लिए इस्वाध है यह सभी के लिए कृण्स सब्सक्राव Verma का कि जो value आपने स्वाइन हिए वो सही वैलियो अभी जल्दी बताओ अब देखो मैं क्या लिख रहा हूं अगर 200 फैक्टोरियल का जो बहुत बड़ा सा नंबर है अगर मैं इसका फैक्टराइजेशन करूं जैसे हमने फैक्टराइजेशन किया था ना इसके पहले वाले क्लासेस में एक छोटे नंबर का फैक्ट जो मरसे लोग पूस्ते देगी सर बड़े नंबर का फैक्टराइजेशन बताइए अगर एक बड़े नंबर का फैक्टराइजेशन करूं तो यह क्या बनेगा टू पावर 197 multiplied by 3 power 97 multiplied by 5 power 49 multiplied by 7 power 32 multiplied by 11 power में कुछ हा रहा होगा यह ऐसे करके चलता जाएगा क्योंकि हर एक composite नंबर को मैं प्राइम नंबर के multiplication में लिख सकता हूं इस फैक्टराइजेशन फैक्टराइजेशन का मतलब यह होता था कि मैं किसी भी नंबर को composite नंबर को प्राइम नंबर की multiplication में लिख लेता हूं तो आप किसी भी प्राइम नंबर का पावर इस बड़े से नंबर में डिविजन वाले मेथड से find कर सकते हो ठीक्टू का पावर फाइंड कर सकते हो थ्री का कर सकते हो फाइफ का कर सकते हो सेवन का कर सकते होשות 11 का कर सकते हो 13 17 19 23 29 यह सब आप선 कर सकते हो तो यह मैंने इसको प्राइम Factorization में लिख लिया ठीक यह मैंने इसको प्राइम प्रेकल रिख लिया अब क्या बोला है denominator में क्या present है 7 power n 7 power n अब मुझे बताओ n की maximum value कितना ले लूँ कि यह division जो है यह हमेशा integer आए 7 की maximum power कितनी होनी चाहिए अगर मैं n को 32 ले लूँगा तो क्या होगा यह और यह पूरी तरह से cancel हो जाएगा यह 7 denominator और numerator पूरी तरह से cancel हो जाएगा अंदर में क्या बचा नीचे में 1 तो यह हमेशा ही integer आ जाएगा समझ रहे हैं तो maximum value of n कितनी होगी 32 इस तरीके से बनाना था इस question को क्योंकि अगर आप n को suppose 33 ले लूँगा मैं अगर मैं n को 33 ले लेता हूं तो यह तो cancel हो जाएगा यहां पर एक 7 बच जाएगा फिर वह 7 जो है वह आपको इंटीजर वैल्यू कभी नहीं देगा डेसिमल में एंसर देने लगेगा इंटीजर वैल्यू कभी नहीं देगा आपको हमेशा डेसिमल में और कि की अग्शा यहीं तक करते हैं को सुचण ना मैं एक स्प्लेइन निहीं कर रहें दुबारा कल यहीं से स्टार्ट करूंगा क्ञें क्लास को कल यहीं से स्टार्ट कर दूंगा हमने जो नंबर ऑफ जीरो वाला है उसमें आल्मोस्ट सारे कंसेप्ट कवर कर लिए हैं अब कल जो पढ़ेंगे हम लोग कल की ग्लास में भी आर गुइंग तो स्टेडी अबाउट रिमेंडर थीओर हम जिस पे हर साल एक कोशनौ फिक्स तो सब्सक्राइब आज नहीं कल क्लियर करूंगा राउट एक बार तो इस पे एक बर इस पे सोची ए घर पर है डिशूर गया नामर देखो पलक वे denominator में 7 power n है ना अगर denominator में 11 power n होता तो मैं 11 की पावर निकालता numerator से अगर मैं अगर मेरा denominator में 11 power n लिखा होता तो मैं इसका power निकालता एक question इसी पर based चलो तुम लोग ने पूछा है तो एक homework question 200 factorial by 11 power n n की maximum value जिसमें ये expression integer दे जिसमें ये integer दे 200 factorial divided by 11 power n एक और question 200 factorial divided by 9 power n 200 factorial divided by 9 power n मुझे बताओ n की maximum value जिसमें ये integer दे ठीक जिसमें ये integer दे फॉर एक composite number है प्रितेश फॉर एक composite number है मैंने क्या लिखाता factorization में कि prime numbers के multiplication में ही आप उसको calculate कर सकते हैं हेलो friends welcome to our session मेरा नाम अंकित तिवारी और हमने जो seaside की series start की है for 2024 उसमें आज हम लोग एक important section cover करेंगे which is known as number system वही हर साल 15 से 20 question number system topic से पूछे जाते हैं out of 80 questions में से और अगर आप इस lecture को end to end देखते हैं तो अगर 20 questions आ रहा है तो 15 questions आप easily solve कर सकते हैं by using all the concepts which we are going to discuss in today's video तो चलिए session को start करते है session start करने से पहले important information अगर मैं CSAT को two months में cover करना चाहता हूं that is by April end so you can join our CSAT batch जिसका admission start हुआ है 8th of March से 10 last 10 years का PYQ discussion 1500 plus questions in form of practice sheet 10 mock test basic to advanced level preparation जो formula based questions होते हैं उसको change करके जो logic और concept based questions है वो सारी की सारी चीज़ों को cover की जाएंगी the price for the course is 3999 and the code for maximum discount is 80 life number system कुछ समझ में आ रहा है नहीं आ रहा है दो क्लास हुई है number system में concepts में feel आना start हुआ कि नहीं हुआ क्योंकि जब तक concept में feel नहीं आएगा exam में अब question जो tricky question होते हैं वहां पर फस्स जाएंगे जो tricky questions है वहां पर फस्स जाओगे इसलिए concept से समझना बहुत ज़रूरी है यह सर पूरा आ रहा है गुड़ कि ठीक है कि काफी सारे students ऐसे होंगे जिनको में भी first time में नहीं समझ में आ रहा होगा problem आ रही होगी बट give up मत करना कि अगर आप कर ले रहे और आप समझ जा रहे हो अगर आप इन चीज़ों को समझ जा रहे हो तो आप एक्जाम में 33 परसेंट वाला qualifying criteria है न वह easily clear हो जाएगा ठीक वह easily clear हो जाएगा तो चलिए शुरू करते हैं नंबर सिस्टम पढ़ रहे थे हम लोग कल कुछ homework दिया था वह कुशन्स बने थे कल कुछ homework दिया था कि क्या हो सकता है कि इसमें दूसरा कंसेप्ट आए एक वह दो तीन कंसेप्ट मिला कर एक कुश्चन पूच सकता है यह कर सकता है चलो देखो वही से स्टार्ट करते हैं उसी कुश्चन से बट थोड़ा सा मैं सवाल को चेंज करके दे रहा हूं जो homework वाला सेक्शन था वो भी कवर करेंगे बढ़ अभी यहां पर फोकस करो UPSC में एक सवाल आया था UPSC में कुश्चन आया था लेट मी राइड दिस कुश्चन फर्स्ट क्या था भाई सवाल हां इफ 15 x 14 x 13 x 12 अब 2 x 2 x 1 थिक दिस इकोल तो रोने कितना कहा है इन्होंने कहा है 3 power n multiplied by m then where m comma n where m comma n are positive integers m comma n are positive integer what is the value of m what is value of m or options the other 7 6 5 4 7 6 5 और 4 क्या कर सकते हैं इसमें क्या लिखे हो जया 11 से 19 19 से 24 अच्छा पावर आप बता रहे हैं ओके उस कुश्चन पर भी आऊंगा क्या बोला है 15 14 13 12 को multiply कर रहा हूं वन तक के और इसको क्या लिख रहा हूं थ्री पावर एन इंटो एम डेन वाट इस दा वैल्यू आफ एम जो हम पढ़ रहे हैं उस फॉर्मैट में सवाल नहीं पूछेगा वह कुश्चन की भाशा को बदल देगा आपको लेगा कुछ नया चीज पूछ रहा है बट एक्च्छल में क्या पूछ रहा है इस क्योश्चन में यहीं पूछ रहा है कि 15 15 factorial में 3 की power कितनी आती है nothing else जो हमने कल किया था यह क्या है 15 into 14 into 13 कहां तक जा रहा है वन तक के तो आप से 15 factorial में 3 का power पूछ रहा है yes or no सवाल समझ में आया है कुश्चन क्या है एक हर एक सवाल का ना लॉचिक बदल देखा जैसे हमने एक फैक्टर वाले कुश्चन किया था कल 7x plus 96 याद है कल वाले कुश्चन किया थे 7x plus 96 देखने में लेगे कुछ अलग कुश्चन है अगर उसको समझोगे तो आप देखोगी कि number of factors पूछ रहा है सिर्फ they are only asking about number of factors अब देखिए 15 फैक्टोरियल कुश्चन को solve नहीं करेंगे 15 फैक्टोरियल क्योंकि एक composite number है यह एक composite number है ठीक तो इसको मैं लिख सकता हूं प्राइम नंबर के powers के form में तू पावर सम्थिंग थ्री पावर सम्थिंग फाइफ पावर सम्थिंग इस तरीके से लिख सकता हूं हाँ आना इस तरीके से लिखा जा सकता है अब बताओ 15 फैक्टोरियल में टू की पावर क्या होगी सबसे पहले में यह फाइंड करता हूं सपोस्स इसको मैं लिख दे रहा हूं ए बी सी डी अलग अलग पावर है यह एंड नहीं हो रहा यह आगे भी मल्टिप्लाई हो रहा होगा 11 पावर 13 पावर यह चल रहा होगा आगे तक के बट मैं एक वैल्यू फाइंड कर रहा हूं एक वैल्यू कितनी आएगी 15 बाइटू ग्रेटेस्ट इंटीजर फंक्शन के अंद से इसके आगे कि सारे टर्म जीरो हो जाएंगे इसके आगे सारे टर्म से जीरो हो जाएंगे तो बताओ 15 वाय टू क्या वैल्यू देगा 15 बाइटू देगा 7.5 मतलब 7 मतलब 7 15 50 वाय 4 कितना होता है 43 जा 12 यह आएगा three point something मतलब 3 15 बाइट यह आएगा 1 पॉंट सम्थिं मतल तब क्या आउटपुट मिला वन फिफ्टीन बाय सिक्स्टीन जीरो पॉइंट सम्थिंग मतलब जीरो तो सेवन प्लस थी टेन प्लस वन इलेवन एक वैल्यू कितनी आई एक वैल्यू आ गई एलेवन एक वैल्यू आ गई एलेवन अगर मुझे बी फाइंड करना हुआ तो बताओ तो बी कैसे आएगा बी कैसे आएगा हाओ वी आ गई टॉफइंड बी बी के लिए क्या करेंगे 15 को 3 से डिवाइड करते हैं प्लस 15 को 9 से डिवाइड करते हैं आगे डिविजन का मतलब नहीं है क्योंकि जैसे ही 15 वाइट 27 करोगे वह 0 आ जाना है वह आगे चलके 0 बन जाएगा तो यह कितरा वैल्यू देगा यह देगा 5 प्लस 1 है ना 5 15 वाइट 3 करोगे 5 और यहां पर आ जाएगा 1 मतलब बी की वैल्यू आ गई 6 बी की वैल्यू आ गई 6 क्या सिमिलरली सी की वैल्यू फाइंड कर सकते हो क्या हम लोग सी की वैल्यू फाइंड कर सकते हैं मैं डिरेक्ट लिखूंगा अब सॉल्व नहीं कर रहा आ गए पावर आफ फाइव फाइव की वैल्यू कितनी आएगी फाइव में आ जाएगा थ्री सी की वैल्यू आ गई थ्री ठीक और क्या बच्छा डी की वैल्यू कितनी आएगी बताओ डी की वैल्यू कितनी आएगी और से वैल्यू आएगी दी का वैल्यू कितना आएगा वाई 15 को 7 से डिवाइड करो तू आ जाएगा 15 को 49 से डिवाइड करना ही नहीं है तो एंसर आ जाएगा किसी को यहां तक प्रॉब्लम है जल्दी से अगर डाउट है तो अभी पूछ लीजिए अब मैं आगे चलूँगा फिर किया यहां तक प्रॉब्लम है कोई पूछ रहा था सब 6 से क्यों नहीं डिवाइड कर रहे हो भाई 3 के पावर से डिवाइड करते हैं 3 पावर 1 3 पावर 2 3 पावर 3 3 स्कौर 3 क्यूब चलता रहेगा इस तरीके से इस तरीके से चलता रहेगा तो जो ABCD की मैंने वैल्यू निकाल 11 multiplied by 3 power 6 multiplied by 5 power कितना था 3 था 5 power 3 multiplied by 7 power 2 अगर आप इसको आगे लिखोगे अगर आप 11 से डिवाइड करते हो तो यह हो जाएगा 11 पावर 1 यह तरीके से चलता रहेगा तिक आगे और multiplication possible है तिक यह तरीके से चलता करेगा अब question में मेरे से क्या पूछा है question में मेरे को यह बोला था कि 15 factorial को मैं लिख रहा हूं 3 power 6 multiplied by जो भी बचे हुए term है उनको मैं कह दे रहा हूं उनको मैं कह दे रहा हूं M तो और यह क्या था N तो N की value कितनी आ गई 6 what is the value of N value of N is 6 रोशन 15 by 7 करोगे तो 2 point something value आती है अगर same question में आप से यह पूस्ता कि 15 factorial is equals to 2 power N into M तब N की value कितनी आती तब N की value कितनी आती हमें N find करना था अशुतोष सवाल पढ़ो ध्यान से है एम नहीं find करना N find करना M कुछ भी हो एम यह बचे वे पूरे नंबर्स का multiplication होगा क्या कुछन में बोला है और सोरी प्लीज रेक्टिफाइट टू पावर एन एन ठीक कर लो स्कुछलो कोई बात में एन के value of N M कुछ भी हो बड़ा सा मल्टिप्लिकेशन बड़ा सा मल्टिप्लिकेशन समझ में आ रहा है अगर टू की पावर पूस्ता तो मैं कितना लिखता एन इस इकोल स्टू 11 एन इस इकोल स्टू 11 काजल कल मैंने बताया था फेक्टोरियल वाला कंसेप्ट क्लियर है आप से कोई भी वैल्यू पूछेगा आप इसली यू कैन सॉल्फ यू कैन इसली सॉल्फ अगर एक ऐसा ही कुशन में अपने से बना दू सब्सक्राइब यूप्यस इस साल ऐसा कुशन पूछ ले की इफ इन नोट 51 स्वरी 50 इंटू 49 इंटू 48 इंटू 47 का तक जा रहा है मुल्टि प्लाइट बाइट री इंटू 2 इंटू 1 इस एकोल टू नए 5-7 ले ले टेशलों केल्कूलेशन शोटा रहेंगा 7 का पावर n मुल्टिप्लाइट बाइब अगर कुश्टिन आपको ऐसा दे दे ठीक 7 का पावर n मुल्टिप्लाइट बाइए तो वाट इस दा वैल्यू ओफ एन यहिर वाट इस वैल्यू ओफ एन कैसे फाइड करे कि और ओम अफंवर कि 15 2457 कैसे आया समझा तर ए सब्सक्राइट का असे पाटिकंडिके नंबर यह सारी शीज़ता हूं और मैं रोज रिक्वेस्ट करता हूं कि प्लीज अगर कोई लेक्चर नहीं देख रहे हो तो पुराना लेक्चर उस कंप्लीट करके आना कि कितना आगा देखो यह क्या है नंबर 50 से लेकर वन तक के मीन्स 50 फेक्टोरियल अब 50 50 फेक्टोरियल में सेवन की पावर कितनी होगी 50 टेवाईड़ बाइस सेवन प्लस आगर के जरूरत है इसके आगे करने की जरूरत है नहीं बनाज जी आ जायेगा यह कितना देगा सेवन सेवन्स प्लस वन एंसर इस एट मतलब यह यहां पर क्या आएगा आपकी वैल्यू कोई भी प्राइम नंबर का आप find कर सकते हो कोई भी आप प्राइम नंबर का power find कर सकते हो ठीक येस आगे चले तो ये एक टाइप मैंने cover किया जो पूछा जा सकता एक्जाम में अच्छा कल को question homework क्या था मेरे को बताओ तो क्लिक कुश्चन होमवग में दिया था ना क्या था वो क्लिक कुश्चन होमवग में दिया था वो क्या था कुश्चन वो एन वाला 200 फेक्टोरियल बाई 7 पावर एंठीक यह था 200 फेक्टोरियल डिवाइड़ बाई 7 पावर एंठ यहां पर पूछा था what is largest value of n, so that the given expression always gives an integer value. it always gives an integer value. यहां पर आप से क्या पूछा था कि 202 वाल पूछा था कि टू हंड्रेड फेक्टोरियल डिवाइड़ बाइड इलेवन पावर एन्ष यह जो वैल्यू है इस एक्स्प्रेशन की यह हमेशा एक इंटीजर वैल्यू आनी चाहिए यह हमेशा एक integer value आनी चाहिए, इसके लिए मेरी n की maximum value कितनी हो सकती है, तो क्या process होगा यहाँ पर, यहाँ पर process क्या होगा, सबसे पहला step, सबसे पहला step क्या होगा यहाँ पर, देखो, 200 factorial को, मैं कैसे लिख सकता हूँ, 2 power something, 3 power something, 5 power something, 11 power something, इस तरीके से लिख सकता हूँ, prime number के powers में, yes or no, मैं इसको prime number के powers में लिख सकता हूँ, मुझे बाकी prime number नहीं चाहिए, मुझे सिर्फ 11 चाहिए, क्योंकि denominator में 11 power n है, तो मैं इसको कैसे लिख रहा हूँ, उसी तरीके से, 11 का power multiplied by rest of the terms, इसको मैं ऐसे लिख रहा हूँ, 11 का power multiplied by rest of the terms, जो भी आपके बचे हुए terms है, अब इस number में 11 का power कैसे निकालेंगे, इस number में 11 का power कैसे find करोगे, आप find करोगे, 200 divided by 11 plus, 200 divided by 11 square करोगे कितना आता है, 121, इसके आगे करने की जरूरत नहीं है, इसके आगे आपको लिखने की जरूरत नहीं है, तो कितना विलेगा मेरे को answer यहां से, 200 by 11 करोगे तो, 11 ones are 11, 90 बज़ गया 8, 18 मिल रहा है क्या, 18 point something, कि 19 आ रहा है, 90 तो नहीं आना चाहिए, 18 आ रहा है यह division, अच्छा यह division कितना देगा, 1 point something means 1, तो आपको यहां पर power कितनी आ गई, 19, यहां पर आपकी value कितनी आ गई, 11 का power 19, means, यह जो question है मेरा, 200 factorial by 11 power n, इसको मैं लिख सकता हूँ, 11 का power 19 multiplied by rest of the number, 11 का power 19 multiplied by rest of the number, denominator में क्या है 11 power n, अब बताओ, अगर मुझे एक integer value चाहिए, अगर मुझे integer value चाहिए, तो यह denominator इस numerator को cancel कर दे, यह denominator जो है, इस numerator को cancel कर दे, तो n की value कितनी आती है, 19, इस case में, इस case में n की value कितनी आती है, 19, ठीक, ऐसा सवाल UPS से बिलकुल पूछ सकता है आप से, क्लियर है, 19, काफी लोगों का answer आया भी था, जिन लोगों का नहीं आया होगा, अब समझ गए होगे, कहां पर गलती हो रही है, यहां पर आपका rest of the terms रहेंगे, जो भी बचे हुए terms है, जिनका मुझे अभी कोई जरूद नहीं है, आगे चलूँ, ठीक है, उसको भी solve कर देता हूँ, एक और expression क्या दिया था, 200 factorial by 9 power n, इसमें क्या आएगा answer, इसमें क्या answer आएगा, 9 power n, इसमें answer क्या आया, 24 और 48, अलग-अलग answer आ रहे है, देखो करना क्या है, इसको मैं कैसे लिख सकता हूँ, मुझे यहां पर 9 का power n find करना है, ध्यान से सुनो, comment मत करो, 200 factorial में क्या मैं 9 की power find कर सकता हूँ, क्या मैं 200 factorial में 9 की power find कर सकता हूँ, yes or no, सब 9 से डिवाइड कर देते हैं, 9 square से डिवाइड कर देंगे, 9 cube से डिवाइड कर देंगे, yes or no, no, we cannot use because 9 is a composite number, मैं कई दिनों से बोल रहा हूँ, कि जो तरीका सीख रहे हैं, वो सिर्फ पूरा factorization जो first class में बताया था, पूरा जो factorization first class में बताया था, क्या बोला था, composite number, prime number के ही multiplication में लिख सकते हैं, composite number, prime number के ही multiplication में लिख सकते हैं, कुछ लोगों को doubt था ये, कि सर हम composite number क्यों नहीं ले रहे हैं, सिर्फ prime क्यों ले रहे हैं, first class, please see that lecture, तो मैं इसको कैसे लिखूँगा, मैं इसको लिखूँगा, 200 factorial by, ये 9 क्या हो जाएगा, ये 3 power 2N हो जाएगा, कल एक formula बताया था, a power b का whole power c is equals to a power b c, powers and exponents वाला, तो ये 9 को मैं लिख देता हूँ, 3 power 2N, अब इस 200 factorial में, 3 का power find कर सकते हो, वो तो प्राइम नंबर है, इस 200 factorial में, आप 3 की power कैसे find करोगे, 200 by 3, plus 200 by 3 square होता है 9, 200 by 27, 200 by 81, ये 3 power 4 है, 3 power 5 कितना होता है, 243, इन सब में big bracket लगा दो, कितना आएगा एंसर, ये पूरा solve करने पर, इसके आगे मैं नहीं solve कर रहा, आप बताओ, what is the answer we are getting, क्या 48 आ रहा है, सर ये बन जाएगा, 3 power 48 multiplied by, जो भी rest of the terms है, मुझे नहीं चाहिए, होल डिवाइड़ बाइ, 3 power 2 in, क्या ये expression आएगा, solve करने पर, इसका answer कितना आ रहा है, अलग अलग answer बता रहे हैं, आप लो, 48 आटा 97, कितना आता है ये value, अरे मैं N की value नहीं पूछ रहा, मैं ये पूछ रहा है, इसका addition कितना आएगा, लोग मैं ही solve कर देता हूँ, तुम लोग नहीं बता रहे हो तो, अलग-अलग answer आ रहा है, यह हो जाएगा, 3, 6, 18, 20 गया, यहाँ पर मिल गया 66, 200 से divide करोगे तो इतना होगा, 9, 2, 18, और 20, 22 आ रहा है क्या हैं आपर, 9, 2, 18, 20, फिर से 22, 22, 27 से divide करोगे कितना आएगा, नो सर 97, यह पूरा का एडिशन 97 आ रहा है, क्या यह पूरे का एडिशन 97 आ रहा है, यह सब जोडने के बाद, क्योंकि यह आपको देगा 0 value, यह आपको देदेगा 2, यहाँ पर कितना बन जाएगा, 54, 54, 27, 6, सिख्जा कितना होता है, 27, 6, एक बार value find कर लेता हूं, 27, 6, हो जाएगा, 42, 4, 12, 162, 162 में 27 जोड़ दूँगा, यह शाथ 7 देगा answer, is it giving us 7, add करो 66, 22, 7, 2, 0, कितना आएगा value, इस अब add करने भी कितना आएगा, 88, 90, 97, 97 आ रहा है पूरा add करने पर, अगर 97 आ रहा है, तो यहाँ पर आ जाएगा आपका, 97, ठीक, यह आ गया, 3 power 97 into rest of the terms, divided by 3 power 2N, अब आपको क्या करना है, इस पूरे को अगर integer रखना है, अगर इस पूरे को integer रखना है, तो यह जो है, वो cancel out होना चाहिए, ठीक, यह जो है, वो cancel out होना चाहिए, means, 97, should be equal to, 2 into N, अब बताओ, N की value कैसे निकालेंगे, what is N, N is equals to, 97, divided by 2, कितना आ रहा है value, अगर divide करोगे तो, 2, 4, is a, 8, 17 आ गया, 8, is a 16, 48.5, this is the case, 48.5, अब बताओ, N को मैं क्या लूँगा, N को मैं क्या लूँगा, मेरे पास दो option आ गया, या तो N को 48 ले लो, या तो N को 49 ले लो, क्या लेना पड़ेगा, क्या लेना पड़ेगा, 48 की 49, वापस से सवाल को समझो, question में क्या था, 3 power 97, divided by 3 power 2 N, ये था, अगर मैं N को 48 लेता हूं, अगर मैं N को 48 लेता हूं, तो ये बन जाएगा, 3 power 97, divided by 3 power 96, कितना बनेगा, 3 power 97 divided by 3 power 96, जब आप 48 ले रहे हो तो, अगर आप 49 लेते हो, ये कितना बनेगा, 3 power 97 divided by, 49 into 2, कितना आएगा, 49 into 2, 3 power 98, इस केस में क्या होगा, अगर मैंने 49 ले लिया, तो आपको ये value आ जाएगी, 1 by 3, अब ये हमेशा decimal देगा, अब ये हमेशा decimal देगा, तो मैं क्या value लूँगा, 48 is the correct answer, क्योंकि यहाँ पर क्या हो रहा है, 1 3 extra आ जा रहा है, एक 3 extra आ जा जा रहा है, उसमें कोई issue नहीं है, बट denominator पूरी तरह से cancel out हो जाएगा, 3 बचेगा इस केस में, आया समझ में सवाल, ये दो question जो homework दिया था मैं आपको, ठीक है last part repeat कर दूँगा, एक बर देख लो, last part repeat कर दूँगा फिर से, देखो क्या कहना चाह रहा हूँ मैं, मिरको बोला था 200 factorial, by 9 power n, इसको मुझे एक integer value रखनी है, ठीक, अब मैंने क्या किया, ये 9 तो composite number है, तो इसको मैंने लिख दिया, 3 power 2n, अब 200 factorial by 3 power 2n में, मैंने क्या किया, 200 factorial में 3 की power find कर ली, जो की आ रहा है 97, अब इन दोनों को मुझे cancel out करना है, मेरा n क्या है integer के लिए, ये नहीं बचना चाहिए denominator में, denominator में ये 2n नहीं बचना चाहिए, तो मैं क्या करूँगा, इस 2n को 97 के बराबर कर देता हूँ, जब मैंने इसको बराबर किया, तो मेरे को n की value मिली 48.5, एक integer होगा generally, 48.5, तो अब मैं क्या करूँगा, मेरे पास 2 option है, सर इसको या तो मैं 48 पे round up कर दूँ, या तो 49 पे round up कर दूँ, अगर 49 पे round up करूँगा, तो denominator में 3 बच जाएगा, इसे लिए ये गलत है, क्या answer लेंगे हम 48, या जब 48 लोगे, तो denominator पूरी तरह से cancel out हो जा रहा है, तो the maximum value of n is nothing but 48, ठीक, आगे चले, येस, चलो, ये तो homework वाला question हो गया, एक और question तो homework में try करने के लिए आपको, इसी concept पे based, 200 factorial by 6 power n, maximum value of n, ये homework है, find करना, बताना मुझे, कि अब क्या value लेंगे इन की, this is the homework for you, 200 factorial by 6 power n लिखा हुआ है, अब लिखा हुआ है 6 power n, इस expression को integer में रखना है, what is the maximum value of n, we are going to take, ये question तो हो गया, अच्छा, एक और pyq, इसी के base पे, let x, y, z, be a, three digit, number, where, x plus y plus z, is not multiple of three, is not multiple of three, then, first class में बढ़े थे, ये, x, y, z, plus y, z, x, plus, z, x, y, ये जो expression है आपका, it is not divisible by, it is not, divisible by, ठीक, options में क्या क्या है, option a, three, option b, nine, option c, 37, और option d, x plus y plus z, इस सवाल का जवाब दो, what is the answer of this question, क्या करवाने कह रहे हैं अम्रेश, क्या कराना है, इसका ये पी वाई क्यों है, इसका answer चाहिए मुझे, हिंट का आप ट्राई करो, मैं इतना सारे question solve कर दी है, six power n वाले, इस टाइप के question, ये homework है, और the answer we are getting, x, y, z, भी है three digit number, x plus y plus z, जो है वो multiple of three नहीं है, then x, y, z, y, z, x, z, x, y, is not divisible by, should I solve, देखो, क्या हो रहा है question में, x, y, z, एक three digit का number है, ठीक, x plus y plus z, जो है three का multiple नहीं है, तो मुझसे पूछा है, x, z, y, plus, y, x, z, plus, क्या लिखाता है, एक बर चेक कर लो, x, y, z, y, z, x, y, z, x है, z, x, y, यह किस से divide, यह किस का multiple नहीं होगा, यह है question, एक बात बताओ, मैंने आपको बताया था, कि क्या मैं यहाँ पर decimal number system का expansion technique यूज़ कर सकता हूँ, क्या मैं यहाँ पर decimal number expansion यूज़ कर सकता हूँ, 10th digit, unit digit, 100th digit, यह apply कर सकते हैं नहीं कर सकते हैं, expansion क्या बनेगा, देखो, इसको कैसे लिखेंगे, इसको लिखेंगे 100x, 10z, plus y, ठीक, मैंने कुछ गलत लिखा है क्या, क्या है question में, x, y, z, y, z, x, और z, x, y, अच्छा, x, y, z, है, ओके, x, y, z, y, z, x, x, y, z, x, y, z, x, y, y, z, x, z, x, y, ठीक, आप, रुको, इसमें मैं decimal expansion अगर लगाऊंगा, तो क्या बने गई है, 100, x, 10, y, plus z, यह value आजाएगी, अगर आप इसको expand करते हैं, तो क्या value आएगी, 100, y, plus, आपका आजाएगा, 10, z, plus x, ठीक, और, z, x, y को expand करोगे तो, 100, z, 10, x, plus y, यह value आएगी, is this thing clear, हमने पहली ग्लास में बहुत पढ़ा था, ऐसे questions किये थे, जब, क्योंकि यह सारे के सारे add हो रहे हैं, तो आपको, इन सबको add कर देना है, जब इन सबको add करोगे, 100, x, plus x, 101, plus 10, 11, तो आपको क्या मिलेगा, 100, 11, x, 100, 11, y, 100, 11, z, यह value आजाएगी, addition करने के बाद, addition करने के बाद, यह value आजाएगी, 111 को बाहर ले लेते हैं, अंदर में क्या बचा, x, plus y, plus z, x, plus y, plus z, मुझे बताओ, इसके factors क्या क्या आएंगे, 111 के, 111 के factors क्या क्या होंगे, 3 से divide होता दिख रहा है, अगर 3 से divide कर दिए, तो कितना value देगा यह, 3, 3, is a 9, और 7, 21, तो इस 111 को क्या लिख सकता हूँ, 3 into 37 multiplied by x, plus y, plus z, ऐसा आगया, 3 into 37 multiplied by x, plus y, plus z, तो अगर end में यहाँ पर लिखूं मैं, तो यह क्या बन रहा है, 3 into 37 into x, plus y, plus z, अब आप एक बात बताओ, क्या यह number, 3 से divisible होगा, क्या यह number 3 से divisible होगा, yes or no, is this number divisible by 3 or not, होगा, बिलकुल, ठीक है, क्या यह number 37 से divide होगा, क्योंकि आपर 37 का term present है, यह 37 से divisible हो जाएगा, अच्छा, क्या यह term, x, plus y, plus z से divide होगा, अगर मैं यहाँ पर denominator में, x, plus y, plus z करूँ, तो यह दोनों cancel हो जाएगा, perfectly divisible है, क्या यह number 9 से divide होगा, क्या यह 9 से divide होगा, नहीं, क्योंकि 9 क्या होता है, अगर मैं यहाँ पर लिखू, 9 is nothing, 3 by 3, 9 क्या होता है, 3 by 3, 1, 3 तो cancel कर देगा, बट यह वाला 3 का फिर क्या होगा, यह वाला 3 जो है, प्रॉब्लम करेगा, therefore, इस question का answer क्या आएगा, this expression is not divisible by 9, this expression is not divisible by 9, ठीक, इस डेसिमल एक्सपैंशन सीखे वाई, जिसके कुछ और questions कराऊंगा आपको मैं, तो आपको आइडिया लगी हो, कि हाँ किस तरीके से सवाल को frame किया जा रहा है, आए रहा से बहुत सारे questions है, वाई यू टूक 100, 10 and 1, अमरेश फर्स क्लास, एक बार फर्स क्लास देख कर आओ, फिर मैं explain कर दूँगा, वाने क्यों यहाँ पर 100 से multiply किया, 10 से multiply किया, 1 से multiply किया, तो कि डेसिमल एक्सपैंशन के ऐसे, हमने 4-5 questions किये थे, X plus Y plus Z is not divisible by 3, अंजनी, UPSC का question बनाने के लिए, सबसे पहला criteria होता है, सवाल के एक-एक word को ध्यान से पढ़ना, सवाल के एक-एक word को ध्यान से पढ़ना, नहीं, इसमें question में कहां लिखाएगी, X, Y, Z की value चाहिए, यह, मुझे कैसे पता रहेगा, कि same question आएगा या नहीं, मैं आपको different different concept सिखा दे रहा हूँ, ताकि जैसा भी question आए, आप apply कर सके, exact question में कैसे predict कर पाऊंगा, 37 कैसे आया, 111 को divide करो 3 से, शुरूती, you will get the answer, 111 को 3 से divide करो, 37 मिल जाएगा आपको, आगे बढ़ूं, आगे चले नहीं चले, येस, नो, अच्छा, देखो, ऐसे वाले questions और कर रहूंगा, बट लास्ट वाले जो topic है, उसको एक बार हम लोग wrap up कर देते, जो हम number of zeros पढ़ रहे थे, ठीक, उसको एक बार wrap up कर लेते, एक topic छोटा सा बचा हुआ है उसमें, number of zeros में, एक बात बताईए, this is number A, and, this is, number B, सिर्फ logic समझाने के लिए ये value लिया है मैंने, सिर्फ logic समझाने के लिए मैंने value लिया है, A और B का, मुझे बताओ, अगर A multiplied by B करूँ, तो number of zeros कितने मिलेंगे, and, जब A plus B करूँ, तो number of zeros कितने मिलेंगे, अब direct calculate करके बताओ, जब A और B को multiply करेंगे, और जब A और B को add करूँगा, तो number of zeros कितने आएंगे, अगर, जब आप multiply करोगे, तो आपको पता है, एक, दो, और तीन, number of zeros मिलते हैं तीन, ठीक, number of zeros मिलते हैं, ठी, और जब मैं add करूँगा, रेको addition कर रहे हो, तो क्या बन जा रहा है, 2200, plus 110, तो value कितनी आ रही है, 2310, number of zeros end में कितना आ रहा है, सिर्फ और सिर्फ एक, इस चीज़ समझ में आया, जब multiply करता हूँ, तो 30 मिलेंगे, और जब add करूँगा, तो 10 मिलेगा, yes or no, जब add करूँगा तो 10, multiply करूँगा तो 30, तो यहाँ पर देखो क्या हो रहा है, logic क्या लिख रहा हूँ है, logic ये लिख रहा हूँ कि, whenever, two numbers, are multiplied, number of zeros कितने आते हैं, इनको आप add कर देना, दोनों टर्म के, जितने भी number of zeros हैं, उनको add कर देना, जब आप multiply कर रहे हो numbers को तो, और जब numbers are added, whenever, two numbers, are added, इस case में number of zero कितना आएगा, इस case में number of zero आता है, minimum of two, minimum of two numbers, ये दो conclusion आपको याद रखना है, question में कैसे use आएगा, हम solve कर लेंगे, जब भी दो number multiply हो रहे हैं, दोनों में कितने zero आते हैं, उनको add कर देना, और जब भी आप दो number को add कर रहे हो, तो उन दोनों में जो minimum value होगी, वही होगा number of zero, ठीक, जैसे कि यहाँ पर, इस question में, इसमें 2 zero, इसमें 1 zero, तो जब multiply किया, 1 cross B, तो number of zero कितना आया, 2 plus 1, number of zero आया, 2 plus 1, और जब मैंने addition किया, तो मैंने क्या देखा, इसमें 2 थे, इसमें 1 zero थे, तो minimum value क्या थी, एक, इसे लिए 1 zero is the answer, क्या clear है यह point, therefore 1 zero is the answer, is this point clear, जब आने आपर लिखा है, हो गया, देखो, कुशन एक देता हूं, find a number of zero in this expression, 200 factorial into, 100 factorial ले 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 ले, 200 factorial into 100 factorial, इसमें आप solve करके बताईए, what is number of zeros, what is number of zeros in this expression, हम अब तक सिर्फ एक value find करते आ रहे थे, या तो 200 factorial का, या 100 factorial का, अब इन्होंने multiply कर दिया, अब इस expression में कितने zero आएंगे, 9 plus 1 और 5 plus 5 को कैसे manage करेंगे, मतलब, ति वो case में नहीं consider करता है, क्योंकि मुझे आप factorial में पूछ रहा है, तो आपको नॉर्मल नंबर का नहीं पूछेगा, आशुतोष, आपको जनरली ये factorial के terms में दिया होगा, बड़ा value, तहाँ पर मैं इस formula से calculate कर लेता हूँ, कितने zero होंगे, सबसे पहला काम क्या होगा, 200 factorial में कितने zero है, ये find करो, 200 factorial में कितने zero है, कैसे find करते हैं, 200 by 5, 200 by 25, 200 by 125, इसके आगे नहीं जाओंगा, इसके आगे नहीं जाओंगा, बिकॉस अगला जो number आएगा, वो इससे बड़ा हो जाएगा, तो कितनी value दे रहा है ये, 40 plus, ये कितना देता है, ये देगा I think, 8 plus 1, तो 200 factorial में number of zeros कितने हैं, 49, ये मैंने find कर लिया, 200 factorial में कितने zeros हैं, 49, अब रही बात, 100 factorial की find करने की, 100 factorial में कितने 0 होंगे, 500 by 25, 100 by 125 मत करना, क्योंकि value वैसे भी 0 हो जाएगी, value जो है, वो वैसे भी 0 हो जाएगी, ये आगे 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 20, और ये आगे आगे आपका 4, तो इसमें कितने zeros आ रहे हैं, 24, ये मैंने अलग से calculate कर लिया, ये मैंने अलग से calculate कर लिया, कि 200 factorial में 49 zeros, and 100 factorial में 24 zeros, बट ये जो है, यहाँ पर multiply हो रहा है, तो number of zero क्या आएगा, property के accordingly, 49 plus 24, what is the answer, 13 और 7, तो ये आपका answer आ जाएगा, अगर multiplication पूछ रहा है तो, अगर multiplication पूछ रहा है तो, 73 is the answer, ठीक, 73 is the answer, जब भी आप multiply कर रहे हो, दोनों के individual zeros निकालना, और उनको add कर देना, दोनों के individual zeros निकालके, उसको add कर देना, ठीक, clear है ये point, yes, no, अब देखो, अगर यही सेम question इस form में पूछ था, कि find a number of zeros in 200 factorial, plus 100 factorial, अब इसका answer कितना आता, क्या क्या पूछ रहे हैं, सर मेरा एक doubt है, 5 से क्यों divide किये, कल का lecture देखिए, प्लस करेंगे, 0 को multiply, येस, इसमे answer कितना आएगा, 200 factorial, इसमें number of zeros मैंने कितना find किया था, देखो, यहाँ पर, 49 और 24, तो यहाँ पर number of zeros था 49, और यहाँ पर number of zeros था 24, 49 and 24, तो minimum value कितनी होगी, addition में क्या लेते हैं, minimum value, मतलब 24, this is the final answer, the number of zeros is 24, मुझे निए पता, 1176 कहां से आया, 25 कहां से आया, इसमें से minimum आपको choose करना था, इसमें से आपको minimum value choose करनी थी, तो answer is 24, number of zeros, number of zeros is 24, ठीक, क्या यहां तक clear है, 49 and 24 में सबसे छोटा value क्या है, 49 and 24 में minimum value क्या है, 24, यह हो गया, एक आखरी question, number of zeros का, फिर यह topic ही end हो जाएगा, permanently, number of zeros in this expression, find the number of zeros in this expression, find the number of zeros in this expression, इसमें सब आ गया है, मुल्टिप्लिकेशन एडिशन सब आ गया, टेक टू मिनिट एंड सॉल्व दिस कुश्चिन, सब डू इन रिटन, लिखा तो था मैंने 200 और 100 फेक्टोरियल का, वहाँ पर, कितना जिरो आएगा इसमें, नमबर आफ जिरो स, 14 आ रहा है, क्या सॉल्व करनी की जरूरत है, या आगे चलू, क्या सॉल्व करनी की जरूरत है, या आगे चले, सॉल्व करना है, लोग, कर देते, सबसे पहला काम क्या होगा, सबसे पहला काम होगा, 80 फेक्टोरियल, इसमें कितना होगा, 0s number of zeros 80 factorial में value आ जाएगी 80 by 5 plus 80 by 25 इसके आगे solve करने की ज़रूत नहीं है कितना आता है 16 और यहां पर आ जाएगा आपका 3 तो 80 factorial में zeros कितने आ गए 16 plus 3 19 16 16 plus 3 19 30 factorial में कितने 0 आएंगे 30 factorial में कितने 0 आएंगे यह हो जाएगा 30 by 5 30 by 25 यह बनेगा 6 plus 1 इसमें आ गया 7 इसमें आ गया 7 क्योंकि यह multiply हो रहा है तो यह जो मेरा कर्म है 18 to 30 factorial इसमें total zeros कितने आएंगे 80 factorial into 30 factorial इसमें आ जाएंगे आपके 19 plus 7 which is 26 zeros ठीक इसमें आएगा 26 zeros अब क्या हो रहा है यह तो आगया 26 0 अब बच गया 60 factorial इसमें क्योंकि यहां पर addition है बीच में इसमें number of zeros कितने आएंगे किसी ने calculate किया है इसमें number of zeros कितने आ रहे है 60 factorial में अगर किसी ने calculate किया है तो 14 आ रहा है ठीक अब मुझे एक बताओ यहां पर आ रहा है 26 plus 60 factorial minimum किसमें है minimum किसमें है minimum is 14 तो final answer क्या होगा final answer is 14 इसके साथ मैं यह number of zeros वाला topic end करता हूं इसके बाहर कुछ भी नहीं है जितना हमने पढ़ लिया इतना ही है कि जितना मैंने पढ़ लिया इतना ही है अब जो है देखो अब जो topic हम लोग पढ़ने वाले हैं हलाकि हम इसका basics पढ़ चुके हैं number system और I would use the word decimal number system expansion के जो questions होते हैं this is one of the most important topic reason यह है कि हर साल उन्हों on an average three to four questions लगभग 10 marks आपके यही से बन रहे हैं यहां पर आपके लगभग 10 marks जो है concept का यूज लगा कि आपको सवाल सॉल्फ करना होता है इस concept के questions लगा कि आपको question को सॉल्फ करना होता है नहीं देखो कोई बात नहीं कोई ट्रिक नहीं होता है यहां पर सॉल्फ करने के लिए यहां पर कोई ट्रिक नहीं होता आपको वैल्यू पूट करके देखना पड़ेगा आपको वैल्यू पूट करके चेक करना पड़ेगा अधर्वाइस यह कुशन्स नहीं बनेंगे तो हम पीवाई क्यूजी लेकर सॉल्फ करते हैं फिर्स्ट कुश्चन इस अ थ्री डिजिट नंबर ये सी साल का कुश्चन है थ्री डिजिट नंबर ए बी सी ओन मुल्टिप्लिकेशन on multiplication with d gives 37 double d where a b c d where a b c d are different non zero digits are different non zero digits what is the value of what is the value of a plus b plus c यह है question a plus b plus c की value क्या क्या होगी पहला option 18 दूसरा option 16 तीसरा option 15 और फोर्थ option है के नौट बी डिटर्माइंड इक शॉट फॉर्म में लिख रहा हूँ c b d cannot be determined बताओ क्या करेंगे इस question में यह है c sat 2023 का सवाल बहुत सारे questions ऐसे हैं हर एक टाइप का सवाल बनाएंगे solve कैसे करेंगे यह बताओ answer तो नहीं चाहिए मुझे answer नहीं चाहिए मुझे मुझे process जानना है कि how you are going to approach this kind of question hello friends welcome to our session मेरा नाम अंकित तिवारी और हमने जो seaside की series start की है for 2024 उसमें आज हम लोग एक important section cover करेंगे which is known as number system हर साल 15 से 20 question number system topic से पूछे जाते हैं out of 80 questions में से और अगर आप इस lecture को end to end देखते हैं तो अगर 20 questions आ रहा है तो 15 questions आप easily solve कर सकते हैं by using all the concepts which we are going to discuss in today's video तो चलिए session को start करते हैं session start करने से पहले important information अगर मैं CSAT को two months में cover करना चाहता हूं that is by April end so you can join our CSAT batch जिसका admission start हुआ है 8th of March से 10 last 10 years का PYQ discussion 1500 plus questions in form of practice sheet 10 mock test basic to advanced level preparation formula based questions होते हैं उसको change करके जो logic और concept based questions हैं वो सारी की सारी चीज़ों को cover की जाएंगी the price for the course is 3999 and the code for maximum discount is 80 life देखो यहां पर ना आपको value put करके solve करना पड़ेगा यहां पर आपको value put करके solve करना पड़ेगा देखो क्योंकि previous year question है मेरे बात पहले ध्यान से सुनना क्योंकि previous year question है तो ऐसा question दुबारा नहीं आएगा बट इस concept पर question आएगा तो इन questions के थुरू मैं answer नहीं ला तो चलिए start करते हैं on multiplication with D सबसे पहली चीज़ की वर्ट समस्ते हैं आपर सबसे पहला की वर्ट क्या है they are different non zero digits क्या मतलब हुआ इसका different non zero digits का मतलब क्या होगा what is the meaning of different non zero digits what is the meaning of different non zero digits zero नहीं हो सकता ABCD की value क्या क्या हो सकती है ABCD जो है they can be either one two three four five six seven eight nine इसी में से कुछ होंगे इसी में से कुछ होंगे one से लेकर nine तक zero नहीं आ सकता और क्या दो इनकी values do alphabets की value same हो सकती है क्या दो alphabet की value same हो सकती है क्या दो alphabet की value same हो सकती है हाय आना नहीं हो सकती because different is given different non zero digit is given yes मत लिखो भई सवाल पढ़ो पहले different they are different same value नहीं हो सकती अब देखो क्या हो रहा है ABC का multiplication जब मैं D के साथ कर रहा हूं पुशन में क्या बोला है ABC का multiplication जब D के साथ कर रहा हूं तो क्या value मिल रही है 37DD यह मिल रहा है 37DD yes or no it's coming out to be 37DD means ABC की value क्या हो सकती है 37DD divided by D process देखते जाओ सर्फ 37DD divided by D starting में थोड़ा जीब सा लाइगा पर जब 4-5 question कर लेंगे तब आपको feel आ जाएगी 37DD divided by D अब यहां पर मैं इसको expand कर दे रहा हूं numerator को decimal expansion में क्या बनेगा यह यह बन जाएगा यही नंबर का expansion मैंने लिया था कि 37DD कैसे होगा सोनक क्योंकि एक्जाम में में mention है मैं question पर सवाल नहीं उठा सकता हमारा काम है सवाल सॉल्फ करना हम सवाल पर सवाल नहीं उठा सकते कि 37DD क्या हां से आ गया अच्छा इसको जब अधिक इतना हो जाएगा 11 क्या यह expression समझ में आया 3700 divided by d plus 11 क्या यह expression समझ में आया मैंने इसको थोड़ा simplify किया मैंने इसको थोड़ा simplify किया अब उसको आड़ करोगे 3000 को 700 से 10D को डी से तो आपको वैल्यू आ जाएगी अब देखो क्या हो रहा है अब मैं यहां पर वैल्यू एज्यूम करना स्टार्ट करूंगा और कोई तरीका नहीं सॉल्फ करने का अब सबसे पहले यहां पर अगर डी की वैल्यू वन एज्यूम करेंगे तो तुम मुझे बताओ अगर और आप डी को वन एज्यूम करते हो तो अबिसी की वैल्यू कितनी आएगी अगर यहां पर डी को वन रखते हो तो भीक्त कुङ है पॉसिब एक पूर सवाल पढ़ना है इसे लिए D equal to 1, this is wrong, मुझे यहाँ पर एक तीन डिजिट का नमबर, नॉट 4 डिजिट, अब क्या करेंगे, नहीं मिला solution, D को 2 लेते हैं, अब बताओ ABC कितना आएगा, आपको solve करना है, 3700 by 2 plus 11, ठीक, एक मालिक जेता हूं, 3700 by 2 plus 11, कितना आएगा, कितना आएगा, बताओ, डिवाइड करके, ये बन जाएगा, 1850 plus 11, 1861 आएगा, 1861, this is the solution, 1861, अब बताओ, क्या ये solution possible है, is this solution possible, क्या ये solution possible है, नहीं, क्यों, क्योंकि मुझे तीन डिजिट का नंबर चाहिए, not 4 डिजिट, not 4 डिजिट, तो ये भी गलत, D equal to 1 पे भी valid नहीं है, 2 पे भी valid नहीं है, अब चलो, क्या D को 3 ले सकता हूं, A, B, C is equal to 3700, divided by 3 plus 11, क्या ये solution possible होगा, मुझे बताना, क्या ये solution possible होगा, कितना मिलेगा, 3700, divided by 3 plus 11, 3700, divided by 3 plus 11, क्यों नहीं होगा possible, क्योंकि ये decimal में value दे रहा है, it is giving the value in decimal, A, B, C, point something something आने लगेगा, ठीक है, अपने answer भी लिखा है, good, 1, 2, 3, 3, point 3, 3, decimal में आ रहा है, इसलिए ये भी गलत, ये भी गलत होगया, सर इसको भी नहीं ले सकते, D की value 1, 2, 3 नहीं हो सकती, what about 4, अगर D को मैं 4 लूँ, अगर मैं D को 4 लूँ, तो ABC कितना आएगा बताना तो, 3700 डिवाइड बाइ 4 प्लस 11, कितनी value आएगी, अगर आप D को 4 लेते हैं, तो 3700 बाइ 4 प्लस 11, 936 आ रहा है, good, क्या ये possible है, is this solution possible, D को अगर आप 4 ले रहा हों, तो ABC की value आ जा रही है, 936, yes, तो हमसे क्या पूछा है, exam में, हमसे पूछा है, A प्लस B प्लस C की value, कितना आएगा, 9 प्लस 3, 12, प्लस 6, answer is 18, कौन सा option टिक करूँगा यहाँ पर, option number A, option number A, समझे में आया, कैसे सवाल को बनाना है, यहाँ पर आपको value रख के solve करना पड़ेगा, और कोई तरीका नहीं है, और ऐसे question exam में, पूछे जा रहे हैं काफी सारे, ऐसे question exam में काफी सारे पूछे जा रहे है, येस, critical, 10 D, प्लस D, 11, आया की नहीं आया समझ में, प्रैक्टिस से आयूशी, प्रैक्टिस से, पहले आप समझो, जल्दी सॉल्व तब करोगे, देखो, जल्दी सॉल्व करना ना, इस टू स्टेप प्रोसेस, मैंने कई बार डिस्केशन किया है ये चीज़ को, कि students गलती क्या करते है, they directly move to speed, answer ही नहीं आता, क्या करोगे आदे घंटे में paper खतम करके, जब answer ही सही नहीं आ रहा तो, पहला focus speed कभी नहीं होना चाहिए, ये SSC, CGL या banking का exam नहीं है, आपको 33% marks लाना है दो घंटे में, यहाँ पर accuracy important होती है, पहला focus इस पे, भले सवाल 5 मिनट में बने, भले question 5 मिनट में बने, बट सही बने, बट सही बने, पहला आपका काम ये होना चाहिए, accuracy, एक बार accuracy आ गई, फिर हम practice करके speed पे आ जाएंगे, मैं ये नहीं बोल रहा हूँ कि speed important नहीं है, speed is important, बट पहला criteria accuracy है, फिर दूसरा criteria speed है, सीधा speed पे जाओगे तो फस जाओगे, किसी का कहना है सर, option back check कर सकते हैं, बिलकुल back check कर सकते हो आप option, अप option से value find कर सकते हो, बट UPSC भी जानता है, UPSC भी जानता है कि बच्चे smart है, हम लोग जो है option से check कर लेंगे, इसलिए एक option दे देता है, cannot be determined, या none of the above, ऐसे questions में एक option रहता है, cannot be determined, none of the above, फस गए आप, अब कैसे check करोगे, अब कैसे check करोगे, कोई तरीका नहीं है check करने का, अम्रेश आप message प्लीज एक बार करिए, आप बार बार message कर रहे हैं, तो बहुत सारे genuine comments चले जाते हैं, ये एक issue आ रहा है, अम्रेश, ठीक, एक issue आएगा, बार बार एक चीज़ को लिखेंगे, तो फिर बाकियों के messages चले जाते हैं, प्लीज राइट one time only, हाँ, अब चलो, मैं इसको आगे continue करता हूँ, मैं इस question को यहाँ पर नहीं रोक रहा, suppose, अगर मैंने D की value 5 ली, तब क्या आएगा ABC बताओ, अगर मैं D को 5 लेता हूँ, तब ABC कितना आएगा, please tell me, 3700 divided by 5 plus 11, क्या value आएगी, ये value कितनी आएगी ABC की, सर, ABC की value आजाएगी 751, कितना solution आ रहा है, 7 plus 5, 14, 14 plus 115, ये देर आएगा value, 7 plus 5 plus 1, 15, है न, A plus B plus C, 15, ये possible है कि नहीं है, ये solution possible है या नहीं है, is this solution possible or not, सब बिल्कुल possible है, तीन डिजिट का नंबर है 751, तो answer क्या होगा, 7 plus 5, 14 plus 1, 15, 15 भी तो हो सकता है answer, अब क्या करोगे, ये option भी match कर रहा है, ये option भी match कर रहा है, option A भी match कर रहा है, option C भी match कर रहा है, तो क्या choose करना पड़ेगा, तब कौन सा choose करूँगा, क्या option number D correct होगा, we cannot be determined, this is wrong, this is wrong, सवाल को इसे लिए पढ़ना बहुत जरूरी है, सवाल में क्या लिखा था, they are different non-zero digits, अगर इस case में मैंने D को 5 ले लिया, तो मुझे B 5 नहीं मिल सकता, समझ रहे हो, ये जो है गलत है, आप मैंसे काफी लोग को doubt था, comment में लिख रहे थे, क्या बोला है, different non-zero digit भाई, D अगर 5 हो गया, तो B की value 5 नहीं आ सकती, ये जो है आपका 5 नहीं हो सकता, ठीक, इसे लिए, this is wrong option, yes, this is not 15, this is 13, 7 plus 5, 12 plus 1, 13, समझे, तो D वाला option, D equal to 5 is not valid option, अरे 13 छोड़ो तुम concept को समझो इदर, कि D की value को 5 क्यों नहीं ले सकते, अगर D 5 लोग है तो B भी 5 हो जाएगा, therefore, this is wrong, और इसके आगे की values आप चेक कर लेना, D को 6, 7, 8, 9 कुछ भी रखोगे, तो ABC हमेशा decimal में मिलता है, ठीक, ABC हमेशा decimal में आ जाता है, तो ये value कभी नहीं हो सकता, ये दो value कभी नहीं हो सकते, 3, एक बचता है D equal to 4, और एक बचता है D equal to 5, 5 इसलिए मैं neglect करूँगा, because repetition आ जा रहा है, तो correct answer is 18 only, correct answer is 18 only, ये भी नहीं होगा, ये भी नहीं होगा, सिर्फ और सिर्फ ये होगा, तब जो है, सिर्फ और सिर्फ ये होगा, तो एक एक वर्ड आपको पढ़ना पढ़ेगा, different non zero digits, नहीं नहीं, ऐसा कहीं नहीं लिखाए कि first को सही answer मानेंगे, आगे चले, ये question अगर clear है तो, देखो सारे, obviously exam में तो check करना पढ़ेगा, बट आप उसको ध्यान रखना कि decimal जिसमें मिल रहा है, में आपको check करना होगा, 4 और 5 पर ही, बिर्दविंद्र, 4 और 5 पर हमें check करना पढ़ेगा, D11 नहीं जा सकता न, non zero digits बोला है, तो 0 से 1 से लेकर 9 तक की तो होगा, यह first class में बताया था, decimal number system पढ़ाते वक्त, यह decimal number system में मैंने बताया था, चलो एक और सवाल बनाते हैं, थोड़ा अलग, यह भी PYQ ही है, A, B and C, D are two digit numbers, multiplying A, B with C, D, multiplying A, B with C, D, results in, results in, results in, three digit numbers, result in three digit numbers, D, E, F, D, E, F, ठीक, उसके बाद, adding, अब इसको add भी कर रहे हैं, adding, D, E, F, with, another three digit number, with another three digit number, क्या है वो, G, H, I, G, H, I, the result is 975, result is 975, click, अच्छा, अब क्या बोला है, further, A से लेकर आई तक न, A, B, C, D, E, F, H, I, ये सारे के सारे क्या हैं, बेर डिस्टिंक्त डिजिट, बेर डिस्टिंक्त डिजिट, अब क्या बोल रहा है, if e is equals to 0 and f is equals to 8 then what is a plus b plus c what is a plus b plus c yes all after option is six seven eight nine six seven eight nine repetition repeat on a value same हो जाया है अगर abc 946 होता तो 9 plus 4 plus 6 कर लेते बट उसकेस में वो नहीं आया था ना हमारा what is the value of a plus b plus c नहीं एक रंजन घुमा फिरा के चीज़े वही हो रही है क्या मैं सॉल्फ करूं should I solve this question कि बन गया अगर ट्राइ करेंगे तो मैं आपको वेट वेट कर लूँगा अगर ट्राइ नहीं कर रहे हैं तो लिट मी सॉल्फ we should not wait we should not waste time कि एक्जाम हमारा सर पे आ गया है देखो सबसे पहले की वर्ड निकालते हैं क्या है पहला कीवर्ड एबी और सीडी क्या है देयार टू डिजिट नंबर ठीक दोनों को मल्टिप्लाई करता हूं तो एक तीन डिजिट नंबर बनता है वो तीन डिजिट नंबर का नाम क्या है डीएफ वो तीन डिजिट नंबर का नाम है डीएफ अब डीएफ को एक और तीन डिजिट नंबर से आड़ करता हूं जी एचाई से तो क्या मिलता है नाइन सेवेंटी फाइफ A, B, C, D, E, F, G, H, I, R, distinct digit E value given है F value given है अब एक बात बटाओ distinct digit का मतलब क्या होगा क्या यहां कहीं पर भी non zero value लिखा हुआ है क्या यहां पर कहीं पर भी non zero value गिवन है स्टेट्मेंट में कच कहीं पर भी नौन जिरो वैल्यू लिखा है नहीं लिखा है तो जो ए से लेकर आई तक क्यूँ है यह लोग जिरो वैल्लू ले सकते हैं अजाते हैं नहीं सब्सक्नेर каче exert the यह पॉसिबिलिटी है मेरे पास तो मैं यह पर लिखता हूँ देखो A B C D E F G H I यही तक था ना कहां तक था यह से लेकर आई तक यह क्या क्या वैल्यूस ले सकते हैं यह ले सकते हैं 0 1 2 3 4 5 6 7 8 और 9 13 थी थीस वैल्यूस आर पॉसिबल इनके लिए बट इस्टिंक्थ होंगे ठीके टिर्डिपरेंट मतलब अगर जीए टू ले लिया तो कोई और जो है वह टू नहीं ले सकता ठीक अघर किसी ने टू ले लिया तो फिर वह टू नहीं ले सकता कि एक सेकंड लेडमी चेक जीब भी present है ठीक है अब देखिए यहाँ पर E की value 0 गिवन है और F की value 8 गिवन है तो पहले मैं assign कर देता हूं ए में दे देते हैं 0 और F में ले लेते हैं 8 तो 0 यहां से हट गया और 8 यहां से हट गया अब और कोई value नहीं हो सकती है जीरो नहीं हो सकता 8 नहीं हो सकता E, F को G, H, I से add करो, तो क्या मिल रहा, 9, 7, 5, 9, 7, 5, अब आप बताओ, इसकी value कितनी है, 8, 8 प्लस I, कभी भी 5 मिलेगा, क्योंकि I की value 0 नहीं हो सकती, I की value 0 नहीं हो सकती, because 0 तो E है, तो F प्लस I हमेशा क्या होगा, 8 प्लस I, it is not 5, it should be 15, यहाँ पर एक carry आ रहा होगा, यहाँ पर एक carry आ रहा होगा, यह 5 नहीं होगा, इसको 15 होना पड़ेगा, इसको 15 होना पड़ेगा, तो I की value मुझे क्या मिल गई यहाँ से, 15-8, nothing but 7, 15-8 is nothing but 7, तो यहाँ पर लिख लेते हैं, I की value आ गई 7, इसको भी हटा दो, इसको भी यहाँ से हटा दीजे, क्या यह point clear है, आपको add करके देखना है, आपको add करके देखना पड़ेगा, अब यहाँ पर E की value कितनी given है, सर E की value है 0, ठीक, E की value क्या है, 0, अब मुझे बताओ, 1 प्लस 0 प्लस H, 7 होना चाहिए कि 17 होना चाहिए, 7 होना चाहिए या 17 होना चाहिए, आपके हिसाब से, 17 के लिए आपको यहाँ पर big values लेने पड़ेंगे, 17 देखो कितना हो रहा है, अगर आपको 17 करना है तो H को कितना लेना पड़ेगा, 16, H को 16 लेना पड़ेगा जो possible नहीं है, मतलब यहाँ पर कोई carry generate नहीं होगा, 1 प्लस 0 प्लस H is equal to 7, तो H की value आ गई 6, H की value क्या आ गई, H की value आ गई मेरी 6, यहाँ पर से 6 को भी हटा दीजे, यहाँ पर से 6 को भी हटा दीजे, अब क्या बचा, अब बचा D and G, अब बचा D and G, अगर मैं D plus G को add करूं, तो value कितना मिलना चाहिए 9, ठीक, अगर मैं D और G को add करूं, तो answer आना चाहिए 9, अब बताओ D और G की क्या-क्या value possible है, D और G की क्या-क्या value हो सकती है, 4 या 5 में से कुछ भी दे दो, या तो यह 4 हो या 5 हो, नहीं तो 5 या 4, एग्जैक्ट नहीं बता सकता मैं, बट 5 और 4 में से कोई एक होगा, 5 और 4 में से ही कोई एक होगा, तो ये भी चला गया, ये भी चला गया, ठीक है, D भी गया, G भी चला गया, अब कौन बचा, अब बताओ, अब क्या बचा इसमें से, सारे वैल्यूज ले लिए, अब बचा A, B और C, ठीक, अब बचा सिर्फ A, B, and C, अब मुझे बताओ A, B, C की क्या वैल्यूज हो सकते हैं, A, B, C की क्या वैल्यूज पॉसिबल हो सकती हैं, 1, 2, 3, और 9, नंबर्स का क्या बच रहे हैं, देखो, A, B, C, 1, 2, 3, and 9, क्या हो सकते हैं, A, B, C की वैल्यूज, क्या 9 पॉसिबल है, क्या 9 पॉसिबल है, 9 को क्यों रिजट करूँगा, आपका एंसर एकदम सही है, 9 को क्यों रिजट करूँगा, दो रिजट होते हैं, एक तो 9 यहाँ पर आ चुका है, B प्लस G, और दूसरा रिजट यह होता है, आप मल्टिप्लाई करके देखना घर पे, कि इनके मल्टिप्लिकेशन को 3 डिजट का ही नंबर रखना है, अगर आप A, B और C, क्योंकि D की व वाल्यू फिक्स हो गई है, 5 यह 4, अगर आप A, B, C में से किसी को भी 9 रखोगे, तो मल्टिप्लिकेशन चार्ड डिजट का हो जाता है, मल्टिप्लिकेशन जो है, वो चार्ड डिजट का हो जाता है, तो आपके पास क्या बचासर है, हटा दो, यह 1, 2, 3 में से ही कुछ एक होंगे, क्या होंगे मुझे नहीं पता, बट इन में से ही एक होंगे, तो 1 प्लस 2 प्लस 3, इनका एडिशन कितना आ जाएगा, 6, this is the final answer of this question, option number A, option number A, yes or no, आया समझ में, किस तरीके से मैंने find किया, आपको process सीखना है, आपको value रख के find करना पड़ेगा exam में, इसमें कोई तरीका, कोई formula कुछ नहीं होता, आपको value substitute करके answer find करना पड़ेगा, nothing else, और ये question हर साल बढ़ते जा रहे हैं, हर साल जो है, इस type के questions जो है, वो increase होते जा रहे हैं, जो UPSC पूछ रहा है, वो complex शुरू में लगेगा, मैंने कहा था, 4-5 question का wait करो, 4-5 question का wait करो, फिर वो automatically feel आने लगीगी, क्या चल रहा है, second last step कौन सा है, second last step कौन सा है, ABC की value कैसे, सबका सब cancel हो गया था, 1, 2, 3 और 9 बचा था, 1, 2, 3 और 9 बचा था, तो मैंने ये बोला कि 9 value नहीं लेगा, क्योंकि अगर आप 9 put कर दोगे न, तो AB into CD, AB multiplied by CD, ये तीन डिजिट से बढ़ा हो जाएगा, ये तीन डिजिट से बढ़ा हो जाएगा, ठिक, और D प्लस G को मैंने कैसे लिखा, अरे सिंपल सी बात है, D प्लस G को 9 रखना है, 9 कब मिलेगा, या तो 5, 4 हो नहीं तो 4, 5 हो, दोई चीज़ में तो मिलेगा answer आपको, ठीक, एक बार देखो उसको फिर से discuss करेंगे बाद में, एक और सवाल, ऐसा ही question जो UPSC और फिर से एक बार पूछा गया था, if A, B, C and B, E, F are both three-digit number such that A, B, C, D, E, F A, B, C, D, E, F are distinct non-zero digits are distinct non-zero digits are distinct non-zero digits such that A, B, C plus D, E, F is nothing but one, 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 one थिक, what is the value of what is value of A plus B plus C plus D plus E plus F यह आपको find करना है this is the question options are 28, 29, 30, 31 28, 29, 30, 31 इसको कैसे solve करेंगे how we are going to solve this question exact value नहीं बता सकते आश्यू उस question में क्योंकि 1, 2 और 3 में से कोई एक होगा A, B, C but exactly क्या होगा हम नहीं बता सकते इसमें इसमें शुरूती ने लिखा 29 into 15 can be a 3 digit number नहीं शुरूती वो गलत है because आप सक्ष्चन को देखना है A, B into C, D कितना आ रहा है D, E, F बतलब अगर आप D को आप 5 रख रहे हैं तो वो 5 और बतलब उसका 100 digit 5 आना चाहिए जो की नहीं मिलेगा उस केस में Should I solve? चलिए तो आसान कोश्चन है यह सबसे पहले keyword पर focus करो keyword क्या है यहां पर कि they are distinct non zero digits non zero digit का मतलब क्या हुआ non zero digit का मतलब हुआ कि 1 से लेकर 9 तक के ही हो सकते है A, B, C, D, E और F जो है यह लोग जो है 1 से लेकर 9 तक के ही value लेंगे और distinct है तो अलग-अलग value लेना पड़ेगा distinct है तो अलग-अलग value लेना पड़ेगा अब देखो कैसे बनाएंगे इस question को इन्होंने बोला किया ABC plus DEFS 4 times 1 A, B, C, D, E, F add करने पर कितना आ रहा? 1, 2, 3, 4 अब एक बात बताओ, पहले वाले को मैं देखता हूं यहां पर focus करना C plus F यह कभी 1 हो सकता है यह यहां पर 11 होना चाहिए आप बताइए सोचके क्योंकि C और F कभी भी 0 नहीं हो सकते इस में से C और F जो है दोनों में से कोई भी 0 नहीं हो सकता क्योंकि options क्या क्या available है 1 से लेकर 9 तक के ठीक है 0 आप ले नहीं सकते तो यह हमेशा क्या बनेगा यह हमेशा बनेगा 11 ठीक C plus F is 11 11 आ रहा है मतलब एक carry generate हो रहा होगा उपर में एक जो है carry generate हो रहा होगा उपर में यह point clear है एक carry generate हो रहा है बी के उपर अब second वाले term को लिखते हैं देखो 1 प्लस B प्लस E क्या यह कभी 1 के बराबर आ रहा होगा यह 11 के बराबर होगा यह 1 के बराबर होगा यह 11 के बराबर होगा क्योंकि यह दोनों कभी 0 नहीं हो सकते तो it should be equal to 11 11 मतलब यहां पर एक carry generate हो गया ठीक यहां पर एक carry generate हो गया तो मुझे equation क्या मिली B प्लस E is equal to 11 minus 1 यह आ गया 10 यह आ गया C plus F is 11 B plus E is 10 अब आखरी वाला 1 प्लस A plus D यह किसके बराबर होना चाहिए 11 के मतलब 1 प्लस A plus D is nothing but 11 A plus D की value कितनी आ गई 10 क्या यह समझ में आया तीनों equation किस तरीके से मैंने बनाया क्या यह तीनों equation clear है अब देखो मुझसे पूछा क्या है मुझसे पूछा है A plus B plus C plus B plus E plus F मुझसे addition पूछा है ठीक मुझसे addition पूछा है मैं इसको कैसे लिख सकता हूँ मैं इसको लिख देता हूँ यहाँ पर हमने किस form में find किया था A plus D B plus E C plus F मैं इसको यह लिख देता हूँ इसकी value कितनी है 10 11 add कर लो answer is 31 नितिन आपको exact A, B, C, D, E, F नहीं find करना था इस question में आपसे addition पूछा है वहाँ से भी करोगे तो answer सही आएगा but कुछ से सिर्फ और सिर्फ addition पूछा है therefore answer is 31 yes, no कुछ गलत कर दिया कि मैंने 10 plus 10 plus 11 करोगे 31 ही तो आएगा और क्या आएगा 10 plus 10 plus 1 करेंगे तो answer कितना आएगा 31 ही आएगा I have doubt in 2023 set A question number 5 LCM वहाला green red पढ़ेंगे ना आने वाले session में ही पढ़ेंगे LCM का application होता है यह PYQ है यह सारे की सारे questions और previous year questions these all are PYQs यह आपको आसान लगा होगा थोड़ा शुरू की तीन question बना लिये हैं तो यह वाला नहीं बना पाऊगे PQR यह वाला नहीं बनेगा एक यह वाला try करना तो एक यह वाला question try करना let A3BC and DE2F be a four digit numbers where each letter represent where each letter represent a different digit each letter represent a different digit greater than 3 okay if the sum of the numbers if sum of numbers यह जो दो number दिये वह हैं इनका addition कितना आ रहा है is 15902 15902 then find difference between A and D A और D के बीच का आपको difference find करना है ठीक options are one two three four hmm answer आएगा इस केस में सोच के बताओ अब answer आना चाहिए I believe मैं solve कर दू चलो देखते हैं cancer आएगा let me solve a3bcde2f here रहो a3bc और क्या था d e2f ठीक d e2f अब इसका addition कितना आ रहा है 15902 15902 अब इन्होंने क्या बोला a b c d e f के बारे में इन्होंने a b c d e f के बारे में बोला है कि they represent different digit greater than 3 3 से बड़े digit है ये 3 से बड़े हैं तो ये क्या क्या हो सकते है क्या possibilities है 4 5 6 7 8 9 यही possibility होगी और कोई value नहीं हो सकता yes or no 4 5 6 7 8 9 इसके अलावा कुछ नहीं हो सकता है क्योंकि greater than 3 होना है अब अगर greater than 3 होना है तो पहला relation क्या मिल रहा है यहां पर c plus f 2 कभी नहीं होगा it should be 12 c plus f should be 12 12 करोगे तो one carry यहां चला जाएगा एक carry यहां चला गया ठीक c plus f is 12 अब मुझे बात बताओ अगर c plus f 12 है तो मैं क्या क्या केस ले सकता हूं यहां पर मैं यहां पर क्या क्या केस ले सकता हूं क्या क्या वैल्यूज आर पॉसिबल देखो एक तो यह हो सकता है कि आप 8 और 4 को consider कर ले आप 8 और 4 को consider कर लो 12 मिल जाएगा नहीं तो और कोई possibility दिखरी है एक और possibility दिखरी है sir 7 and 5 को consider कर लेते है 7 plus 5 भी तो 12 हो जाएगा और कुछ नहीं और कोई possibility नहीं exist कर दी और कोई possibility नहीं exist कर रही अब देखो इस case में आप क्या करोगे या तो 8-4 में से कुछ एक लेना पड़ेगा नहीं तो 7-5 में से कुछ एक लेना पड़ेगा कौन सा लूम है अगर doubt आया कभी भी मन में तो आप कोई भी एक लेकर solve कर लो आप कोई भी एक लेकर solve कर लो । ठीक तो यहीं assume कर लेता हूं मैं इसका मतलब क्या हुआ यह हो गया c मतलब 4 हट गया और 8 हट गया ठीक यह मैंने यह झीओम कर लिया कि वह 8 और 4 हैं अब इसको देखो 1 plus b plus 2 plus 0 1 plus b plus 2 यह किसके बराबर आएगा जीरो कभी नहीं हो सकता यह होगा 10 10 मतलब एक कहरी यहां पे लगा दो वन प्लस बी प्लस टू टेन बी की वैल्यू कितनी हा रही है बताओ 10-3 7 अच्छा हुआ मैंने 7,5 नहीं लिया क्योंकि अगर मैं 7,5 लेता तो देखो यहां पे इसलिए बी की वैल्यों हो जाएगी 7 और सी और आफ हो जाएंगे 8 या 4 में से कोई एक तिक 8 या 4 में से कोई एक हो जाएंगे अब यहां पर देखते हैं 1 प्लस 3 प्लस ए यह 9 होगा 19 होगा आप बताईए यह 9 होगा की 19 होगा देखते हैं सॉल्फ करके मुझे नहीं पता क्या होगा 1 प्लस 3 प्लस E is equals 2 1 प्लस 3 कितना होता है 4 प्लस E अब आप एक बात बताओ आप एक बात बताओ यह जो है वो आपका 5 6 7 8 और 9 हो सकता है तो 9 प्लस 4 या कभी भी यह 19 मिल पाएगा आपको कभी भी आपको 19 नहीं मिल पाएगा तो यह होगा 9 के बराबर तो E की वैल्यू कितनी आ गई सर्फ 5 आ गया यह का वैल्यू मतलब यह हट गया यहां से यह भाई साब भी चले गए यह भाई साब भी चले गए अब एन्ड में क्या बचा ए एक इसका एडीशन कितिना होगा इसका एडीशन होगा थरhrN a plus d is equal to 15. अब बताओ अगर iagon plus D 15 होना है तो क्या ही combination possible है six or nine का और कोई combination possible नहीं है six or nine का combination is possible अगर six or nine है तो इनके बीच का difference क्या होगा three इनके बीच का difference क्या होगा three तो the correct answer is option number C the correct answer is option number C आया समझ में यह अला process I believe अब question easy लग रहा होगा starting में थोड़ा tough लगेगा because पहला question था बट धीरे धीरे आपको यह habit develop करनी है आपको यह habit क्योंकि यह question तीन से चार आने वाले है exam में यह question तीन से चार आने वाले है exam में यह पहले का question है ठीक है यहाँ पर elimination लग सकता था बट अपके questions में नहीं लगेगा ठीक जलो आज इतना ही पढ़ाता हूं कल और ऐसे questions करेंगे दो तीन उसके बाद remainder theorem start करेंगे ठीक ऐसे questions और करेंगे डोंट वरी और भी questions है बहुत सारे questions है ऐसे 1 plus 3 plus e समझ में नहीं आया कहा है और वन प्लस 3 plus e को मैंने 9 कर दिया तो 1 plus 3 4 तो e की value कितनी आएगी 9 minus 4 means 5 9 minus 4 means 5 ठीक LCM का question भी करा दूंगा रजत जब वो topic करेंगे तब करा दूंगा wait for one or two days not more than that hello friends welcome to our session मेरा नाम अंकित तिवारी और हमने जो seaside की series start की है for 2024 उसमें आज हम लोग एक important section cover करेंगे which is known as number system वही हर साल 15 से 20 question number system topic से पूछे जाते हैं out of 80 questions में से और अगर आप इस lecture को end to end देखते हैं तो अगर 20 questions आ रहा है तो 15 questions आप easily solve कर सकते हैं by using all the concepts which we are going to discuss in today's video तो चलिए session को start करते है session start करने से पहले important information अगर मैं CSAT को two months में cover करना चाहता हूं that is by April end तो you can join our CSAT batch जिसका admission start हुआ है 8th of March से 10 last 10 years का PYQ discussion 1500 plus questions in form of practice sheet 10 mock test basic to advanced level preparation जो formula based questions होते हैं उसको change करके जो logic और concept based questions हैं वो सारी की सारी चीज़ों को cover की जाएंगी तप्राइस फॉर दा कोर्स त्री ट्री ट्रिपल नाइन एंड़ कोड़ फॉर maximum discount is 80 life last question क्या था कुछ homework दिया था क्या मैंने क्या मैंने homework दिया था क्या कोई question yes कोन सा कॉश्यन था भाई कोन सा कॉश्यन हुग था कुछ्यन हों भेगत है यह वाला डिफरेंस बट्वीन एंडी अच्छा 200 का पावर 6N वाला अच्छा ठीक है ठीक है कि यह वाले कोश्चन में कॉंफिडेंस आया है A B C D D E F इस टाइप के जो कुश्चन होंगे इस टाइप का जो कुश्चन हम ने किया था ठीक है येस ठीक है अक्षद कोई शू नहीं है आप जॉइन कर सकते हैं सेशन को एंसर इस 3 पावर 97 येस चलो ठीक है लेट एस कम टू टोड़े सेशन ये देखो वो जो A B C D वाले कुश्चन से जहां पर आपको नंबर करना होता है वह से कुश्चन हम और करेंगे बट अभी नहीं क्यों क्योंकि आपको थोड़ा यूनिट डिजिट का भी आईडिया होना जरूरी है वहां पर तो उन कुश्चन में वापस से आऊंगा अभी एक नेक्स्ट कंसेट स्टार्ट करते हैं विच इस नोन एस प्रॉब्लम बेज़ डॉन रिमेंडर थियोरम तो दिक देखो देखो अब डिवाइड करोगे एक नंबर से जिसको आप डिवाइड करोगे एक नंबर से और आपको एंड में बताना होगा कि और मुट इस रिमेंडर ते इसमें पढ़ने के विपर आपको क्म Tyra कि के विश्ण बंते हैं कि अगर आपको बोल रहा है aista B into C into D into E आपने एक नंबर को multiply किया A B C D E इसको आपने divide किया एक unknown number Z से इस पूरे expression का remainder कितना आएगा this is the question सवाल समझ में आ रहा है A B C D E आपको बहुत सारे numbers होंगे जो multiplication के form में होंगे जो आपको given होंगे multiplication के form में और इसको मैं divide कर रहा हूं किससे जड से तो what is the remainder of this complete expression तो remainder theorem यह कहता है हाली जी ऐसा कुछ लिखा है 21 into 36 into not 36 37 into 61 into 43 whole divided by 6 यह आपको एक expression दे दिया और बोला है कि इसका आपको remainder find करना है इसका आपको remainder find करना है तो एक तो प्रोसेस यह है कि इन सब को multiply कर लो पहला प्रोसेस तो यह बोलता है कि इन सब को multiply कर लेते हैं और उसके बाद जो final answer आएगा उसको सिक से डिवाइड करके देख लेंगे ठीक पहला स्टेप तो यह होता है कि इन सब को multiply कर दो बड़े से नंबरों को सिक से डिवाइड करना remainder मिल जाएगा बट क्या यह time consuming नहीं होगा मल्टिप्लिकेशन करना इतने सारे numbers को multiply करना अपस में क्या यह time consuming नहीं होगा इन सब को multiply करना तो remainder theorem यह कहता था कि इन सब को multiply करने के बाद divide करने से अच्छा है आप individually remainder find कर लो यह byatti यह rickem को multiply कर देना remainder of b by z उसको multiply करदेब रिमेंड और फ बाइज त्यूर नो समेंडर फिर्मग करने से अच्छा A by Z का remainder निकालो, B by Z का, C by Z, D by Z, E by Z और उन सब को multiply कर दो, उन सब को multiply कर दो तो यह कहता है हमारा remainder theorem, this is our remainder theorem अब यहाँ पर भी मैं क्या logic लगाऊंगा, यही logic लगाऊंगा इन पूरे को multiply करने से अच्छा, 21 by 6, इसका remainder find करो 37 by 6, इसका remainder find करो, 61 by 6, इसका remainder find करो और 43 by 6, इसका remainder find करके multiply कर दो, individually क्या बता सकते हैं, 21 by 6 का remainder कितना आएगा 21 by 6 का remainder कितना आएगा मैं रिमेंडर आना, रिमेंडर निकालना सब को आता है न 6, 3 जा 18 होगा, कितना remainder बचेगा, सर यहां पर बचेगा, 3 multiplied by, 37 by 6 करोगे, कितना आएगा 37 by 6 करोगे, कितना value आएगा, remainder कितना आएगा, 6, 6 जा 36, एक बच गया, 1 similarly, 61 by 6 करोगे, कितना बचेगा, 6, 10s आ 60, एक 1 बच गया, 6, 7s आ 42, एक 1 बच गया, final answer कितना आजाएगा, 3, what is the final answer, final answer is 3, तो यह पूरे बड़े से expression का remainder कितना होगा, 3, यह हमने find कर लिया, first में 2 कैसे आएगा, 6, 3, 18 होता है, देखो solve करना पड़ेगा, 21 by 6, मैंने आपको बताया है, basic maths हमें practice करनी पड़ेगी, मैं आपको idea दे दूँगा, अगर remainder निकालने में problem है, 21 को 6 से divide करते है, 6, 3, 18, कितना बच गया, 3, 3 is the remainder, clear है यह चीज, process समझ गए, लेको, this is equal to this नहीं है, remainder of this is equals to remainder of this है, यह मत सोचना कि मैं 6 को इतनी बार multiply कर रहा हूं, नहीं भई, remainder थिवर मैं अप्लाई कर रहा हूं, यह expression और यह expression same नहीं है, इसका remainder is equivalent to this, ठीक, यह अपने सवाल बदल दिया, यहाँ पर एक बर छे आपने इतने बार छे लिग दिया, यह डाउट नहीं, चलो कुछ कुछन बनाते हैं, देखो, जब हम पहला टाइप कवर कर रहे हैं, वेन आइम सॉल्विंग टाइप वन कुश्चन, यहाँ पर देखो, क्या 6 और 21 डिवाइड हो रहा था, क्या 6 और 21 डिवाइड हो रहा था, क्या यहाँ पर कुछ common exist करेगा 6 और 21 में, यहाँ पर बचेगा आपका 2 और यहाँ पर बच जाएगा 7 अभी जो हम टाइप वन पढ़ रहे हैं, वहाँ पर मैं सिंप्लिफिकेशन नहीं करूंगा, एक बर में एक ही चीज़ सीखेंगे हम लोग, जो मेरा टाइप वन है, कुश्चन सॉल्फ करने का, यहाँ पर मैं no simplification, अगर simplified हो भी रहा है, तो मैं simplification नहीं करूंगा, ठीक, यह point clear है, टाइप 2 में बताऊंगा कि जब simplification कर रहे हैं, तो question कैसे change हो रहा है, बट अभी के लिए यह doubt मत पूछना कि sir, divide हो रहा है, मैं नहीं करूंगा divide, अगर हो रहा है तो भी नहीं करूंगा divide, ठीक, ठीक कुश्चन बनाओ, चलो, 17 into 23 into 126 into 38 divided by 8, यह कितना आएगा इसका remainder, what is the remainder of this expression, पता यह थोड़ा, टाइमर के साथ बनाते हैं, एक मिनट, कुछ भी simplify मत करना, what is the answer we are getting, क्या ही answer आ रहा है, 252 लिख रहे हो, 252 remainder हो भी सकता है, is it possible to have 252 remainder, टाइम हो गया, चार सेकेंड और, चलो, बापरे, 630, तेखो आप logic को समझे नहीं है, तेखो यह पर क्या हो रहा है, remainder ठोर मैं अप्लाई करूँगा, तो हमें क्या करना है, individual remainder, means 17 by 8, 23 by 8, 126 by 8, 38 by 8, ठीक, बाइमेंडर ठोर मैं अप्लाई करके, इसको ऐसे लिख सकता हूँ, इसको ऐसे लिख सकता हूँ, अब एक बात बताओ, 17 by 8 का remainder कितना आएगा, what is the remainder of 17 by 8, इसका कितना आएगा value, 8 to the 16 होता है, यह 1 हो जाएगा, अचा 23 by 8 कितना होगा, 8 to the 16, 23 से 16 minus करोगे, तो I think 7 आजाएगा remainder, remainder आजाएगा 7, multiplied by, 126 by 8 करो, 8 1s are 8, 46, 8 5s are 40, कितना बचा, 6 बचा, multiplied by, 38 by 8, 8 4s are 32 होता है, तो यहाँ पर आजाएगा 6, यह expression बचा, यह expression बचा, remainder थोरम अप्लाई करने के बाद, 1 into 7 into 6 into 6, is this the answer, अब देखो हो क्या रहा है, जब भी आप किसी चीज को, शायद मैंने बताया है किसी क्लास में, कि जब भी आप किसी चीज को कोई number से divide करोगे, अगर आप 8 से divide करोगे, तो आपको remainder की value क्या-क्या मिल सकती है, remainder मिल सकता है 0 से लेकर 7 तक के, उसके अलावा और कोई remainder नहीं होगा, यह बात कभी मैंने discuss किया ता नहीं किया था क्लास में, कि अगर आप 8 से divide कर रहे हो तो remainder 0 से 7 के बीच में ही रहेगा, उससे जादा कोई value नहीं आ सकती ना बड़ी ना छोटी, अगर आप किसी चीज को 13 से divide कर रहे हो किसी number को, तो आपको remainder क्या मिल सकता है, 0 से लेकर 12 तक के, और कोई value नहीं होगा, अगर नहीं बताया हो तो अभी सुन लो, अगर मैं किसी भी number को 10 से divide कर रहा हूँ, तो remainder हमेशा मिलेगा 0 से लेकर 9 तक के, इस से जादा remainder नहीं आ सकता, जैसे यहाँ पर मैंने किसी number को अगर 8 से divide किया है, तो remainder मुझे मिल सकता है 0 से लेकर 7 तक के, ठीक, क्या point clear है, अलाग-अलाग number से divide करोगे तो remainder इस range में मिल सकता है, इस range में आपको answer मिलेगा, येस, तो यहाँ पर value क्या आ रही है, यहाँ पर जब multiply करोगे तो यह तो 8 से बड़ी आ रही है, छोटी आ रही है number, 6 इक्जा 36, 36 into 7 करोगे, यह एक बड़ा सा number हो जाएगा, बड़ा सा number आएगा ना, तो मैं क्या करूँगा, अगर यह आपको remainder थ्योरम apply करने के बाद, अगर remainder थ्योरम apply करने के बाद, जो value आ रही है, अगर यह denominator से बड़ी है, अगर यह value denominator से बड़ी है, तो फिर से divide कर दो, 8 से, जब तक के remainder 8 से less नहीं आ रहा, तब तक further divide करते रहो, ठीक, जब तक remainder 8 से कम नहीं आएगा, तब तक further division करते रहना, अगर मैं फिर से divide करूँ, आपको यह multiplication कितना आया था, 252 आया था, अब बताओ remainder कितना आएगा, ठीक, 252 divide by 8 करोगे तो कितना remainder आएगा, 8, 3s are 24, यहाँ पर बचा 12, 8, 1s are 8, 4 is the final remainder, in this case, ठीक, तो remainder theorem में आपको क्या करना है, अगर पहले बार apply करने के बाद, अगर numerator की value 8 से बड़ी आ रही है, तो फिर से divide कर दीजे 8 से, please divide it again with 8, तो आपका answer आ जाएगा, clear, अज़िस के और भी questions करते हैं, देरे देरे clear हो जाएगा, हाँ, हाँ, बिल्कुल, तीसरी बार भी divide करने का मौका आ सकता है, यह भी हो सकता है कि तीसरी बार भी आपको divide करना पड़े, let me give you another question, इसको solve करो, एक और question है, denominator के, second step में भी थ्योरम भी तो अप्लाई क्या हो गुर्विंदर, आप उसमें थ्योरम भी अप्लाई करो, same value मिलेगा, इसको try करो, यहीं पर समझा दूँगा आपको, what is the answer we are getting here, one or three, क्या मैं solve करूँ उस question को, देखे, क्या करेंगे, सबसे पहला step क्या है, सबसे पहला step है, remainder theorem apply करते हैं, इंडिविज्वाली, इंडिविज्वाली remainder theorem apply करते हैं, 243 by 12, कितना remainder आएगा, 243 by 12, 12 20s हा 243 होता है, तो पहले वाले case में remainder मिलेगा 3, आया ना, फर्स्ट वाले case में remainder आ जाएगा 3, 243 divided by 12, सेकेंड केस में क्या होगा, 245 divided by 12, कितना remainder आएगा, 12 20s हा होता है 240, तो 5 बजगया 5, ठीक, उसके बाद 247 को अगर 12 से divide करोगे कितना आएगा, 12 20s हा 240 होता है, तो यहां पर बजगया 7, ठीक, यहां पर बजगया 7, जब 249 से divide करोगे तो कितना हो जाएगा, यहां पर आ जाएगा remainder 9, और जब 251 से करोगे तो remainder आ जाएगा 11, क्या यह step clear है, क्या यह step clear है, 3 into 5 into 7 into 9 into 11, Is this step clear, क्या कुछ students लिख रहे थे repeat करने के इसलिए मैं पूछ रहा हूं, ठीक, यह step clear है, अब देखो, यह वाला जो मेरा number आएगा, क्या यह 12 से बढ़ा होगा, क्या यह number 12 से बढ़ा होगा, 3 into 5 into 7 into 9 into 11, Yes or No, Yes, तो अब मैं क्या करूंगा, मेरे पास तो एक रास्ता है, कि इन सब को multiply करके, कितना answer आया multiplication का, 10395, क्या यह आता है multiply करने पे, 10395, बड़ी सी value, यह आता है क्या आता है multiply करने पे, 10395, बट मैं बोलूँगा कि multiply मत करो, मैं यह कहूंगा कि multiply मत करो, क्यूं, क्यूंकि मैं इस पे अलग से remainder theorem फिर से apply कर देता हूं, multiplication से बचने के लिए तो remainder theorem आया है ना, तो आप क्या करो, क्लब कर दो, किसको, 3 को अलग रख दो, 5 into 7 को एक number लिख दो, 9 into 11 को एक number लिख दो, कितना बन जाएगा, 3 into 35 into 99, यह आ गया, इसको divide कर देते हैं 12 से, क्योंकि यह multiplication करने में आपको ज़्यादा महनत नहीं लगेगा, यह multiplication में आपको ज़्यादा महनत नहीं लगेगा, वो पूरा 10395 निकालने में समय भी लगता और गलती भी होती, तो मैंने यहाँ पर फिर से remainder theorem apply कर दिया, आप चाहते तो 5 into 3 कर सकते थे, आप चाहते तो 7 into 9 कर सकते थे, यह doubt मत करना कि सर इसको इस से multiply करता तो, किसी का भी group कर दो, it is up to you, अब बताओ, 3 को 12 से divide करूँगा कितना remainder आएगा, 3 को 12 से divide करूँगा कितना remainder आएगा, जल्दी, 3 को 12 से divide करोगे remainder कितना आएगा, 0 कहां से आएगा भी 3 आएगा ना, 3 को divide करोगे तो 3 आएगा ना, मैंने बताए भी था, 3 को अगर आप 12 से divide कर रहे हैं तो 12 0 0, 3 is the remainder, 3 is the remainder, तो यहाँ पर आगया 3, अब 35 से करेंगे तो कितना होगा, 12 2s are 24 होता है, और 12 3s are 36, तो यहाँ पर बच गया 11 into, 99 से divide करो तो, 12 5s होता है 60, 12 8s होता है, 8 2s are 16, 96, I think 3 बचेगा यहाँ पर, यहाँ पर 3 बचेगा, 3 11 and 3, 3 11 and 3, yes no, yes, अच्छा, यह अभी भी बड़ा है तो क्या करूँगा, फिर से apply कर दो, tension नहीं लेना है, एक pair इसका बना दो, क्या बन जाएगा यह, 33, यह हो गया मेरा 3, multiply करो, 3 करोगे तो as it is बचेगा, 33 को 12 से divide करोगे कितना आएगा, 33 को 12 से divide करोगे तो, 12 2s are 24, 24 means 6 plus 3, 9 आ जाएगा, 3 into 9 by 12, 3 into 9 by 12, अब क्या हो रहा है, 9 3s are 27, 27 by 12, 12 2s are 24, remainder is 3, इस question का answer क्या आएगा remainder 3, आया process समझ में, किस तरीके से हमको solve करना है, जब तक क्ये आपका यह वाली value 12 से कम नहीं होती, तब तक क्ये divide करते जाओ, तब तक divide करते रोओ, जब तक यह कम नहीं होगा, you will get the answer, ठीक, आगे चलू, तुमनों मेरी बात को seriously नहीं लेते हैं न, मैं कुछ suggestion देता हूं तू, you people don't take it seriously, yes or no, exam में rough के लिए space क्यों नहीं मिलेगा, एक साइड हिंदी वे लिखा रहता है, पुरा rough कर देना वहाँ पर, इसमें search and indices का question, अरे पहले यह तो खतम करने दो, आप लोगे doubt से लगता है, कुछ लोग पूस्ते हैं कि सर हम cut क्यों नहीं कर सकते इसको, simplify मैंने आपको पहली बताया है, कि type 1 है no simplification का, question paper पर लिखने पर कोई कुछ नहीं बोलता, कोई क्यों बोलेगा अंकिदा आप कहां पर rough करोगे, 3-4 पन्ने blank भी रहते हैं end में, अगर आपको वो भी कम पढ़ रहा है तो एक साइड पुरा हिंदी में रहता है, पुरा रफ कीजे कोई मना नहीं करेगा, तो प्लीज हाफ पेशेंस कब simplification करना है कब नहीं करना है मैं बताऊंगा, बट एक बार में एक अही न प्रोसेस सीखेंगे हम लोग, एक बार में हम एक अही प्रोसेस सीखेंगे ना, चलो, आगे चलते हैं, यह तो हो गया, एक और question ऐसा ही, फिर next type में चलेंगे, one more question, कहां गया, just give me a minute, हां, एक यह वाला सवाल, 1021 multiplied by 2021, 3021, ठीक है, whole divided by 14, इसका remainder, इसका remainder बताओ, sir why did you do 11 into 3, कुछ ना कुछ तो multiply करना पड़ेगा ना अम्रेश, तीन नंबर है तो pair बनाना पड़ेगा, दा उसका answer, remainder 9 आ रहा है, एक बार solve करके देखना पड़ेगा, 1 आ रहा है, let me solve, 13 different answer we are getting, चलो, let us solve this question, यह 1021 को पहले 14 से divide, individual remainder theorem लगाँगा, पहले इसको divide करते हैं, कितना आ रहा है, remainder divide करने पर, किसी ने solve किया है क्या, 1021 by 14, देखा answer तो मुझे भी याद नहीं रहता, क्योंकि 14 का table शायद ही कोई याद करता होगा, अगर doubt है कि सर कैसे आएगा, तो आप simply rough में divide करके देख लेना, क्योंकि 14 5 कितना होगा, 5 4 20, 70 हो जाएगा, 14 7 कितना होगा, 7 4 28, 98 हो जाएगा, 7 से cancel करते हैं, 98 तो यहां पर बज गया, 41 और 14 2 करेंगे 28, 14 3 कितना बनता है, 42 किता आ रहा है, 13 आ रहा है, रिमेंडर इस केस में, into 2 0 2 1 by 14 करोगे तो कितना आएगा, 2 0 2 1 by 14, 2 0 2 1 by 14, 5 आएगा, और 3 0 2 1 by 14, सही बताना वरना एंसर गलत आ जाएगा, 3 0 2 1 by 14, 11 आ रहा है, पक्का, क्या ये value आ रही है सबकी, ये मुझे clear दिख रहा है कि 14 से बड़ा value है, क्या ये value आ रही है सबकी, अगर किसी में doubt है तो मैं actual division कर दूँगा, अगर doubt है तो मैं actual division कर दूँगा, नहीं है तो आगे बढ़ेंगे, 13, 5 and 11, 13 के जगे में 4 आया, कौन से वाले में problem है, last वाले में problem है, solve कर देता हूं मैं, क्या कह रहा है, number 3021 divided by 14, तो 14 टूजा होता है 28, 22 आ गया, 1 से करो 14, फिर आ गया 8, 1, 5 से करोगे, 79 आ रहा है remainder, 11 किसने बताया था, last वाले का 9 आ रहा है, बागी दोनों सही है कि solve करूँ, बागी दोनों सही है, solve करूँ मैं फिर से, सारे, एक तो आ गया यह, इसको चेक करना पड़ेगा, 2, 0, 2, 1 by 14, कितना आएगा, 14, 1, 14, 6, 62 हो गया, 14, 4, 4, 16, और इधर से आ जाएगा आपका 156, यहां पर आ गया 61, फिर से 4 से कर दो, 56, 5 आ रहा है remainder, 5, 9 और 13, क्या तो रहा है, 9, 5, 5 आया यहां पर 9 आया, कि यह पेंडिंग है, इसको भी solve करना है, 11 not 9 क्यों, वाइड इस 11 not 9, 20 से 14 गया आया, 6, 62, 14, 4 जा 56, 6 बचा, 1 आ गया, 61, 61 minus 56, अच्छा यह वाला बोल रहा हो, 81 minus 70, ओके, it should be 11, sorry, typing mistake, it should be 11, it should be 11, 81 minus 70, 11, ठीक है यह expression, आगे बढ़े, क्या 13 भी गलत है, इसको भी solve करना है, अगे बढ़े, ठीक है, तो देखो, अब मेरा expression क्या आया, 13 into 5 into 11 by 14, अब आपको clear दिख रहा है, कि यह number अभी भी 14 से बढ़ा है, यह number अभी भी 14 से बढ़ा है, तो मैं इसको कैसे लिख सकता हूं, 13 into 55 by 14, इन दोनों को एक साथ क्लब कर देते, इन दोनों को एक साथ क्लब कर दो, 13 by 14 करोगे, remainder आएगा 13, multiplied by, 55 by 14 कितना आता है, 55 by 14 कितना आएगा, 14 threes are, I think, 42 होता है, तो 42 और 55 क्या है, अपर 13 आ रहा है क्या, यहां पर फिर से 13 बच जाएगा, तो end में क्या result आ गया आपका, 169, इसको 14 से डिवाइड करो remainder निकाल लो, 29, 2 जा, 28, I think 1 is the answer, please confirm, I think 1 is the answer, remainder, final remainder, इस question का answer क्या आएगा, final remainder, remainder, 1, thick, clear यह चीज, बन जाएंगे, वैसे सवाल, type 1 के, type 1 के questions बन जाएंगे, सर, complete multiply करके, divide नहीं कर सकते हैं, अब फिर class पर सुनते नहीं हो, मैंने बताया तो था कि complete भी कर सकते हो, महनत जादा होगा, इसलिए ऐसे कर लेना, इस अप तो यू, एक आखरी कॉस्चन इस टाइप का, एक लास्ट कॉस्चन इस कैटेगरी का, the question is, 37 into 43 into 51 divided by 7 plus, 137 into 143 multiplied by 151 whole divided by 9, मुझे इस पूरे एक्सप्रेशन का, रिमेंडर फाइंड करना है, I need to find remainder of this expression, पूरी sheet ही मिलेगी या परना आपको practice करने के लिए, don't worry, yes, aka, you have missed, this thing मैं में जा कहता हूँ, class, please time पर जोईन करिये, या अगर miss कर रहे हैं तो, पुराना lecture देख लीजे, what is the answer we are getting here, 8 आ रहा है क्या answer, चलो, solve करके देखते हैं, सबसे पहले, पहले वाले case का remainder कैसे find करेंगे, 37 by 7, कितना आएगा, 75, 35, तो यहाँ पर बचा 2, multiplied by, 7, 6, 42, sorry, यह आपको हो जाएगा, 35 and 42, तो कितना remainder बचा, 1, और 51 में क्या करेंगे, 7, 7, 49, कितना remainder बचा, 2, यह आगया case, पहले case में remainder क्या आएगा, देखो multiply करने के बाद 7 से छोटी value है, multiply करने के बाद 7 से छोटी value है, इसे लिए, final remainder is 4, मैं इसको further divide नहीं करूँगा, the final remainder is 4, अब इसको चेक करते है, plus, 137 by 9 करो, 9, 1, 9, 47, I think 2 remainder बचेगा, I think इस case में 2 remainder बचेगा, उसके बाद से 143 से करो गए तो, 9, 1, 9, 53, 45 ना, तो 5 और 3, 8 remainder आएगा यहाँ पर, इस case में, the remainder is 8, और 151 को अगर cancel करेंगे तो, 9, 1, 9, 61, तो 61 means 54, 7 आ रहाए क्या, is coming out to be 7, yes, तो देखो यह वाली value जो है, यह 9 से बड़ी है, तो further remainder theorem apply करना पड़ेगा, आपको further remainder theorem apply करना पड़ेगा, कितना आएगा, 48, 56, ठीक है, 2 into 56, लिख लो, 2 into 56 by 9, यह divide होगा तो कितना आएगा remainder, यह बन जाएगा आपका 9, 6 or 54, 2 into 2, किै 4 आ रहा है, this case मेफी, इस case मेफी answer 4 आ रहा है, this case मेफी answer 4 आ रहा है, इसका remainder 4, इसका remainder 4, जब मैं add करूंगा 4, 4 plus 4, तो answer कितना हो जाएगा, 8, this is the final answer, this is the final answer, ठीक, this is the final answer, good, थीक क्या पहला टाइप क्लियर है जहाँ पर मुझे नहीं करना था क्या यह टाइप क्लियर है में विस अब चलो स्एकन्ण टाइप में चलता हूं मैं सब्सक्राइब अब दो इसको क्या आएगा find the remainder of this expression UPSC का सवाल ऐसी कुछ था actually मेरे पास previous year question है नहीं आच एक बार इसको try करके देखो ठीक है यह question में answer थोड़ा गड़बड़ आ जाएगा एक काम करूँ ना थोड़ा सा modification करते हैं इस question में चलो ठीक ऐसी बनाते हैं कोई बात नहीं है ऐसी बनाते हैं चलिए what is the answer of this expression 91 into 92 into 93 94 95 96 97 divided by 1261 देखो यहां पर अगर आप नॉर्मल रिवेंडर थोरम ने प्लाई करोगे तो बहुत महन्त हो जाएगा रिमेंडर थोरम में क्यूं यूज कर रहा था रिमेंडर थे वैल्यू बहुत बड़ा था बट यहां पर अगर आप इंडिविज्वल रिमेंडर थ्योरम अप्लाई करोगे तो वापस से 91 बचेगा 92 93 94 95 96 और 97 बच जाएगा यह सोर नो कि क्या यही बनेगा अगर मैं इसको सिंप्लिफाई करता रिमेंडर थ्योरम अप्लाई करके रिरेटर्न करता तो यही चीज़ बापस से लौट के आ जाएगी क्योंकि नियुमेरेटर का हर एक टर्म जो है वो छोटा है डिनॉमिनेटर से तब इस केस में क्या करूँगा देखो यह जो है मेरा टाइप 2 है यहां पर मैं सिंप्लिफिकेशन करूँगा सिंप्लिफाई करते वक्त आपको एक प्रोसेस समझना पड़ेगा इस 1261 को मैं कैसे लिख सकता हूं पहले ये बताओ ये 1261 को कैसे लिख सकते हैं फैक्ट राइस करके सब्सक्राइब क्या जी कि किस से डिवाइड हो राया है 702 वन 566 से डिवाइड नहीं हो रहा है से प्लेवट त्यों देख लो डिवायर करके 1221 सार 13 से अगर डिवाइड करेंगे तो 13 5 जा 15 नहीं 13 9 जा वाट इस 13 इंटू 9 272 पर 117 तो यह कितना हो गया 117 में यह बन गया 91 और 13 7 जा 91 तो यह 13 से तो डिविजिबल है तो मैं 1261 को कैसे लिख सकता हूं 1261 को मैं लिख सकता हूं 13 in to 97 कि दीच्व यह जो 1261 इसको कैसे लिख सकते हूं 13 इंटो 97 अब देखो हो क्या रहा है यह 97 यह 97 सिंप्लिफाई हो जाएगा यह 97 97 सिंप्लिफाई हो जाएगा यह सोर नो तो बेसिकली अब देखो जब सिंप्लिफाई हो जा रहा है तो सवाल को चेंज करके लिखेंगे 91 इंटू 92 93 94 95 96 divided by 13 चेंज हो गया मेरा कोश्चन मेरा कोश्चन चेंज हो गया 97 97 कैंसल हो अब एक बात बताओ अगर इसका रिमेंडर है आर वन और इस कोश्चन का जो ओरिजिनल कोश्चन था उसका रिमेंडर आर है तो क्या दोनों केस में आर की वैल्यू सेम होगी यहां से जो आपर रेमेंडर निकाल रहे हो R और यहां से जो वैलू मिलेगी R1 क्या यह दोनो बराबर होगी क्या यह दोनो बराबर होगी बताओ नही। जो महले व्रसिम ह слышmet करने से मना किया था गांसर बाले दो मैं इसको आटाता हूं यह जो रफवर के यहां पर है अब देखो समझो इस लॉजिक को जब भी आप डिनॉमिनेटर को सिंप्लिफाई कर रहे हैं ठीक जब भी आप डिनॉमिनेटर को रेडियूस कर रहे हैं यहां पर डिनॉमिनेटर किस नंबर से रेडियूस हुआ है यहां पर डिनॉमिनेटर को क इतनी होगी जब आप आरवन क्यलकुलेट करोगे तो 97 इंटू आर वन जब आप सिंप्लिफाइब करने के बाद रिमेंडर फाइंड कर रहे हो तो जितना फैक्टर से आपने डिनॉमिनेटर को हटाया था उतना आप मल्टिप्लाई कर देना यहां पर समझे इस चीज़ को जितने भी फैक्टर से आप उसको डिवाइड कर रहे हो डिनॉमिनेटर को उतना आप मल्टिप्लाई कर देना यहां पर 97 से तो यह जो आरवन आएगा यह मेरा फाइनल एंसर नहीं होगा मेरा एंसर होगा आरवन इंटू 97 अच्छा क्या यह फर्दर यहा कर दूं यह फर्दर सिंप्लिफिकेशन पॉसिबल है कुछ और कैंसल होता हुआ दिख रहा है यहां पर क्या कुछ और कैंसल होते हुए दिख रहा है यह 13 जो है यह डिवाइड हो जाएगा 91 से 13 इंटू 7 इस 91 तो कुश्चन अब क्या बन गया 7 इंटू 92 इंटू 93 94 95 96 गया यह 91 इंटीवन भी कैंसल हो गया 7 से 13 इंटीवन गया तो जो फाइनल आइंसर आएगा ठीक जो फाइनल एंसर मेरा आएगा उसमें 97 के साथ साथ क्या मुल्टिप्लाई करना पड़ेगा 13 भी क्यों क्योंकि मैंने 13 से भी रेड्यूस कर दिया डिनॉमिनेटर को जिस जि इंटीट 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 इंट 97 x 13 x 0 this is the final remainder of this expression यही question आपके exam में पूछा गया था what is the final answer? 0 yes or no जब भी आप simplify करोगे लोजिक बस इतना याद रखना जब भी आप simplify करोगे denominator को जो factor से आप divide कर रहे हो denominator को जो भी factor से आप हटा रहे हो वो final remainder में multiply कर देना वो आप final remainder में multiply कर देना बस यही logic है यहाँ पर nothing else बस यही एक logic है nothing else R1 को मैंने further reduce कर दिया यह मैंने find कर लिया R2 मुझे R1 नहीं चाहिए इस R1 को मैंने further reduce कर दिया नहीं 91 नहीं 85, 87, 89, 21 इसको किस से divide कर ले हम लोग चलो अप ठीक है इस दिस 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 दो कॉस्षिन फाइं रिमेंडर फाइं रिमेंडर फाइं रिमेंडर आफ दिस एक्स्प्रेशन क्या अंसर आइगा इसका करूँगा तो ये वापस से यहीं एक्स्प्रेशन बन जाएगा वापस से यहीं वाला एक्स्प्रेशन आ जाएगा अगर आप नॉर्मल रिमेंडर थियोरे में अप्लाई करते हो तो अब क्या करेंगा कर लेते हैं क्या सिंप्लिफिकेशन पॉसिबल है यह से 85 किस से कैंसल होता दिख रहा है यह 85 दिख रहा है मिरको फाइब से डिवाइड करोगे तो 17 आ जाएगा ठीक यह हो रहा है फाइब से डिवाइड करो 17 और यहाँ पर क्या बचा 20 क्या पॉइंट समझ में आया क्या पॉइंट समझ में आया मैंने इसको सिंप्लिफाई कर लिया 17 और 20 अच्छा और कहीं कैंसलेशन होता दिख रहा है यस इसको फिर से डिवाइड कर दो 5 से यहाँ पर आ जाएगा 4 यहाँ पर आ जाएगा 19 यहाँ गया lo yap4 और 19 यहाँ यहाँ पर सिंप्लिफिकेशन और पॉसिबल है नहीं और तो मैं क्या दिख रहाँ अब मैं इसका रिमेंड्डर फाइंड करने के बजाए 17 इंट्व 87 into 89 into 91 93 19 97 99 मैं इसका रिमेंडर फाइंड कर रहा हूं I am going to find the remainder of this expression मैंने expression को change कर दिया अब आप बताओ अगर इसका remainder r1 आएगा solve करने पर जो हम divide करके find कर लेंगे अगर इसका remainder r1 आएगा तो इसका remainder कितना आना चाहिए original expression का what is the remainder of original expression what is the remainder of original expression मैंने 100 को किसे divide किया दो बार 5 से divide किया हूं मतलब 100 से 4 पर आ गया हूं divide किसे वह होगा 25 से तो जो final remainder आएगा आर वन उसको आप 25 से multiply कर दीचेगा उसको आपको 25 से multiply कर देना है इसका बताओ तो कितना होगा 17 बाइ 4 करोगे कितना बनेगा यहीं पर लिखते हैं 17 फोर फोर जा 16 remainder आ गया 1 87 को करते हैं 4 टू जा 8 4 1 जा 4 यहां पर बचा 3 यहां पर 1 फिर 91 करोगे तो फोर टू जा एट 11 फोर टू जा एट फिर बजगया 3 मल्टिप्लाइट बाइट बाइ 93 फोर करो कितना आएगा 13 यहां पर आ जाएगा 1 19 से करोगे तो यहां पर आ जाएगा 3 फिर 97 बाइ 4 करोगे कितनी वैल्यू आएगी फोर टू जा एट 17 फिर आ जाएगा वन और 99 बाइ 4 करोगे तो फिर से आ जाएगा 3 यह वैल्यू आ गई मल्टिप्लाइग करने से 3 थी थी जा 9 थी जा 27 थी जा 81 तो आप क्या करोगे इसको 81 को फिर से 4 से डिवाइड कर दीजे फिर से डिवाइड करोगे तो कितना रिमेंडर बचेगा एंड में एंड में एंसर आ जाएगा आरवन ठीक आरवन की वैल्यू क्या आएगी एंड में वन यह जो नया इस इस प्रोसेस क्लियर वन इन्टु 25 तफाइनल आंसर इस 25 तफाइनल आंसर इस 25 अब जितने फैक्टर से सिंप्लिफाई कर रहे हो एंड में उसको मल्टिप्लाई कर देना आई हाएथ थे मिम हाओ अ ट्वाई कैसे क्योंकि खिंटल प्रइद किशंग 59 104 कप से अयह अगया यह 104 कप बनेगा यह हंडरेड फोर कब बनेगा जब आप इसको टूइंटीफाइव से स्टिवाइड करोगे दो भार फैब से डिवाइड किया तो 20 आया था एक बार और 5 से डिवाइड किया था तो 4 आया था इसलिए तो 25 लिखा मैंने कि अ कि अ क्लिए रही चीज कि देख दो टाइप हम डिसकस कर लिए हैं we have discussed two types of remainder problems 81 by 4 को डिवाइड करो ना खुदी समझ में आ जाएगा अच्छा यह भी डाउट है आप लोगों को let me clear कौन सा गुश्चन था पहला अच्छा और भी को पूश्चन था कि इसके पहले यह वाला सवाल चलो इसी सवाल को देखते हैं यह वाला कुश्चन क्याता है मेरा 21 37 61 21 37 61 43 divided by 6 यह हमारा सबसे पहला कुश्चन था यह हमारा सबसे पहला सवाल था तुम में से यह डाउट आ रहा है बच्चों को कि सर कब simplify करूंगा कब simplify नहीं करूंगा यह डाउट है न आप लोग मन में कि सर कब simplify करेंगे कब simplify करेंगे कब simplify करेंगे कब simplify नहीं करेंगे देखो दोनों मेठेट सेम एंसर देगा जब सवाल नॉर्मल तरीके से ना बने जब सवाल टाइप वन से ना बने तो simplify कर लेना तो इस कोश्चन में मैं सिंप्लिफिकेशन से सॉल्फ कर देता हूं इस कोश्चन में मैं सिंप्लिफिकेशन से सॉल्फ कर देता हूं क्या होगा थ्री से डिवाइड कर दो यहां पर आया टू यहां पर आ गया सेवन यहां पर आ गया टू नया और एक्सप्रेसिंम क्या बना इंटो थर्टी सेवेन इंटु इंटुट इंटु मेंट एगएतो इसका तूरा है कि इसका लो 그्स्किंश कितना अएगा जल्दीए से से फिर गयर से 207 को टू से दिवाइट करो गांट 61 को 2 से डिवाइड करो 1, 43 को 2 से डिवाइड करो, remainder 1 आ जाएगा हर एक केस में, हर एक केस में 1 आ जाएगा, इस expression का अगर remainder 1 आ रहा है, अगर इस expression का remainder 1 आ रहा है, तो इस expression का remainder कितना होगा, त्यान से देखना, denominator को किस से डिवाइड किया हूँ, डिनॉमिनेटर को किस फैक्टर से दिवाइट मैंने कुछ गलत लिखा ทำ कि अ नहीं ठीग है अधिनॉमिनेटर को मैंने किस फैक्टर से डिवाइट कियर ठीसे तो यहाँ पर या पर आपका वन आया उसमें 3 को अचेपलाई कर देना उसमें आ और प्झल एक्षाम में अब वो apply कर लेना जब ऐसा normal pattern का question हो तो easily solve कर लोगे बट problem कहां पर आती है problem आती है ऐसे expression में इसको आप कैसे solve करेंगे सारे के सारे 100 से छोटे हैं सारे के सारे values जो है वो 100 से छोटे हैं तो यहां पर normal pattern नहीं लगता तो simplify कर लेना question को easy बनाने के लिए बट जब भी simplify करोगे multiplication याद रखना end में end में multiplication याद रखना ठीक यह स्नो इस ठीक अच्छा एक और टाइप के सवाल है जो यूपेसी पूछ सकता है यह हमारा थर्ड काटिगरी है इस और तैप कि इस आर ठाइप ठाइप प्धाइब और का रोओगा सपोस्त तो पुस्चन इस फाइंड रिमेंदर आर उप अब क्या करोंगे स्केस में अप क्या करेंगे स्केस में पिट यहां पर टाइप बräge अप्लाई करो के तो भी फायदा नहीं हो रहा है यहां पर अगर आप सुन्पिटेशन करने जाऊए तो सिन्पिकेशन भी नहीं हो रहा है यहां पर कुछ भी नहीं है अपलाई तो मिस्की वाल्यू क्या येगी इस केस में रिवेंडर पताओ इस केस में रिवेंडर पताओ कि मड़े दा एंसर भी आर गेटिंग कि अब बताओ बताओ सोच के बताओ एंसर क्या आएगा कि अब फैक्टराइज करके देखो कुछ भी फैक्टराइज नहीं हो रहा है कि ट्राइज करके देख लीजिए हुँ अरे फैक्टराइज करने से मिलेगा क्या मल्टिप्लाइज करके सॉल्फ करोगे यह कह रहे हो अरे मल्टिप्लिकेशन क्यों करोगे देखो क्या यह पॉइंट क्लियर है जो मैंने लिखा है क्या यह पॉइंट क्लियर है क्या लिखा है मैंने यहाँ पर क्या लिखा है मैंने बोड पर रिमेंडर कभी भी negative नहीं हो सकता is this point clear रिमेंडर जो है वो कभी भी negative नहीं हो सकता ठीक यह याद रखना हमेशा रिमेंडर कैननी नेवर भी negative अब जो हम टॉपिक convert जेँए यहां पर इसको समझने एक लेडिस इस नेगेटिव रिमेंडर थियोरम नेगेटिव रिमेंडर थियोरम मतलब और नहीं होगा और कहां से आगे एवन और की कहानी एक मिनट भई किस डारेक्शन में जा रहे हैं हम लोग मैंने लिखाया हैं यहित्री की रिमेंडर करaros कन नेवर भी नेगेटीव आप एवन और में कहां से पहुच गए यह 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 नया इंटरप्रिदेशन है एक सिंपल सी लाइन आया रिमेंडर कन नेवर भी नेगेटिव थितने नहीं वि Miche h ca माइनस 1 माइनस 2 माइनस 3 नेगेटिव का मतलब क्या होता है कि नेगेटिव का मतलब जो नेगेटिव नहीं है ठीक रहा है ना जल्दी बताओ ठीक अच्छा रिमेंडर कभी नेगेटिव नहीं होता बट मैं एक नेगेटिव रिमेंडर फ्योरम एक लॉजिक बता रहा हूं हम इसको एपलाई करेंगे बट हम इस चीज को हमेशा ध्यान रखेंगे कि फाइनल एंसर नेगेटिव में ना आए अब क्वेशन क्या था मेरा ऐसे था तो फिफ्टी फिफ्टी फॉर एंधे फिफ्ती-फॉर दिवाइड़ वाइद फिफ्टी-फाइफ धियां देखना इसका रिमेंडर हमेशा इसके डिनॉमिनेटर वाले टर्म के रिस्पेट्ट में निकालता हूं जब भी कि आप remainder find कर रहे हो 55 reference रहेगा डिवाइड किस से कर रहे हो आप डिवाइड किस से कर रहे हो हमेशा डिनॉमिनेटर से तो यह होगा मेरा reference this is my reference अब एक बात बताओ 55 से अगर 53 पर पहुंचना है अगर मुझे 55 से 53 पर पहुंचना के दड़ माइनस करना पड़ेगा कि तरह माइन एक कि प्यवकि याप सुट्धी फ्प्रीव किद्र ग्याफ presume फिफ्टी फिफ्टी फॉर कि सिस इफिफ्टी फिफ्टी-फॉर this is your final remainder सम्झे है नेगटीव रीमेंडर को यहां से ह耶हां जाने स्थोच कर ले hablमाइनस निए जाने मैने स्थोच किर सबोल्क नहि ो एफ को मैनि स्थी और टारिको-หนön टार्म तू को एट इन्वाइनसरी इस तू कुरह माइनसरी प्लिए करके डिवाइड करनी की ज़रूत नहीं है इतनी महनत नो नीट टुडू इतना सारा महनत आगे चलू आगे नीचे स्मॉल नंबर होता तो जैसे सॉल्फ करते आए हूँ ऐसी ना सॉल्फ करते रहोगे अरे खर मैथड हर कोश्चन में अपली केबल होता है वही मैं सारे कोश्चन हर मेथड से नहीं सिखा सकता आप सो एक्जाम में सिर्फ पूछेगा रिमेंडर कैसे फाइंड करेंगे मैं आपको अलग-अलग स्टेप इसे लिए बता रहा हूँ कि किसी एक स्टेप में अगर फस किसका हूँ कुछ इसका रिमेंडर कितना है का नाइन गलत लिग दिया हूँ जस्ट अ बिनट जी तो सिंपल सवाल हो गया hmm what is remainder of this expression what is the remainder of this expression but अब आइए ऑजिए अन्सर आप है अगक्षिर बटो पर देंसर होता नहीं दिख रहा है सिंप्लिफिकेशन भी करूंगा तो प्रॉब्लम आएगी मतलब सिंप्लिफाई कैसे ही करूंगा सिंप्लिफाई कैसे ही करूंगा तो इस पर मैं अगर कुछ समझ में नाया तो मैं नेगेटिव रिमेंडर थ्योरम लगाता हूं देखो कैसा होगा 65 से 61 जाने में कितना माइनस करना पड़ेगा 65 से 61 जाने पर कितना माइनस करना पड़ेगा 65 से 61 जोगे तो कितना आगा रिमेंडर माइनस फॉर ठीक अचा 65 से 62 जाना है तो क्या करेंगे 65 से 62 जाना है तो क्या करोगे मैनस 3 65 से 63 जाना है तो kya करोगे 65 से 63 जाना है तो सर मैनस 2 यह पूरा का पूरा मौल्टिप्लिकेशन कितने आ रहा है मैनस 4 into मैनस 3 आ गया आपका 12, 12 मैनस 2 करोगे तो answer is minus 24 answer is minus 24 but क्या minus 24 सही है या गलत है क्या माइनस 24 सही एंसर है या गलत एंसर है मैंने एक statement आपको लिखाया था remainder can never be negative remainder can never be negative तो मैं क्या करूँगा यहाँ पर अब मैं क्या करूँगा अब मैं क्या करूँगा माइनस 24 में मैं जो है यह negative value किसके respect में निकाल रहा हमेशा denominator के respect में find कर रहे थे न हम लोग हमेशा denominator के respect में माइनस देख रहे थे न कितना negative करना पड़ेगा yes or no कितना negative करना होगा वो तो denominator के respect में देख रहे हैं तो आप क्या करोगे जो भी आपकी negative value आई है इसको इसके साथ add कर दो माइनस 24 प्लस 65 बेसिकली क्या हो रहा है यह सब्ट्राक्ट हो जाएगा कितना answer आएगा 41 इस दा फाइनल रिमेंडर इस दा फाइनल रिमेंडर समझे जब भी आप negative रिमेंडर थियोरम लगाओगे अगर final answer positive में आ रहा है तो वो मेरा answer सही है अगर मेरा final answer negative में आ रहा है तो denominator में add कर देना 65 प्लस minus of 24 यह value को इसके साथ जोड़ दो answer आपका आ गया ठीक answer आपका आ गया कि समझे कि यस और नो यह सब method हर question में applicable होता है ठीक आपको जैसे क्योंकि अब कुशन करा हूं गाज class के end में UPSC ने पूछा था जिसमें चारो में थर्ड लग रहे थे यूप सी ने पूछा था जिसमें चारो में थर्ड लग रहे थे एक स्टूडेंट ने question लिखा है वही वाला solve कर लेता हूं चलो मान लीजिए सर सवाल अगर ऐसा आ गया कि रुको ने कुश्चिन इस लाइग दिस इसमें रिमेंडर कितना आएगा फाइनल रिमेंडर मताव तो इसमें क्या आएगा फाइनल रिमेंडर बताइए चाहो तो 54 भी आड़ कर लो अंकित कुमार नहीं लिखा है लो 54 भी आड़ कर दिया सब जोड़ दिया मैंने कुश्चन डिनॉमिनेटर स्मॉल है तो जो रेगुलर प्रोसेसर वहीं से बना लेंगे उसमें भी वैलिड होता है यह बता उसका एंसर कि अज़ कर देएंट अज़ कर देएंट एंसर बता है अज़ कर दो आट अबिथिस्ट वीच्ट वीर टेंगे यह अज़्यू 51 52 53 54 56 57 चलो देखते हैं सॉल्फ करके सिंप्लिफिकेशन होता दिख रहा है क्या सिंप्लिफिकेशन देखो सिंप्लिफिकेशन होता दिखे तो सिंप्लिफाई कर देना सबसे पहले यहां पर सिंप्लिफिकेशन दिख रहा है नहीं करता हूं यहां पर इमेंडर फाइंड करना चालू करता हूं 51 से 55 कितना आएगा अगर 51 को 55 से डिवाइड करूं तो मैं लिख देता हूं माइनस 4 ठीक 55 से 51 पे जाना है तो माइनस 4 अगर 52 से 55 पे जाना है तो माइनस 3 ठीक माइनस 3 और क्या कर सकते 53 से 55 पे जाना है तो माइनस 2 54 से 55 पे जाना है तो माइनस 1 है ना और इधर से अगर देखोगे तो 56 से 55 ये इस केस में कितना रिमेंडर राएगा सरी यह तो नॉर्मल प्लस वन आ रहा है यहां पे क्यों नेगेटिव रिमेंडर लगाओ गे यह तो नॉर्मल सवाल है 56 by 55 रिमेंडर 157 by 55 रिमेंडर तू या गया मैंने इंडिविजूल रिमेंडर फाइंड कर लिये मैरें इंडिविज्यार मैंटर लिए अब मैंटीप लाइग कर देते हैं फोर ऺीज़ ट्वेल टूसर ट्विंटीफेवर ट्विंटी फोर टूसर टूसर फॉंटीए अब सायन कया रहाै एस आई रहां माइनस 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 चार बर मुल्टिप्लाई होगा एक सवाल में सारी चीज़ें अपलाई करके सॉल्फ कर सकते हैं इस तरीके से थीक आया समझ में अब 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 अमडेश यूनीट टू वर्ग और कैलकुलेशन स्किल थोड़ा मल्टिप्लिकेशन वगएर अपर थोड़ा सा वर्क हमें करना पड़ेगा तो आपको कंसेप्ट में डाउट नहीं हो रहा है आपको हमेशा क्यालकुलेशन वाले पार्ट में डाउट हो रहा है ठीक नेगेटिव आता एक कुशन ही बना लेते हैं नेगेटिव आता तो 51, 52, 53, 56, 57 अब बताव एंसर कितना आएगा इसका रिमेंटर कितना आएगा इसका रिमेंटर कितना आएगा विकास में इंक्लूट कर देता हूं चलो नेक्स कुश्यन में जो आपने लिखा है वार इस आएँसर वी आरेटिंगे रिमेंटर आफ दिस कुश्यन आपको पता है कि वैं फिफ्टी वन बाई फिफ्टी वाई फिफ्टी वाई प्टी वाई करूंगा माइन स्फोर आ गया फिफ्टी वाई फिफ्टी वाई करूंगा इनक epdij वाई लॉड यहां पर आ गया वन यहाँ पर आ टूंगं यहां सब को यहां तक सबको क्लिование होगा माइनस-4-3-12-24 और यहां पर सर्मिर को final answer मिल रहा है माइनस-48 यहां पर मुझे answer क्या मिल रहा है माइनस-48 अगर माइनस-48 मिल गए आपको तब नेगेटिव remainder कभी नहीं हो सकता तो मुझे क्या करना पड़ेगा 55 में-48 को जोड़ना पड़ेगा माइनस 48 प्लस 55 कर दो क्या हो रहा है एक्च्वल में सब्ट्रेक्शन हो रहा है कितना एंसर आ रहा है फाइव और टू मीन्स सेवन समझे क्या है फाइनल एंसर इस सेवन सेयर्ट सारे मेथंट आगे जाकी कनवर्ट हूंगे मैं सिखाता है अग अलग मतलब कमपार्ट्मेंट करके आपको सिखा रहा हूं क्यूंकि एक साथ आप नहीं सीख पाते हैं सब कंध्यوज हो जाते हैं इसे एक साथ कंफ्यूज हो जाते हैं इसे लिए पढ़ते हो वक्त पेशेंस रखा करो थोड़ा क्योंकि आज मेरे पास पीवाई क्यू नहीं है इसके कल शुरू का 15 मिनिट हम पीवाई क्यू सॉल्फ करोगे करेंगे हम लोग तो आप देखोगे कि रिमेंडर थ्योरम का हर साल एक कुश्चन आ रहा है और आप सारे कुश्चन्स खुदी बना लोगे तिक मीन्स यह हुआ कि हम कोई भी मैंटर कफिर यही समझा रहा हूं मैं नहीं क्लास ओवर नहीं हुआ भी अच्छा एक और डाउट किसी ने पूशा तक इसका अंसर क्या आएगा 51 52 53 55 56 57 divided by 55 what is the remainder of this question what is the remainder of this question किसने पूचा था जीरो आ जाएगा क्यों कि यहां पर सिंप्लिफिकेशन होता दिख रहा है तो मैं इसको सिंप्लिफाई कर देता हूं मैं इसको सिंप्लिफाई कर देता हूं सिंप्लिफाई करने के बाद एक्स्प्रेशन क्या बच गया सिंप्लिफाई करने के बाद एक्स्प्रेशन बचा 51 52 53 156 57 whole divided by 1 अब इसका जो भी की रिमेंडर आएगा सपोर्ज इसका करी मेंडर है सिक सब्सक्राइब है इसका जो भी मैंडर आएगा मेरा जो इनिशियल कोशन ता उसका कितना होगा 55 into आर यह सबस्क्राइब क्योंकि मैंने डी नॉमिनेटर को 55 से डिवाईड किया तो जो यह वाले question का remainder आएगा उसमें मैं 55 multiply करूंगा उसमें मैं 55 multiply कर दूंगा क्योंकि one आ गया है किसी भी चीज को one से divide करो वो हमेशा divisible होता है remainder इस case में हमेशा zero आएगा तो answer कितना होगा 55 into zero which is zero 55 into zero which is zero yes हो गए हम लोग एक्सपर्ट remainder थे और हम में हुआ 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 है हुआ हुआ है हुआ है हुआ है इक मन से मत सोचो ऐसा हुआ तो क्या होगा जो जैसा हो रहा है वैसा question कर ले रहे हुआ है ठीक चलिए तो इस सवाल का जवाब दीजिए मेर को फर एक दो कुशन बनाओ टॉपिक एंड करूँगा पीवाई क्यू कल सॉल्फ कराऊंगा आगे बढ़ेंगे आज दो फाइंड रिमेंडर ओफ कितना है थर्टी वन बाइएट यह बना सकते हैं हम लोग अधिए रिमेंडर ओफ थर्टी वन बाइएट अले नेगेटिव रिमेंडर तक जाने की ज़रुत नहीं पड़ेगी न अंकिता डिनॉमिनेटर में आ गया तो एंसर जीरो हो रहा है ड यह तो सिंपल कोश्चिन था यूपी सी एक्जाम में देगा ऐसा कुश्चिन अब बताओ इस कोश्चिन का एंसर 313131 को मैंने डिवाइड किया 8 से कहां तक के 127 टाइंस तक तक तन वाट इस एंसर वाट इस रिमेंडर ओफ इस एक्स्प्रेशन वाट इस रिमेंडर ओफ इस एक्स्प्रेशन बताओ जीरो बिसिकली कुश्चिन क्या है आपका कुश्चिन यह है रिमेंडर ओफ 31 का पावर 127 डिवाइड बाए एट पहले आप 31 का पावर 127 फाइंड करो फिर उसको 8 से डिवाइड करो फिर उसको 8 से डिवाइड करो इसको 8 से डिवाइड करो this is the question for you क्या मैं सॉल्व करूं शुद आइ सॉल्व इस कॉस्टियन और नॉट तेको एक और कोस्टियन शेलो इसका अंसर बताओ मेरे को let me think is caramander 50 power 150 power 728 divided by 7 what is the remainder of this question hmm अगर कोई function इस form में दिया है expression ax plus 1 power n divided by a अगर आपसे इसका remainder पूछ रहा है तो यह हमेशा आता है 1 यह formula याद रखना ठीक यह formula याद रखना अगर कोई भी question इस form में है what is a, x and n these are integers generally positive integer ही देगा आपको generally आपको positive integer ही देगा अगर कोई भी question को मैं इस form में लिख सकूँ ax plus 1 whole power n divided by a तो इसका remainder हमेशा 1 आता है ठीक है भले n की value even हो तब भी और n की value odd हो तब भी ठीक दोनों ही case में remainder 1 आता है आपको अगर power वाले questions आते है तो आपको ये form create करने की कोशिश करना है कई बार directly create हो जाते है कई बार थोड़ा manipulation करना पड़ता है कई बार थोड़ा manipulation करना पड़ता है for example अगर मैं ये वाला सवाल देखूं क्या लिखाए 50 का power 728 by 7 अगर इसको standard form से compare करेंगे ax plus 1 का power n by a बताओ तो n की value कितनी आ रही है compare करने से मुझे n की value कितनी दिख रही है यहाँ पर what is the value of n here n n n मैं compare करके लिख सकता हूं n is equals to 728 अच्छा a की value कितनी है यहाँ पर देखके बताओ तो थोड़ा what is the value of a what is the value of a sir a की value 7 है अब मुझे एक बात बताओ क्या इस 50 को क्या इस 50 को मैं 7 into something plus 1 लिख सकता हूं क्या मैं इस 50 को 7 into something plus 1 लिख सकता हूं yes or no क्या लिख सकता हूं 50 को लिख सकते हैं 7 into 7 प्लस 1 डिवाइड बाइ 7 होल पावर 7 28 हां लिख सकते हैं जैसे ही आपने इसको इस फॉर्म में लिख दिया दिख ए मुझे गिवन होगा डिनॉमिनेटर में हमेशा इन मुझे गिवन होगा पावर में हमेशा क्या इस सवाल का लॉजिक समझ में आया हमें हुआ है नहीं एंटू एक्स कुछ भी हो बस यह इंटीजर होने चाहिए ए और एक्स जो है वो सिर्फ इंटीजर होने चाहिए और कुछ कंडिक वो इन कंपल्शन नहीं है उन्पे हुआ है एक और बनाव तो कुष्चन हां क्या ले लूँ मैं वैल्यू त्री नहीं लूँ गाइगा शरु तो किता आगा इसका रिमेंटर अस्ट यंद्स त्यू अन्धड अ लॉजिक just to understand the logic yeah 37 मतले को sorry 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 please change it परेशान रहोगे कितना लेने अब ठीक है ये लो ये 49 पावर 121 divided by six what is the answer 49 पावर 121 divided by six I see please focus on present question she said class में past future सब भूल जाएए present पर focus कीजिए अगर present पर focus करेंगे तो future में जो presents आने वाले हैं उससे आपकी सारी चीज़े cover हो जाएंगे और आपका future बहुत बहतर हो जाएगा but class में future पास्ट के कुश्चन ऐसा होगा तो वैसा कैसे बनाएंगे प्लीज मारा फोकस क्लास से हट जाएगा उसकेस में मैं आपके लिए बोल रहा हूं किता अंसर आएगा भाई 49 को क्या लिख सकता हूं है six into eight plus one whole power 121 divided by six चैए एक्स प्लस one power n वाला form में क्या यह is nothing but 1 तो क्या यह form clear is this form clear अब चलो अगर यह clear है तो एक और तरीका होता है हां पर remainder of ax-1 power n अगर ऐसा कुछ एक्स्प्रेशन हो divided by a ax-1 power n divided by a तो इसका एंसर क्या आता है प्लस वन कब बेन एन इस इवन और माइनस वन वेन एन इस ओड दो फॉर्मुले याद करने आपको दो फॉर्मुले याद करने अगर ax-1 power n by a तो remainder fix है भई वन अगर ax-1 power n हो रहा है negative sign आ रहा है हां पर तो क्या देखोगे अगर n even है तो plus 1 n odd है तो minus 1 ठीक n even है तो plus 1 और n अगर odd है तो minus 1 इस पॉइंट क्लियर दो फॉर्मुले में बता उसका एंसर इस का एंसर कितना आएगा उस हिसाब से इस एंसर अप डिसकूश्चन तुम लोग को पता है कि थिए पढ़ाने के बाद कुश्चन सौल कराऊंगा बट क्लास पर उस उस प्रोसेस में मतलब जहां पर मैंने आपको यह फॉर्मुला बताया यहां से लेकर नेक्स्ट कुश्चन देने के बीच में 20 स्टुडेंट्स ने लिग दिया सरा एक्जामपल दीजिए भई फ्लीज हैव सम् पेशेंस तुम लोग पढ़ाने में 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 को हसी बहुत आती है कई वार फॉर्मुला बता कि ना कुश्चन पर आऊंगा हुमन बींग हुम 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 है लीज कुछ फ् इंज आफ एंसर आता है 012-7 जिसको जो मन में आ रहा है वो लिग दे रहा है ऐसा लग रहा है 30 दिवनौमिनेटर में 830 तो आहीं नहीं सकता कभी तो इसको मैं वह आले फॉर्म में फॉर्मुले वाले फॉर्म में एक्सपैंड करता हूं कैसे बने गाई यह एट इन्टू 4 माइनस वन होल पावर 127 डिवाइड बाइट यह दिख रहा है एक्स माइनस वन बाइए एक्स माइनस वन बाइए का पावर 127 हाय आना यह वो फॉर्म में कर्वार्ट हो रहा है अब आपको पता है कि 127 इस और नंबर इसका रिमेंडर कितना आएगा माइनस वन बट मैंने क्या लिखाय था क्या रिमेंडर कभी नेगेटिव हो सकता है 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 क्या रिमेंडर कभी न आइंसर इस सेविन जब यह केस होगा माइनस वन वाइल्यू आ रही है तो रिमेंडर क्या करोगे डिनॉमिनेटर में जोड देना होतना तो आइंसर आ जाएगा सेविन ठीक है समझ गए इस कुश्चन को अगर एक ऐसा ही कुश्चन फिर से बना दू कि माइनस करना है ना इसका रिमेंडर कितना आइगा 133 not 0 sorry ठीक है चलो बनावत इसको 1330 पर देख रहा हूं ना मेरा फोकस डिनॉमिनेटर पर है जो डिनॉमिनेटर में वैल्यू है उसमें कुछ मींटीजर मल्टिप्लाई करके प्लस माइनस वन करने पर हम लोग वहां पहुंच रहे हैं कि नहीं आश्यू का गहना है विडाउट यूजिंग फॉर्मुला हाओ कैन वी सॉल्ल व्याइब तो जॉइन मैट्स ऑप्शनल बैच आश्यू एक एक इंडिविजूल लगा कर हम फिर उसमे सीरीज एक्सपैंशन लगाएंगे जो आपके काम का नहीं है कितना अंसर आएगा यह 1331 113 को बोलते हैं मतलब 11 into 121 अगर मैं करूँ अगर आप 11 into 121 करोगे तो 1331 आएगा माइनस तो 642 होल डिवाइड बैए 11 यह कों सा फॉर्म बन रहा है क्या यह x-1 वाला फॉर्म बन रहा है क्या यह x-1 वाला फॉर्म आ रहा है कि येस क्यूंकि पावर हीवन है क्यूंकि पावर एवन है तो रिमेंडर कितना आ जाएगा रिमेंडर कितना आ जाएगा वन थिक क्लियर है यह चीज़े पूरा रिमेंडर थे और हम खता में इतना ही था किसने लिखा है सर इतना सारा पढ़ेंगे तो कंफ्यूज हो जाएंगे बताइए मैं टॉपिक स्किप करके पढ़ा दूँ यह मैं टॉपिक स्किप करके बढ़ा दूँ अबरले तो अच्छा यह जल्दी खतम हो जाएगा कोर्स हमारा जब जीएस वन पढ़ते हो जीएस टू पढ़ते हो जीएस थ्री पढ़ते हो जीएस फॉर पढ़ते हो एंसर राइटिंग सीखते हो एसे लिखते हो इतना कुछ ज सब्सक्राइब हो एक फैक्ट है मैं आपको नहीं बोल रहा हूं बट एक फैक्ट है यह कि हमें अगर जोग्रफी नहीं आती तो हम क्लास 6 की जोगरफी की किताब पढ़ लेएंगे खरीद के तेकिए बेसिक से कवर करने के लिए अगर पॉलिटी नहीं आता हिस्ट्री नही कोई ट्रॉपिक अगर नहीं आता है तो हम NCRT में जाकर बेसिक से कवर करते हैं कि नहीं करते हैं लोग क्लास 6 क्लास 5 की बुक्स पढ़ते हैं आपने नहीं पढ़ा होगा बट इतना तो जानते हो कि यह स्टुडेंट्स उस चीज को पढ़ते हैं बिकास मार्केट में अविलेबल होता है चैप्टर वन से पढ़ते हैं बट मैट्स नहीं आता बेसिक क्यालकुलेशन नहीं आती तो क्लास 5 और 6 की बुक को जाकर पन्ने पलटने में हमें शरम आती है इस देख्ट अपनी इगो पर ले लेते हैं कि यह लास 5 6 7 की बुक से मैं मैट्स कैसे सीखूं मैट्स मुझे नहीं आता तो नहीं आता मैं परिशान रहूंगा मैं C-7 में फेल होंगा बट मैं क्लास 5 6 की बुक नहीं पढ़ूंगा विकास वो मेरे इगो के अगेंस्ट है और यही प्रॉब्लम हो रही है C-7 में आपको एफर्ट लगाना पड़ेगा C-7 में इस जस्ट लाइक जीएस पेपर जीएस में लोग कट ओफ क्लियर कर ले रहें C-7 में नहीं कर पा रहें यह एक है इशू एक तो पेपर को सीरियसली लो और सीरियसली पढ़ना स्टार्ट कर दो अब 2024 का पढ़ो 2025 की तियारी करो 2026 की तियारी करो अब जिस भी साल की तियारी करो यह कौलिफाइंग पेपर 33% क्राइटेरिया में आपके सामने खड़ा है जब तक इसमें 33% नहीं ल आप 200 में 200 स्कोर कर लो थी चलो यह जो लॉजिक आप सीख गए हो इस पर बेच्ट एक यूप्यसी ने कुश्चन पूचाता यूप्यसी वाले भी इतने होश्यार है कि सिंपल सवाल नहीं पूस्ते उनका कॉस्चन था फाइंड रिमेंडर ओफ एक्जक्ट तो मुझे आद पूस्ट पूस्ट पावर था गया अचाहां टू पावर था ठीक है चेंज कर देता हूं उसको टू पावर वन नाइन टीटव बाई 60 अब ठीक है सबसे पावर निकार रहीं इस कुश्चन को यहां पर सारे में थे लगेंगे यहां पर सारे method लगेंगे, सबसे पहली बात, अगर मैं ax plus 1 वाला form apply करने जाओं, तो क्या मैं 2 को 6 के multiplication में कभी लिख सकता हूं, क्या यह possible है, क्या मैं 2 को 6 के multiplication में लिख सकता हूं, plus minus 1 में, क्या यह possibility कभी आएगी, नहीं आ सकती, कुछ भी कर लो, तो मैं यहां पर एक काम करत हूं, question को change करने है, simplification possible दिख रहा है, क्या simplification possible दिख रहा है, simplification possible दिख रहा है, yes, कैसे, 2 power 192 divided by 2 into 3, यह लिख दिया, 6 को, अब यह 2 power 192 divided by 2 power 1, कितना आ जाएगा question में, यह आ गया, 2 power 191 divided by 3, हाई अना, question को modify कर दिया, 2 power 192 by 6 को मैंने लिख दिया, 2 power 191 divided by 3, अब मैं इस सवाल को solve करूँगा, अब मैं इस सवाल को solve करूँगा, बट जो final answer आएगा, उसमें 3 नहीं, जो final answer आएगा, उसमें आप 2 जरूर multiply कर देना, उसमें आप 2 क्यों, क्योंकि आपने denominator को 2 से reduce किया है आपने denominator को 2 से reduce किया, इसलिए final answer में 2 multiply कर देना, end में, अब देखो, question क्या है, 2 power 191 divided by 3, इसका remainder कितना आएगा, इसको मैं डारेक लिख सकता हूँ, 3 into 1 minus 1 power 191 divided by 3, ऐसे लिखा जा सकता है इसको, what is the remainder of this thing, ax minus 1, ax minus 1 divided by a, और odd power है, यहां पर power odd है, minus में अगर odd power हो, तो remainder कितना आता है, यह remainder minus 1 आ जायेगा, यह remainder minus 1 हो जाएगा, बट आपको पता है कि सर माइनस 1 remainder not possible, तो यहां पर 3 को add कर देते है, minus 1 plus 3, कितना answer आया है? तू कितना एंसर आ गया टू एक option टू भी था एक option टू भी था बट एंसर टू नहीं होगा क्यों कि इस expression का remainder आया है टू इस expression का remainder आया है टू फाइनल एंसर इस टू इंटू टू फोर तो जितने concept पड़े थे negative remainder से लेकर power वाले question से लेकर सिंप्लिफिकेशन से लेकर उन्होंने एक ही question में दे दिया था कि उन्होंने एक ही question में पूछ दिया था कोई shortcut short trick काम नहीं आता जब तक concept से नहीं सीखोगे UPSC का सवाल बने गाई नहीं कि आपको लगेगा कि हां सर सही बना क्या आया हूं तू आ गया था टिक कर दिया मैंने टू पर बाद में वहीं चीज नेगेटिव हो जाती है कि आखे हैं कि कुलियर है ये सवाल और ऑज ещё गदाय कि 192 वन नाइन्ट यां कैसे हूँ है तुम्हारे पास 192 चोकलेट्स थे इसना पूछा था मैं नाम नहीं पड़ पाया अगर तुम्हारे पास 192 चकलेट्स थे और मैंने एक चॉक्लेट ले लिया तो कितने चॉक्लेट बचेंगे बताओ हूं हाओ मैनी चॉक्लेट्स लेफ्ट है बस तो वही 191 लिखा हुआ है यहां पर एक टू डिवाइड हो जाएगा न वही यह यह वाला फॉर्मुला लिख लो अगर प्रॉब्लम है तो A power B divided by A power C is equals to A power B minus C A power B divided by A power C is equals to A power B minus C ठीक भाव प्रृदेश वाला कॉश्यन ले लोगा ब्ल्क जाओ अभी वह चीज पढ़ाया नहीं न ना यह टॉपिक वह चीज में ले लोगा don't worry hello friends welcome to our session मेरा नाम अंकित तिवारी और हमने जो सीसाइट की सीरीज स्टार्ट की है for 2024 उसमें आज हम लोग एक important section cover करेंगे which is known as number system वही हर साल 15 से 20 question number system topic से पूछे जाते हैं out of 80 questions में से और अगर आप इस lecture को end to end देखते हैं तो अगर 20 questions आ रहा है तो 15 questions आप easily solve कर सकते हैं by using all the concepts which we are going to discuss in today's video तो चलिए session को start करते है session start करने से पहले important information अगर मैं CSAT को two months में cover करना चाहता हूं that is by April end so you can join our CSAT batch जिसका admission start हुआ है 8th of March से 10 last 10 years का PYQ discussion 1500 plus questions in form of practice sheet 10 mock test basic to advanced level preparation जो formula based questions होते हैं उसको change करके जो logic और concept based questions है वो सारी की सारी चीज़ों को cover की जाएंगी the price for the course is 3999 and the code for maximum discount is 80 life क्या सवाल भेजे हो 51 27 37 ने 51 into 27 into 35 multiplied by 62 multiplied by 75 whole divided by 100 थिक यह कुश्यन था 51 27 35 62 75 बताएं यह वाट इस रिमेंदर अव इस एक्सप्रेशन वाट इस रिमेंदर अव इस एक्सप्रेशन का इस एंसर आएगा इस कुश्यन का और इस फाइनल रिमेंडर भी आर गेटिंग वेट ओके चलो एक मिनट देता हूं उस कुश्यन को सौल्फ करने के लिए बेर आर वेट प्साइब ड् Politik कोर आक मिनट बताव एक्श्र का पाइनल चुश्री आर देक्या है क्छेब यहक्वर इस एक्सप्रेशन बisर नवीक्र भी करने का दो सक्वेंदर घस एक्ति रिमेंदर व्ग इस दिस दिल मार कession 12 GPA गौरब का पूछना है सर नंबर सिस्टम कितने दिन चलेगा और तीन-चार क्लासस लोगा तुकि इस नंबर सिस्टम के अंदर में मैं बहुत सारे टॉपिक्स कवर करा दूँगा आपका ठीक है अंजनी राइट एंसर मुकुंध मानस करेक्ट सुलेखा एंसर रॉंग है गौरव एंसर रॉंग है आशु तप्तिक्स करेक्ट ब्रिजेश बीर दविंदर सिंग आशुतोष हिमानशी येस उतकर्ष का कहना है मैं ही सहार हूँ किस बारे में भाई उतकर्ष किस रेस्पेक्ट में आप कह रहे हैं आशुतोष आप एंसर चेंज नहीं कर सकते हैं कई ऑप्शन देना रहेगा देखो यहां पर क्या सिंप्लिफिकेशन पॉसिबल है जल्दी है सिंप्लिफिकेशन पॉसिबल यह कि इससिंप्लिफिकेशन पॉसिबल कि रदे था यह हो जाएगा ठीप और यह हो जाएगा फौर्ट से टिवाईट कर देते हैं उप्वागा यह uns tu voor यहां हो जाएगा टू से और यहां पर आजाएगा 31 है ना इस 62 और फोर इवन नंबर दिख रहा है टू से टू डिवाइड होई सकता है पाथ से भी करोगे तो दो बार करना पड़ेगा क्या प्रॉब्लम है सुमित अगर 5 से करते तो दो बार डिवाइड हो जाता है अब देखो तो 27 into 35 into 31 into 3 whole divided by 2 अब वही चीज जो मैं आपको हमेशा से बताता आया हूं अगर सिंप्लिफिकेशन करोगे सपोज इसका रिमेंडर आर आएगा बताना थो र की वैल्यू कितनी आ रही है डिनॉमिनेटर में 2 है तो 51 से दिवाइड करो वन बचेगा रिमेंडर वन वन हर बार रिमेंडर वन बचेगा तो यह आप अपशन में हमेशा आपको वन available होगा option में हमेशा आपको 1 available होगा but one is not the correct answer why मैंने बताया था original expression में denominator जितने factor से divide हुआ है उतने से ही answer multiply हो जाएगा तो यहां पर 100 था initially final value आया था remainder denominator का 2 किस से divide कि आओंगा 100 को हंड्रेड को डिवाइड किया होंगा 50 से तब मिला होगा 250 क्यों फर्स्ट टाइम 25 से डिवाइड किये थे सेकेंड टाइम 2 से डिवाइड किये थे तो फाइनल एंसर क्या आता है the final answer is 1 into 25 into 2 which is nothing but 50 1 into 25 into 2 क्योंकि पहली बार 25 से कम किया था दूसरी बार 2 से therefore 50 is the correct answer समझ गए कैसे बनाना है इन कुश्चंस को कि कोई बात नहीं सीरो गलत टाइप हो गया थो टाइपिंग से यहां पर सही जवाब दो गलत जवाब दो कोई फरक नहीं बढ़ रहा इक्जाम में गलती मत करना बस ठीक है कैलकुलेशन मिस्टेक तो फिर प्रक्टिस से इंप्रूव हो जाएगी बड़ कंसेप्ट सब को समझ में आ गया होगा आगे बढ़ू चलो एक और टॉपिक है जहां से स्ट्रेट फॉरवर्ड कुश्चिन्स पूछे जाते हैं एक्जाम में वो टॉपिक है यूनिट डिजिट प्रॉब्लम अब कि नहीं सेम आएगा सुमेट आप सॉल्व करके देख लेना 5 से भी करोगे तो सेम आएगा अब किसी भी मेटेट से किसी से भी डिवाइड करो मुझसे मत पूछो कि या एंसर डिफरेंट आएगा अब सॉल्व करके देखो तो यहां पर भी कंफूजन आ रहा है कि सर अगर ऐसे करते तो क्या होता मुझसे मत पूछिए वैसे करके सॉल्फ कर लो एक बार आप सॉल्फ कर लोगे आपका डाउट क्लियर हो जाएगा अगर आप सॉल्फ नहीं करेंगे तो आपको बार-बार यह डाउट आता रहेगा कि मेठेट से डिफरेंट एंसर आता जस्ट सॉल्फ इट वन्स अर आप देखोगे कि एंसर सेम आया है अपने आप इस कंसेप्ट पर कॉन्फिडेंस आ जाएगा ठीक सर पीज पीज गो स्लो क्या क्लास की पेस ज्यादा है मुझे तो स्लो लगती है क्लास की पेस प्रेड़ना अभी स्पीड पे कोई फोकस ही नहीं करना मेरेको मेरेको स्पीड बढ़वाना ही नहीं है आपका हाव वाला कुशन बता दूंगा विकास 200 फेक्टोरियल बाइ सिक्स पावर एं ठीक चलो राइट डिवाइड अनली विद फोर गॉट फिफ्टी एज है यूनिट डिजिट प्रॉब्लम यूनिट डिजिट प्रॉब्लम अगर मैं कोई नंबर लिखों 132 तो इसमें से यूनिट डिजिट क्या होगा इसमें से यूनिट डिजिट कौन सी होगी इसमें से यूनिट डिजिट कौन सी होगी टू होगी इसमें कोई प्रॉब्लम न 9993 अगर इन सब नंबरों को मैं 10 से टिवाइड करता हूं अगर इन सारे नंबर्स को मैं 10 से टिवाइड करता हूं तो मेरे को Remeander क्या मिलेगा Remeander when divided by 10 पताइए तो जब मैं इसको 10 से इस केस में वन इस केस में 8 और इस केस में 3 हाया ना 183 ही मिलेगा आपको समझ में आ रहा है 1 क्या है सर यूनिट डिजिट तो 1 था सर 8 क्या है second वाले का unit digit 3 क्या है third वाले का unit digit तो unit digit क्या होता है unit digit of a number is equal to remainder when number is divided by 10 किसी भी number का unit digit क्या होता है आप उस number को 10 से divide कर दो जो remainder मिला वही तो unit digit है जो भी आपको remainder मिला वही तो unit digit है yes or no हाया ना जल्दी अच्छा अगर मेरे से पूस्ता कि वाट आर दे लास्ट टू डिजिट आफ एनी नंबर अगर एक बड़ा से नंबर देता और पूस्ता और यूनिट डिजिट फाइंड करो तो कैसे फाइंड करते हैं अलांकि वह टॉपिक नहीं एक स्कोर्स में उसके सवाल नहीं पूछे जाते हैं अगर पूस्त देता है कि आखरी के दो डिजिट कैसे मिलेंगे हम् मिलेंगे जो रिमेनडर आया ने आपको ये आदकना ना है कि यूनिट डिजिट क्या होता है नतिंग उस नंबर को से डिवाइड करने पर जो रिमेंडर आता है इस नूनिटगे ए गारे चिंछट Si this यूनिट डिजिट अब देखो, प्रोसेस सीखते हैं, दो टाइप के सवाल बनते हैं यहां पर, यूनिट डिजिट में, यूनिट डिजिट प्रॉबलम में, you are mostly getting two types of questions, पहला होगा, एक नॉर्मल सा mathematical expression given होगा, जिसके सवाल आने की उमीदे बहुत कम है, क्योंकि बड़ा easy होता है, दूसरा powers वाले expression given होते हैं, इस topic पर question UPSC पूछता है generally, तो हम एक एक करके दोनों topic को cover कर लेंगे, sir is anything divided by 100 will be remainder, will be unit digit, yes, यही तो लिखा है मैंने, तो देखो, first category के questions कैसे आएंगे, first category question आएगा, 78 into 32 into 24 into 61 into 79, एक आपको expression दे दिया, एक आपको बड़ा सा expression दे दिया और वोला, find the unit digit of this expression, अगर यह सारे नंबरों को मैं multiply करूँ, अगर मैं इन सारे नंबरों को multiply करूँ, तो एक जो बड़ी सी जो भी value आ रही होगी, कितने भी digit की, मुझे नहीं पता, पर इसका जो last digit होगा, वो मुझे find करना है, सवाल समझ में आया, सवाल समझ में आया, क्या है, रे answer मत बताओ, सवाल समझ में आया है की नहीं, येस, देखो, method ये होगा, क्योंकि मुझे last digit चाहिए, तो मैं बाकी सारे digits को भूल जाओंगा, मैं सिर्फ last digit पर focus करूँगा, मैं सिर्फ और सिर्फ focus कहां करूँगा, मैं सिर्फ और सिर्फ आखरी digit पर focus करूँगा, क्योंकि यहाँ पर multiplication लिखा है, तो सबसे पहले मैं किसको multiply करूँगा, 8 multiplied by 2, कितना answer आएगा, 16, ध्यान से देखना, 8 को 2 से multiply किया, answer कितना है, 16, इसमें से unit digit कौन सा है, 6, इसको भूल जाओ, इस 1 को हटा दो यहाँ से, क्या बचा, 6, इस 6 को multiply करता हूँ 4 से, 6 into 4 कितना आएगा, सर यह आजाएगा 24, 24 में से 2 को हटा दो, क्योंकि वो 10th place है, मुझे unit digit चाहिए, तो क्या बचा, 4, यह 4 multiply होगा 1 से, जो अगला unit digit था, कितना आएगा multiplication, 4, 1 जा 4, यहाँ पर वैसे भी कोई, 10th digit नहीं है, भूल जाएए, 4 को consider करते, 4 into 9, answer is 36, 3 को ignore कर दो, ते क्योंकि बड़ा सा जो भी number आएगा, मुझे 10th place, 100th place पे कुछ लेना देना नहीं है, unit digit क्या होगा, 6, चाहिए logic समझाया, normal expression का ऐसे ही find करते हैं, नॉर्मल expression का unit digit ऐसे ही find किया जाता है, ठीक, आगे चलू, चली आगे चलते हैं, एक कुशन और बना के देखते हैं ऐसे, find unit digit of this expression, find unit digit of this expression, सागर जब edition का question करेंगे, तब edition की बात करेंगे, what is the answer of this question, focus कहाँ पर करना है, सिर्फ और सिर्फ आखरी डिजिट पर, बाकी expression को हटा दो, कोई लेना देना है नहीं है मरे को, 7 into 9 करूँगा कितना आएगा, 63, इस 6 को हटा दो, 3 into 3 करोगे कितना आएगा, 9, 9 into 5 करोगे कितना आएगा, 45, इस 4 को हटा दो, 5 is your final answer, 5 is your final answer, ठीक, 5 is your final answer, find the unit digit of this expression, find unit digit of this expression, 0 कहां से आ रहा है मतलब, मैं यह नहीं समझ पाया, इसका unit digit क्या है, 7, plus sign लगा हुआ, इनका unit digit क्या होगा, multiplication में है, तो 9, 3, 20, 7, 2 को हटा दो, और यहां पर कितना बचा, 7 into 5 करोगे, तो 35, 3 को हटा दीजे, ठीक, यह जो multiplication था, पूरा इसका unit digit कितना आए, 5, तो 5, प्लस 7, क्योंकि आप एडिशन हो रहा है, कितना बनेगा, 12, 1 को ignore कर दो, 2 is the final answer, 2 is the final answer, ठीक, 7, plus 5, 12 आया, मुझे unit digit find करना था, तो unit digit आ गया, 2, unit digit is nothing but 2, ठीक है, 7 into 9 क्यों करोगे, जब प्लस लिखा हुआ है, तो, यह कैसा सवाल है, अपने मर्दी से थोड़ी बदल सकते हैं, कुश्चन को, जो मन में आएगा, वो थोड़ी करेंगे, जो सवाल में लिखा होगा, वो करेंगे, जिसने भी पूछा है, तुब लोग के डाउट हमेशा अनेक्सपेक्टेड रहते हैं, मुझे लगता है, इस टॉपिक पर डाउट आएगा, पर वो अलगी रहता है, कोई बात नहीं, इधर, एक और बना लो, सिंपल सिंपल से कुश्चन है, पर नेक्स्ट कंसेप्ट पर चलूँगा, 784, 618, 917, 4, 6, 3, एक बारस का अंसर बता दीजे, पर इस आंसर, क्यासे स्वल्फ करेंगे इसको, फिर से यूनिट डिजिट कंसीटर कर लो, 4 इन तो एट कितना आता है, 32, 3 को हटा दीजे, 2 इन तो 7 कितना आता है, 14, 1 को हटा दो, 4 इन तो 3 कितना आता है, 12, the final answer is 2, the final answer is 2, आपको multiply करते जाना है, एक के बाद एक और और आपको जो भी 10th place में आएगा उसको इग्नोर कर देना जो भी 10th place में value आएगा वो इग्नोर कर देना ठीक अगर इसी question को थोड़ा modify कर दूँ कितना answer आएगा इस case में कि इस case में answer कितना आएगा थ्री आ रहा है answer चलिए में question में को solve करना पड़ेगा I don't want to यहां से हां multiplication है 840 32 3 को हटा दो बीच में plus लगा हुआ है 7 3s are 21 2 को हटा दो तो 2 plus 1 answer कितना आजाएगा 3 2 plus 1 answer is 3 आगे चले नेक्स सुवाल पर एक और लास्ट कुच्च्च्च्च्च्च्च्च्च फिर उन टाइप 2 पर चलेंगे देन विल मुव्व्व तो टाइप 2 the question is 81 82 find the unit digit of this expression find the unit digit of this expression find the unit digit of this expression symbols are 0 sir 81 82 84 अगर मैं इसको एक्स्पाइंड कर दूँ अगर मैं इसको एक्स्पाइंड कर दूँ तो 85 86 87 88 और 89 यहां तक जाएगा 89 तक जाएगा अब आपको क्लियर दिख रहा है यू नीट टू जब लास्ट डिजिट को मल्टिप्लाई करोगे तो पूरा मल्टिप्लाई करने पर भी 0 आएगा यहाद रखना जब भी 2 क्रॉस 5 मल्टिप्लाई होता है क्या जेनरेट होता है एक 0 ठीक जब भी 2 होक्रोस 5 मल्टिप्लाई होता है क्या बंजाता है कि जब 0 एक बार आ गया तो किसी से भी मल्टिप्लाई करनों आंसर जैंगे ऐसे कोश्चंस अगर टू और फाइफ कीप मिल रहा है मल्टिप्लाई हो रहा है तो पूरा सॉल्फ करने की भी जरूद नहीं है डारेक्ट एंसर लिख दो जिरो डारेक्ट एंसर लिख दीजे जिरो ठीक तो यह दमारा पहला टाइप कवर हो गया नौव वी आर गोई टो फोकस अबाउट दे सेकेंड टाइप जो सेकेंड टाइप ऑफ कुछे जाते हैं इसके लिए थोड़ा सा हमें समझना पड़ेगा सेकेंड टाइप आफ कुछेंज कैसे हुए जहां पर आपको पावर्स जिवन होंगे जहां पर आपको पावर्स जिवन होंगे ठीक 917 वाले एक बर कौन सा 917 इतंसेसा हुआ सब्धेत ऐना है ना भरी सबिसَ फोटीन यहां पर प्लससाइन लगा था तो मैने एडिशन कर दिया ठीक तो ने हो यहां पर आपको कंसेप्ट समझना है थोड़े के लिए में चैट ओफ कर रहा हो थोड़े देर के लिए में चैट आफ कर रहा हूं जब यह concept समझा दूंगा पूरा क्योंकि आप बीच में यूविल जंप टुदा कंक्लूजन कि सर ऐसे में कैसे होगा वैसे में कैसे होगा इसलिए 10 मिनिट के लिए चैट बंद हो रहा है जब यह पूरा concept कवर हो जाएगा तो मैं चैट आउन करूंगा तब अपने डाउट पूछ लेना ठीक शुड़ाई एंड दा शुड़ाई स्टॉप दे चैट ऑप्शन कि जो भी आपका डाउट हो दीरे-दीरे क्लियर होगा तुम बीच में सीधा कंक्लूशन पर उत्र होगे अकांशा ऐसे हम कोई भी रैंडम टॉपिक का कुश्चन नहीं कर सकते बीच में वही यह बात आपको समझना होगा एक सेकिंड अव्टू एंड चलो ठीक है चैट बंद हो गया अब शान्ती हो गई है चैट बॉक्स में देखो सबसे पहले यहां पर हम वैल्यू फिल करते हैं तू पावर वन तू स्क्वाइर तू क्यूब तू पावर फोर तू पावर फाइफ तू पावर सिक्स तू पावर सेवन तू पावर एट तू पावर नाइन तू पावर टेन 11 12 ठीक आपको एक मिनट दे रहा हूं प्लीज फिल इस वैल्यू और यह याद भी रखना बहुत सारे questions में काम भी आएगा बहुत सारे सवालों में काम भी आएगा ठीक कितना होता है कि अस दो फावर हने में टो इस ट्त अजे न से पावर टूटो जाता है इस न फावर त यू जा रहा है यह कितना हो जाता है यह हो जाता होगा 2048 इसको अगर मैंने टू से मल्टिप्लाई कर दिया तो 16 94096 यह वैल्यू एक बार नोट कर लो यह वैल्यू जो है एक बार नोट कर लो यह टू के डिफरेंट डिफरेंट पावर से 12 तक के यह पता होना चाहिए अब देखो मैं कहां पर फोकस कर रहा हूं मेरा टॉपिक का नाम है यूनिट डिजिट तो मैं सिर्फ और सिर्फ यूनिट डिजिट को देखूंगा अब यूनिक डिजिट को देखने का मतलब क्या है यह सारे वैल्यू उस को हटा दीजें यह सारी वैल्यूस को मैंने हटा दिया अब जब मैंने वैल्यू हटाया तो अब ध्यान से देखना 2486 इसके बाद फिर से 2486 2486 क्या लास्ट डिजिट रिपीट होता हुआ दिख रहा है क्या लास्ट डिजिट रिपीट होता हुआ दिख रहा है कब रिपीट हो रहा है every power of 4 after every power of 4 अगर मैं यह वैल्यू है पर लिखूं स्टेटमेंट को कि आफ्टर एवरी पावर ओफ फोर यूनिट डिजिट रिपीट रिपीट हर एक पावर ओफ फोर के बाद जो है यूनिट डिजिट रिपीट होता है अभी सिर्फ टू का केस ले रहे हैं आगे चलके मैं बता दूंगा कि 3456 सब के लिए वैलिट होता है यह फिर मुझे पता है तुम यही चैट कमेंट डाउट पूछने के लिए परिशान होगे अंदर से इसलिए मैंने चैट बंद किया है एक बार पढ़ा देता हूं फिर जो डाउट होगा पूछ लेना और मुझे पता है 99% कोई डाउट नही 2 पावर 7 का लास्ट डिजिट कितना होगा तो मैं कैसे सॉल्फ करूंगा इसको मैं सॉल्फ करता हूँ जो भी आपको पावर में वैल्यू गिवन है जो भी आपकी वैल्यू पावर में गिवन है अगर मैं 7 को आपको पता है रिपिटीशन किसके बाद हो रहा है चार के तो 2 के पावर 7 का last digit क्या होगा जो 2 के पावर क्यूब का होता है which is nothing but 8 which is nothing but 2 कितना होता है 8 चेक करते हैं 2 पावर 7 का last digit कितना है देखना 2 पावर 7 का last digit is 8 जो 2 पावर 3 का है तो आपको कैसे इसको solve करना है जो भी पावर में value होगी suppose a different question 2 power 6 का last digit कैसे निकालेंगे how we are going to find the last digit of 2 power 6 आप क्या करोगे आप जो है 6 को divide करोगे 4 से you are going to divide 6 with 4 remainder कितना बचेगा 4 ones are 4 remainder is 2 तो 2 power 6 में कितना आता है last digit जो 2 square में present होता है मतलब 4 2 square का last digit is 4 चेक करते हैं देखे 2 square का अगर 4 था तो 2 power 6 का कितना आ गया 4 यहाँ पर similarity मिल गई यहाँ पर similarity आ गई तो आपको क्या करना है आपको जो भी power दिया होगा उसको 4 से divide करिए और जो remainder बचा वो substitute कर देना वो चीज़ आप substitute कर देना क्योंकि power of 4 के बाद जो unique digit है नंबर repeat नहीं होता याद रखना नंबर अलग आया था नंबर तो बढ़ता जाएगा बट जो आखरी digit है वो repeat होती है जो आखरी digit है वो होती है repeat एक और case लेता हूँ suppose 2 power 5 पूछ लूँ मैं 2 power 5 का last digit कितना होगा वही same process sir 5 को divide करेंगे 4 से 4 1s are 4 remainder आगया 1 2 power 5 का last digit वही होगा जो 2 power 1 का होता है which is nothing but 2 which is nothing but 2 ठीक यहाँ तक के क्या यहाँ तक clear है क्योंकि एक और case लूँगा मैं suppose question ऐसा हो कि से 2 power 8 का last digit कितना होगा 2 power 8 का last digit कितना होगा तो मेरा पास process वही है कि 8 को divide कर देते हैं 4 से तो 4 to the 8 इस case में आ रहा है remainder 0 समझ रहे हो आपको natural instinct क्या बोलेगा कि sir यह तो 0 आ जा रहा है तो मैं इसको substitute कर देता हूँ 2 power 0 से answer आ जाएगा 1 मैं यही सिखा है ना कि जो remainder बचेगा उसको substitute कर देना but 2 power 0 अगर मैं substitute कर रहा हो तो remainder आ रहा है 1 हमने यहाँ देखा है कि 2 power 8 का कितना है last digit it is 6 not 1 it is 6 not 1 कहां पर गलती हो गई गलती यहाँ पर हुई है कि जब आप इसको reduce करेंगे तो मेरे पास available powers कितने है 2 power 1 से लेकर 2 power 4 तक है 2 power 0 वाला case exist नहीं करता यहाँ पर यहाँ पर 2 power 0 वाला case exist नहीं करता इसलिए answer 1 मत बोलना अगर आपसे 2 power 8 2 power 12 का पूछ रहा है वो power जो 4 से perfectly divisible है उस case में आप substitute किस से करेंगे उस case में आप substitute करेंगे power 4 से क्योंकि 4 का rule चल रहा है रूल 4 का चल रहा है 2 power 7 पे कितना मिला था जितना 2 power 3 पे था 2 power 6 पे कितना मिला था जो 2 square पे था तो 2 power 8 पे कितना मिलेगा जो 2 power 4 पे था 2 power 12 में कितना मिलेगा क्योंकि 12 भी perfectly divisible है तो वो भी आपको मिलेगा 2 power 4 पे तो यहाँ पर मैं क्या लिखूंगा सही तरीका the correct way is 2 power 4 which is nothing but कितना रेता है 16 6 is the last digit 6 is the last digit clear है यह चीज is this thing clear सिब तू के लिए समझाया हो भी हाया ना अगर perfectly divisible हो रहा है remainder 0 आ रहा है तो 4 से substitute करना बाकी case में जो remainder आ रहा है उसी से substitute कर देना ठीक ठीक है थोड़ा दर के लिए फिर chat बन कर रहा हूँ आप लोगो ने yes लिखा मतलब मैं समझ गया चीज़े ठीक है थोड़ा दर के लिए फिर से chat बन कर रहा हूँ for five minutes देखो हमसे इतना easy तो पूछे गानी two power वाला अगर सवाल आता है two power 723 इसका last digit कितना होगा two power 723 इसका last digit कितना होगा पताईए two power 723 का last digit कितना होगा बहुत बढ़ा नंबर है बहुत बढ़ा नंबर है पर मुझे पता है प्रोसेस इस 723 को डिवाइड करते हैं किस से डिवाइड करोगे इसको डिवाइड करूंगा ठीक और रिमेंडर कितना आएगा फाइंड करते हैं देखो फोर वन्जा फोर थर्टी टू एट से डिवाइड कर दिये थर्टी टू जिरो फिर आगया थ्री तो आइटिंग थ्री इस दा रिमेंडर कितना रिमेंडर बचा तीन रिमेंडर बचा तो लाज दीजिट कितना होगा जो नहीं पर नहीं कि यह कि नहीं बर एक अगर आपसे सवाल पूस्ता किसा में टू पावर 122 का मताओ तो यह क्या होगा 120 को अगर आप डिवाइड करो 4 से क्या प्रॉब्लम आ रहा है बोर्ड में 120 को अगर डिवाइड करो 4 से तो 4 3s are 12 00 और यह आ जाएगा तो 0 क्या कोई remainder बचा क्या कोई remainder बचा नहीं तो in that case आप क्या करेंगे जब भी कोई remainder नहीं बच रहा रिमेंडर 0 आ रहा है तो इसको मैं substitute करता हूं 2 पावर 4 मतलब 16 वाट इस लास्ट डिजिट लास्ट डिजिट इस 6 लास्ट डिजिट इस 6 यह था आपका यूनिट डिजिट की कहानी यह थी आपकी यूनिट डिजिट की कहानी कि अब बिलीव हम यहां तक comfortable होंगे कि यह सीख लिए तो अब कुछ नहीं है पढ़ाने के लिए इस टॉपिक में अगर आप यह सीख लिए तो इस टॉपिक में और कुछ नहीं है पढ़ाने के लिए इस टॉपिक राहूल कोश्चन दे दूँगा मैं कहां कह रहा हूं कि टॉपिक एंड हो गया है तो ऑगर जीड़ो क्यों होगा शाली नी क्लियर कि लिए लगता है कि अभी कभी चैड बन कर देने मैं ते रहा हूं नो कुश्चन दे रहा हूं मैं प्रीवेस यह भी करवा रहा हूं अभी एक छोटी सी चीज पढ़ाया हूं वह पूछ रहा हूं तो आप उस पर यस और नो बोलने के बजाए यू आर आस्किंग डिफरेंट दिफरेंट तिंग्स तो देखो क्या हो रहा है यहां पर आफ्टर एवरी पावर ओफ फोर यूनिट डिजिट रिपीट एक आफ्टर एवरी पावर ओफ यूनिट डिजिट रिपीट याड आउट है नंबर सिस्टम के अभी और क्लासे से सुना ली शुडवी डिसकस्ट नंबर सिस्टम स्लेबस फर्स और टॉपिक फर्स तो मुझे लगता है कि तुम लोग ऐसे मेरे को परिशान करने के लिए कमेंट्स लिखते हो क्या यह रीजन है डाउट जेन्विन है मैं यह नहीं कह रहा हूं कि डाउट खराब है यहां नंबर सिस्टम कब तक चलेगा हमें जानना है हमें क्यूरियोसिटी भी है बट अट टॉपिक के बीच में बिलकुल क्या टॉपिक के बीच में यह सारी चीज़ें कमेंट बंद नहीं करूंगा ठीक चलो इदर आ जाओ वापस से यहां पर फोकस करो तो आफ्टर एवरी पावर आफ फोर यूनिट डिजिट रिपीट्स इसको मैं क्या कहता हूं इस नोन आज लॉन आज लॉफ साइक्लिसिट नाम आपको याद रखने की ज़रूत नहीं कोई एक्जाम में नहीं पूछने वाला ठीक कोई नहीं पूछने वाला सुनाली नो नीट तो सॉरी लॉफ साइक्लिसिटी क्या होता है हर पावर फोर के बाद यूरिट डिजिट रिपीट होता है अब कुश्चन यह आएगा कि कि क्या सरी सिर्फ टू के लिए वैलिट है या बाकी नमबरों के लिए था साइख को श्रीन सिर्फ पूलिड है यह वैलिट है। जीरो से लेकर 9 तक के सारे के सारे नंबर law of cyclicity को follow करते हैं देखो पढ़ाने का दो तरीका होता है या तो हर एक unit digit के लिए formula याद करवा दू जीरो से लेकर 9 तक के unit digit के लिए formula याद करा दू जो मुझे पसंद नहीं है मैं यह मान के चलता हूं कि हमारे पास limited दिमाग है उसमें क्या क्या चीज़े याद रखेंगे उससे अच्छा आप individual case भूल जाए आप बस यह formula याद रखिए after every power of four unit digit repeats यह सारे नंबरों के लिए valid है अब मैं लिखना start करता हूं suppose 0 power 0 0 power 1 0 power 2 0 power that is 0 power 0 1 से शुरू करूंगा बताओ तो क्या आएगा क्या आएगा वैल्यू किस ने लिखा 0 power 0 0 square 0 power 1 हमेशा 0 आजाएगा ठीक अच्छा आगे लिखते हैं 1 power 1 1 square 1 cube 1 power 4 कितना आएगा 1 square 1 square 1 cube 1 power 4 1 आजाएगा 1 1 1 1 1 good अच्छा 2 के लिख चुका हूं यहां पर मैं summarize कर दे रहा हूं 2 square 2 cube 2 power 4 यह हमने find किया था 2 4 6 2 4 8 2 4 8 और 6 यह आ गया 2 का हमने लिख दिया अब चलो 3 का लिखते हैं what about 3 power 1 3 square 3 cube 3 power 4 इसका मैं value लिख देता हूं last digit आप लिख लेना ठीक 3 power 1 3 3 square 9 3 cube होता है 27 ठीक 3 cube होता है 27 तो 2 को नहीं लिख रहा 3 power 4 होता है 81 यह हो गया 3 का series यह हो गया 3 का series what about 4 4 power 1 होता है 4 4 square होता है 16 का 6 4 क्यों होता है 64 का 4 और 4 power 4 होता है 256 ठीक 4 power 4 होता है 256 ठीक ठीक what about 5 5 के case में क्या एगा 5 power 1 5 5 square 25 का 5 125 का 5 625 का 5 5 5 power 4 होता है 625 ठीक 5 power 4 is nothing but 625 अच्छा 6 का भी लिख देते हैं आपर 6 power 1 6 square 6 cube 6 power 4 6 power 1 6 6 square 36 भी 6 आ गया 6 cube कितना होता है I think it is 216 जब आप 36 को 6 से multiply करोगे तो 216 आता है तो आखरी डिजिट आ जाएगा 6 और 6 power 4 में क्या होगा है multiply करके बताना calculator से 216 इंटू 6 कितना आता है 216 इंटू 6 8 8 64 नहीं आएगा 1296 आएगा तो इसका भी लास्ट डिजिट 6 ही आता है अब घर पे चेक कर लेना अब घर पे चेक कर लेना लास्ट डिजिट 6 ही आता है उसमें भी ठीक एक और बच्रा है कौन सा 7 देखते हैं चलो 7 power 1 7 square 7 cube 7 power 4 7 power 1 आता है 7 7 square is 49 49 मतलब 9 आ गया ठीक 7 क्यूब होता है 49 इंटू 7 होता है 343 तो आखरी डिजिट आ गया 3 और 343 को जब फिर से 7 से डिवाइड करोगे तो आखरी डिजिट आता है वन एक जब मल्टिप्लाई करेंगे तो लास्ट डिजिट आ जाएगा वन यह इस तरीके से चलता है कि यह स्टू 4 0 1 तो आखरी यूनिट को ले रहा हूं मैं सिर्फ मैं यूनिट डिजिट ले रहा हूं 2 4 0 1 एक और बज़ गया 8 8 power 1 8 square 8 cube 8 power 4 इसका बताना तो एक पावर 1 तो आ गया 8 8 8 जा कितना होता है 64 तो 64 मतलब 4 8 cube कितना होता है भी 64 इंटो 8 करोगे तो 8 432 तू आना चाहिए और फिर 8 से मल्टिप्लाई करोगे 6 आ जाएगा ठीक 512 और यह कितना आता है देख लेना मल्टिप्लाई करके 4096 यह हो गया 8 के लिए अच्छा वाट बाउट 9 9 square 9 cube 9 power 4 9 power 1 होता है 9 9 square होता है 81 81 means 1 फिर से अगर 9 से मल्टिप्लाई करोगे तो 9 आ जाएगा इधर में 9 1 लिख दिया सारा का सारा वैल्यू ठीक अब देखो यहां पर स्टार्टिंग से देखते हैं यह मैं एक observation लिख रहा हूं बताना सही है गलत whenever last digit is 0 1 5 and 6 ठीक वेनेवर लास्ट डिजिट इस 0 1 5 & 6 एनी पावर कोई भी पावर में रख लो विल गिव सेम लास्ट डिजिट तो आपको solve करने की जरूती नहीं है इस case में तो अगर 0 1 5 या 6 अगर आखरी डिजिट है तो पावर कुछ भी हो लास्ट डिजिट सेम मिलने वाला है हमने देखा था देखो जीरो पर लास्ट डिजिट हमेशा सेम होता है वन पर हमेशा सेम होता है फाइव पर हमेशा सेम होता है तो 0 156 के लिए तो आपको solve भी नहीं करना कभी यह हमेशा सेम रहेगा अब कौन से डिजिट बज गए तू थरी फोर सेवेन एट नाइन इस पर आप क्या अप्लाई करोगे इस पर आप अप्लाई कर दोगे law of लॉफ साइक्लिसिटी इस पे आप अप्लाई कर दोगे लॉफ साइक्लिसिटी एक्जाम में अगर कुश्यन आता है तो एक्जाम में अगर कुश्यन आता है तो इस पे मैं लॉफ साइक्लिसिटी एप्लाई कर दूगा ठीक इसका मतलब यह नहीं है कि यह लोग लॉफ साइक् यह स्टेटमेंट गलत तो नहीं होगा ना किसर हर्थ पावर और फोर के बाद रिपीट हो रहा है क्योंकि यह तो इस यह तो इस नो भाई से रहा है तो अगर मैं बोल दूंगा कि चार के पावर के बाद जीरो रहे गावाज डिजिट सही है यह यह भी वन में भी सेम कहानी आ आपको अलग अलग स्पेशल केस याद करने के बजाए मैं आपको एक जनरल ट्रेंड दे दिया कि पावर और फोर के बाद सब रिपीट होगा यहां भी हर बार रिपीट हो रहा है यहां पर पावर और फोर के बाद रिपीटीशन है इसमें अगर आप देखोगे इसमें आपको कुछ भी याद नहीं रखना पड़ेगा आपको सिर्फ एक लाइन याद रखना है कि पावर और फोर के बाद सब रिपीट होता है यह दो के लिए फॉलो कर रहा है तो चार के लिए भी करेगा यहां पर भी सेम कहानी जीरो और वन वाली इधर देखो चार के बाद पीट हो रहा चार के बाद भी यहां पर भी हिर दो के बाद रिपीट हो पर मैं अलग से क्यों याद रूप स्पचिल के अगर दो के बाद रचों दो चार के बाद भाद भी पीट होगा वस्रव एक लाईद रखनाि रिप्टीशन ऑस वरillon एवरी पावर रीपीट इतना य तो चलिए एक सवाल देता हूं उसी पर बेस्ट देखते हैं एंसर आता है कि नहीं फाइंड लास्ट डिजिट फाइंड लास्ट डिजिट अब दिस कुश्चन हाला कि यूपीस ये भी नहीं पूछता है यूपीस इसके मल्टिपल एक्स्प्रेशन पूछता है पूछता है इसके मल्टिपल एक्स्प्रेशन बताओ एंसर लेको कैसे बनाओगे इस कुश्चन को ध्यान से जिन से नहीं बना उनको बोल रहा हूं और जिन से बन गया वो भी एक बार देख लो पहले एक बात बताओ मुझे क्या फाइंड करना मुझे फाइंड करना है यूनिट डिजिट मुझे फाइंड करना है यूनिट डिजिट तो क्या मैं इस पूरे एक्स्प्रेशन को इग्नोर कर देता हूं मेरी काम का तो सिर्फ यह है हाय ना मेरे काम का तो सिर्फ इतना ही है यह थाउजन हंड्रेट और टेंथ प्लेस के नंबर का मैं क्या करूंगा यह रहेंगे तो यह जो चेंज लाएंगे यह 10,000 और 100 प्लेस पर लाएंगे मुझे तो चाहिए यूनिट डिजिट तो इस कोश्चन को सिंप्लिफाइग कर दिया मैंने इस को सिंप्लिफाइग कर दिया अब मैंने क्या बताय था इसको फॉर से डिवाइड करके रिमेंडर फाइंड कर लो इसको फूर से डिवाइड करों फॉर टू जा 8, 19 बचा, फॉर फॉर सा 16 थ्री बचा, 39 फोर नाइन जा 36 फिर से 39 मींस फॉर नाइन जा 36 रिमेंडर इस 3 रिमेंडर कितना आया थ्री मींस इसको मैं क्या लिंख सकता हूं अधि 7 पावर 40 आप डाविपर्सें पावर थ्री कितना होता है 343 3 is the last digit आया समझ में 3 is the last digit समझ गया है हम लोग इस question को किस तरीके से बनाना था आपको डिवाइड करना है ये 7 क्यूप का last digit में लिखा चुका हूं टेबल में जाके refer कर लेना नहीं नहीं बिल्कुल सेम नहीं है बिल्कुल सेम नहीं है जो प्रोसेस बताया हूं वससी पर फोकस करिए ना जो रिमेंडर होगा उसके आपर पावर में लिख देना जो रिमेंडर होगा वो पावर में लिख के सिंप्लिफाई कर देना क्यों रिमेंडर को एंसर बना रहे हो क्यों विकास क्यों हम मतलब उस मेथट को नहीं मान रहे जो मैं बता रहा हूं क्यों डबल 9 को डिवाइड करना चाह रहे हो मैं एक आपको जनरल फॉर्मूला बता रहा हूं जो हर बार वैलेड हो आप उसको स्पेसिफिक में चेंज कर रहे हैं प्रब्लम हो जाएगा अगर रिमेंडर जीरो होता तो जब होता तब देखते ना मैंने बताया रिमेंडर जीरो पर डाल देना पर यहां पर नहीं है रिमेंडर जीरो यहां पर रिमेंडर जीरो नहीं है एक और सवाल बनाई है what is the last digit of this expression what is the last digit of this expression अभी यह के डाउट है सर्वाइवी डिवाइड बाई ऑनली फॉर पुरी रमायन खत्म होने के बाद आप पूछ रहे हैं राम सीता के बारे में वह फॉर से इसलिए डिवाइड कर रहे हैं क्योंकि लॉफ साइकल सीटी मैंने यही बताया था कि पावर ऑफ फॉर के बाद सब रिपीट होता है पावर ऑफ फॉर शाइडव अभी जोइन किये हैं फॉर के पावर के बाद सब कुछ रिपीट होता है इसलिए फॉर से डिवाइड करता हूं हर चीज मैं सॉल्फ कर दू इस कुश्चन को मुझे एंसर नहीं पता है एंसर मत दीजे इता अभी अभी फ्रे जीरो आ रहा है में भी शाइड टू और फाइव मुल्टिप्लाई हो रहा होगा क्या सब्सक्राइब कर दो न देखो कैसे बनेगा पहले तो सवाल को सिंप्लीफाई करो इर्रेलेवेंट कंटेंट हटा दो थ्री पावर 321 eight पावर 7915 पावर 243 या आ गया कुशन को सिंप्लीफाई कर दिया अब देखो थी पावर 321 कि से डिवाइड करूंगा 321 को सब 321 को डिवाइड करो 4 से 4 8 32 यहां पर आगे है 0 जब इसको यहां ले जाएंगे तो 0 1 रिमेंडर कितना बचा वन तो इसका लास्ट डिजिट कितना होगा इसका लास्ट डिजिट हो जाएगा जो 3 पावर 1 में होता है ठीक क्या पहला पॉइंट क्लियर है थ्री पावर 1 इसका अंसर आ जाएगा अच्छा 791 का क्या करेंगे 791 को भी 4 से डिवाइड करते हैं कितना रिमेंडर बचा सर्थ 3 बचा तो यहाँ पर क्या बच जाएगा सिंप्ली 4 क्यूब और इसको क्यों ही स्वाल्फ करना जब लास्ट डिजिट अगर 5 है तो कुछ भी पावर रखो कोई फरक नहीं पड़ता एंसर इस 5 अब देखो 3 पावर 1 मीन्स 3 फोर क्यों कितना होता है फोर फोर्फ जा 16 16 फोर्फ जा 64 तो यहां पर आ गया 4 और 5 मल्टिप्लाई करोंगे लास्ट डिजिट 0 आ जाएगा क्यूंकि 2 इंटू 5 मल्टिप्लाई हो रहा है फोर फाइब जा 20 20 इंटू 3 60 एंसर इस जीरो कि क्लियर है सवाल क्या यह सवाल क्लियर है äh कहाँ पर 8 है Oh sorry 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 mistake from my side यहाँ पर 8 है नच, it should be 8, cube हाँ यहाँ पर 8, cube है प्लीज इसको rectify कर लेना 8 क्यों कितना आता है 8 8 64 ठीक और 64 into 8 करूँगा तो लास्ट डिजिट कितना आएगा यहां पर यहां पर आ जाएगा 2 into 5 ठीक है तो अभी भी सेम आएगा 5 2s are 10 और 10 3s are 30 3 को हटा दो answer is 0 answer is 0 ठीक क्या यह doubt आ रहा था अप लोगों को मैंने गलती से 4 लिग दिया तो it should be 8 पर इसके आगे वही कहानी है जहां पर टू और फाइव मल्टिप्लाई हो गया लास्ट डिजिट फिक्स है जिरो नहीं मिशाल इसको फिर से नहीं बताऊंगा एक ऐसा ही कुश्चन आखरी और सॉल्फ करवा देता हो इस कुश्चन को रिपीट नहीं करते हैं एक ऐसा ही सवाल फिर से बना देते हैं सवाल वुड बी लाइक दिस हुआ है hasta tun find the last digit of this expression nah find the last digit of this expression 1 और 5 के लिए तो solve भी करने की जरुवत नहीं है सिर्फ 3 और 7 के लिए करना है solve सॉल्व भी करने की जरुवत नहीं है answer is 5 एंसर 5 ना भई मैं solve कर दूंगा solve करने की जरुवत नहीं है क्यों कि यह हमेशा देगा वन यह कुछ भी दे मेरे को फरक नहीं पड़ता यह हमेशा देगा 5 और यह कुछ भी दे मैं इतना जानता हूं कि 3 और 5 कभी भी इवन नंबर नहीं देंगे इवन नंबर नहीं देंगे तो जीरो आने का कोई पॉसिबिलिटी नहीं है अगर एक बार फाइव आ गया तो फाइजल एंसर फाइव ही रहेगा अगर यहां पर इवन नंबर आता तो फिर वो मल्टिप्लाई होगे जीरो देता है बट हम कोश्चन सीख रहे हैं तो मैं सॉल्फ कर देता हूं आपके लिए इसको कैसे 35, 4, 8, 32, 3 बचा, 35 करोगे तो कितना होगा, 4, 8, 32, तो I think यहां पर बचेगा आपका 3 क्यूब, है ना, यहां पर आ जाएगा 3 क्यूब, और क्या बच रहा है, 7, तो इसको कितना लिख सकते हैं, 4 बार 9 को अगर डिवाइड करोगे, 4 से तो कितना आएगा, 4, 2, 8, 19, 4, 4, 16, 3, 4, 9, 36, 3, और 4, 9, 36, 3, तो इसको क्या लिख सकता हो मैं यहां पर, इसको लिख सकता हो, 7 का क्यूब, इसको लिख सकते हो, 7 का क्यूब, तो कितना बन गया, 3, 3, 9, 3, 27, मतलब 1, 2, 7, 5, 2, यह कितना आजाएगा, 3, 43, means 3, what is the answer we are getting, 5, 3, 15, 15, 7, थीक है, last answer, unit digit, हमेशा 5 ही आएगा, थीक, last number is 5, थीक है, लिखना चाहो तो लिख लो, 105 आता है, बट, last digit is 5 only, क्या से questions और करने है, कि नहीं, आगे चलते हैं, next topic पर, तो डिवाइड करना remainder निकालना है, और कुछ नहीं करना आपको, आपको सिर्फ वाइड करना remainder find करना है, ठीक, चलिए, अच्छा, एक थोड़ा different type of question जो UPSC ने दिया था, मुझे exact value याद नहीं है, बट इन्होंने कुछ ऐसा question दिया था, 823, 9 into 7 into 5 into 3 into 1, ऐसा कुछ question इन्होंने दिया था, कि find the unit digit of this expression, find the unit digit of this expression, यह latest का ही question है, find the unit digit of this expression, क्या answer आएगा, इस case में, अपने तो चार options बना दिये, तीन options बना दिये, इस question के, चलो देखते हैं, एको कुछ नहीं करना, यहाँ पर सिर्फ और सिर्फ लास्ट डिजिट पर फोकस करते हैं, लास्ट डिजिट क्या है, 3, यह multiplication कितना आएगा, 970, 63 into 15, किसी ने multiply किया गया, 63 into 15 कितना आता है, सही सही बताना, 945, यह multiplication आप करके देख लेना, यह सवाल यह बन गया, simplify होने के बाद, सवाल बन गया, simplify होने के बाद, 3 power 945, 3 power 945, अब इसको आप direct solve कर सकते हो, क्या करेंगे, 945 को 4 से divide करो, 4, 2, 8, 14, 3, 12, 2 बचा, 25, 25 के लिए 4, 6, 24, what is the remainder, 1, तो 3 power 945 कितना देगा, 3 power 1, answer is 3, यह शायद सीसा 2023 का ही question है, यहाँ पर 3 था कि नहीं, यह नहीं पता, बड़ पैटन यही था, इसी साइट 2023 का ही question था, यह अगर concept से सीख गए तो सवाल बनाने में प्राब्लम नहीं आएगी, ठीक, क्लियर है logic, अक्षद शुरू से यही तो बता रहा हूं कि रिमेंडर देखना है, क्लियर, एक आखरी सवाल इस टॉपिक का, फिर एंड करूँगा, एक होता है कि हमें समझ में आ रहा है, अच्छी बात है, बट मज़े के लिए नहीं पढ़ रहे हैं, एक्जाम क्लियर करने के लिए पढ़ रहे हैं, तो जो टॉपिक जैसे ही समझ में आ गया, उसको एंड क अच्छी बात इस एक्ष्प्रेशन, एक्ष्प्रेशन, क्यों राहूल क्यों रिमेंडर थ्योरम से कर रहे हो, एंसर से मारा बट जो मैं बताया हूं क्या मतलब कुछ हम, हमने प्रण लिया है कि बंकित सर के में नहीं करेंगे सॉल, अरे ये 7 लिखाता है, यार, हटी गया, 3847, पावर 5, फैक्टोरियल, 3847, भाई, 3847, पावर 5, फैक्टोरियल, कितना आया जा इसका एंसर, हम, पर दा एंसर भी आर गेदिए, जल्दी बताओ, लास्ट डिजिट, फिर चार ओप्शन आपी लोगों ने दे दिये, 0, 1, 2, 6, पाँचपा ओप्शन भी आ गया, 7, छटा ओप्शन भी आ गया, 4, कोई नमबर बचा भी है, एनिवन हैविंग 9, येस, आंशी ने 9 लिख दिया, गुड, और और क्या बच रहा है नमबर, 8 आया किसी का 8, लेको क्या करोगे, 5 फैक्टोरियल का मतलब क्या होता है, 5 फैक्टोरियल का मतलब होता है, 5 इंटू 4 इंटू 3 इंटू 2 इंटू 1, ये होता है, 5, 4, 3, 2, 1, तो मल्टिप्लाई करोगे, कितना बनेगा, 20, 20 से 60, 120, तो मैं इसको क्या लिख दूंगा, देखो, सिर्फ और सिर्फ लाज डिजिट पर फोकस करते, 7 पावर 120, आपको कुश्चन को सिंप्लिफाई करना आना चाहिए, आपको जो है, कुश्चन को सिंप्लिफाई करना आना चाहिए, 7 पावर 120, अब आप जानते हो, 120 जो है, कि अगर remainder 0 बच रहा है तो इसको किस से replace करूंगा 7 power 4 से I am going to replace it with 7 power 4 what is the value of 7 power 4 what is the value of 7 power 4 अगर याद नहीं है तो ऐसे भी लिख सकते हो 7 square into 7 square क्या हो गया 49 into 49 what is the last digit क्यों बोट काम नहीं कर रहा लास्ट डिजिट इस वन लास्ट डिजिट इस वन ठीक क्लियर रहे कुश्चिन यह आखरी सवाल है यह आखरी सवाल है आगे चले चलिए अब देखो सुनों अल्मोस्ट टाइम होने जा रहा है 450 नया नेक्स्ट टॉपिक जो में स्टार्ट करना है वह है एल्सी एमें एट्सी एफ उसके अप्लिकेशन पर कुश्चन्स आते हैं हमेशा ठीक रिमेंडर जीरो है तो पावर फोर होता है हर कुश् पर किरना है हास बात सुनों नेक्स्ट टॉपिक हैसे एल्सी एफ एल्सी एम है वर उसको पढ़ाने के लिए मुझे डेढ़ घंटा चाहिए तो मैं उस टॉपिक को अभी स्टार्ट नहीं कर रहा तिक नेक्स्ट क्लास में हम लोग लिए एल्सी एफ क्या अप्लिकेशन टॉपिक दे आर नहीं कल नहीं पढ़ रहे हैं दे आर बेस्ट वर्ड प्रॉब्लम्स जिनको सॉल्फ करने का कोई ऐसा मैथमेटिकल तरीका नहीं होता दे आर प्योर्ली कॉमन सेंस बेस्ट कोश्चन तो अब जो है जब भी हमें टाइम मिलेगा इस टॉपिक को एक साथ न को अब हम कॉमन सेंस आपलाई करके कोश्चन सॉल्फ करेंगे युप्यस चिकाइश और नो हुल परहने और यह सोचना कि इंपॉर्टेंट यह सबसे ज़रा इंपॉर्टेंट यहीं है सब्सक्राइब इंपोर्टेंट यह आठ से नौ कोश्चन है जो डारेक्ट आपके बनते हैं जो डारेक्ट बनते हैं तो फर्स्ट कोश्चन इस टाइब का हमने कुछ कुश्चन किये भी थे बताओ अन नंबर 136 is added is added to 5b7 and the sum obtained and sum obtained sum obtained is 7a3 ठीक है where a and b are integers where a and b are integers अब क्या कह रहा आगे it is given that it is given that 7a3 7a3 is divisible by 3 it is divisible by 3 then only possible value of 8 then only possible value of b only possible value word को द्यान से समझना options are 2578 2578 पताओ क्या answer होगा इसका ऐसे सवाल थोड़े वह थमने देखे थे हैं तू आ रहा option एक और कुश्चन था रुको जट गिव में टू मिनिट्स एक अच्छा सवाल है जिसको सॉल्फ करते हैं हम लोग लोग इस तो मिन त्यून एस्प्राइब अच्चा इन, ए रथा जू आजान, है व्हां संझ एक्रण, आए इन, मुझ ए कहां गया वही कुछन मिल नहीं रहा है चलो कोई नहीं इसको सॉल्फ करते हैं फिर देखते हैं उस कुश्चन को क्या किया रहा है 136 को एड़ किया 527 में तो 723 मिल गया क्या रहा है 136 को एड़ किया 527 में 136 527 क्या मिला आपको आपको मिला 7a3 एंसर 7a3 ठीक यह रहा पहला इन्फॉरमेशन दूसरा इन्फॉरमेशन क्या है कि 7a3 इस डिविजिबल बाइ इस त्री यह दो समय मुझे दे दिया थिक धियान से यह दो इंफॉरमेशन मुझे दे दिया अब आड करके देख लेते हैं क्या प्रॉबलम है 6 प्लस 7 कितना आएगा एक्श्वल में क्या 6 प्लस 7 कभी 3 हो सकता है यह 3 नहीं होगा इट शुड भी 13 तो 1 एक कैरी में चला गया ठीक 1 एक कैरी में चला गया अब यहां ध्यान से देखना 1 प्लस 3 4 क्या बनके आ रहा है 4 प्लस B is equal to A ठीक 4 प्लस B is equal to A अब 1 प्लस 5 7 कभी नहीं होगा समझने हो 1 प्लस 5 कभी भी 7 नहीं होगा यहां पर एक और कैरी जिनरेट होना चाहिए यहां पर एक कैरी जिनरेट होना चाहिए means 4 प्लस B क्या होना चाहिए 4 प्लस B होना चाहिए यहां पर एक डबल डिजिट का नंबर जिनरेट होगा यहां पर अभी मैं इसको as it is रख दे रहा हूँ, मैं यहां से रेखता हूँ, कोई भी number divisible by 3 कब होता है, क्या हमें यह criteria याद है, बच्पन में पढ़ते थे, कोई भी number divisible by 3 कब होता है, कोई भी number divisible by 3 कब होता है, divisibility by 3 की condition क्या होती है, divisibility by 3 की condition यह होती है, कि जो sum of digits है, they should be divisible by 3, मतलब 7 plus a plus 3, यह जो number आएगा, यह 3 से डिवाइड हो, 7 plus 3 कितना हो जाता है, 10 plus a, अब एक बात बताओ, a की value क्या-क्या हो सकती है, a की value क्या-क्या हो सकती है, अगर मैं a को 2 रख दू, तो यह बन जाएगा 12, 12 is divisible by 3, 12 is divisible by 3, अच्छा, अगर मैं a को 5 रख दू, तो यह बन जाएगा 15, यह बन जाएगा 15, क्योंकि 15 भी divisible है 3 से, 15 भी divisible है 3 से, और क्या ले सकते हैं, अगर मैं a को, अगर मैं A को 8 रख दू तो यह क्या बन जाएगा 18 अगर मैं A को 8 रख दू तो यह क्या बन जाएगा 18 तो मेरे पास A के लिए क्या क्या options हो गए सब्सक्राइब हो सकता है और 8 हो सकता है तो हो सकता है अगर मैंने यहां पर टू पुट किया आप मुझे बताओ अगर B को मैंने टू पुट किया तो क्या A कभी डबल डिजिट का बनेगा क्या यह कैरी जेनरेट होगी किया है क्या यह कैरी जेनरेट होगी अगर मैंने एक उटू ले लिया तो इसलिए टू जो है क्या डबल डिजिट का हो रहा है क्या है이고 डिजिट का हो रहा है नहीं therefore 5B नहीं ले सकते क्या बचा a is equals to 8 अब बताओ अगर मैं a को 8 रखूँ ठीक यहां पर कुछ गलत लिखा है कि मैंने एक सेगे एक सेगे एक सेगे एक सेगे आइम डूइंग सम्थिंग रॉंग मुझे एक ही वैल्यू रखनी है ना ठीक है यहां पर एक छोटा सा मिस्टेक है मैं इसको इस तरीके से क्यों देख रहा था आप लोगों ने भी नहीं बताया तू फाइव और एट ठीक टू फाइव एन एट यस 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 समझ गया टू फाइव एन एट यहां पर रिलेशन क्य सबसिट्यूट करनी हिए चलो चैक करते हैं अगर एकज क्यों लीओ टू प्ट पुट करूँगा तो बी कितना आ जाएगा अगर वाल्यू टू पुट करूँगा इक यहां एक टू पर carry generate हो रही हो तो यहां पर आप क्या substitute कर सकते हो बताओ अगर आप A को 8 substitute करते हो तो B आएगा 4 ठीक अगर आप A को 8 substitute करते हो तो B आजाएगा 4 और अगर आप A को कितना है अगर 5 substitute करते हो तो B आजाएगा 1 आ रहा समझ में अलग-अलग value substitute करोगे तो यहाँ पर क्या बन सकता है yes no अरो भाई हाँ ना yes no कैसे find करेंगे answer what should be the correct answer in this case 1 and 3 plus q होगा sir a is double digit देखो सवाल क्या कह रहा है 1, 3, 6 को add करो 5, B, 7 से solution मिलेगा 7, A, 3 7, A, 3 को divisible by 3 रखना है तो B की only possible value B की only possible value अगर मैं अगर मैं A को 2 रख लूँ ठीक है A को 2 का मतलब क्या होता है A को 2 रखा जा सकता है नहीं रखा जा सकता है आपको यहाँ पर क्या करना है आपको यहाँ पर चाहिए एक double digit का number आपको यहाँ पर चाहिए अगर मैंने B को 8 substitute किया तो 4 प्लस 8 कितना आएगा 12 यह पहला case हुआ यह पहला case हुआ जब आपको A की value मिली थी 2 A की value मिली थी 2 अब अगर मैं A की value को last digit को अगर 5 लूँ तो 4 प्लस B कितना लूँगा कि यह 5 5 with carry यह कब generate होगा यह generate कब होगा जब B की value हो जाएगी 11 क्या यह possible है ABCD A and B are one digit number क्या B की value कभी 11 हो सकती है क्या B की value 11 हो सकती है नहीं अगर last case को भी consider करोगे last case क्या है 8 तो 4 प्लस B अगर आखरी digit को 8 करूँ because 1 carry होना ज़रूरी है 1 carry generate होना ज़रूरी है तो वही problem आ जाएगा B कितना हो जाएगा 14 not possible double digit का नहीं हो सकता these are single digit number तो A कही possibility बचती है आप B को 1 लेंगे तो A की value 2 generate होगी with a carry 1 with a carry 1 तो यहाँ पर answer क्या आएगा यहाँ पर answer हो जाएगा B should be 8 तीक B should be 8 समझ गए हाय है ना yes no एक अच्छा question तर just give me 2 minutes let me search that question इसी साल का question है इसी logic से related है just wait for 2 minutes हाँ तो sum का digit 3 से तभी ना divide होगा जब 12, 15 या 18 आएगा divisible का मतलब होता है remainder 0 just wait for 2 minutes आएफ थाँ क्यों मत्या रे मतलबने को एफ है boy इस्मेट नाएश नाए़ आएण high आए़, आए़ मतलबने को याँ, आए़ए़ए़गा आएवारश आए़ए़गा आएवा, आए़एवा यह यह रहा गुच्छिन the question is consider the following problem 3p plus 4p plus double p plus double p is equals to r q2 where p q r are different digits where p, q, r are different digits अब क्या बोल रहा है what is the arithmetic mean of all such possible sums what is mean of या mean आपको नहीं पता होगा so I will use this word what is the average of all possible sums answer is answer is 102, 120, 202, 202, and 220 इसको solve करते है क्या हो गया है 7x plus 96 पढ़ा चुका हूँ मैं R कहीं नहीं लिखा क्या है R लिखा तो है R Q 2 क्या ट्राइ करोगे या मैं solve करो इस question को 3 P plus 4 P plus double P plus double P is equals to R Q 2 where P Q R are different digits what is the average of all possible sums option are 102, 120, 202, 220 सबसे ज़ादा परशान किया था कि average शब्द कहां से आ गया अच्छा बता दूँगा आयूशी 8 कैसे लिया बहले यह वाले question को समझो बिलकुल लिख सकते हो 4 P plus 3 P को 7 P देखिए जान से यहाँ पर मैं क्या करूँगा left hand side में decimal system का expansion apply करता हो left hand side में 3 P को क्या लिख सकते है 30 plus P clear रहे यह चीज 3 P को क्या लिख सकते है 30 plus P 4 P को क्या लिख सकते हो 40 plus P P P को क्या लिख सकते हो 10 P plus P दिक है और दुबारा जो double P है उसको क्या लिख सकते हो 10 P plus P क्या यह expansion clear है right hand side को भी नहीं कर रहा for a purpose क्या यह expansion clear है क्या यह expansion clear है 1st class में बताया था अगर doubt है तो आपको 1st class देखना पड़ेगा जाकर 10th place को 10 से multiply किया unit place को unit से multiply किया 3 P बन गया 30 plus P 4 P बन गया 40 plus P P P बन गया 10 P plus P और double P फिर से आगया 10 P plus P अभी right hand side को expand नहीं किया हूँ अब इनको जोड देते है 30 plus 40 कितना हो जाएगा 70 plus P plus P हो गया 2 P 12 13 13 में 10 जोड दिया 23 plus 24 P left hand side का expansion यह आया left hand side का expansion यह आया 70 plus 24 P clear 70 plus 24 P जल्दी बताओ आप लोग class revise नहीं कर रहे है I think we are not revising the previous sessions क्या revision करते हैं हम लोग नहीं करते क्या हम revision करते हैं पिछले classes का yes add करना है सुमेथ 1, 2, 10, P 10, P, 10, P यह हो गया 11 plus 11 22, 23, 24 तो देखो इसको मैं कैसा लिख रहा हूँ 70 plus 24 P is equals to R Q 2, 2, 2 अब ध्यान से इस सवाल को देखो अगर दोनों साइड का expression same है यहां पर question में given है कि भाई this is equal to this आपको यहां पर क्या logic लगाना है अगर राइट हैंड साइड का unit digit 2 है अगर राइट हैंड साइड का unit digit 2 है तो लेफ्ट हैंड साइड का unit digit क्या होना है? चाहिए बताओ तो left hand side का भी unit digit क्या होना चाहिए अगर दो नंबर बराबर है तो उनके सारे digits भी तो same होने चाहिए हाया ना left hand side का भी unit digit 2 होना चाहिए अब एक बात बताओ इसका तो 0 है इसका तो 0 है इसका लास्ट डिजिट क्या होगा इसका लास्ट डिजिट क्या होगा 24P का 24P का लास्ट डिजिट क्या होगा 24P का लास्ट डिजिट क्या होगा जो 4 into P का multiplication होगा समझ रहे हैं इसका लास्ट डिजिट क्या होगा जो 4 into P का होता है यहां पर अगर आपने 0 रख दिया तो 4 into P की value जो भी हो उसका लास्ट डिजिट 2 होना बहुत जरूरी है तभी तो यह equality hold करेगी समझ रहे हो तभी तो यह equality hold करेगी P को 2 नहीं होना पड़ेगा 4 into P को होना पड़ेगा 2 अब 4 into P 2 कब होता है अगर मैं P को 3 रखूं तो 4 into 3 सर 12 लास्ट डिजिट इस 2 और जब मैं 4 into 8 करूंगा तो यह होता है 32 लास्ट डिजिट इस 2 आपको क्या value मिलेगी आपको P की 2 value मिलेगी एक आएगा 3 और एक आएगा 8 समझें यहाँ पर आपको last digit compare करना पड़ेगा उसका 2 है इधर वाले का 0 है तो इसका last digit यह जो expression है 24 into P इसका last digit जो है वो होना चाहिए 2 अब यह last digit 2 कब देगा एक case में देता है जब P की value 3 हो और एक case में देता है जब P की value 8 है तब आपको क्या मिलता है 2 और 2 ठीक पी की value 3 आगई पी की value 8 आगई अब दो case लेकर solve करेंगे इस question को case 1 जब आप P को ले रहे हो 3 जब आप P को 3 ले रहे हो तो आर क्यू तू की value कितनी थी 70 प्लस 24 पी 70 प्लस 24 पी को जैसे ही आपने 3 रखा यह कितना बन जाएगा 70 प्लस 24 इंटू 3 कितना आता है 4 3 जा 12 और 72 पहला value आया 142 पहली value आया 142 जब आप P को 8 लेते हो तो यह क्या बनेगा यह बन जाएगा RQ2 is equal to 70 प्लस 24 इंटू 8 74 प्लस 70 प्लस 24 इंटू 8 कितना आता है 70 प्लस 8 4 जा 32 3 चला गया उपर 8 2 जा 16 192 यह वाली value कितनी होगी यह बन जाएगा 262 दो possible cases बनते हैं एक में RQ2 की value आती है 142 दूसरे case में आती है 262 आप से क्या पूछा है आप से पूछा है average तो average कैसे निकालोगे 142 प्लस 262 divided by 2 बताना तो add करके कितना आ रहा है इसको add करके divide करो इसको add करके divide करो कितना answer आएगा 404 एडिशन आएगा divide by 2 करोगे answer is 202 option number C ठीक तो यह आपको समझना पड़ेगा यहां पर ठीक पताईए आया समझ में क्योंकि सवाल इस लेवल का पूछेंगे थोड़ा सा में आपर सोचना पड़ेगा वन मोर या इसको एक बार फिर से repeat कर दो कि इससे भी खतरनाक कोशन इस बेटिंग क्या फिर से repeat कर दो अब जो चाहते हैं कि मैं क्लास एंड कर दू वह आप अपने तरफ से क्लास एंड कर दीजे भाई आप मुझे नहीं फोर्स कर सकते क्लास एंड करने लिए जिसको भी अगर लग रहा है कि मैं इस से जादा नहीं पड़ सकता तो कोई बात नहीं आप कर दो आप बाद में रिकॉर्डिंग देख लेना बट मुझे तो पढ़ाने दो कि मुझे तो पढ़ाने दो देखो इसको फिर से repeat कर देता हूं कि बहुत सारे लोगों को नहीं समझ में आया है मेरे को कॉस्चिन क्या दिया था था थ्री पी प्लस फोर पी प्लस डबल पी इकोल्स टू आर क्यूट तू अब मैंने जब इसको एक्सपैंड किया तो मैंने देखा कि 70 प्लस ट्विंटी फोर पी के बराबर आ रहा है कि क्या हो कि क्लियर है तो नहीं एक्स्प्लेइन करता क्या नहीं करूं एक्स्प्लेइन इस कुश्चन को करन कि कंघी है के 1 कि यह चलीए नहीं समझाना तो कोई बात नहीं जैसा आप लोग कहें जलो फिर आज की क्लास यहीं पर एंड करते हैं कुर्ड होग्र और gleichen स्मय तीं में पढ़ा हो समझ में नहीं आता वाट इस और डिमांड को मुझे म्हें कंफ्यूज कर देथे कई बार कैना एक्स्प्रेंड करना है नहीं कर NK को हुँ है कर दो मैं काम करता हुँ मैं इस कोश्ट्स को एक्स्प्रेंड कर देता हूँ चैट बंद करके देखो, क्या हो रहा है, 30P plus 40P plus 10P plus P, 10P plus P, मैंने इस को expand कर दिया, ये value कितना आएगा, 70 plus 24P, ये आगया left hand side में, अब क्या करना है, इन्होंने given दिया है कि 70 plus 24P is equal to RQ2, इसका right hand side क्या है 2, तो इसका भी आपका left hand side का भी unit digit होना चाहिए 2, ठीक, अब यहाँ पर 0 है, यहाँ पर 0 है, तो basically क्या बचा, ये जो 24P है, इसका आखरी digit होना चाहिए 2, इसका आखरी digit होना चाहिए 2, अब कुछ लोगों का ये doubt है, कि सर, 24 into P को, मैं ऐसे लिख देता हूं 242, मैं इसको लिख देता हूं 242, ये मेरा last digit हो गया, ये last digit नहीं है, 24P में last digit is not P, because मैंने expansion पहले कर चुका हूं, मैं पहले से expand कर चुका हूं, इस case में मेरा आखरी digit होता P, पर जब मैंने इसको expand कर दिया है, तो इस expression का आखरी digit P नहीं है भाई, ये 24 into P है, देखो, P, P, 10 into P, इसका आखरी digit P थोड़ी है, 10P का आखरी digit P थोड़ी है, ये तो 10 into P है, मैंने आप एक्सपैंशन apply किया है, इस चीज़ को आप नहीं सोच रहे हैं, तो मुझे क्या चाहिए, मुझे एक ऐसा number चाहिए, P की value, जहाँ पर 4 into P जो है, ये आपको 2 दे दे, last digit, ये जो 4 into P है, ये आपको last digit 2 दे दे, तो मैंने देखा कि अगर P को 3 ले ले, तो 12 मिल जाएगा, आखरी digit 2, और अगर P को 8 ले ले, तो मुझे आखरी digit मिल जाएगा 2, और कोई case में possible नहीं है, पी को 1 लोगे, 4 मिल जाएगा, अगर P को 2 लोगे, तो आखरी digit 8 आजाएगा, मुझे आखरी digit 2 चाहिए, तो मेरे पास दो ये option बचे, एक तो बचा 3, एक बचा 8, अब इन दोनों case में, क्योंकि मुझे R और Q तो नहीं पता, R और Q पता नहीं है, find करने का कोई तरीका भी नहीं है, तो R Q 2 की value में, इस equation से find कर लेता हूँ, R Q 2 की value में, इस expression से find कर लेता हूँ, 70 प्लस 24 P, जब आप P को 3 put करेंगे, तो 70 प्लस 72, answer is 142, जब आप P को 8 put करोगे, तो 70 प्लस 24 इंटू 8, answer is 262, और यही दो जो addition है, इसका आपको average find करना था, therefore answer is 202, समझे अब, इसको direct unit digit नहीं बोल सकते, क्योंकि यह formula तो expand करने के बाद आया है, यह formula तो expand करने के बाद आया है, ठीक, हाँ, ठीक है कहाणी, नहीं, yes, no, आया समझ में, मैं को लगता है कि जब chat बंद करके पढ़ाता हो, तो आप ज़्यादा सवस्ते हैं, हाँ या ना, क्या आगे से यह process continue रखें, कि हम लोग chat बंद करके समझेंगे, फिर थोड़े देर के लिए chat on करेंगे, जहाँ पर हर आदमी डाउट पूछ ले, चैट बंद कर दिया करें, दोसों तो कैसे addition करके, एक question देता हूँ आपको मैं, होमवर्क में, ठीक है, इसी से मिलता है जुलता question है, इसका answer आप बताना, question है, consider the following multiplication, P into Q, P Q into 3 is equals to, R, Q, Q, where P, Q are different digits, where P, Q, R, are different digits, and R is not equal to 0, यह भी बता दिया है कि R की value जो है, वो 0 नहीं है, तो आपको बताना है, what is the value of, what is the value of P plus R divided by Q, यह आपको find करना है, options are, 1, 2, 3, cannot be determined, cannot be determined, clear है question, P Q into 3 है, और R Q Q लिखा हुआ है, यह पर आपको तरीका वही है, expand करके ही समझना पढ़ेगा इस question को, इस question को मुझे expand करके ही समझना पढ़ेगा, और जब expand करूँगा ना, तो मैं unit digit को same करता हूँ, यह question इसी logic पर बनेगा, कि आपको unit digit को same करना पढ़ेगा, यहाँ पर आपको unit digit को same करना पढ़ेगा, ऐसे questions हमने किये थे शायद एक-दो class पहले, वहाँ पर मैं जान मुझ कि इसको नहीं लाया था, क्योंकि हमने unit digit का concept नहीं पढ़ा था, अब जो है आप unit digit सीख गए हो, तो अब इसको attempt करना, Hello friends, Welcome to our session, मेरा नाम अंकित तिवारी, और हमने जो सीखाइट की सीरीज स्टार्ट की है, for 2024, उसमें आज हम लोग एक important section cover करेंगे, which is known as number system, वही हर साल 15 से 20 question number system topic से, पूछे जाते हैं, out of 80 questions में से, और अगर आप इस lecture को end to end देखते हैं, तो अगर 20 questions आ रहा है, तो 15 questions आप easily solve कर सकते हैं, by using all the concepts which we are going to discuss in today's video, तो चलिए session को start करते हैं, session start करने से पहले एक important information, अगर मैं CSAT को 2 months में cover करना चाहता हूं, that is by April end, तो you can join our CSAT batch, जिसका admission start हुआ है 8th of March से, thus last 10 years का PYQ discussion, 1500 plus questions in form of practice sheet, 10 mock test, basic to advanced level preparation, जो formula based questions होते हैं, उसको change करके जो logic और concept based questions हैं, वो सारी की सारी चीज़ों को cover की जाएंगी, the price for the course is 3999, and the code for maximum discount is 80 life, दीपक नंबर सिस्टम में अभी और तीन क्लास लूँगा, मैं आराउंड, 3 to 4 classes, यह 3.40 पीम से ही होती है, आज की क्लास 3.30 बज़ उन्होंने schedule कर दी थी, हाँ, last class में क्या पढ़े थे, यह word problem स्टार्ट करना था, word problem की question बनाया थे, नहीं बनाया थे, कितने questions किये थे word problem के, कितने question बढ़ाया था, हमारी आकरी class चाहिए Friday होई थी, आपने बोला था, HCF LCM, HCF LCM पे discussion नहीं हुआ है न अब तक के, देखो word problem की questions को हमेशा करते रहेंगे, पर HCF LCM पे discussion हुआ है नहीं हुआ है, ठीक, तो चलिए, वहीं से start करते हैं, सबसे पहला है HCF, यह दो नहीं हुआ है, यह दोनों जो है, यह सेम चीज है, ठीक, अगर HCF लिखा हो, या GCD लिखा हो, बोध हार सेम थी, तो सबसे पहले ही है यह आद रखना, हाइस्ट कॉमन फैक्टर और, ग्रेटेस्ट कॉमन डिविजर, यह दोनों की दोनों चीज जो है, आर सेम, अब देखो, अगर, ऐसा लिखा हुआ है कि, HCF of, A, B, is equal to P, इसका मतलब समझा सकते हो, कि theoretical meaning, यह एक्जाम में आपको, HCF या LCM निकालने कभी नहीं बोलेगा, किसी भी question में, आप से पूछेगा application, तो application आप तभी apply कर पाओगे, इस knowledge को, जब तक आपको इसका conceptual meaning ना पता हो, तो HCF और LCM का concept सीखना ज़रूरी है, because question कहां से आएंगे, questions आएंगे application वाले part से, in fact, HCF का application कम पूछते हैं, तीन-चार साल में एक question, बट LCM का application इतना important है कि, हर साल एक question आ रहा है, हर साल एक question आ रहा है, तो अगर A और B का HCF P है, तो इसका मतलब क्या होगा, what is the meaning of this thing, बोथ A and B have highest common factor SP, ठीक है, और कोई explanation, कोई add करना चाहे तो, मैंने बताया, दो number का HCF एक तीसरा number है, इसका मतलब क्या हुआ, what is the meaning of this thing, P is divided by both A and B नहीं, पूल्टा है, देखो, HCF of 10,15, कितना आता है, एनिवन, HCF of 10,15, highest common factor कैसे निकालेंगे, मैं भी सिखा दूँगा, बट जिसको भी आता है, find करना, HCF of, या नहीं भी आता है, तो चलो मैं लिख देता हूँ, HCF of 10,15 is 5, यह मैंने लिख दिया, ठीक, HCF of 10,15 is 5, यह मैंने लिख दिया, तो इसका significance क्या है, देखो, 5 is the largest number, which can divide, both 10 and 15, क्या यह statement समझ में आया, what is the meaning of HCF, कि HCF जो है 5, 10,15 का highest common factor है 5, 5 यह सबसे बड़ा number है, जो 10 और 15 दोनों को divide कर सके, yes or no, यह common factor भी होता है, कोई इसमें गलत बात नहीं है, बड़ HCF के application के point of view से, मैं इस concept को समझा रहा हूँ, HCF और LCM के हमारा main focus है, application वाले questions बनाना, और थोड़ा, आज मेरी energy down रहेगी, तो I expect कि, आपके तरफ से, जोश थोड़ा जादा रहेगा, आपके तरफ से, थोड़ा जादा जोश रहेगा, जरूरी नहीं दीपक की prime number हो, अगर मैं 20 और 10 का HCF निकालू, तो 10 आ जाता है, जो कि एक composite number है, तो prime composite सब भूल जाओ, सीधे साह है, HCF का मतलब क्या हो रहा है, ये समझो पहले, सबसे पहले HCF का मतलब समझिए, तो यहाँ पे मैं क्या लिख सकता हूँ, HCF of A, B is P, इसका मतलब ये है, कि P is the largest number, P is the largest number, which can divide both A and B, P is the largest number, which can divide both A and B, क्या ये logic हमारे दिमाग में fit हो गया, क्योंकि इसी के basis पे सवाल बनेंगे, इसी के basis पे सवाल बनेंगे, कि HCF क्या बताता है, HCF वो सबसे बड़ा नंबर होता है, जो इन दोनों को divide कर सके, जो इन दोनों को divide कर सके, अब देखो, HCF find कैसे करते हैं, आप अब तक जो भी process सीखे हो, HCF find करने का, उस process को मत apply करना, because HCF and LCM, दोनों में आपको find करने सिखाऊंगा, same process which is factorization, तो अगर ये method से familiar नहीं हो, अगर इस method से familiar नहीं हो, तो थोड़ा शुरू में अजीब सा लगेगा, but I would say कि इसी method को pursue करना, दीरे-दीरे comfortability बढ़ जाएगी, क्योंकि इस factorization तरीके से, HCF और LCM दोनों निकल जाता है, HCF और LCM दोनों निकल जाता है, इसलिए एक ही method सिखाऊंगा, starting में थोड़ा अजीब सा लगेगा, बढ़ दीरे-दीरे practice हो जाएगी, और एक ही method से हम दोनों value find करेंगे, सर हमने 10 या 15 क्यों नहीं लिया highest number, भाई आप 10, अगर मैं 10 ले लेता, तो क्या 10 15 को divide कर पाएगा perfectly, जया, भाई HCF का मतलब क्या है, वो सबसे बड़ा number जो इन दोनों को divide कर सके, अगर मैं 10 लेता सबसे बड़ा number, तो क्या 15 डिवाइड होता, 5 remainder आ जाता, ठीक, पड़े किये, how we are going to find HCF, तो एक आपको मैं question देता हूं, HCF find करने के लिए, 150, 210, and 375, मुझे ये 3 number given है, अब मुझसे बोला है कि, find HCF of, find HCF of these 3 numbers, तो आपके लिए method क्या है, आपके लिए method है, step 1, इन सारे numbers को पहले आप factorize कर दो, क्या ये हमसे हो जाएगा, 150 को factorize करो, prime numbers में, 210 को करो, और 375 को करो, बताना तो क्या answer आएगा, इन तीनों case में, इन तीनों case में, क्या answer आएगा, 150, 200, 10 and 375, इसको जब आप factorize करोगे तो, इसको जब factorize करेंगे, तो क्या आएगा, 150 कितना बनता है, ये होता है, 15 into 10, तो, 2 into 3 into 5 square, क्या ये आएगा, 150 का क्या बन जाएगा, प्राइम factorization, 2 power 1, 3 power 1, 5 square, second वाला, 210 को कैसे लिख सकते हैं, हम लोग लिख सकते हैं, 7 into 30, और 30 कितना हो जाता है, 30 हो जाता है, 5 into 6, तो, I think, 2 into 3 into 5 into 7, ये आ रहा है क्या, 3, 2s are 6, 5, 6 are 30, 7s are 210, क्या 210 का प्राइम factorization ये आ गया, what about 3, 75, 3, 75 को, अगर मैं 3 से डिवाइड करूं, तो कितना बनेगा, यहां पर आ जाएगा, 3, 1, 2, और 5, ठीक है, तो, I think, यह बन रहा है, 3 into 5 cube, येस, 3 into 5 cube, ये मैंने इसको, prime numbers में factorize कर दिया, this is the step 1, चाहे LCM find करना हो, या HCF find करना हो, दोनों ही तरीके के लिए, आपको factorization करना पड़ेगा, और factorization इसे लिए करने बोल रहा हूं, क्योंकि number of factor, sum of factors, कौन से factors perfect square है, बहुत सारी information देता है, ये factorization, इसे लिए ये method, धीरे धीरे हम सीखते जाएंगे, अब, अगर आपको HCF लिखना है, तो आप यहाँ पर क्या करेंगे, आपको इन तीनों में से, common number ढूंडना है, पावर को भूल जाओ, इन तीनों में common number कौन सा है, क्या two common है, तीनों में, numbers को देखना, पावर को नहीं, क्या two common है इन तीनों में, yes or no, क्या two common है इन तीनों में, नहीं है, क्या three common है, क्या three common है इन तीनों में, yes, तो 3 को लिख लो, इन तीनों में जो common है वो लिख लेना, 3 common है, क्या 5 common है इन तीनों में, is 5 is common, yes sir 5 common है, 5 को भी लिख दिया, क्या 7 common है तीनों में, क्या 7 common है तीनों में, नहीं है 7 common, तो 7 को नहीं लिखेंगे, तो प्राइम नंबर्स क्या बन गए 3 और 5 अब 3 और 5 का power क्या डालोगे 3 और 5 का power आप डालना जो minimum power present है यहाँ पर minimum power क्या present है 3 की 1 और 5 की minimum power क्या present है 1 तो 3 power 1 5 power 1 answer is 15 यह प्रोसेस याद रहेगा आदे यंटे वेट करना है क्योंकि LCM भी इसी तरीके से निकालूंगा वहाँ पर minimum की जगे maximum पावर ले आऊंगा minimum की जगे maximum पावर ले आऊंगा जो जो number common है उनको लिख दो और उसके के बाद से उसकी minimum पावर से आप उसको substitute कर देना अब जो है अधित्य और टाइम प्राइम नंबर नहीं यह तो आप प्राइम फैक्टराइजेशन के लिए ही वैलिड होता है ना फैक्टराइजेशन तो प्राइम ही नंबर के लिए कर सकते हो अब उसके बाद जब आप उसको multiply करोगे तो value प्राइम भी आ सकती है composite भी आ सकती है वह कोई शू नहीं है highest common factor एक composite नंबर भी हो सकता है वह कोई problem नहीं है बट focus कहां पर करना है इसको expand करके लिख दो ठीक उसके बाद से एक्सपैंड करने के बाद जो common numbers है उनको लिख दीजिए और third step क्या होगा उन common numbers का minimum power लिखना ठीक उन common numbers का minimum पावर लिखते ना है क्लियर है यहां तक अगर clear है तो कुछ और questions देता हूं एक्सिए फाइंड करने के इसका आपको HCF find करना है बताओ तो क्या answer आएगा 54 वह क्लियर नहीं है तो हो जाएगा क्लियर अम्रेश तीरे दीरे clear हो जायाएगा don't worry अमजद ने लिखा sir odd number और even number please watch lecture from starting I cannot go to the first class अगे clear अम्रेश ऐसे नहीं हो सकता आप दूसरे class में हैं फिर मैं repeat ऐसे तो यह class नहीं बढ़ पाएगी कि please be on one class only या तो उसको recording में देख लो या इसको recording में देख लेना दोनों एक साथ देखोगे तो आप दोनों ही class का नहीं समझ पाएंगे यह प्रॉब्लम हो जाएगे आपके साथ दोनों class देखनी है दोनों class देख तो लोगे वो तो मैं कह रहा हूं कि दोनों class आप देख तो सकते हैं बर दोनों class समझने में प्रॉब्लम हो जाएगी दोस्त क्या इसको factorize किया किसी ने चलो देखते है 54 का factorization कितना होगा नाइन इंटू 6 होता है 54 तो क्या लिख देंगे 3 इंटू 3 क्या यह 3 क्यूब इंटू 2 यह आएगा इसका factorization 54 is nothing but 3 क्यूब इंटू 2 72 को क्या लिखते हैं हम लोग 72 होता है 9 इंटू 8 means 2 क्यूब इंटू 3 स्क्वार 2 क्यूब इंटू 3 स्क्वार और 198 क्या हो जाएगा 198 होता है शायद 99 इंटू 2 होता है 99 इंटू 2 तो 99 को मैं क्या लिख सकता हूँ 2 इंटू 3 स्क्वार इंटू 11 तो इंटू 3 स्क्वार इंटू 11 गुड अब देखो यहां से मुझे क्या करना है सबसे पहले common numbers लिखने ती common क्या है 3 जो है वो तीनों में common है तो मैंने 3 को लिख दिया multiplied by 2 को देखो दोनों number में 2 common है इन सब में तो 2 को लिख दिया 11 common नहीं है तो 11 को नहीं लिखेंगे अब एक बात बताओ 2 की minimum power कितनी है यहां पर 2 power 1 यहां पर 2 cube और यहां पर 2 power 1 तो minimum power आएगी 2 की 1 तो minimum power is 1 अच्छा 3 की minimum power कितनी है देखो 3 square 3 square और 3 cube यहां पर 3 की minimum power कितनी है 3 square means यहां पर आप apply कर देना 3 square तो 3 3 is a 9 और 9 2 is a 18 18 is the HCF 18 is the HCF अब यह HCF क्या signify कर रहा है 18 is the largest number सबसे बड़ा number है 18 जो इन तीनों को divide कर सके सीखना आपको यह है कि 18 is the largest number which can divide 54 which can divide 72 and which can divide 198 clear से आप क्या आप सियवा यह फाइंट कर लेंगे हम लोग कर है कर ती अची अधा अगर मैं LCM की बात करूं कि LCM का मतलब क्या होता है फुल फॉर्म जान लो बट फुल फॉर्म कहीं काम नहीं आएगा यिस्ट कॉमन मुल्टिपल लीस्ट कॉमन अगर यह लिखा हुआ है कि LCM क्या होगा इसका सिग्निफिकेंस क्या होगा इसका सिग्निफिकेंस क्या होगा एल सी एम ओफ ए कॉमा बीस पी जैसे मैंने एच्छी एफ के केस में बताया था आपको बताईए या फिर से एक्जामपल लेकर समझते सब्सक्राइब कुश्चन इस LCM of कितना ले ले 12 और 14 नहीं लेते हैं ले लेते हैं चलो 6,8 बताओ तो 6,8 का LCM क्या आएगा आप जो लॉंग डिविजन मेथट से सॉल्फ करते थे एक लॉंग डिविजन मेथट से हम LCM निकालते थे ना अगर याद है तो 6,8 पहले इसको 2 से डिवाइड करो 3,4 फिर 3 से डिवाइड करो 1,4 फिर 2 से डिवाइड करो 1,2 फिर 2 से डिवाइड करो 1,1 यहां तक आता था यहां तक आता था फिर क्या करते थे 2 इंटू 2 इंटू 2 इंटू 3 कितना हो जा रहा है 6 तूज़ा टूज़ा 24 6 और 8 का LCM अब बताओ LCM का मतलब क्या हो रहा है ए बी और पी देक के समझ में नहीं आ रहा था बट अब समझ में आएगा कि 6,8 का LCM 24 है अब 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 इस तिंग इसका मतलब होता है कि 24 इस लीस्ट या स्मालेस्ट नंबर which is divisible by both 6 and 8 समझें LCM का मतलब क्या हो रहा है 24 वो सबसे छोटा नंबर है जो 6 और 8 दोनों से डिवाइड हो रहा है जो 6 और 8 दोनों से डिवाइड हो रहा है यहाँ पर मैं क्या लिखूंगा LCM of A, B is P then P is the smallest number divisible by both A and B आया समझ में LCM का कंसेप्ट क्या कहता है सबसे छोटा नंबर जो इन दोनों से divisible है HCF में क्या होता था सबसे बड़ा नंबर जो इन दोनों को डिवाइड कर सके HCF और LCM की बीच का basic difference यही है किर वी हमिया है यह में यह स्थार रुखा मता कर से सब्सक्राइब परदा कर से कुइए क्या न्युभर है यह मिड्रियों क्या इस नुगर के तरहिए पिर अदर एंगर जाने मेंनिक कोई प्रशूंग्लम नहीं होगी दो तीन नंबर्स का LCM find कर लेते हैं फिर आगे बढ़ेंगे कि LCM कैसे एक तो यह long division वाला method है एक method तो है long division वाला दूसरा होता है factorization के थ्रूप question is find LCM of number 36 48 64 72 यह रोको पहला question है न तो इतना बड़ा नहीं लेते हैं छोटा नंबर ले लेते हैं take it as 64,72 यह है मेरे पास case 64,72 मुझे इसका LCM find करना है LCM के साथ-साथ मैं इसका HCF भी find करूँगा find LCM and HCF of 64,72 तो step 1 मेरे पास क्या होता है मैं यहीं पर parallel solve करता हूं यह वाला board है HCF के लिए यह वाला side है LCM के लिए तो 64 को कैसे लिख सकते हैं बताओ 64 का prime factorization कैसा बनेगा कितना आ जाएगा 64 डारेक्ट लिख डूँ तू पावर शिक्स टू पावर शिक्स डारेक्ट लिख सकता हूं HCF को रहा एंसर मत बताओ यह बताओ 64 को टू पावर शिक्स लिख सकते हैं अच्छा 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 वट अबाउट 72 72 को मैं लिख सकता हूं टू क्यूब इंटू थ्री स्क्वार अब यहां से अगर मैं कॉमन लूँ यहां से अगर आप कॉमन लोगे HCF करने के लिए तो थ्री नहीं कि रिपीट हो रहा है सिर्फ तो रिपीट हो रहा है और टू का मिनिमंट पावर कितना है क्यूब मींस हाइएस्ट कॉमन फैक्टर इस एक इट जो है वह सबसे बड़ा नंबर है जो 64 और 72 को डिवाइड कर सके ठीक एट जो है वो सबसे बड़ा नंबर है जो 64 और 72 दोनों को डिवाइड कर सके डिस इस दा प्रोसेस ओफ राइटिंग HCF अब LCM लिखने के लिए क्या करोगे देखो LCM लिखना इससे भी आसान होता है जब आपने प्राइम सब्सक्राइब कर दिया 64 इस टू पावर सिक्स और 72 इस टू क्यूब इंटू थ्री स्क्वाइर ठीक मैंने इसको इस तरीके से लिख दिया अब LCM कितना होता है LCM लिखने के लिए जितने भी प्राइम नंबर्स प्रेजन्ट है पावर पर पहले फोकस नहीं करेंगे पहले जो नंबर से उन पर फोकस करेंगे क्या-क्या प्रेजन्ट है तू प्रेजन्ट है और थ scientist है है यहना टू और थ्री स्क्या तो वो मैंने लिख दिया अब आपक का जो भी maximum power exist करता है उस maximum power को यहां पर put कर दो 2 power 6 3 square you will get the answer you will get the answer as 576 what is 576 सबसे छोटा number जो 64 और 72 दोनों से divisible हो यह difference है HCF और LCM का क्या चीज़ क्लियर है कि कुछ टूडेंस का डाउट था कि सर बड़ा नंबर हुआ तो भई एक लाग का LCM निकाल के क्या करोगे एक्जाम में जो questions आते हैं वो इसी तरीके के data रहते हैं तो मैं आपको क्यों पांच डिजिट छे डिजिट का HCF और LCM find करवाऊं आपसे कोई personal दुश्मनी तो है कि लाए UPSC मैक्स टू मैक्स तीन या चार डिजिट का मिलेगा चार डिजिट भी नहीं मिलता तीन डिजिट मिलता है मैक्स टू मैक्स तो जो exam में पूँछा जा सकता हैं वही पढ़ रहे हैं एक्जिस्ट तो बहुत सारी होगा एक्जाम में एक और कुश्चन बना लेते हैं सियम का क्या नंबर ले लूँ मैं अब बताओ तो इसका एल्सियम एच्सिफ दोनों फाइंड कर लेना कि इसका दोनों एल्सियम एच्सिफ फाइंड कर लेना जल्दी से कि येस प्रितेश क्योंकि आप मैं को लग रहा कहीं न कहीं फैक्टराइजेशन की क्लास नहीं देखे हो तो एक बार देख लेना शायद स्टार्टिंग क्लास में पढ़ाया था अब फैक्टराइजेशन प्रोसेस करोगे तो प्राइम नंबर ही आएगा देखते यह जो डाउट है इस रिटेट टू फर्स्ट और सेकेंड क्लास तो अगर नहीं देखे तो एक बार देख लीजेगा उस वीडियो को अगरे कई बार बोला है क्लास में कि कोई भी लेक्चर मिस होता है तो स्टार्टिंग से देख कराना अधर्वाइस प्रॉब्लम होगी क्लास में क्या आएगा एंसर तो बताओ आधित्य क्या फैक्टराइजेशन के वक्त कभी मैं क 36 वट अबाउटल सीम चलो सॉल्फ कर लेते हैं यही से 72 को कैसे लिखेंगे इडिज एट इंटु नाइन मींस टू क्यूब इंटु थ्री स्क्वार थार्टी सिक्स को कैसे लिखते थे हम आई 36 हो जाता है शिक्स का स्क्वाईर मींस तू सक्वाएर इंटु थ्री स्क्वायर एंड वाटबाउट 144 detention2 च करोगे तो कितना आ जाएगा 3 का स्क्वाएर इंटु तो पावर कितना शेका बन जाएगा 12 है ना 12 मतलब 4 2 square 2 square ऐसा कुछ आ रहा है गया टू पावर 4 into 3 square 2 power 4 into 3 square यह मैंने expand कर दिया अब HCF कितना आएगा common का minimum common क्या यहां पर 2 और 3 2 भी सब में repeat हो रहा है 3 भी सब में repeat हो रहा है और minimum power 2 की कितनी है square और 3 की मिनिमम पावर कितनी है square ही है सब में बराबर ही है तो square ही मान लूँगा तो यह कितना बन गया यह बन गया आपका 4936 this is HCF 4936 is HCF अब अगर LCM लिखना होगा तो कैसे लिखेंगे 2 into 3 जो भी प्रेजेंट था मैंने लिख दिया अब मैक्सिमम पावर 2 का मैक्सिमम पावर 4 है और 3 का मैक्सिमम पावर 2 है यह कितना आ आएगा 144 है ना 144 है क्लियर यह चीज़ अब और कुश्चन नहीं कराऊंगा एच्च यह ल्च यह आप फाइंड करना सीख गए बागे हम करेंगे कुश्च जब अप्लिकेशन इसका पढ़ेंगे तब शलाइ मूव फारवर्ड आगे चले अब देखो जल्दी से एंसर बताओ क्या एंसर आएगा इसका find LCM of 8, 12 and 15 what is the answer yes आयूशी HCF में common term का lowest power और LCM में सारे terms का highest power 8, 12 और 15 का कितना आएगा बई LCM 8 को कैसे लिखेंगे 8 is nothing but 2 cube 12 is nothing but 2 square into 3 और 15 is nothing but 3 into 5 अच्छा इसका HCF कितना आएगा बताना तो इसका HCF कितना आएगा LCM तो आप लिख लोगे सारे terms लिख लो 2, 3 और 5 अब इन सबको maximum power से replace कर दो 2 का maximum power 3 है और 3 और 5 का maximum power 1 है तो यह हो जाएगा 2 cube into 15 means 120 LCM तो आगे है 120 what is HCF here what is HCF here HCF क्या होगा देखो 2 यहाँ पर है यहाँ पर है बट यहाँ पर नहीं है 3 इन दोनों में है बट पहले वाले में नहीं है अगर कुछ भी common नहीं है तो HCF आता है हमेशा 1 क्योंकि 1 common होता है सब में क्योंकि सब में 1 तो common होता ही है है ना इसको ऐसे तो लिखी सकते हैं हम तो अगर कुछ भी common नहीं है तो HCF आ जाता है 1 ठीक जब कुछ भी common नहीं है तो HCF आ जाएगा आपका 1 अब देखो इसी question को मैं थोड़ा expand करना चालू करता हूँ हम पहला application सीखेंगे फाइंड इस स्मॉलेस्ट थ्री डिजिट नंबर डिविजिबल बाई क्या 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 लिए थे हैं आपर हम 8, 12, 15 डिविजिबल बाई 8, 12, 15 क्या answer होगा बताओ तो अब question में LCM बगेरा कुछ नहीं लिखा है अब सवाल सिर्फ और सिर्फ ऐसा है फाइंड थे स्मॉलेस्ट थ्री डिजिट नंबर विच इस डिविजिबल बाई 8, 12, 15 सबसे चोटा नंबर कौन सा होता है 8, 12, 15 से डिवाइड होने वाला सबसे चोटा नंबर कौन सा होता है 8, 12, 15 से डिवाइड होने वाला सबसे चोटा नंबर होता है LCM Least Common Multiple ठीक तो वैल्यू कितनी आ गई 120 क्या 120 से कोई चोटा नंबर एक्जिस्ट करेगा जो इन तीनों से डिवाइड हो रहा हो क्या 120 से कोई चोटा नंबर एक्जिस्ट कर रहा है जो इन तीनों से डिवाइड होता हो क्या 120 से कोई स्मॉल नंबर एक्जिस्ट करेगा जो 8, 12 और 15 से डिविजिबल हो नहीं एक्जिस्ट करेगा क्योंकि LCM की डेफिनेशन ही है यह है यह सबसे चोटा नंबर तो यह है तो यह जो नंबर आया है यह तीन डिविजिट का है तो इस इस दा लीस्ट थ्री डिविजिट नंबर डिविजिबल बाई दीज थिंग्स ठीक ठीक है LCM ही आ रहा है 120 तो इससे छोटा कुछ एक्जिस्ट करी नहीं सकता तो तीन डिजिट का लीस्ट नंबर क्या हुआ तीन डिजिट का लीस्ट नंबर हुआ 120 आशु तो अगर वाला कुश्चन नहीं नेक्स कुश्चन में कि देखिए मैं तीसरी या चौती बार पूछ रहा हूं कि इसके बाद मैं इस चीज को रिपीट नहीं करूंगा दस मिनिट बाद आप डाउट नहीं पूछ सकते कि सर यह कैसे आ गया कि इस अच्छा अगर 120 आ गया वाट इस दर नेक्स्ट नंबर आफ्टर 120 विच इस डिविजिबल बाई 8 12 15 यह बताओ कि वाट इस दा सेकेंड नंबर 120 के बाद अगला नंबर कौन सा होगा जो 8 12 15 से डिवाइड होगा अगर 120 डिवाइड हो रहा है तो 2 इंटू 120 भी तो डिवाइड होगा यह चीज याद रखिएगा अगर 120 डिवाइड हो रहा है तो 2 इंटू 120 भी डिवाइड होगा उसके बाद से 3 इंटू 120 मीन्स 360 भी डिविजिबल होगा इस सारे ही नंबर्स डिविजिबल होगे तो क्यासा कुश्चन मिलेगा आपको आपको LCM find करना है और फिर उसके इंटिग्रल मल्टिपल्स निकालते जाने हैं कुश्चन के accordingly कुश्चन के accordingly इंटिग्रल मल्टिपल्स निकाल देना जैसे कि यह सवाल तो सिंपल था find the smallest three-digit number अगर कुश्चन में यह पूस था कि find largest three-digit number divisible by 8 12 15 तब मेरा answer क्या आता है तब मेरा answer क्या आता कि what is the largest three-digit number divisible by them three-digit का सबसे बड़ा number जो इन तीनों से divide होता हो what is the largest number क्या करूंगा मुझे पता है 8 12 और 15 का LCM कितना आता है 120 मुझे बस इतना पता है कि पहला number 120 है मुझे बस इतना पता है कि पहला number 120 है अब मैं इस 120 का two three four five से multiplication करके चक करते रहूंगा ठीक इंटीग्रल मतलब 720 होगा 840 होगा 960 होगा कि 960 कैसे आया 120 इंटू 8 करके 960 के बाद अगला कौन सा होगा जो इन सबसे डिविजिबल होगा वो होगा 1080 देख रहे हो यह होगा 120 इंटू 8 यह होगा 120 इंटू 9 तो अगर एक्जाम में पूछा लार्जेस्ट थ्री डिजिट नंबर वट इस लार्जेस्ट थी डिजिट नंबर इुट इसन नह्तिंग बट 960-ग को अ अगर कुशें में पूछा what is श्मॉलेस्ट फोर डिजिट नंबर तो मैं कि लिंगूँ अ मौलेस्ट फॉर डिजिट क्या है पहला चार डिजिट का नंबर क्या मिल रहे इं already 80 तो इस तरीके से इन सवालों को attempt किया जाता है इसमे एक arithmetic progression का भी concept लगता है जो हम आगे चल के सीखेंगे UPSC question कभी भी एक concept पर नहीं बनाता UPSC हमेशा जो है 2 से 3 concept mix करके एक सवाल पूछेगा आप से अगर concept clear है तो you can easily solve pick yes no yes चलो एक और question बनाओ find largest three digit number which is divisible by two three four six and eight बता हो two three four six and eight find the largest इस तीन डिजिट नंबर विच इस डिविजिबल बाइट टू थ्री फोर सिक्स एंड एट टेक अ मिनिट एंड सॉल दिस कुश्शन पता ना क्या एंसर आ रहा है सॉल्स करने पर कि क्या आगिया सबका एंसर अंजनी 120 कैसे आएगा वही अकांशा लार्जेस्ट पुछा है आप स्मॉलेस्ट बता रहे हैं सबसे पहला काम क्या होगा सबसे पहला काम होगा इनका LCM फाइंड करना तो LCM कैसे निकलेगा तू को कैसे लिख सकता हूँ तू पावर वन थ्री को कैसे लिख सकता हूँ थ्री पावर वन फोर को कैसे लिख सकता हूँ तू स्क्वाइर सिक्स को कैसे लिख सकता हूँ तू इंटू थ्री और एट को कैसे लिख सकता हूँ तू क्यूब ठीक यह मैंने इसको प्राइम फैक्टर्स में लिख दिया simply अब क्या होगा आपको LCM find करने के लिए क्या करना होता है आपको LCM find करने के लिए इन में से जितने भी terms present है जैसे 2 present है और 3 present है लिख दो maximum power 2 का कितना है cube और 3 का maximum power कितना है 1 तो यह हो जाएगा 2 cube into 3 क्या LCM 24 आ रहा है is LCM coming out to be 24 yes अब आपको LCM को multiply करते जाना है नंबरों से यह चक करने के लिए कि largest टीन डिजिट नंबर क्या बनेगा लार्जेस्ट टीन डिजिट नंबर क्या बनेगा और यह hit and trial से ही करना होता है यह आपको hit and trial से ही करना होगा support 24 into अगर मैं 30 करूं तो कितना आ जाएगा 4 3s are 12, 720 ठीक है यह अभी भी तीन डिजिट नंबर है अगर मैं 24 multiplied by 30 करूंगा तो 720 आ जाएगा एक काम करते है 24 को 40 से multiply करते है 4 4s are 16 और 1 उपर 960 आ रहा है ठीक जब मैंने 40 से multiply किया तो मैंने देखा कि sir 960 आ रहा है means अगर एक बार और 24 add कर दूं तो यह बन जाएगा 984 यह 984 कहां से आया क्यों problem कर रहा है board यह आ गया 24 into 41 करके तो वाट इस दा लार्जेस्ट तीन डिजिट नंबर 984 क्योंकि अगर मैं इसके आगे बढ़ा अगर मैंने फिर से 24 add किया तो यह चार डिजिट का हो जाएगा ठीक यह बन जाएगा चार डिजिट का तो वाट इसस्मालेस्ट फोह डिजिट से मल्टिप्लाइ करने पर इस 984 में 24 जोड दीजे कितना आएगा 8 2 108 108 ठीक है कितना आ जाएगा 1008 यह होगा smallest 4 digit number this is smallest 4 digit number this is largest 3 digit number अनफा आपने late join किया है LCM कैसे find करते मैंने starting में बताया था वह वापस से उस पर नहीं जा रहे एक बर आप recorded में देख लेना क्लियर है इसे सवाल येस और नो अब देखो क्या हो रहा है UPSC ऐसे questions भी नहीं पूछेगी UPSC सवाल पूछेगा इस तरीके से की find largest 3 digit number क्या ले ले numbers को अब बताओ वाट इस दे लार्जेस्ट 3 digit number जिसको मैं 7, 10 और 12 से डिवाइड करूँ तो वो remainder 3 लीव करें इस इस दा कॉस्चन एक एक करके concept को बढ़ाते जा रहे हैं जो exam में होता है येस काजल यही तो मीनिंग है LCM का सारे 24 के मल्टिपर्स डिविजिबल होंगे रेनू कल कोई class नहीं हुई थी येस प्लीस टेल मी दा आंसर लार्जेस्ट इन दिजिट नंबर जिसको 7, 10 और 12 से डिवाइड करें तो remainder 3 आता है क्या मैं solve करूँ जब भी रिमेंडर वग्यारा का concept यहां पर आड कर दे जब भी कोई चीज एक्स्ट्राइड कर दे तो उसको भूल जो आपहले आप मुझे बताओ लार्जेस्ट थी डिजिट नंबर डिविजिबल बाई देस थी 7, 10 और 12 का पहले तो LCM निकाल लो 7 बन गया 7 पावर 1 10 बन गया 2 इंटू 5 और 12 बन गया 2 स्क्वार इंटू 3 अब सब्सक्राइब कर सकता हूं उसका वाट इस एल सीम एल सीम इस टू स्क्वार क्योंकि टू का मैक्सिमम पावर टू है थ्री 357 कितना आ रहा है वही मल्टिप्लाइब करने पर कितना आ रहा है मल्टिप्लाइब करने पर वैल्यू आ रही है 420 यही आ रहा है ठीक एल सीम आ गया 420 कोई प्रॉब्लम नहीं है इसमें अब एक बात बताओ लार्जेस्ट थी डिजिट नंबर जो इन तीनों से डिवाइड हो वह कितना होगा ठीक नेक्स्ट वैल्यू कितनी होगी वह होगी 420 इंटू टू मीन्स जीरो फॉर एट फॉर्टी है ना 840 क्य एक उन्हाइट को चार डिजिट का बन जाएगा मैं थी से अगर मल्टिपलाई करता हूं तो वह बन जाएगा चार डिजिट का है यहां तक कि तुम हैने फाइंड कर लिया वैने इसको इगनोर किया था अब इसको इंट्रूड्यूस करता हूं बताओ अब मैं इसको अगर अगर 840 को यहां से समझना LCM को 420 को अगर 710 और 12 से डिवाइड करें तो रिमेंडर कितना आएगा अगर 420 या 840 को 710 और 12 से डिवाइड करोगे तो रिमेंडर कितना मिलेगा सोचिए 420 या 840 को अगर उनसे डिवाइड करोगे तो रिमेंडर 0 मिल जाएगा मुझे कितना चाहिए remainder मुझे चाहिए 3 मतलब मैं क्या करूंगा इन सब में 3 आइड कर दो 423 अगर आपने 423 को इन सब से डिवाइड किया remainder 3 अगला क्या होगा 843 आया समझ में जितना भी आपकी वैल्यू है उसमें remainder आइड कर दो 843 अगला क्या होगा 843 तो एंड में UPSC का सवाल ऐसा होगा एंड में UPSC का कुश्चन इस तरीके से होगा कि 840 में 3 आइड कर दो अगर सेम कुश्चन पूस्ता लार्जिस त्री डिजिट नंबर डिवाइड बाइड बाइड इस लीव सरी मेंडर 5 अगर बोल देता कि दो एन्ड में कितना पूस्त ना चाहिए रिमेंडर बचना चाहिए ऐसाइब तब क्या करते एंसर क्या होता कि मैं तब क्या होता अगर रिमेंडर 5 बोलता तो आप सबसे पहले इस रिमेंडर को भूल जाते आप सबसे पहले value तू फाइंड करते जो होता 840 अब उसमें पांच आड़ कर दो 840 प्लेस फाइव एंसर इस 845 ठीक किया पहला कंसेप्ट क्लियर है जितना भी रिमेंडर लिखा वे रोटा आड़ कर देना इंड में शुरू में रिमेंडर को हटा के सॉल्फ करना और एंड में रिमेंडर को एड़ कर देना बस इतना ही करना है और कुछ नहीं करना इतना ही प्रोसेस है यही है एल्सियम का पहला एप्लिकेशन ठीक है ऐसा कोश्चन आप एक्जाम में देखते होगे बट अगर आप नहीं पढ़े होगे तो आपको यह समझ में नहीं आता होगा कि सरी इसमें एल्सियम के कंसेप्ट से सॉल्फ करना है और अगर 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 ऑनली टू से मल्टिप्लाई करने का वज़े वी निट्री डिजिट येस तीन डिजिट ही चाहिए था इसलिए दो से मल्टिप्लाई किया क्या और कुश्चन करने इस टाइप के यह दूसरे अप्लिकेशन में चलू एल्सियम का बताओ इस टाइप के कुश्चन में आऊंगा जब अरित्मेटिक प्रोग्रेशन पढ़ लेंगे तो क्योंकि एक और कंसेप्ट यहां पर लगता है तब आपका फाइनल सवाल बन के त्यार होता है ठीक नेक्स्ट सेकेंड अप्लिकेशन अब देखो क्योंकि मैं ल्सियम का अप्ल यह देखते हैं सपोज पहला अप्लिकेशन डिफ्रेंट बेल्स पहला टाइप ठीक है यह जान रखना कुश्चन्स आता है कि मेरे पास तीन ठोक बैल है तिक बैल वन बैल टू बैल थ्री एप्लिकेशन वन अगर बैल वन जो है वो रिंग कर रहा है पांच सेकेंड के गैप में यह रिंग कर रहा है छे सेकेंड के गैप में और यह रिंग कर रहा है दस सेकेंड के गैप में ठीक है यह अलग-अलग टाइम इंटरवल में बज रहे हैं तो बताओ एक साथ वें डेविल रिंग टूगेधर अगर यह चीज़ कोश्चन में में है टूगेदर तो दिस इस दा कुश्चन ओफ एल्सी अम अप्लिकेशन अगर अलग-अलग टाइम पर यह लोग काम कर रहे हैं तो एक साथ फिर से कब आएंगे इस इस अप्लिकेशन ओफ ल्सी एम कि पहला पॉइंट क्लिए रहे हुआ है एंसर तो ठीक है जो भी आएगा है कि पॉइंट क्लिए रहे है कि येस नो अरे मैं कुछ समझाए नहीं हूं मैं बस बताया हूं कि यह केस का कुश्चन आए तो ल्सी अम निकालना है नथिंग एल्स अच्छा एक और टाइप होता है जो बहुत पूच्छा जाता है सपiggly आपके पास ट्राफिक लाइट ठीवन ट्ळीट और ट्री यह अलग अलग ट्राफिक लाइट्स है डूँज आरे डिफेरेंट ट्राफिक seconds में these are traffic lights तो यह कब एक साथ color change करेंगे this is also the example of LCM जब भी together word लिखा होगा कि अलग अलग interval में लोग काम कर रहे हैं चाहे वो घंटी हो चाहे वो traffic light हो चाहे एक circle में दौड़ता हुआ बच्चा हो एक circular track में running हो रही हो यह तीन केस बनते हैं LCM application के कि बई एक circular track में पहला बच्चा जो है वो एक घंटे में दौड़ ले रहा है मान लो कि एक बच्चा जो है वन आवर में पूरा का पूरा circle complete कर रहा जो दूसरा बच्चा है वो चार घंटे में पूरा circle cover कर रहा दोनों एक साथ दोड़ना चालू किए starting point पर दोनों एक साथ कब आएंगे starting point पर फिर से दोनों एक साथ कब आएंगे तो यह सवाल होता है LCM application का यह तीन major categories होते हैं यह तीन major categories होते हैं जहां पर आपको LCM find करना होता है बताओ yes या no फिर इसके कुछ questions करेंगे हम लो कि तीन केस याद कर लो येस चलो पीवाई क्यों से ही start करते हैं तो अलाम क्लॉक्स तो अलाम क्लोक्स रिंग टीर अलाम at regular interval at regular interval of 50 seconds and 48 seconds if they first beep together if they first beep together at 12 noon at what time at what time will they beep again will they beep again for first time I have a options list 12 10 pm option b 12 11 pm c 12 12 pm option d none of the above क्या answer आएगा इस question का none of the above क्या मैं solve कर दूँ none of the above नहीं मेरे को exact answer बताओ अर्चिता किस टाइम पर ये लोग टोल करेंगे एक साथ कि बारा को कुछ नहीं करना बारा बज़े वो पहली बार बज़े थे एक साथ आपको बताना है कि अगला नंबर उनका कब आएगा ठीक है कि आप बारा बज़ के 20 मिनट आ रहा है एंसर नी बारा बज़ के 30 मिनट नहीं होगा इंग 1220 इस दा करेक्ट आंसर option तो डी है नन ऑफ दाब बबट एग्जाक्ट टाइम है 1220 कि यह स्वाल्ब करने स्कूषिन को क्या आगे चलू ए अगर किसी से नहीं बना उना जल्दी से कमेंट करो मैं सुह यूंद कर दूंगा वाल senior the यह पहली बार एक साथ किस्षे कर रिंग किये थे यह पहली बार रिंग किये थे बार बज़े 12 नून अब ध्यान से इधर यह पहली टाइम इन्होंने रिंग किया था 12 noon पे एक बज रहा है 50 seconds के बाद दूसरा बज रहा है 48 seconds के बाद क्या यह question LCM का application है यह समझ में आ रहा है इसमें तो किसी को डाउट नहीं है जो मैंने आपको तीन केसे लिखवाए थे अगर दो घड़ी अलग अलग टाइम पे बज रही है तो एक साथ उनका नंबर कब आएगा इसमें तो कोई डाउट नहीं है क्योंकि एक्जाम में कभी नहीं लिखा होगा कि LCM फाइंड करो यह आपको सवाल पढ़के समझना पड़ेगा तो देखो सबसे पहले मैं क्या करूंगा 50 सेकेंड को लिख देता हूं प्राइम फैक्टराइजेशन में क्या बनेगा टू इंटू फाइव स्क्वाइर ठीक 25 टूजा 50 होता है तो 2 इंटू 5 स्क्वाइर वाट बाउट 48 इट इस 12 इंटू 4 ना तो 48 को लिख देते हैं 2 पा इसके लिए को शॉर्ट ट्रिक नहीं होती है यह प्राक्टिस से आ जाता है मैं आपको पहले दिन बताया था फैक्टराइजेशन कि कुछ नंबर्स अपने से ज्यूम करके स्वाल्फ कर लेना यह बहुत इजी चीज़ है इट विल नॉट टेक टाइम तो LCM कितना आएगा 55 25 और यह कितना बन जाएगा 16 16 into 25 into 3 what is the answer we are getting 16 into multiplication करके बताओ नमर को यह डारेक्ट कर लो 25 3 75 16 into 75 answer is 1200 यूनिट पे ध्यान रखना 1200 सेकेंड ठीक 1200 सेकेंड एक बात बताना एक मिनट में कितने सेकेंड्स होते हैं ये कनवर्जन भी यहीं पर सीख लो एक मिनट में कितने सेकेंड्स होते एक मिनट में होते हैं 60 seconds मतलब 60 seconds is one minute 60 seconds means one minute जब भी आपको एक सेकेंड is one by 60 minute या छोड़ो यूनिट्री मेथड जब टाइम एन वर्क पढ़ेंगे तब बताऊंगा डारेक्ट याद रखिए अगर मुझे मिनिट से सेकेंड्स में जाना है तो मैं क्या करता हूं अगर यहां से यहां जाना है तो मल्टिप्लाइड बाइ सिक्स्टी और अगर यहां से यहां आना है तो डिवाइड बाइ सिक्स्टी कर वर्शन याद रहेगा जब भी मिनिट से से केंड्स में जाना है मल्टिप्लाइड कर देना सिक्स्टी से और से केंड्स मिनिट में जाना है तो डिवाइड कर देना मत पहली बार अगर घंटी बारा बजे बजी थी तो दूसरे बार एक साथ कब ये लोग रिंग करेंगे इट इस 12 20 पीम था एंसर इस 12 20 पीम बीस मिनट बाद बीस मिनट बाद तो एंसर क्या आएगा इस कुश्चन का आप्शन नंबर बी एंसर इस ऑप्शन नंबर डी यह रहा सॉलूशन ठीक अगली बार कब ये लोग एक साथ बजेंगे बताना दो अगली बार ये लोग एक साथ कब बजेंगे किस समय पे नेक्स्ट नंबर कब आएगा इनका एक साथ रिंग करने का गुड बारा बज़के बीस मिनिट पर बजे थे फिर बीस मिनिट बाद एक साथ इनका नंबर आएगा मींज टुवेलव फॉर्टी पी-म ठीक टुवेल फॉर्टी पी-म गुड चलो अगर ये समझ गए तो इस सवाल का जवाब दो the question is four bells told together four bells told together at nine am they told after seven comma eight comma eleven comma twelve seconds ये इतने देर के बाद बज़ रहे हैं अब question यह है कि how many times will they told will they told together in next three hours in the next three hours this is the question options are three four five six three four five six what is the answer of this question how much what is the answer अंजनी और अंकित का एंसर आ गया ठीक बाकी स्टुडेंट्स अधित्य का भी एंसर आ गया अलग एंसर है ठीक है आयू श्ताप्ति दजेंद्र अभिने अधित्य ब्रिजेश रचना नंदनी अक्षत में कहा है solving ठीक है यह बता किसी को यह तो doubt नहीं है कि LCM find करना है जो मैंने आपको तीन application लिखवाए थे एक साथ कब बजेंगे जब भी एक साथ वाला कुश्यन आता है तो आपको LCM find करना होता है yes or no I think five or six में डाउट आ रहा होगा आपको I think five or six में डाउट आ रहा होगा कि नहीं कुछ लोग cancer five आ रहे हैं कुछ लोग cancer six आ रहे हैं इसी में प्रॉब्लम है कि क्या वैल्यू ले देखो इसका LCM कितना है यह मुझे बताओ मैं सॉल्व नहीं कर रहा वाट इस एल सियम कि एल सियम कितना आ रहा है वन इट फॉर इट आ रहा है गया हाँ है वन एट फॉर इट सेकेंड के बाद हर वन एट फॉर एट सेकेंड के बाद यह लोग एक साथ रिंग करेंगे, है ना, देखो देहान से, कोश्चन को समझो, हर बार 1848 सेकेंड के बाद ये लोग एक साथ रिंग करेंगे, अब मुझे बताओ, तीन घंटा, तीन घंटे में नंबर ओफ सेकेंड कितने होते हैं, आईशी आपने बिल्कुल सही किया, आप चाहो तो मिनट में भी सॉल्फ कर सकते हो, जैसे चाहे वैसे कर सकते हो, तीन घंटे में नंबर ओफ सेकेंड थ्री आवर्स में, ये लो, अगर मुझे आवर से मिनट में जाना है अगर मुझे आवर से मिनट में जाना है तो मैं multiply करूंगा 60 से अगर मुझे अवर में जाना है करूंगा 1 By 60 से यह Conversion याद रखना है आपको अगर मुझे से seconds में जाना है तो मैं extremely करूंगा 60 into 60 means 3600 से और अगर मुझे सेकेंड से आवर में जाना है तो मैं multiply करूँगा 3600 से 1 upon division को मैंने 1 upon multiplication लिख दिया division को मैंने 1 upon multiplication लिख दिया ठीक क्या ये जीज clear है unit conversion अगर हमें नहीं पता है तो अभी या भी बता दिया हो तो speak time and distance में नहीं बताऊंगा बिल्कुल अच्छा time कितना दिया था 3 hours तो 3 hours को अगर seconds में convert करना है तो 3 into 3600 कितना answer आएगा 0018 10800 ये value आई 10800 3 घंटे में कितने seconds हो गए 3 घंटे में हो गए इतने seconds मेरे bell कब बज रहे हैं एक के बाद एक ये बज रहे हैं 1848 seconds के बाद ये बज रहे हैं 1848 seconds के बाद तो total ये लोग कितनी बार बजेंगे 108 00 divided by 1848 what is the answer I am getting 10800 divided by 1848 total time इतना है हर बार इतने seconds के बाद बज रहे हैं तो मैंने divide कर दिया एंसर कितना आ रहा है 5.8 something ऐसे कुछ आ रहे है फाइज पॉइंट सम्थिंग आ रहा है न अब मुझे बताओ अगर फाइज पॉइंट सम्थिंग आ रहा है 5.8 it is closed to 8 तो एंसर 5 होगा यह एंसर 6 होगा यही डिवेट है 5.844 आ रहा है नो जो तुमने बताया मैंने लिग दिया एंसर क्या होगा 5 होगा 6 होगा अच्छी करू को कमेंट करना बंद करो बंद करो कमेंट करना बंद करो प्लीज स्टॉप यह क्या कर दिये कहां गया एर कुश्चन यह वाला इसके पहले वाले सवाल पे चलते है मैंने क्या फाइंड किया था कि एक घड़ी 50 सेकंड के बाद बजेगी दूसरी घड़ी 48 सेकंड के बाद बजेगी मतलब इनका number कब आएगा, एक साथ ये लोग बजेंगे 20 मिनिट बाद, एक साथ ये लोग बजेंगे 20 मिनिट बाद, ठीक, हाय ना, जल्दी से, एक साथ इनका number आएगा 20 मिनिट बाद, अब अगर मैं यहाँ पर इस question में आपको बोलता कि 12 बज़े ये लोग एक साथ रिंग किये थे 12 बज़ के 50 मिनट तक यह लोग कितने बार फिर से एक साथ रिंग करेंगे यह मेरा सवाल अगर यह लोग 12 बज़े रिंग किये थे एक साथ तो 12 बज़ के 50 पचास मिनिट तक ठीक है आने वाले 50 मिनिट में यह लोग कितने बार रिंग करेंगे यह लोग कितने बार रिंग करेंगे बताओ गयाप कितना है 50 मिनिट का यह लोग बजते कितने बार है 20 मिनिट के बाद एक साथ बज रहे हैं तो 50 by 20 करूंगा एंसर कितना आएगा 2.5 क्या लोग दो बार बज रहे हमने देखा था 1220 पर 1240 पर 1220 पर इनका नंबर आ रहा है एक साथ 1240 पर इसका मतलब क्या हो रहा है इसका मतलब यह हो रहा है कि 5 बार तो यह लोग बज जाएंगे पर जो 6 टाइम है वो कभी नहीं आ पाएगा the correct answer is 5 not 6 round up नहीं करना इसको 5.844 का मतलब क्या है 5 बार तो बज गया बट छटी बार तक पहुँच नहीं पाया 6 टाइम तक पहुँच नहीं पाया अगर division की value 5.999 भी होती तो भी मैं अंसर 5 ही लेता because 6 टाइम तक ये पहुँच नहीं पा रहा है समझे सिक्स्ट टाइम तक ये पहुच नहीं पा रहा है इसलिए दा करेक्ट एंसर इस का गया सी जान मुझके यूपी एसी ने close option दिया confuse होने के लिए यूपी एसी ने जान मुझके close option दिया 6 टाइम पूरा हो गया था टाइम जो है वो पूरा हो गया था इसलिए छटी बार नहीं बज़ेगा का इस यह और ट्राफिक लाइट वाले question हमेशा पूछते हैं एक साल यह आएगा एक साल ट्राफिक लाइट आएगा यही रिपिटीशन चलता है यह प्यस्टी में इस साल का भी question कराऊंगा कि पूझा मिनिमम में मिनिट में सॉल्फ करोंगा एंसर से माइगा क्योंकि रेशियो तो बराबर ही आएगी अगर आप मिनिट में भी सॉल्फ करेंगे तो आपका एंसर फाइब यह आएगा कर लेना इस तीन घंटे को मिनिट में कनवर्ट कर लेना 180 मिनिट और इसको भी मिनिट में कनवर्ट कर लेना 1848 सेकेंट को इसको भी मिनिट में कनवर्ट कर लेना 30 मिनिट 8 सेकेंट फिर उसको डिवाइड कर लेना वैल्यू सेमी आएगी कुछ नहीं बदलेगा कि एक और सवाल सॉल्फ कर दो सेम है देखते हैं किसका अंसर सबसे पहले आता है थ्री बेल्स क लिंगे आप लेख है कि एंड गृप्टिंस बचया आता है फूटी कर जेखते हैं किस अंसर पहलेह ti 용त अवाला कि कि एंड पहले है कि अच्वे आता है ग्विंग खती बेल घ्कश क करह 15 फenda टे टॉट ब्सक अटर म bending है 8 a.m. at what time they will ring together again at what time they will ring together again this is the question options are 8 बच्चके 45 minute 8.45 पे am लिखा है के question में हाँ लिख देता हूँ am 10.30 am c 11 am 1.30 pm पता हूँ एंसर कब आएगा इनका नंबर क्या solve करनी की जरूरत है 9, 12 और 15 का अगर आप LCM निकालो के कितना आएगा अच्छा आएगा वन इंटी आ जा रहे है वन एटी हाँ वन इक पी आ रहे है ठीक है नाइन टुवेल अच्छा यूनिट पर ध्यान देना ठीक है यह कितना आया आपका वन एटी मिनिट इस इंपोर्टेंट की वन एटी मिनिट आया वन एटी मिनिट का मतलब क्या होता है संब्सक्राइब का में जुटन अब inanवर्जन फॉर्मॉला लिख वा चुका हूं वह कनवर्जन फॉर्मॉला आपको लिख वा चुका हूं ठीक तीन घंट आ गया अगर आत्वजे एक साथ इनका नंबर आये था तो अगला नंबर कभा आएगा तीन घंटे बाद विच नथींग बट 11 विच नथींग बट 11 ठीक यहां तक किया आप यह से कुश्टिंग बना लोगे अब हुँँआ नहीं 720 नहीं आएगा बही बन एक्टी आएगा लसी हमने फाइंट किया है चैसे सवाल बन जाएंगे अब एक होमवर्क लिखता हूं रुको देखते हैं यह बनता है या नहीं लास्ट क्लास में भी शायद मैंने कुछ होमवर्क दिया था जिसको डिसकस नहीं किया है स्ज़ आए नहीं लाए 6 3 कंझе कुटेव प्राफिक लाइट change after 36, 42 and 72 36, 42 and 72 seconds if lights are first switched on at if lights are first switched on at 9 a.m. sharp 9 a.m. sharp at what time at what time will they change simultaneously will they change simultaneously will they change simultaneously options are 9.8 minutes 4 seconds 9.8 minutes 24 seconds and option D none of the above on a national highway on a national highway NH6 9.8 minutes 1.8 minutes अरे कोई भी रोड का नाम है वस लिखि दो कुछ भी हशोका मार भी दो अटल मार्ग कुछ ही लिख दो अपने घर के पास वाला कोई भी रोड तीन consecutive traffic lights change after 36 42 and 72 seconds if lights are first switched on at 9 a.m. sharp फिर से कभ एक साथ बदलेंगे homework नहींगे अभी solve करेंगे एक traffic light वाल वुशन बना लेते हैं दो लोगों का answer आ गया option A ठीक है ठीक है सबका answer A आया है B भी आया है देखते हैं कौन सा सही होगा चलिए दो answer मिल गए option A और option B क्या मैं solve कर दूँ LC M is 504 seconds ठीक है चलो डारेक्ट यहीं से शुरू करता हूँ आप लोगों ने बता दिया कि सर LC M आया है 504 seconds ठीक LC M कितना है 504 seconds अब ध्यान से देखना सारे option आठाट मिनट के हैं मतलब 8 into 60 कितना होता है एक मिनट में कितने seconds होते हैं एक मिनट में 60 seconds होते है तो 8 into 60 क्या हो जाएगा 480 इसको मैं कैसे लिख रहा हूं 480 प्लस 24 seconds इसको मैं लिख सकता हूं 480 प्लस 24 वाट इस 480 480 इस नथिंग बट 8 into 60 करता तो 400 आता 8 into 60 किया तो यह आ गया प्लस 24 और वाट इस 8 into 60 इस नथिंग बट आठ मिनट 24 सेकेंड तो एंसर क्या आएगा नौ बचके आठ मिनट 24 सेकेंड आप लोग यहां तक फाइंड कर लिए बट कनवर्ट करने में कहीं न कहीं चूक हो गई अब ध्यान रहेगा यह चीज क्या अंसर आएगा नौ बचके आठ मिनट 24 सेकेंड ना की 4 सेकेंड इसलिए मैंने स्कॉर सेकेंड करके लिखा 8 इंटू 60 प्लस 24 यह 8 इंटू 60 सेकेंड को लिख देंगे 8 मिनट और वह 24 सेकेंड 24 ही रहेगा हाना कोई रिस्पॉंस नहीं हिबर निशन वे तो नहीं चले गए हाँ अगया है कि एए आज इतना ही पड़ाओंगा आज लंभी optimize नहीं लोंगा ठीक सुनिये अब आज यहीं पे कर रहा हूं यह ट्राफिक लाई और सर कुलर ट्रैक वाले जो कोश्यंस नहीं तो तीनध mapped करेंगे कल क्लास में HCF का application देखेंगे फिर वापस से word problem पर आएंगे ठीक नहीं last class का homework आज नहीं कर रहा हूं है discuss कल कर दूंगा last class का homework और जो आपके जो वह वाले questions थे न वर्ड प्रॉब्लम्स वाले जो पीवाई क्यों उनको भी solve करेंगे तो जो major portion था मेरा number system में यह चीज़ याद रखिएगा remainder theorem decimal expansion number of zeros unit digit और यह LCM और HCF का application जो major portions थे वो हमने cover कर लिया है बट यह जो topic है इसको मैं अभी end नहीं करूंगा I will take three more classes क्यों बहुत सारे different different types के पीवाई क्यों है जिनमें कोई method नहीं लगता जिनका कोई formula नहीं होता common sense से solve करना है तो उनको जो है हम लोग जितना maximum हो सके cover करेंगे ठीक काफी सारे लोग पूछ रहे थे में भी शायद आप impatient हो रहे होंगे कि number system और कितना पढ़ेंगे but believe me team class में नहीं हुआ तो चार class पढ़ाऊंगा पर number system और permutation combination इस पर हम लोग कोई चांस नहीं लेंगे तीक इस पर हम लोग कोई चांस नहीं लेंगे यह जितना आगे खीच सकते हैं जितने सारे टाइप कवर कर सकते हैं वह हम सब्सक्राइब करेंगे बताया तो मैंने मिनट में कर वर्ट किया तो भी म Cathy आट मिनिट में चाहइद आ겨 को नहीं एट 04 मिनिट कैसे आईगा व्य मिनिट उwnफ करना फ्यर me लोग एक important section cover करेंगे which is known as number system हर साल 15-20 question number system topic से पूछे जाते हैं out of 80 questions में से और अगर आप इस lecture को end-to-end देखते हैं तो अगर 20 questions आ रहा है तो 15 questions आप easily solve कर सकते हैं by using all the concepts which we are going to discuss in today's video तो चलिए session को start करते हैं session start करने से पहले एक important information अगर मैं CSAT को 2 months में cover करना चाहता हूँ that is by April end तो you can join our CSAT batch जिसका admission start हुआ है 8th of March से 10 last 10 years का PYQ discussion 1500 plus questions in form of practice sheet 10 mock test basic to advanced level preparation जो formula based questions होते हैं उसको change करके जो logic और concept based questions हैं वो सारी की सारी चीज़ों को cover की जाएंगी the price for the course is 3999 and the code for maximum discount is 80 life कल की class में हमने पढ़ा था I think LCM का application क्या हो रहा है एको हो रहा है आवास class अटक रही है एक बार confirm करो क्या audio visual में कोई problem है All good जिनको भी problem हो रहा है जिनके side से एक बार अपने system को refresh कर लो ठीक शालीनी आवास कमा रही है तो volume increase कर लो ठीक एक बार आप system को refresh करके देखो दिपेश जालीनी आप भी एक बार system refresh कर लो because majority of students को problem नहीं हो रही है अच्छा री जॉइन करने से एक बार log out करके फिर से री जॉइन करोगे तो system ठीक हो जा रहा है ठीक चलिए फिर स्टार्ट करते हैं session को अच्छा अच्छा तो एल्सियम का application वाले questions clear थे आपको lcm find करना था हमेशा अच्छा मुझे बताना कौन-कौन से questions हो गए हैं उसके बाद आगे बढ़ेंगे यह फॉट्टी एंफॉटी एट सेकिंड्स वाला question कर लिए थे चार बैल वाला question हो गया था एक यह question करते हैं इसमें concept भी सीखेंगे the question is three runners running around a circular track running around a circular track can complete one revolution in two comma four comma five point five hours when will they meet at starting point this is the question options आपको गिवन है 22 hours option b 33 11 और option d is 44 hours when they will meet at starting point together क्या अप्रोच होगा discussion को बनाओगे कैसे discussion को कैसे बनाओगे LCM से good but LCM find कैसे करोगे how you are going to find LCM question यह है कि LCM of two four and five point five यह कैसे find करेंगे कैसे find करोगे एक तो आप minutes में find करके solve कर सकते हो गलत नहीं है वो भी बट फिर आपको end में hours में convert करना पड़ेगा दो बार minute में बिना convert किये solve करना हुआ because the topic which we are going to study is LCM and HCF of fractions ठीक LCM and HCF of fractions fraction का LCM और HCF कैसे निकालेंगे suppose आपको एक fraction given है A by B comma C by D comma E by F ये आपको एक तीन numbers given है ठीक है A by B के form में C by D के form में and E by F के form में अगर आपसे पूसता है कि find LCM of this fraction कितना होगा find LCM of this fraction पहले fraction का A जो है numerator है B है denominator दूसरे का C numerator D denominator E numerator F denominator तो आपको क्या करना होगा this is nothing but LCM of numerator A C E divided by HCF of denominator which is B D F क्या ये formula याद रहेगा अगर आपको fraction का LCM निकालना है तो उपर वाले numerator का LCM निकाल देना और denominator का HCF निकाल के डिवाइड कर देना ये क्या आएगा ये आएगा LCM की वाल्यू के बराबर येस और नो जल्दी बताइए येस और नो अगर आपसे fraction का HCF पूस्ता मान लो अगर आपको ये पूस्ता कि find HCF of this fraction A by B C by D E by F तो ये कितना आता है आप यहाँ पर numerator का HCF निकालते है A, C, E whole divided by denominator का LCM which is B, D, F B, D, F तो ये मैंने आपको LCM और HCF दूनों का अगर fraction में present है तो LCM और HCF निकालना सीख गए हम लोग अगर fraction में present है तो इस formula को जल्दी से note करो फिर मैं इस question को solve करता हूँ हम इसका LCM निकालेंगे इसी formula से जल्दी से note करो और हो जाएगा तो मुझे बताना देखो मुझे किसका LCM निकालना है मुझे LCM find करना है 2,4,5.5 अच्छा 5.5 को मैं लिख सकता हूँ 11 by 2 इसमें किसी को doubt तो नहीं है क्योंकि यह 5.5 बन जाएगा 55 by 10 विच इस नथिंग बट 11 by 2 अगर 5 से divide करोगे तो तो आपको क्या करना है 2 by 1,4 by 1 11 by 2 इसका आपको LCM find करना है You need to find LCM of these fractions You need to find LCM of these fractions तो formula क्या होता है 2,4 और 11 का LCM निकाल लो और divided by 1,1 और 2 का HCF ठीक बताओ तो 2,4 और 11 का LCM कितना आएगा जो process हमने कल सीखा था उससे What is the LCM of 2,4 and 11 44 आजाएगा Good What is HCF of 1,1 and 2 What is HCF of 1,1 and 2 HCF आजाएगा 1 तो आपका LCM क्या नहीं कल गया 44 hours तो इस question का answer क्या होगा The answer of this question is option number D यह कब एक साथ मिलेंगे यह मिलेंगे 44 hours के बाद क्या हो गया Sir, बहुत लोग जोईन नहीं कर पा रहे है क्लास के कोई problem आ रहा है login करने में क्योंकि class की strength आज कम है usually क्या ऐसा कुछ problem आ रहा है नहीं है कांचा 55 by 10 लोगे तो 220 नहीं आएगा yes app काम नहीं कर रहा है just wait for two minutes just wait for two minutes शोबित किसी को बेजना न क्लास में हाँ वो बच्चे कह रहे हैं कि join नहीं कर पा रहे है एप का server down है कुछ तो issue है एक बार भेजना किसी को अच्छा है अच्छा है थीक है और बता देना मैसेज करके तो अच्छा है टुडे डे आस्क पर अपडेट एन आफटर अपडेट सर्वर डाउन बता रहा है क्या किया जाए कि काम करते हैं क्लास को continue करते हैं साइट क्रैश है यह क्या वात हुई एप और साउंड भी नहीं काम कर रहा है अच्छा एक काम करते है थोड़े देर पढ़ते हैं उसके बाद देखेंगे अगर फुक प्रॉब्लम सॉल्व नहीं होती है तो फिर क्लास को कर देंगे वेबसाइट पर चल रहा है क्लास लिए टिक वेबसाइट पर चल रहा है एप में प्रॉब्लम आ रही है तो यह चीज आगे से भी याद रखना कि कभी अगर आप में दिक्कत आए तो वेब साइट से लॉग इन कर लेना चंद्र कमल का कहना है वीडियो ओडियो प्रॉब्लम है अपडेट में ग्लिच होगा अपडेट में पहले भी हो चुका है अपडेट में ग्लिच आता है फिर वो इसको ठीक कर देते हैं अभी क्या करें विंडोस पे भी नहीं चल रहा है रहार चलो मैं पढ़ाना स्टार्ट करता हूं सुनो मैं पढ़ाना स्टार्ट करता हूं जो ल प्रॉब्लम आएगी तो कल की क्लास में रिपीट कर दूंगा अभी पढ़ना स्टार्ट करते हैं ठीक ठीक जो लोग भी नहीं जोइन कर पा रहे हैं उनको आप मेसेज फॉरवड कर दीजेगा अगर आपके कॉंटाक्ट में हुए तो कि मैं सारी चीजे रिपीट कर दूंगा अब अभी पढ़ाई स्टार्ट करते हैं ठीक चलो फिर वापस से तो यह मुझे फाइंड करना आ गया अगर फ्रैक्शन्स में होगा तो लस्टीम कैसे निकालेंगे थीक यह चीज अब देखो उस डिसकेशन को एंड कर रहे हैं अब कि नोटिफिकेशन से जा सकते हैं नहीं जा सकते हैं कैसे हो सकता है यह सब कुछ नहीं अब डिसकेशन होगा सिर्फ पढ़ाई पर फोकस करते हैं अगर कहोगे तो नेक्स क्लास में रिपीट हो जाएगा ब बना लोगे हाँ अब फोरेस्टर वांस तो प्लांट 44 अपल ट्रीस 44 अपल ट्रीस, 66 बनाना ट्रीस and 110 mango ट्रीस in equal rows in equal rows bracket में in number of trees see he also want to make he also want to make distinct row of trees distinct row of trees that is only one type of tree only one type in each row the number of minimum rows required the number of minimum row required this is the question options are 2, 3, 10, 11 2, 3, 10, 11 इस question को एक बार read करो solve मत करो एक बार read करो फिर इसके मतलब पर मैं discussion करूँगा कि सवाल कहना क्या चाहता है जली से एक बार read करो हो जायेगा तो मुझे बताना अच्छिआ ये कुश्चर LCM का application लग रहा है आपको पढ़ने पे, समझने पे, क्या ये question LCM का application लग रहा है, कि नहीं, हमने जब तक LCM का application के questions किये हैं, क्या ये LCM का application लग रहा है, नहीं, this is the question of application of HCF, this is the question of application of HCF, बिलकुल नितिका, together word नहीं लिखा है, अब सवाल का मतलब समझते हैं हम लो, द्यान से सुनना, एक forester, एक मतलब किसान के पास में, जो जंगल में फल लगाना चाहता है, फलो का पेड, उसके पास 44 apple trees हैं, 66 banana trees हैं, और 110 mango trees है, टोटल नंबर ओफ ट्री कितने हुए इसके पास, क्या count कर सकते हो, टोटल नंबर ओफ पेड इसके पास कितने available हैं, 220 पेड़ हैं, अब क्या कह रहा है, इनको यह लगाएगा, 110 mango trees in equal rose, अब यह equal rose किसके respect में, number of trees के respect में, मतलब अगर पांच रो लगा रहा है, तो पांच रो में number of trees बराबर होंगे, is this point clear, यह minimum अगले सवाल में maximum बन जाएगा गुरविंदर, तो तुम confuse हो जाओगे, HCFA की LCM है, इसे शब्द पे मत देखना, लो, the number of rows required, इस पे मत देखना, minimum यह अगले case में maximum बन जाएगा, यहाँ ध्यान देना, कि इसको जो रो लगाएगा पेड़ के, उन हर एक रो में number of trees बराबर होंगे, हर एक रो में number of trees बराबर होंगे, और क्या कह रहा है, He also want to make a distinct row of trees, मतलब हर एक रो में एक ही type का tree हो, दो conditions है, HCF के application में दो conditions होते हैं, पहला कि हर एक रो में, आप क्या कर रहे हो, आप categorize कर रहे हो, आपके पास total कितने पेड़ थे, 44 थे apple के, 66 थे banana के, और 110 थे mango के, ठीक, आप इनको रो में break करोगे, तो जब आप रो में break करोगे, रो 1, रो 2, रो 3, रो 4, 1, 2, 3, 4, ठीक, आगे भी हो सकते हैं, मुझे नहीं पता, मैंने अब तक question solve नहीं किया, मैंने ये देखा, कि हर एक रो में number of trees बराबर होने चाहिए, मानलो मैं 5 tree plant कर रहा हूँ, मैं 5 tree plant कर रहा हूँ, just an assumption, तो हर रो में 5 tree ही होने चाहिए, ठीक, ये था पहला statement, और दूसरा statement ये कह रहा है कि distinct रो मतलब, आप हर एक रो में एक ही type का पेल लगाओगे, अगर यहाँ पर apple लगा है, तो ये सारे के सारे apple होंगे, अगर यहाँ पर banana लगा है, तो ये सारे के सारे banana होंगे, ऐसा नहीं हो सकता, कि आप यहाँ पर 3 apple और एक banana लगा दे, is this thing clear, the meaning of question, आपको इन नंबरों को break करना है, इन में maximum common कितना हो सकता है, what is the maximum common number in these things, 44, 44 को कैसे लिखते है, 11 into 2 square, what is 66, 11, 3 into 2 into 11, and what is 110, I think यह हो जाता है, 2 square, नहीं, 2 into 5, 10 into 11, 2 into 5 into 11, क्या इन तीनों का HCF निकाल सकते हो, इनका HCF कितना आगा, 44, 66 और 110, what is the HCF, what is the HCF, देखो common क्या-क्या है, 2 common है, और 11 common है, और दोनों का minimum power 1 है, तो HCF आ गया 22, यह 22 क्या बता रहा है, यह जो HCF आया है 22, यह बता रहा है, length of row, यह क्या बता रहा है, length of row, और I would say, maximum length of row, इस से ज़्यादा बड़ा आप length मत रखना row का, जो मैंने आप पांच पेड़ बोले हैं न, एक्च्वल में आप 22 पेड़ लगाएंगे, हर एक row में, ठीक, एक्च्वल में आप 22 पेड़ लगाएंगे, this is length of the row means, आपके हर एक row में 22 ट्रीज लगेंगे, मैं बिल्कुल दुबारा repeat नहीं करूँगा, अगर किसी को doubt है, तो पूछ लो अभी, I am giving you time, क्या ये चीज समझ में आई है, LCM का application समझना असान होता है, HCF का application में थोड़ा दिमाग लगाना पड़ता है, हर एक row में आप 22 पौधें लगाएंगे, अगर आप 22 पौधें लगाओगे, तो फिर कोई issue नहीं होगा, कैसे issue नहीं होगा, अब बताओ, apple के लिए कितने rows required है, number of rows, एक row में 22 पौधे, apple के total पौधें है, 44, मतलब 2 row हो गया apple का, और क्या था आपका, बनाना, बनाना के number of rows कितने होंगे, total पेड़ थे 66, 66 by 22 करो, number of rows हो गए, सिर्फ और सिर्फ बनाना के 3 row, ठीक, बनाना के हो गए 3 row, और आखरी में बचा mango, तो mango के पास कितने पेड़ थे, 110, इसको 22 से डिवाइड करो, आज आएगा 5, ठीक, तो total number of row required, 5 plus 3 plus 2, answer is 10, ठीक, यह सारे condition satisfy कर रहा है, दो row बनाना के, जिसमें 22-22 पेड़ होंगे, ठीक है, पूरे एपल के होंगे, तीन row बनाना के, जिसमें 22-22 बनाना के पेड़ होंगे, और सिर्फ बनाना के होंगे, और आखरी में 5 रोब बनेगा mango का, clear यह चीज, तो answer is 100, sorry, answer is 10, clear, क्या यह सवाल clear है, देखो बहुत जादा questions नहीं है, क्योंकि बहुत जादा पूछा नहीं जाता, बट हमें आना चाहिए यह question, इस type के सवाल हमसे बनने चाहिए, एक और question बनाता हूँ ऐसी, जिनको भी नहीं समझ में आयों उनके लिए, what will be least possible number of, what will be least possible number of planks, if 3 pieces, 3 pieces of timber, 42 meter, 49 meter and 63 meter long, have to be divided into planks of same length, into planks of same length, this is the question, options are 7, 8, 22, 7, 8, 22, none of the above, बता होता है, इस question का answer? ठीक, अधित आपके device, आता हूँ, मैं आपके doubt पर, इस question को try करो, इस question को try कीजिए, का answer आएगा? देको question में पूछा क्या है, सवाल में पूछा क्या है? सवाल में ये पूछा है, कि आपको least possible number of planks चाहिए, planks मतलब लकडी का, पट्रा बोल दो, ठीक है? तो आपको वो सबसे least possible number of planks कब मिलेगा? जब आप इनको maximum length पे divide करोगे, हाई अना? ये बात समझ में आ रही है, कि आपको यहाँ पर least possible number of planks कब मिलेगा? जब आप इसको maximum length पे divide करो, 42, 49 और 63 को maximum length पे divide करेंगे, तभी आपको least possible number of planks मिलेगा? हाई अना? जब आपको आपके पास क्या-क्या number है? 42, 42 को मैं लिख सकता हूँ, 2 into 3 into 7, 49 को मैं लिख सकता हूँ, 7 square और 63 को लिख सकता हूँ, 3 square into 7, ठीक? तो यहाँ से अगर आप HCF find करोगे, HCF क्या होता है? HCF होता है वो सबसे बड़ा number, ठीक? वो सबसे बड़ा number, जो इन सब को divide कर सके, ठीक? तो यहाँ से common क्या निकल कर आएगा? 7 ही common है, और minimum power 1, तो HCF आगया 7, HCF आगया 7, अब 42 मीटर वाला जो plank है मेरा, वहाँ से आपको कितने मिल जाएंगे? 42 by 7 करोगे तो, 6 planks, ठीक, 42 by 7 करोगे तो, 6 planks मिल जाएंगे, 49 by 7 करोगे तो, कितने planks मिल जाएंगे? 7 और 63 by 7 करोगे तो, कितना मिल जाएगा 9? एड कर दो, 6 plus 7, 13, 13 plus 9, answer is 22, एक answer is 22, वहाँ सा option में टिक करूँगा? option number C, ठीक, टोटल आपके पास 22 planks मिल जाएंगे, जो ये अलग-अलग timber से बने होंगे, बट इनका length बराबर होगा, वो जो बराबर length अगर पूसता, तो answer क्या होता? 7 meter, इसको मैं 7 meters के 6 planks में break किया हूँ, इसको मैं 7 meter के 7 planks में break किया हूँ, और इसको मैं 7 meter के 9 planks में break किया हूँ, ठीक है? हाई अना? एक UPSC का ही question करते हैं, देखते हैं कितना समझे हैं हम लो? यह लो, question is, UPSC में पूछा गया था, what is the, greatest possible rate at which a man can walk 51 kilometer and 85 kilometer in exact number of minutes I think answer is 11 kilometer per minute 13 kilometer per minute 15 kilometer per minute 17 kilometer per minute बदाओ तो answer what is the answer what is the greatest possible rate कितनी स्पीड से यह आदमी चले कि इसको 51 kilometer और 85 kilometer यह को equal number of minutes नहीं लिखा है यहाँ पर लिखा है exact number of minutes तीक, exact number of minutes में यह cover कर सके exact का मतलब यह होता है कि एक minute, दो minute, पाँच minute integer number आए तीक है decimal में ना आए minutes की value यह सार नो पर आए समझे की नहीं समझे exact number of minutes मैं जब समय देता हूं तब yes no नहीं लिखते हैं फिर जब वो question complete हो जाता है पांच मिनट बाट डाउट आता है आप लोगों का कि सर्वहाँ पर exact number of minutes का मतलब क्या था इस चलो एक काम करते हैं सुनो मेरे को आप 51 और hcf 85 का hcf निकाल के बताओ फिर मैं समझाता हूं क्या चीज़ है यह इस फिफ्टी वन फिफ्टी वन को कितने लिखते हैं आई थींग यह इन टू थी होगा यह ओगा थी इन टू सवेंटीन और 85 होता है तो इन दोनों का अगर hcf निकालना है तो यह hcf आ जाएगा 17 हाँ यह यह hcf आ जाएगा 17 है अगर यह आदमी 17 किलो मीटर पर मिनट की स्पीड से चले तीक अचली कुश्चन जो फिसिबल नहीं है इग्जाटली 17 किलो मीटर पर मिनट की स्पीड से अगर यह वॉक करे तो आप मेरे को बताओ कि 51 किलो मीटर चलने में इसको कितना समय लगेगा तीन म्यनत और 85 किलो मेटर चलने में कितना समय लगेगा फाइब मेनिट इस दा इनियन व एक्जक नंबर ओफ मिनेट पॉऩ कि मतलब वो तीन मिनेट 40 सकेंड ना चले वो चार मिनेट 15 सके ना चले अगर वो चल रहा है तो एक्जक नंबर ओफ मिनेट पे चले 3 4 5 6 7 8 therefore it is the application of HCF कि आप इस time interval को कितने बड़े number में बाट सकते हो जो इन दोनों को divide कर सके तिक divide करने का मतलब क्या आता था remainder zero यही कहानी है exact number of minutes की क्या point समझ में आया यहां पर आप स्पीड पूछा था total minutes नहीं पूछा था कि एक एंसर इस 17 किलो मीटर पर मिनिट कि येस्ट नो कि हुआ है चोटा मिनिट क्यों होगा मतलब यह आप और अगर कोई स्पीड से जाओगे तो आप इसको exact number of minutes में cover नहीं कर पाओगे अगर आप कोई और स्पीड से जाओगे अगर मानलो आप 34 किलो मीटर पर मिनिट से जा रहे हो तो आप यह 51 को exact minute में नहीं cover करोगे एक decimal portion आ जाएगा टाइम में टाइम में एक decimal portion आ जाएगा पस यही मैं समझाना चाहा रहा था यही सवाल इन्हों ने पूछा था यूपीस्टी ने तो question cut in नहीं है सिर्फ और सिर्फ आपको थोड़ा ध्यान रखना है यहाँ पर चलिए आगे चलते हैं यह तो हो गया एक और छोटा सा concept है HCF LCM topic की इंड कर देंगे इसके साथ the question is the HCF and LCM the HCF and LCM of two numbers अर अलागी कोशन यूपीस्टी तो नहीं पूछेगा पर स्टेट PCS में पूछ सकता है 12 and 144 ठीक इफ वन नंबर is 36 find other find other number options are 448 72 or option B 432 solve this question हाउ टू क्या लिखे हो संदीप समझ नहीं पाया मैं हाउ टू नो इट इस HCF आपको ब्रेक करना है जहां पर भी आप चीजों को ब्रेक करने वह HCF का सवाल है जहां पर भी together वाला concept आ रहाएगी सब एक साथ कब करेंगे एक काम वह LCM का होता है इसमें याद रखना है इस question को बनाने के लिए एक formula होता है सीधा-सीधा formula है valid only when two numbers are given यह सिर्फ और सिर्फ दो numbers पे ही valid होगा ठीक जब भी आपको दो number दिये हैं तभी यह process valid होगा यह क्या कहता है product of number मतलब number one multiplied by number two is equal to LCM into HCF दोनों number का जो multiplication होता है वह LCM into HCF के बराबर होता है तो LCM HCF कितना है 12 into 144 is equals to पहला number क्या था मेरा 36 दूसरे number को मैं A मान लेता हूं तो क्या मैं दूसरा number number find कर सकता हूं क्या दूसरा number मिल जाएगा यह गया one से यह गया three से अब अगर three से इसको cancel करोगे three fours are 12 और 48 तो the number is 48 नंबर is 48 जब दो number given होगा तभी apply करना यह technique जब दो number given होगा तभी यह technique apply करना क्लियर LCM HCF में कुछ confidence आया कि यह जो आगे चले नंबर सिस्टम के नेक्स्ट टॉपिक पर एक वाथ सोचके तो आया था कि मैं नंबर सिस्टम का नेक्स्ट टॉपिक पढ़ाऊंगा बट काफी सारे स्टुडेंट्स जॉइन नहीं किये हैं तो मैं नेक्स्ट टॉपिक नहीं पढ़ा रहा अभी नंबर सिस्टम का बट जो मैं आपको बताया था था ना मिसलिनस वर्ड प्रॉब्लम वाले जो questions होते हैं जो previous year में बहुत सारे पूछे गये हैं नंबर सिस्टम में एक आपको सिर्फ और सिर्फ प्रोसेश सीखना है ठीक आपको सिर्फ और सिर्फ प्रोसेश सीखना है तो चलो वो questions को पहले बनाते हैं लेकर सॉल इस questions yes I know app of server issue है ठीक है मैं समझ गया बटब class end नहीं कर रहे है मैं repeat कर दूंगा हर चीज़ अगर चाहेंगे आप लोग तो कल की class में hmm yellow question is these all are pyq's there are certain two digit numbers the difference between the number the difference between between numbers and the one obtained by then the one obtained on reversing obtained on reversing it is always 27 how many such maximum two digit numbers are there how many class stuck work down something written okay problem refresh system i think how many maximum two digit numbers are there how many two digit numbers are there question is how many two digit numbers are there so options are 3 4 5 3 4 5 or option d is none of the above none of the above question question there are certain two digit numbers number number and reverse interchange which between between and the number कि एप इस वरकिंग कि सब ठीक है चलो तो बताओ एंसर कैसे सॉल्फ करेंगे इन कुश्चन्स को हुआ है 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 कि देखो आशी में क्लास एंड नहीं करूंगा क्योंकि अगर मैं एंड कर दूंगा क्लास आपके बस रिकॉर्डिंग के लिए कुछ नहीं रहेगा लेट मीटीच जो भी प्रॉबलम होगा कल फिर से इसको रिपीट कर देंगे अगर आज में अधिकर दिया क्या चाहते हो आप लोग एंड करना चाहते हो तो एंड कर देंगे बट प्रॉब्लम यहीं कि फिर विकॉर्डिंग भी नहीं रहेगा पढ़ने क कि अगर आपका सिस्टम नहीं चल रहा है तो बंद कर दीजिए सिस्टम रिकॉर्डिंग देख लेना का राजन यह कैसा डॉक्टर राजन यह कैसा एक्सक्यूज है कि साड़े चारवे से जूम है कि सुनाली ना आवाज आ रहा है न स्क्रीन विजिबल है तो एंड कर दो कि जिनके भी सिस्टम में प्रॉब्लम हो रहा है आप एंड कर दीजिए चलो इस कुश्चन को देखते हैं इधर आओ कि साटेंट टू डिजिट नमबर मैं दो डिजिट नमबर को क्या मान ले रहा हूं ए बी इस इस माइट डिजिट नमबर कि क्या चीज़ क्लियर है दो डिजिट नमबर एबी है कि दो डिजिट नंबर है एबी इसको जब रिवर्स करूंगा तो क्या नंबर बन जाएगा बीए यस और नो और इनके बीच का डिफरेंस कितना गिवन है कुश्चन में इनके बीच का डिफरेंस गिवन है 27 यह समझ में आया कि नहीं आया एक दो डिजिट का नंबर लिया था मैं एबी जब उसके डिजिट को रिवर्स कर दूंगा तो वो बन जाएगा बीए विच इस इकोल तो 27 विच इकोल तो 27 ठीक अब यहां पर अगर मैं एक्स्पैंशन अप्लाई करूं तो यह अबी को क्या लिख सकता हूं 10 a प्लस बी माइनस ओफ 10 b प्लस ए ऐसे लिख सकते 10 a माइनस ए कितना हो जाएगा यह ऐसा बन जाएगा a माइनस b is equals to 3 I am giving you half a minute अगर doubt है तो पूछो then I will proceed further a माइनस b की value आ गई 3 a माइनस b की value आ गई 3 कहाई चीज clear है मिरको बोला था कि number और उसको reverse करने के बाद जो difference आ रहा है वो है 27 तो मैंने expansion लगाया और देखा कि भई a यूनिट डिजिट और यह a-b क्या है दिस इस माइ ओरिजिनल नंबर दिस इस माइ ओरिजिनल नंबर ठीक टेन कैसे आया यह पहली क्लास है वही अपढ़ना और बीरदविंद्र एक टेन कैसे आया है एक कांट explain नाओ यह नंबर सिस्टम की पहली क्लास है शहर आपने नहीं देखी है वाला लेक्चर शहर आपने वाला लेक्चर नहीं देखा है येस और नो वेदिगा कभी डाउटे 10 क्यों लिखे है रहा है ना बता दो अगर नहीं देखे हो तो फिर देख लेना क्योंकि यह सारी चीज़ हमने देखा था कि expansion कैसे करते हैं नंबर्स का है ठीक तो देखो 10th digit और unit digit मेरे को relation क्या मिला 10th digit और unit digit का जो difference है वो 3 होना चाहिए 10th और unit digit का जो difference है वो होना चाहिए 3 तो मैं अब मेरे पास और कोई equation तो है नहीं solve करने के लिए क्या मेरे पास और कोई equation है नहीं है तो मैं क्या करूँगा अब यहाँ पर value assume करूँगा suppose A की value अगर मैंने 1 ले लिया ठीक है फिर तुम बोलोगे कि doubt हो रहा है देखो उल्टा चलाते हैं A की value अगर मैंने 9 ले लिया तो फिर B कितना आना चाहिए जल्दी बताओ B कितना आना चाहिए अगर A को 9 लिया तो मुझे B को लेना पड़ेगा 6 ठीक अगर मैंने A को 9 ले लिया तो B को लेना पड़ा मुझे 6 similarly अगर मैंने A को ले लिया 8 तो B को कितना लेना पड़ेगा 8-5 is 3 तो यह हो जाएगा 5 हम बाद में cross check भी करेंगे अगर आपने 8 लिया तो आ जाएगा 5 अगर आपने 7 लिया तो यह होना चाहिए 4 7-4 3 अगर आपने 6 लिया तो यह होना चाहिए 3 2 डिजिट अगर आपने पहला डिजिट 6 ले लिया तो दूसरा डिजिट हो जाएगा 3 क्योंकि तीन का ही आप चाहिए अगर आपने 5 लिया तो यह हो जाएगा 2 ठीक अगर आपने 4 लिया तो यह हो जाएगा जीरो येस और नो येस और नो यहां तक कि मैंने वैल्यू अब मुझे क्या करना है चिक करके देखना है कि भाई रिवर्स करके अगर माइनस करूं तो क्या हर बार 27 आ रहा है ये बन जाएगा 36 25 14 03 क्या हर बार एंसर 27 आ रहा है रिवर्स करके माइनस करने पर क्या रिवर्स करके माइनस करने पर जो कंडिशन दिया था कि नंबर माइनस दे रिवर्स ओफ दे नंबर विल गिव यू 27 तो कितने नंबर पॉसिबल है मेरे पास वाड़े नंबर आफ नंबर पॉसिबल हर बार आ रहा है वह 27 माइनस करोगे तो क्यों नहीं आएगा क्यों नहीं आएगा बिलकुल आएगा तो एक दो तीन चार पांच छे और साथ क्या मेरा एंसर 7 आना चाहिए ठीक है यहां पर तो नोटा है मैंने टिक कर दिया बट एक्च्वल एंसर अगर यूपी एससी ने सपोस्ट चलो एंसर को तुछ आप्शन को चेंज कर देता हूं मैं तो मादले एक आप्शन ले लेते हैं 6 एक आप्शन ले लेते हैं 7 क्या टिक करते किसको टिक करते 6 को टिक करते कि 7 को टिक करते गुड यहां पर बोला है सरेटेन टू डिजिट नंबर्स समझ रहे हो रिवर्स करने के बाद भी जो नंबर बन रहा है वो टू डिजिट का होना चाहिए यह वाले केस में पॉसिबल नहीं है क्योंकि 30 को रिवर्स करोगे तो 3 जो है वो एक सिंगल डिजिट का नंबर हो जाता है इसे लिए करेक्ट आंसर इस एक दो तीन चार पांच छे यू श सब्सक्राइब के साथ लिखा हुआ है तो यह सवाल आपके एक्जाम में इस तरीके के पूछे जाते हैं जहां पर आपको कितने नंबर्स पॉसिबल हैं वह सब फाइंड करना पड़ता है आपको एंसर फाइंड करने के बाद काउंट करना है कि कितने एंसर्स आये हैं वह इनकी माइनस करके देखो ना माइनस मैं कैसे बताऊंगी 96 माइनस क्या चाहते हो आप कि मैं 96-69 को सब्ट्रैक करूं और लिखोंगी 27 आ रहा है मैं 85-58 करके लिखोंगी 27 आ रहा है 74-47 को 27 लिखूं 63-36 को 27 लिखूं 52-25 को लिखूं 37-27 41-14 आप सॉल्फ करके देखिए ना क्लियर है कोश्चन तो बताओ आगे चलूंगा मैं अगर यह सवाल क्लियर है तो उसका एग्जाक्ट एंसर आएगा आपका 3 यस चलिए नेक्स्ट कोश्चन देखते हैं क्या कह रहा है यह मैं अच्छा कोश्चन तर दे एज ओफ Mr. X last year was square of a number was square of a number and it would be cube of a number next year cube of a number next year what is the least number of years what is least number of years he must wait he must wait for his age to become for his age to become to become cube of a number again cube of a number again देख बताओ उसका answer options are 42 और कितना है 38 42 38 option C 25 and option D 16 बताओ क्योंकि आयूशी 3 is not 2 digit number 30-3 हो जा रहा है 3 is not 2 digit number एक बर सवाल रीड कर दो मैं question भी समझा दूँगा यह सारे के सारे PYQs है these all are PYQs shall I solve क्या मैं बनाओ question को try कर रहे हो अभी yes चलो ठीक है देखो पहले इस question को समझते है question क्या है question यह बोल रहा है कि Mr. X का जो पिछले साल उमर था Mr. X का जो पिछले साल उमर था वो था square of a number किसी भी number का square था और अगले साल जो उमर होगा वो होगा cube of a number साफ साफ लिगा है देखो last year square था और next year हो जाएगा cube last year square था next year हो जाएगा cube तो अब यह बोल रहा है कि और कितने साल यह वेट करें कि इसका उमर जो है फिर से cube हो जाए किसी और number का is question clear सिर्फ वासिर्फ सवाल को tricky करते हैं और कुछ नहीं करते हैं यह लोग एक काम करता हूँ मैं cube और square लिखता हूँ numbers का यहाँ पर मैं लिख रहा हूँ square of numbers और यहाँ पर मैं लिखूंगा cube of numbers 1 का square कितना होता है 1 ही होता है 2 का square हो जाता है 4 फिर उसके बाद से 3 का 9 16 25 36 49 64 81 100 इसके आगे नहीं लिख रहा है क्योंकि 100 साल से ज़्यादा कोई जिंदा रहता नहीं है अब cube अगर लिखने जाओगे तो क्या आजाएगा 1 का cube 2 का आएगा 8 3 का 27 उसके बाद से 4 का 64 5 का 125 आगे लिखने का कोई logic ही नहीं है क्योंकि मैं इंसान की उमर की बात कर रहा हूँ अब देखो यह जो है यहाँ पर मैं इस box में लिखूंगा X का present age ठीक इन्होंने क्या कहा है इन्होंने कहा है question में कि यहाँ पर X का present age लिखेंगे एक साल पहले square था अगर मैं X के present age को देखूं अगर यह 26 साल होता तो देखो एक साल पहले अगर आप 26 में minus 1 करो तो यह बनता है 5 का square एक साल बाद cube होगा मतलब 26 में अगर आप plus 1 करो तो यह बन जाएगा 3 cube 26 में अगर आप minus 1 करो तो यह बन जाएगा 5 square तो क्या मैं लिख सकता हूँ इस एक्स प्रेजेंट age यह X का present age है 26 साल हाँ या ना यह है X का present age जल्दी हिटेंट ट्राइल से सॉल्फ करने है सारे सवाल हिटेंट ट्राइल से अब अगर में को present age मिल गया 26 तो मुझे clear दिख रहा है अगला cube कब आएगा जब यह 64 साल का हो जाए इसको और कितना वेट करना पड़ेगा अगर यह और वेट करेगा तो इसका उमर 64 साल हो जाएगा तो answer कितना आएगा इस question में इस question का answer आएगा 38 38 इस question simple है बस वो language को complicate कर देते हैं थाकि अब पहले ही घबरा जाओ हिंका एम रहता है कि पहले ही डरा देना question पड़के कि सर्फ पता नहीं square, cube, x क्या-क्या लिखा हुआ है but is there anything in the question क्या इसको समझने के लिए या इसको solve करने के लिए कोई extra knowledge की जरूरत है यह हमें पता था सारा knowledge बस उसको apply करना सीखना है सिर्फ और सिर्फ उसको application वाला पार्ट आपको सीखना है अच्छा एक बात बताओ तो how many years he should wait how many years he should wait so that age becomes square of a number अगर square of a number बनाना है तो कितने साल यह wait करे नहीं मुहमद आप कोई और number लोगे तो वो condition satisfy नहीं करेगा आपको यह condition देखनी है न क्या यहां पर कोई और number ले सकते हो जिसको minus one करने पर square बन जाए और plus one करने पर cube बन जाए कि बताओ क्या मैं इसमें कोई ऐसा number कर सकता हूं जो minus one करने पर square आ जाए और plus one करने पर इस column में आ जाए और कोई number exist नहीं करता अगर square की बात करोगे तो देखो 25 जो है वह एक square है अगला square क्या है 36 तो यह वाई साब की present age है 26 साल 36 साल पहुंचने में कितना समय लगेगा 10 साल प्रैंसर क्या होगा 36 minus 26 is equal to 10 years दस साल अगर यह wait करता है तो फिर से इसका age square हो जाएगा clear तो यह भी एक common sense वाला सवाल था आगे चलो चलो यह सवाल बनो देखते हैं कितने लोगों से बनेगा the question is a frog tries to come out of a dried well एक सूखे कोई से एक मेढग जो है बाहर आने की कोशिश कर रहा है 4.5 मीटर डीप इसाड़े चार मीटर का depth है विद स्लिपरी वाल्स विद स्लिपरी वाल्स अवरी ताइम अवरी ताइम फ्रॉग जंप्स अवरी ताइम फ्रॉग जंप्स 30 संटीमेटर ताइम प्रॉग अवरी उसम सक्टीमेटर्व प्रॉग गन्हिंटर गंग है दें आदिए ओर आधम टैसलम स्लिपरी है टाइम प्रॉग तो नंवरी ताइक कलए for frog required for frog to come out of wealth options are 28 29 30 31 पताओ उसका अंसर तुम लोगों को लगता है कि तुम्हारा जीवन कटिन है देखो बचारी फ्रॉक का कितना जीवन कटिन है एक तो कुआ सूखा उपर से इतना गहरा फिर दिवाले भी स्लिपरी है फिर जब बचारा जंप कर रहा है तीस सिंटीमीटर तो 15 सिंटीमीटर नी अब बताइए क्या एंसर आ रहा है इस कुश्चन का क्या एंसर आ रहा है इस कुश्चन का अब कि मेड़क के जीवन के संघर्ष को अप्रीशेट कर पा रहे हो कि नहीं हां है क्या हम मेड़क के जीवन के संघर्ष को अप्रीशेट कर पा रहे हैं कि नहीं है ना इस तक अप्रीशेट नहीं कर पाऊगे तब तक सॉल्व नहीं कर पाऊगे कि सॉल्व करूं मैं तो देखो ये है मेरा कुआं ठीक और यहां कहीं पर है मेरा मेड़क मेरी ड्रॉइंग थोड़ी खराब है वट दिखना इमाजिन कर ले ना यहीं है फ्रॉग यह फ्रॉग अब देखो क्या हो रहा है सबसे पहले यह टोटल वेल का डेप्थ कितना है वाट इस देप्थ औफ टोटल वेल कि अच्छा ठीक है मेड़क अंदर था कोई बात नहीं 45 मीटर नहीं 4.5 मीटर अगर मैं इसको सेंटी मीटर में कनवर्ट करूं आपको यह चीज़ पता है कि वन मीटर में होता है 100 सेंटी मीटर तो 4.5 मीटर में कितना होगा 450 सेंटी मीटर इस पॉइंट क्लियर अगर आपको मैं फिर से चार्ट बना दे रहा हूं कनवर्जन फॉर्मुला मीटर से सेंटी मीटर में जाओगे तो मल्टिप्लाइड बाइंड्रेड और अगर सेंटी मीटर से मीटर में जाओगे तो मल्टिप्लाइड बाइंड्रेड थीख है क्लियर यह चीज़ तो पूरा का पूरा इसका लेंथ कितना आ गया 450 सेंटी मीट ठीक अब एक बर में कूद रहा है 30 cm और खिसक के नीचे आ जा रहा है 15 cm वन जंप में इसका नेट मूवमेंट कितना होगा बताओ तो एक बार अगर वो जंप कर रहा है तो उसका नेट मूवमेंट कितना होगा एक जंप में नेट मूवमेंट है 15 cm का दो जंप के बाद कितना मूव करेगा दो जंप के बाद उसकी पोजीशन कहा होगी क्या हुआ यहां से यहां कुदा देखो यहां से यहां पहले जंप किया बट फिर नीचे आ गया 15 सिंटीमीटर तो पहले जंप में एक जंप के बाद यहां पहुचे तो समझे रहे हो आप तो मुझे एक बात बताओ 420 cm पहुचने के लिए कितना जंप चाहिए number of jump required to reach 420 cm चल्दी से 420 cm पहुचने के लिए कितना इसको जंप करना पड़ेगा एक जंप में 15 cm जा रहा है number of jump n is equals to 420 तो n is equals to 420 by 15 कितना आएगा ये ये value कितनी आएगी 420 by 15 28 आएगा मतलब 28 jump के बाद ठीक है this is his 28th jump 28th jump के बाद जो मेरा मेधा क्या है वो पहुच जाएगा 420 cm पहे अब सिर्फ और सिर्फ 30 cm ही बाकी है अब सिर्फ और सिर्फ 30 cm का ही गैब बाकी है कुए के बाहर निकलने में ठीक ये बात समझ में आ रही है बस मैं इतना संपल सा लॉजिक बताया हूँ कैलकुलेशन में कि 28 जंप करेगा तो 420 पे पहुच जाएगा यस और नो वाइ 420 इस नॉट दा एंसर है एंसर क्वेश्चन यह है कि क्या यह समझ में आया कि 28 जंप करेगा तो 420 cm पह आ जाएगा क्यूं हुआ कैसे हुआ छोड़ दो 28 जंप करने के बाद 420 पे पहुच गया हा या न फिर वही बात खुशी जो मैं बोल रहा हूँ आप लोग सुनने ही रहे हो अब देखो 28 जंप के बाद जब यह 29 जंप लेगा जब यह 29 जंप लेगा तो क्या यह स्लिप करेगा या नहीं करेगा यह बताओ क्योंकि 29 जंप लेते ही यह मेढग जो है यह यहां पहुच जाएगा कुए के ऊपर इस दिवाल से निकल गया इस दिवाल से निकल गया तो जो उसका आखरी जंप होगा उसमें स्लिपिंग नहीं होगी इसे लिए मैं 420 के लिए कैलकुलेट किया और जो लास्ट जंप होग उसमें यह 30 सेंटीमेटर कूच जाएगा वापस स्लिप नहीं करेगा क्योंकि दिवाल तो खतम हो गई टॉप पे पहुंच गया है इसलिए फाइनल आंसर कितना आएगा 28 प्लस 1 इस इकॉल्स तो 29 इस दा करेक्ट एंसर ऑप्शन नंबर भी समझें क्यों मैंने 420 लिया इसलिए लिया क्योंकि जो मैक्सिमम हाइट थी उससे मैं 30 कम ले रहा हूं उससे मैं 30 कम ले रहा हूं क्योंकि आखरी वाले जंप में यह स्लिप नहीं करेगा यह टॉप पे पहुंच जाएगा अगर आपको अभी भी डाउट है तो आप एक काम करिएगा आप एक कुवे में जाएगा और फिर 30-30 सेंटीमेटर कूद के देखना जो आखरी जंप होगा उसमें स्लिपिंग नहीं होगी दो आप्शन है आपके पास या तो मेरी बात पर ट्रस्ट कर लो नहीं तो किसी कु होना चाहिए पर और वाल स्लिपरी होने चाहिए कंडिशन साटिस्वाइए एक बर में 30 सेंटीमेटर ही जंप करना है और पंदरा फिसल के भी आना है तब आप देखोगे कि 29 जंप्स लगते हैं प्लस वन क्यों क्योंकि आखरी जंप है इस दा लास्ट जंप इस दा लास्ट जंप आया कुशन कुछ गया दिमांग में एक्जाम में आप वही करके आते 30 टिक करके आते और फिर प्रॉब्लम हो जाती नेगेटिव हो जाता है अच्छ एक बात बताओ क्या ये कंसेप्ट सोच पाते है एक्जाम में खुद से ये कुशन टफ था इजी था ये कुशन टफ था या इजी था ये बताओ मुझे is this question tough और easy hard एको जितने लोग भी hard कह रहे हैं इस question को ये सवाल आ यह था 22 में शायद इस question को एक बात राई करो three pillars x y z of different heights three spiders a b and c starts to climb starts climbing these pillars simultaneously लिखा है मैं लिखने रहा हूं एक साथ climb कर रहे हैं in one chance question बढ़ा है in one chance आप साथ में लिखते जाना a climbs on x by six centimeter and slip down slip down कितना है one centimeter ठीक अब जो है बी जो है बी चड़ला है चड़ रहा है वाई पे बी क्लाइम्स on y by seven centimeter slips down कितना three centimeter और आखरी जो है आपका सी जो है स्पाइडर सी वो क्लाइम्ब कर रहा है on z by 6.5 cm एक बार में हर एक अटेम्ट में 6.5 cm चड़ रहा है और slip down कितना हो जा रहा है तू सेंटीमेटर ठीक इच रहे एक स्पाइडर रिक्वार्स पॉर्टी चांसे तो रीच दा टॉप what is the height of shortest pillar आपको बताना है height of shortest pillar यह तो question में पूछा है आप मेरे को बताओगे सारे pillar का height shortest pillar option is 161 cm में है सब कुछ 161 cm 163 cm 182 cm and option D 210 cm इस question को solve मत करो इस question को एक बार read करो जल्दी से और जैसी read होगा मुझे बताना इस बीड़ हुआ हुआ इस देखो जिनको भी यह लगा था कि सर हम वो concept नहीं सोच पाते एक्चुली यह जो question है न यह पूछा गया था 2017 में और इसके पहले वाला इसके पहले आप फ्रॉग के परस्पेक्टिव से सोच रहे थे अब अब अपने आपको spider के अंदर ढाल लीजे जस्ट इमाजिन यॉर्सेल्फ आइज स्पाइडर और मुझे तीनों टावर का हाइट चाहिए तीनों पिलर्स का और शॉर्टेस्ट कौन सा यह भी बता देना लोग सॉल्फ करो एक बार ट्राइग करो फिर मैं सॉल्फ कर देता हूँ है है बस लॉजिक यही है कि टॉप पे पहुंचने के बाद स्लिप नहीं करेगा यह शॉर्टेस्ट इस वाई वाई आ रहा है शॉर्टेस्ट कितना लेंधा रहा है वाई का 163 और बाकी तीनों का लेंध मतलब बाकी दोनों का लेंध आप दे पिलर चलो मैं सॉल्फ करता हूं देखो क्या हो रहा है पिलर से एक्स वाई जेड ना तो पिलर बना देता हूं दिस पिलर एक्स दिस पिलर वाई दिस पिलर जेड ठीक इस पे चड़ रहा है स्पाइडर ए इस पे चड़ रहा है स्पाइडर बी और इस पे चड़ रहा है स्पाइडर सी करके मैंने स्पाइडर भी बना दिये अब एक बात बताओ स्पाइडर एक आएक बार में नेट मुव्मेंट कितना हो रहा है छे सेंटीमीटर चल रहा है एक सेंटीमीटर स्लिप कर रहा है तो इसका एक बार में नेट कितना हो रहा है 5 cm हो रहा है इसका एक बार में net movement, इसका एक बार में net movement हो रहा है 5 cm का, अब बताए सबको लग रहे है 40 chances, सबको अगर 40 chances लग रहे हैं, तो मुझे बताओ, 39th attempt में, ये spider कितनी दूरी चड़ लेगा, 39th attempt तक के ये spider कितनी दूरी चड़ेगा, 39 into 5, कितना आ रहा है, 39 into 5, अरे, 39 into 5 आ रहा है, 195, ये यहां तक पहुँच गया, 195 cm तक के, 39th attempt में, ये 195 cm तक पहुँच गया, मैंने बताया था, आखरी जो ये 40 वा attempt लेगा, इसमें ये top तक चले जाएगा, slip नहीं होगा, क्योंकि जैसे ही top पहुच रहे हो, आप फिसलना बंद कर दोगे, तो, एक बार में कितना चल रहा था, 6 cm, तो अब ये slip नहीं करेगा, आप इसमें जोड दीजिए, 40 वे attempt में, प्लस 6, तो answer कितना आ जाएगा, 201 meter, x pillar का length, क्या point clear है, x pillar का length हो जाएगा, 201 cm, x point का length, x pillar का length हो जाएगा, height हो जाएगी, 201 cm, अब B की बात करते हैं, देखो, B एक बार में कितना net चल रहा था, 7 cm उपर गया, तो 3 cm फिसल के नीचे आ गया, बतलब इसका net कितना है, इसका net है, 4 cm का, ठीक है, 7-3, 7-3, अब आप बताओ, 39th attempt तक, यह कितना length चल लेगा, 39 into 4 कितना आता है, 39 into 4, 9 4s are 36, 3 गया उपर, 4 3s are 12, 3 जोड़ दो, 156 आ रहा है क्या, yes 156, अब जो इसका 48th attempt होगा, 40th attempt, क्योंकि यह एक बर में 7 cm कूद रहा था, तो यहाँ पर कितना हो जाएगा, 7 add कर दो, 156 प्लस 7, कितना आएगा, Y का height हो गया, 163 cm, ठीक, the height of Y is 163 cm, अब बात करते हैं C की, C spider की क्या कहानी है, 6.5 cm चड़ता है, तो 2 cm फिसल जाता है, तो आप इसका net कितना होगा, इसका net हो जाएगा 4.5 cm, तो मुझे बताना, 39th attempt में, यह कितना distance चल लेगा, 4.5 into 39, 4.5 into 39, 175.5, यह दूरी कितनी हो गई इसकी, 175.5, ठीक, अब अगला जो जम्प होगा, आखरी इसका attempt, ठीक, लास्ट अटेम्ट में यह कितना चल रहा था, हमने देखा, एक बार में यह जाता है, 6.5 cm, तो इसमें add कर दो, 6.5 add कर दीजे, 175.5 में, what is the correct answer, 182 cm, ठीक है, तीनो pillar का हमने length निकाल दिया, अब सवाल कैसा भी frame करेगा, shortest पूछा है, तो Y है, largest पूछता तो X है, moderate level पूछता, बीच में in between, तो Z आ जाता, तो what is the correct answer, 163 cm, option number B, option number B is correct, यह दो question same concept के, वापस फिर से पूछे जा सकते हैं, किस form में पूछेगा, यह तो नहीं बता सकते, पूछ सकता है भई, और questions करें, आगे चलू, मेढग बना दिया आपको, और कभी आपको spider बना देगा, कुछ भी बना देगा, depend on examiner, चलो, एक और question ले लो, यह भी होई, how many pairs, how many pairs, अब यहाँ पर आपको answer नहीं लाना, कितने answers possible हैं, यह बताने, how many pairs of natural numbers, how many pairs of natural numbers are there, such that difference of whose square is 63, options are 3, 4, 5, 2, 3, 4, 5, 2, बताओ तो इसका answer, इस पर आपको timer देता हूं, रुको, timer कहा गया, maximum time is, 1 minute 30 seconds, कितने pairs बनेंगे, कितने सेदिए्टें, आपकों क strat Know Thatилиnaaz, कितने отно करो準, आपकों कर दो, डिरूप है, गपकों कर दो, खो, वहा है, गए है।, बताना सेद्थम्स, जढे, क накamede यहाँं में हों, चाल, इस रीक हैम, आपकों कर के हैं, चाल, चाल, बता है।, टो, इस रीकों, less than 30 seconds remaining almost 30 seconds चलिए सॉल्व करते हैं लिट इस सॉल्व दिस कुश्टिन देखो क्या बोल रहा है हाओ मैनी पेर्स आप नैश्रल नमबर आर देर सच देट इफरेंस ओफ हूज स्क्वाइर सि Lewis करता हूँ लेक्ड रहे नमबर्स आरए कॉमा हुं पताईए है कि इसके लावा और कोई भी इन इन फॉर्मेशन दी गई है कुश्चन में एसकोर माइनस बी स्कॉर इस 63 अब मिर को इसी से सॉल्फ करना जो भी करना यही से करना तो एसकोर माइनस बी स्कॉर को मैं ऐसे लिख सकता हूं अब देखो मैं एंसर नहीं ला रहा है मैं आपको एक्ट्वल नंबर भी फाइंड करके बताऊंगा सबसे पहले इस 63 के ने फैक्टर्स निकालते हैं वाट आर दा फैक्टर्स ओफ 63 जल्दी से बताओ वाट आर दा फैक्टर्स ओफ 63 यह हो जाएगा थ्री स्कॉयर इंटू सेवन हाई अना थ्री स्कॉयर इंटू सेवन और बेटर वे में लिग देता हूं थ्री इंटू थ्री इंटू सेवन हाई अना, अब देखो, इस 63 को मैं कितने तरीके से लिख सकता हूँ इस 63 को मैं लिख सकता हूँ, 3 into 3 को एक नंबर बना दो 9 into 7 लिख सकता हूँ, 63 को इस 63 को मैं लिख सकता हूँ, 9 into 7 इस 63 को मैं लिख सकता हूँ, मान लो ये 3 को as it is रहने दो यह क्या बन जाएगा 21 into 3 एक लिख सकता हूं 9 into 7 एक लिख सकता हूं 21 into 3 और एक और तरीके से लिख सकता हूं इन सब को multiply कर दो 63 into 1 yes no 63 को लिखा 9 into 7 21 into 3 63 into 1 तो कि और बिर पास कोई question नहीं है तो मैं इसी को expand करके देखा कि आर कितने तरीकों से लिख सकते हैं इसको जितने डिफ्रेंट डिफ्रेंट तरीकों से लिखोगे उतना मेरे को solution possible होगा जितने डिफ्रेंट तरीके से मैं लिख पाऊंगा उतना solution possible तीन डिफ्रेंट तरीके से लिखाऊं एंसर इस थ्री एंसर इस थ्री बट मेरा काम यहां पर खतम नहीं हुए हम exact number find करेंगे बट UPSC exam में आपको इतना ही करना था बट अब हम लोग इसको solve करते हैं एक एक case लेते है case 1 case 1 क्या बोल रहा है a plus b into a minus b is equals to 9 into 7 अब यहां से आप बताओ a plus b की वैल्यू कितनी होनी चाहिए a plus b की वैल्यू अम्रेश आपका प्लीज जूम आउट जूम क्या लोग जूम इन लग रहा है आपर बहुत ज्यादा क्या बोट देखने में कोई प्रॉब्लम है अम्रेश आपका डाउट में समझी नहीं पा रहा है देखो यह बड़ा नंबर a plus b होगा और छोटा नंबर a minus b होगा तो यह क्या बन जाएगा a plus b is equals to 9 और a minus b is equals to 7 क्या इसको solve करके a और b की value बता सकते हूँ क्या इसको solve करके a और b की value बता सकते हैं दोनों को add कर दो b और b cancel 2a is equals to 16 तो 1 आ गया 8 और जब यहां पर आप a को 8 पुट करोगे तो 8 plus b is equals to 9 तो b आ गया 1 पहला pair मुझे मिल गया 8,1 पहला pair मुझे मिल गया 8,1 जब मैंने इस multiplication को 9 into 7 के बराबर लिखा इसको मैं 9 into 7 के बराबर जब लिख दूँगा तो अब दूसरा case क्या होगा a plus b into a minus b is equals to 21 into 3 यह था second case तो यहां पर क्या निकल के आ रहा है a plus b is equal to 21 and a minus b is equals to 3 ठीक a minus b is equals to 3 क्या इसको solve करके a और b की value लिख सकते हो कितना आएगा बताओ इसको solve करने पर दोनों को add कर दो 2a is equals to 24 a की value आ गई 12 यहां पर substitute करोगे तो b की value आ गई 9 तो एक और pair मुझे मिल गया 12,9 का इन दोनों का square करके minus करो you will always get 63 एक pair यह मिल गया अगर case 3 की बात करो case 3 क्या होगा a plus b a minus b is equals to 63 into 1 is equals to 63 into 1 बता सकते हो a और b की value a plus b आ गया 63 a minus b आ गया 1 add कर दो 2a is equals to 64 a is equals to 32 32 और b कितना आ जाएगा 31 एक और पेर यह मिल गया एक और पेर मुझे मिल गया 32,31 तो मैंने क्या किया देखो may be possibility UPSC actual number पूछ ले number of solutions तीन होंगे यह मुझे दिख रहा है मैंने exact numbers भी find कर लिए exact pair find कर लिया अब यह जो तीनों pair है they will satisfy this condition पहला क्या था आपका 8 square minus 1 square यह 63 ही आएगा दूसरा number क्या था 12 square minus 9 square solve करके देखना 63 ही आएगा 32 square minus 31 square solve करके देखना 63 ही आएगा therefore answer is 3 ऐसे questions फिर पूछे जा सकते है इस 63 को बदल के कुछ और लिख देगा इस 63 को बदल के कुछ और लिख देगा समझे यहां से मैंने शुरू किया कितने तरीके से multiplication को अलग किया जा सकता है कितने possible combinations बन सकते है right hand side में ठीक है कुछ तो बोलो how much a ball will take jump अच्छा वो jump वाला question वो question अभी है नहीं में बस करा दूँगा next class में देखो more question homework में एक दे रहे ता हूँ आप try कर ले ना सेम कोश्चर है अगर मैं 63 को हटा कर 72 कर दूँ देखो में को पता नहीं answer क्या आएगा मैं बस randomly ले रहा हूँ number अगर 63 को अटा के 72 करें तो क्या आएगा अगर 63 को अटा के 72 करेंगे तो बताओ तो कितने solutions possible होंगे a square minus b square अगर 72 है exact solution नहीं चाहिए मेरे को मेरे को चाहिए कि कितने number of solutions possible होंगे कितने solutions possible होंगे वही 72 को factorize करके देखते हैं क्या क्या बन सकता है 72 is nothing बट 2 cube into 3 square बहुत जादा आ जाएंगे 2 cube into 3 square है ना तो 2 into 2 into 2 into 3 into 3 बहुत बड़ा number आएगा बताओ कितने solutions possible है कितने pairs possible है कितने pairs possible है जैसे यहां पर किये थे वैसे ही solve करना है कहां गया हम है पांच छे चार थ्री 3 square into 8 यह है आपका homework ट्राइब प्यर्स decide करो A B की value मिल जाएगे देखो एक pair क्या बन सकता है एक pair simple बन जाएगा जब मैं इस 2 को अलग कर लेता हूं बाकी सब को multiply कर देता हूं 3 3s are 9 9 4s are 36 तो यह हो जाएगा 36 into 2 एक case यह बन जाएगा दूसरा case ले लेता हूं simple आपका 2 2s are 4 और यहां पर आ जाएगा 3 3s are 9 2s are 18 means 18 into 4 और क्या case बन सकता है एक बन सकता है आपका simple 9 into 8 का और 1 3 को छोड़ देते हैं आपका और क्या बन जाएगा एक 3 2 multiply कर दो 3 2s are 6 2 2s are 4 4 3s are 12 12 into 6 इस तरीके से आपको check करना है कितने multiplication possible होंगे ठीक एक तो आखरी में आपका यह बने गई 72 into 1 इसमें तो कोई problem नहीं है 72 into 1 एक दो तीन चार पांच तुमेर को दिख रहे है क्या और possible है कोई केस 2 2s are 4 3s are 12 हो चुका है 3 2s are 6 है 3 3s are 9 2s are 18 ले चुका हूं मैं 36 ले चुका हूं I think 5 ही केस बनेंगे इसमें यह ना I think 5 ही केस बनेंगे एक और केस बच रहा है कौन सा 3 को अगर अलग कर दो 3 2s are 6 2s are 12 2s are 24 येस एक और केस बन रहा है 24 into 3 का एक और केस बच रहा है 24 into 3 का तो ऐसे करके आपको number of cases find करने कि किस तरीके से arrange कर सकते हो अगर 6 केस बन रहे हैं तो 6 pairs are possible 6 pairs are possible तो लॉजिक समझ में आया कि नंबर ऑफ फैक्टर से बहुत ज्यादा निकल जाते हैं इस केस में उसमें आपको दो माइनस करना पड़ेगा आकाश नंबर ऑफ फैक्टर में से इन पावर का मल्टिप्लिकेशन ही दे रहा है 3 into 2 6 इसके पहले वाले में देखोगे तो 2 into 2 यहां से और एक यहां से तो 2 प्लस 1 3 इस तरीके सिखा गया question भी मैंने यहां पर लिख दिया और दीजिए homework दूसरा question imagine करके बना लो कुछ questions को अगर बनाना चाहते हो तो अगर यही difference आपको 81 का दे देता तब क्या आता मेरा answer कि तब एक ही case बनता अगर 81 होता तो 81 होता तो शायद एक ही case बनता दो case बनता मतलब एक 9 इंटू 9 का और एक बनता 81 इंटू 1 का है ना तो लिखाता हूं 72 इंटू 1 यह यह वित पॉसिबिलिटी है यह वित पॉसिबिलिटी है फाइंड करने लिए अगर 81 लिखता तो दो possible solutions आते इस तरीके से आप सवालों को देख सकते हैं 3 इंटू 27 भी हो जाता येस cases बढ़ जाते लोग इसको solve करना home work में क्या लिखे हैं चलो ठीक है आज इतना ही पढ़ाता हूं यह PQR वाला question कल पकल करा दूँगा धजेंद्र ने लिखा है PQ into 3 ऐसा वाल था PQ into 3 is equals to कितना लिखे है आर क्यू क्यू आर क्यू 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 आर डिफरेंट डिजिट्स ठिक यह भी मेंचन है कि PQR जो है दे आर डिफरेंट डिजिट्स और क्या चीज है आर इस नॉट इक्वल टू जीरो और क्या कह रहा है यहां पर आपका लॉजिक फिर से वही लगेगा एक्सपैंशन वाला लॉजिक वाला लॉजिक यह कह रहा है कि PQ इंटू 3 कर लो यह क्या बन जाएगा 10 P प्लस Q multiplied by 3 is equals to R Q Q तो यह कितना आएगा 10 into this करोगे तो यह बन जाएगा 30 into P plus 3 Q is equals to R Q Q है ना अब आपको क्या करना है आपको देखो जीरो into P वही कहानी जीरो into P यह कितना मिलेगा आपको दो answer आया इसका क्या हमने try किया था इस question को क्या हमने इस सवाल को try किया था नहीं किये थे वही यह homework में दिया था कि नहीं दिया था question अच्छा है क्योंकि यह question नहीं दिया हो homework में अरे इसको expand कैसे करोगे देखो यह क्या बन रहा है 30 into P plus 3 Q और यहाँ पर क्या आएगा अगर इसको भी expand करें तो 100 into R plus 11 Q solve नहीं हुआ 30 into P plus 3 Q और को पहले left hand side को expand किया पहले left hand side को expand किया तो कुछ फाइदा नहीं मिला मेरे को तो मैंने right hand side को भी expand कर दिया अब एक काम करते है कुछ shifting हो पाईगी क्या यह 3 अगर इधर चले जाए तो यह कितना बचेगा 30 P is equals to 100 R plus 8 Q यह बन गया काम यह equation सबने find की थी 30 P is equals to 100 R plus 8 Q क्या यह equation तक आपने solve किया था पूरा तमानी solve करूंगा हिंद दूंगा सिर्फ येस अब एक बात बताओ यहां का left hand side का unit digit कितना आएगा what is the unit digit of left hand side what is the unit digit of left hand side यहां पर फिर से लिख देता हूं यह रेको 30 P is equals to 100 Q plus 8 R यह यह ना नहीं 100 R plus 8 Q 100 R plus 8 Q यहां का unit digit जो है यह है 0 इसका भी unit digit because 0 into R करोगे तो 0 हो जाएगा left hand side का 0 है यह वाले term का भी 0 है तो इसका भी unit digit कितना होना पड़ेगा unit digit रखना पड़ेगा 0 अब unit digit 0 कभ होगा जब 8 into Q कितना आए कोई भी नंबर हो बट उसका last digit 0 हो तो what is the value of Q here what is the value of Q कितक सिंपल सा लोजिक है क्यों को कितना रखना पड़ेगा 5 8 into 5 करोगे तभी तो 40 बनेगा last digit 0 क्यों की वैल्यू आ गई 5 यहां से क्योंकि वैल्यू आ गई 5 क्या आगे solve होगा कि मैं solve करूँ अब आप इस equation में values put करके check कर सकते हो 100 r plus 40 क्या यहां पर value put करके check कर सकते हो p और r की वैल्यू क्या होगी yes no यह आपको सोचना पड़ेगा यह आपको सोचना पड़ेगा थोड़ा सा और आसान कर देता हूं p is equals to 100 r plus 40 divided by 30 p is equals to 100 r plus 40 divided by 30 अब देखो question में क्या बोला है सवाल में बोला है p q r are different digits r की value को मैं 0 ले नहीं सकता तो अब मैं यहां पर value लिखना चालू करूंगा what is p it is 100 r plus 40 divided by 30 ऐसे कुछ था 100 r plus 40 divided by 30 देखो यहां पर अगर r को one assume करे जल्दी अगर r को one assume करे तो और क्या p की value possible है अगर मैं r को one लूँ तो p किसमें मिल रहा है decimals में मिल रहा है it is not possible अगर r को 2 लोगे तो कितनी value आ रही है तू लोगे तो 200 plus 40 पी कितना आ रहा है 240 by 30 which is equal to 8 yes it is possible it is possible तो मेरा क्या बन गया question question में पूछा था p plus r divided by q means p कितना है 8 plus r is 2 divided by q कितना आया था हमारा क्यों हमने लिया था 5 ठीक तैनल स्कों ऐसी रख दो इधर ही रख दो हरी जरुत नहीं है जरुत रवी भाई तो 8 plus 2 by 5 कितना आ जाएगा 10 by 5 which is 2 this is the final solution मैं r equal to 2 पे इसलिए रुक गया क्योंकि अगर r को 3 put करता तो p की value आती decimal में गलत हो जाता अगर r को 4 put करता तो भी 440 by 30 decimal आता गलत हो जाता 5 put कर नहीं सकता क्योंकि repetition allow नहीं है q की value पहले से 5 है आप आर को अलग-अलग value put करके चेक कर लेना 6 789 इन सब पर वो वर्क नहीं करेगा तो एक जिसने भी डाउट पूछा था धजेंद्र आया समझ में logic कि कि को अच्छे कुशन से आपको एक्जाम में दो से तीन सवाल मिलने वाले हैं ऐसे एक्जाम में आपको दो से तीन सवाल ऐसे मिलने वाले हैं और आपको यही कोई logic लगाना होगा कि आर यूनिट डिजिट को बराबर कर देता हूं इसमें से मुझे PQR में से कोई एक value पता चल जाए फिर मैं दूसरे को hit and trial रखके तीसरी value find करूँगा मैं दूसरे को hit and trial रखके तीसरे की value find करूँगा बट at least एक value तो मुझे कहीं से पता चल जाए Hello friends, welcome to our session मेरा नाम अंकित तिवारी और हमने जो seaside की series start की है for 2024 उसमें आज हम लोग एक important section cover करेंगे which is known as number system हर साल 15-20 question number system topic से पूछे जाते हैं out of 80 questions में से और अगर आप इस lecture को end to end देखते हैं तो अगर 20 questions आ रहा है तो 15 questions आप easily solve कर सकते हैं by using all the concepts which we are going to discuss in today's video तो चलिए session को start करते है session start करने से पहले एक important information अगर मैं CSAT को 2 months में cover करना चाहता हूँ that is by April end तो you can join our CSAT batch जिसका admission start हुआ है 8th of March से 10 last 10 years का PYQ discussion 1500 plus questions in form of practice sheet 10 mock test basic to advanced level preparation जो formula based questions होते हैं उसको change करके जो logic और concept based questions है वो सारी की सारी चीज़ों को cover की जाएंगी the price for the course is 3999 and the code for maximum discount is 80 life देखो number system में एक important topic pending था उस topic के concept को देख लेंगे उसके बाद फिर से जो हम question solve कर रहे थे ना कल वैसे ही questions को solve किया जाएगा आज के भी session का aim यही है कि different different types के question को cover करना जो previous year में पूछे गए हैं तो चलो fraction का LCM के लिए simplest form लिखना परता है समझा नी शिवा मैं तुम्हारे डाउट fraction का अगर LCM निकालना है तो numerator का LCM और denominator का HCF वही आपके पास method है आप उस question को दो पार्ट में break कर दो कि numerator में जो जो numbers present है उनका LCM निकाल लो और denominator में जो जो number present है उनका HCF उसी तरीके से हम लोग find करते हैं fraction के LCM को तो चली इस्टार्ट करते हैं आज की class को आज हम लोग पहले discussion करेंगे first half में with related to decimals what is decimals 5.5 by 10 को 11 by 5 नहीं लिखा था मैं उसको 11 by 2 लिखा था 5.5 को 11 by 2 लिखे थे fraction में convert करके ठीक decimals क्या होते हैं देखो decimals होते हैं क्या मैं decimals को एक और चीज़ बोल सकता हूं fractions are decimal यह कहीं चीज़ है यह fractions are decimal decimal मतलब 5.8 6.2 7.3 यस और नो simplest form क्या होता है शिवा तो क्या पूश्रों मैं नहीं समझ पा रहा है actual में simplest form क्या होता है what do you mean by simplest form यह मैंने कभी बोला है उस question को solve करने के लिए मैंने simplest form बोला था प्लीज कन्फर्म बाकी students जो मैं 5.5 11 by 2 लिख के solve किया था simplest form मैंने कुछ कहा था नहीं नेवर तो confusion कहा पर आ रहा है अगर आपने यह word कही सुना है तो ignore करो ठीक है एक simple सा तरीका बता है मैंने fraction का LCM और HCF apply करने का उसको बस याद रखो that is sufficient में भी different methods exist करते होंगे पर मुझे क्या करना उससे एक्जाम में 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 तो specify करेगा नहीं क्योंकि conventional पेपर नहीं है इस अब जेक्टिव पेपर तो आप रफ में किसी भी है तो method गलत है कि देखो टॉपिक को end करते हैं इस डिस्क आर्गुमेंट के साथ कि जो method मैं बताया हूं उसको सीख लो that is more than sufficient चलिए आगे चलते decimals को fraction भी कह सकते decimal आपको पता है 5.8 6.9 इस तरीके से अब देखो decimal को मैं दो part में divide कर रहा हूं पहला होता है finite decimal what do you meant by finite decimal what is the meaning of finite decimal finite decimal का मतलब यह होता है कि यह decimal के बाद कुछ points पे जाके रुक जाएगा point to three two seven point nine one eight six point seven two one के बात समझ में आ रही है finite decimal मतलब कि जो decimals में जो numbers है वो finite है आप उनको count कर सकते हो ठीक these are known as finite decimal एक और decimal का टाइप होता है जिसको कहते है recurring decimal ठीक रेकरिंग डेसिमल में क्या होगा recurring decimal में जो decimal वाली value है वो कभी रुकेगी नहीं point three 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 चल रही है एक पॉइंट three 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 करके बढ़ता जा रहा है या one point four one four two six seven इस तरीके से चल रहा है तो जो finite decimals होते हैं यहां पर decimal value जो है वो टर्मिनेट हो जाती है रुक जाती है जो finite value है वो टर्मिनेट हो जाती है और जो recurring decimals होता है यहां पर जो decimals होते हैं दे आर नॉन terminating ठीक क्लियर है यह चीज कि एक होता है terminating decimal एक होता है non terminating decimal अब जो recurring decimal है इसको और आप दो पार्ट में break कर सकते हो recurring decimal को मैं short form में लिखूंगा rd तो recurring decimal दो पार्ट में break होता है first होता है repeating recurring decimal rrd it is repeating recurring decimal और एक पार्ट होता है non repeating recurring decimal nrrd full form आप लिख ले न repeating recurring decimal it is repeating rd and it is non repeating rd it is non repeating rd repeating recurring decimal का मतलब क्या हुआ one by three जिसकी वैल्यू क्या होती है 0.333 जो decimal के बाद जो value record कर रहा है बार बार वो repeat होता जाएगा for example two point six two five six two six two six two चलो ऐसे लिख दिया यह भी क्या है repeating recurring decimal क्या यह repeating recurring decimal की category में आएगा मुझे बताना जो मैं value लिख रहा हूं 31.25676767 चाहिए repeating recurring decimal के फॉर्म में आएगा अच्छा नॉन रिपीटिंग recurring decimal की अगर मैं बात करूं तो यहां पर क्या होता है जो पार रिपीट देखो six seven six seven six seven repeat हो रहा है ना six seven six seven six seven repeat हो रहा है ना तो यह आपका repeating वाले ही पार्ट में कहलाता है अब नॉन repeating recurring decimal का मतलब क्या होगा इसका मतलब होता है थ्री पॉइंट वन four seven a nine eight two यह भी रेकर कर रहा है टर्मिनेट नहीं होगा बट decimal के बाद जो value है वो repeat नहीं हो रही कभी भी थिक तो दीज आरडाड एक्शाम्पल्स ओफ नॉनर क्रींग को ऐसीञीं क्लासिफिकेशन क्लीर हुआ वह क्लासिफिकेशन क्लीर हुआ था है Noii कि dacimal repeating recurring asi दाशिमल और नॉन क्लासिबी केशन क्लीयर हुआ क्लिया मिव Summit से देखना जो finite decimals होते हैं इनको मैं numbering कर रहा हूं category one category two और category three तीक यह तीन category में मैं इसको वो कर रहा हूं classify कर रहा हूं इसमें जो category one है and category two ठीक है category one और category two क्या होते हैं finite decimal और category two क्या था repeating recurring decimal ठीक यह जो दोनों होते हैं इन दोनों को मैं classify करता हूं as rational numbers ठीक और हमारा जो third category है what is third category non repeating recurring decimal यह कहलाता है irrational number यादे मैं जब आपको rational number बताया था तब मैंने irrational number नहीं समझाया था आपको do we remember कि जब rational number हम पढ़े थे तब मैंने irrational के वारे में नहीं बताया था क्योंकि irrational number किसको बोलते हैं जो non repeating sorry non repeating कहा लिख रहा हूं मैं रोंग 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 रिपीटिंग नॉन रेकरींग ठीक इडिज रिपीटिंग नॉन रेकरिंग डेसिमर नमबर तो यह जो category होती है जहां पर वाल्यू रिपीट तो हो रही है एक मिनुट भाई रेकरिंग होगा इससे स्कृरेक्ट सॉरी इस सर्गारौंड में नॉइज आ रहा है क्या बैग्राउंड में नॉइज आ रहा है कि जल्दी बताओ और अध्यष्यटिबल है या नहीं मतलब आवास तो आ री ला कोई पता है है क्या हूआ उसके साथ हम पढ़ सकते है कि नहीं पढ़ सकते है लूम अगर प्रॉब्लम ज़्यादा होगी तो फिर मैं ऑप्रेशन टीम से किसी को बोलूँगा वो उनको शांत कराएंगे हमारा पांच मिनिट जाएगा आज़ा ठीक है रुख जो मैं एक बर बोल देता हूं फिर हम कंटिन्यू करते हैं कि जिस्ट गिव मी अ मिनिट चलो कंटिन्यू करते हैं वह अपने बंद हो जाएगा थोड़ दिर में यह बात समझ में आ गई जो मेरे तो हमें हैंगे فयारीट के डेसिमल है और जो रेपीटिंग रेकरिंग डेसिमल है वह कहल लाते है रैशनल नमब्र और जो नोन रिपीटिंग रेकरिंग डेसिमल है जो और्दू मतलब रैशनल प्लस एराशनल यह जो केटेगरी होती है यह मिल के कहलाती है रियल नंबर तो इन दोनों को जब आप जोड़ हो गे तो यह कहलाता है रियल नंबर यह आपको समझ में आया क्लासिफिकेशन कि रियल नंबर is nothing it is rational plus irrational rational नंबर क्या होता है जो finite डेसिमल हो और जो रिपीटिंग रेकरिंग डेसिमल हो और इर्रैशनल नंबर वो होते हैं जो नॉन रिपीटिंग रेकरिंग डेसिमल होते हैं अगर मैं एक्जामपल लिखो तो रूट टू इस एन इर्रैशनल नंबर रूट थ्री इस एन इर्रैशनल नंबर पाई इस एन इ से convert करना बहुत आसान होता है इसमें आपको कुछ चीज सि सिखानी नहीं है और लूं रिपीटिंग नंबर्स में कैसे convert किया जाता है इसको कैसे कणवर्ट किया जाता है को यह से टेनल नंबर है रिपीटिंग ऑद धा रिपीटिंग को कहते हैं इसको नहीं कहेंगे रूट टूरूट तील पाई को यह दो गया अब चलो सबसे पहला चुड़ा सट एक चैस ले-लते हैं finite decimal का एक बात बताओ 0.324 इसको मैं rational number में कैसे convert करूंगा इसको मैं कैसे convert करूंगा rational numbers में अगर मुझे convert करना हुआ तो एक आपको finite सा decimal दे दिया है सिंपल 324 बाइ एक दो तीन थाउजन आप सिंप्लिफाई कर लोगे आपको पी बाइ क्यू का फॉर्म मिल जाएगा जैसे ही पी बाइ क्यू का फॉर्म मिला इट इस rational number सिंप्लिफाई करना है करो नहीं करना है मत करो क्यूंकि यह यह एक rational number है याद है definition पी बाइ क्यू का फॉर्म हो जिसमें क्यू जो है वो जीरो ना हो ठीक इस पी बाइ क्यू फॉर्म एंड क्यू इस नॉट इकोल टू जिरो तो finite decimal में हमको कोई प्रॉब्लम आएगा अगर 3.256 लिखा होता तो मैं इसको लिख देता थ्री टू फाइब सिक्स बाइट थाउजंड ठीक कोई भी फाइनाइट डेसिमल का कोश्चन होगा तो मैं इसको इस तरीके से रिप्रेजेंट कर दूँगा हाना हाँ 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 यस देखो डिबेट आती है यहां पर कहां पर डिबेट आएगी डिबेट आएगी रिपीटिंग रेकरिंग डेसिमल अब देखिए जो रिपीटिंग रेकरिंग डेसिमल होता है हाँ पर कुछ कुछ केसे बनते हैं फॉर एक नंबर हुआ जीरो पॉइंट थी थी चल रहा है एंड तक के एक नंबर हो गया फाइव पॉइंट सिक्स टूच्स तूच्स टू चल रहा है सेवेंटी वन पॉइंट एट नाइन वन फोर वन फोर इस तरीके से चल रहा है यहां पर डेसिमल के बाद कौन सा डिजिट रिपीट हो रहा है इसेрал का तक यहां पर डेसिमल के बाद कौन से डिजिट रिपीत हो रहा है बताओ तो है तो मैं इसको ऐसे लिखोंगा कि नोटेशन समझ में आएगा roughly झालड 3 बार 0.3 बार का मतलब यह होता है कि यह 3 जो है यह repeat होता जाएगा यह 3 जो है वह repeat होता रहेगा यहां पर क्या चीज repeat हो रही है 5.6262 तो यह बन जाएगा 62 बार ठीक 5.62 बार यहां पर क्या हो रहा है देखुर डेसिमल के बाद नंबर तो है 891414 बट रिपीट क्या हो रहा है सिर्फ और सिर्फ वन फोर सॉरी इडिस 71.8914 अब मैं बार किस पर लगाऊंगा मैं बार लगाऊंगा वन फोर के उपर में क्योंकि repeat हो रहा है तो यह दोनों सेम केस में आता है कि डेसिमल के बाद जो भी डिजिट से वो repeat हो रहे है यह अलग case बनता है जहां पर कुछ वैल्यूज रिपीट हो रहे हैं कुछ नहीं हो रहे हैं तो इसको मैं सेकेंड केस में सॉल्फ करूंगा पहले हम इस टाइप के कुश्चन को अटेम्ट करते हैं एक बार यूपेसी ने पूछा था यह आपके स्टेट पीजिस वगएरह में भी पूछ लेता है एक शॉट ट 0.333 याइस को ऐसे लिक्ता हूं देखो सपोज मुझे ये चार कुश्चन मिले हैं मुझे इसको कनवर्ट करना है रैशनल नंबर में तो मैं इसको बार नोटेशन में लिख सकता हूं 0.3 बार ठीक इसको कैसे लिख सकते हैं 0.67 बार 985 985 मीन्स 0.985 बार ठीक इसको कैसे लिख सकते हैं 7.63 बार अब देखना इसको अगर मैं फ्रैक्शन में कनवर्ट करूं रैशनल नंबर में तो मैं डैरेक्ट इसको लिखूंगा 3 बाई 9 आया समझ में 0.3 को मैंने लिख दिया 0.3 बार को मैंने लिख दिया 3 बाई 9 0.67 बार को मैंने क्या लिखा 67 बाई 99 0.985 बार को क्या लिखोगे 985 बाई 999 जल्दी बताओ जो मैंने लिखा हो समझ में आया क्या चीज मैंने लिखी है हूं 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 था ही कहां जो कहीं चले जाएगा किसका राउट था वन कहां गया वन तो था ही नहीं खुशी कहां दिख रहा तुमको वन ध्यान से देखो जब भी आप इसको इस फॉर्म में एक्सप्रेस करते हैं याद रखना यह जो 9 क्या रिप्रेजेंट करता है नंबर ओफ डिजिट्स रिपीटिंग इस कोश्चन में सिर्फ और सिर्फ थ्री रिपीट हो रहा था ठीक इसे लिए मैंने एक बार 9 लिख दिया सिंगल डिजिट Worthy जो रिपीट हो रहा है इसमें 6 और 7 दो डिजिट्स रिपीट हो रहे हैं इसे लिए डबल 9 लिख दिया यहां पर 3 डिजिटτο 9 8 5 repeat हो रहा है नाय भी रिपीट हो रहा है 8 भी 5 भी बार कितने डिजिट्स की उपर में टीन डिजिट के उपर इसलिए 3 बार 9 तो जितने डिजिट्स repeat हो रहे होंगो फिक जितने डिजिट्स repeat हो रहे होंगے उतने डिजिट्स उतने बार 9 आप denominator में लिख देना this point us is this point clear कि जीतने डिजिट्स repeat बार 9 लिग देना और जो वाल्यू रिपीट होने वाली है थ्री वो चले जाएगा नियूमरेटर में यहां पर 0.67 तो यह आ गया नियूमरेटर में 0.985 तो यह 985 आ गया नियूमरेटर में तीक क्लियर है एक करके आओंगा ना आदेश अब क्या डाउट पूछ रहोगी सब्सक्राइब बोला ना पहले हम पहला के सीखेंगे फिर दूसरा के सीखेंगे हमने मैंने कहा था ना कि पहले हम फर्स्ट के सीखेंगे फिर हम सेकेंड के सीखेंगे कि पहले सेकेंड केस ही सिखा दूसीदा फिर वही बात आधे लोग आप लोग थोड़ा कभी-कभी अजीव सभी है करते हो आखरी का एंसर क्या होगा अरे पहले यह तीन समझे की नहीं समझे यह तो बताओ यह कोशन मैंने लिखा है तो मैं सॉल्फ करवाऊंगा ना अगर मुझे नहीं सॉल्फ करवाना होता तो मैं यह कोशन एक्सप्रेसी नहीं करता आपके सामने क्या यह तीन समझ में आया है पॉइंट फ्री को डिवाइड नहीं कर रहा है थ्री को अच्छा सेवन पॉइंट सिक्स्ट्री बार को कैसे लिखोगे देखो इन इन तीनों कोशन और इसमें डिफ्रेंस क्या है यहां पर इंटीजर वाला पार्ट जीरो था यहां पर सेवन ह है यहां पर इंटीजर वाला पार्ट जीरो था यह पर सेवन है अगर ये मैं आपको बोलता पॉइंट शिक्स री बार इसको फ्रैक्शन में कंवर्ट करनाहीज और ने तो आप कर देते अगर 0.63 बार को रैशनल में convert करना होता तो आप कर लेते इस प्रोसेस से क्या answer आता 63 बाइंटी नाइन गुड ये बन जाता 63 बाइंटी नाइन तो इस question को आप क्या करना लोग इसके लिए अलग से formula सिखाते हैं नो नीड आप 7.63 बार को लिख ले ना 7 प्लस 0.63 बार 7 तो खुदी एक rational number है तो as it is रहेगा 0.63 बार का क्या हो जाएगा ये बन जाएगा 7 प्लस 63 बाइंटी नाइन इसको आगे simplify करके solve कर लोगे तो you will get the answer तो जब भी आपको integer part दिया है इसको 7 प्लस something लिख लेना इसको आप 7 प्लस something लिखकर solve कर लेना कि ठीक है नहीं कुछ लोगों का डाउट तसर 999 क्यों आ रहे है डिनॉमिनेटर में क्या जानना चाहते हो फिर में कुझे कोई rocket science नहीं है अब solve करेंगे question को आपको answer में 9 मिल जाएगा कि डिराइव इट चलिए देख लो पॉइंट 333333 ठीक यह मेरा ओरिजनल नंबर था ठीक इस ओरिजनल नंबर को मैं ले लेता हूं एक्स तीक इसको मैं ले लेता हूं एक्स अब इस नंबर को मैं 10 से मल्टिप्लाई कर देता हूं मुझे बताना तो टेंस से मल्टिप्लाई करोगे तो क्या बनेगा यह नंबर जब आप 10 से मल्टिप्लाई करोगे तो क्या बनेगा यह नंबर यह बन जाएगा थ्री पॉइ 10x इस तरफ में है ना अब क्या करना है देखो यह 10x और यह एकस की वैल्यू इन दोनों को सब्ट्राक्ट कर दो इन दोनों को subtract कर दो minus करोगे तो क्या बचेगा कोई decimal वाली value cancel out हो जाएगी सिर्फ 3 बचेगा यहाँ पर और यहाँ पर क्या बचेगा 10x minus x 9x तो जो मैंने originally value ली थी 0.3333 जिसकी value x थी वो x की value कितनी आ जाएगी 3 by 9 उस x की value कितनी आएगी 3 by 9 समझे आपको इतना अच्छा method सिखा है कि डारेक्ट लिक दो 3 by 9 इतना क्यों solve करोगे और जानना है यह लोग दूसरा कोशन क्या था 0.67 बार था ना इसको मैं ले लेता हूँ 0.676767 इनको मैंने ले लिया x के बराबर अब इस x को मुल्टिप्लाई करो 100 से क्योंकि दो डो डिजिट्स रिपीट और इस ले हंड्रेट से मुल्टिप्लाई करोगे तक आएगा 67.67676767 इस इक्वल टू 100 X जब दोनों एक्वेशन को माइनस करोगे तो लेफ्ट हैंड साइड में बचता है सिर्फ 67 और यहां पर बचता है 100 माइनस X विच इस नटिंग बट 99 X तो एक्स की वैल्यू कितनी आ गई 67 बाइ 99 अगर तीन डिजिट रिपीट होते हैं तो थाउजेंट से मल्टिप्लाई करके सॉल्फ करता एक छोटा सा ट्रिक ठाट आरेक लिखने के लिए क्योंकि इस पर कोई कंसेप्च्वल कोश्चन बनते नहीं है स्टेट फॉरवड होते हैं इसलिए मैंने मेठेट स्किप कर दिया अगर आप लॉंग मेठेट जानना चाहते हैं तो मैं आगे से जो छोटे-छोटे ट्रिक से उनको स्किप करके लॉंग मेठेट पर ही आ जाऊंगा है बताओ क्या चाहते हो आखरी वाला दीपक प्रूफ करने क्या जरूत है क्या इसको सॉल्फ करना है सेवन प्लस पॉइंट सिक्स्ट्री बार को लिख दो सेवन प्लस पॉइंट सिक्स्ट्री बार इसको आप मल्टिप्लाई कर लेना एक्समान के 10s 100 से तो यह 63 by 99 बन जायागा इसको add कर देना थीक बन जाएंगे अब यह questions अब चलो next case में चलते हैं अगर यह सवाल बन जा रहे हैं तो let's move to the next case next case में आपको question कैसा देगा? question देगा 0.679999 और 0.182 अब देखो इनको मैं कैसे change करूँगा अब मेरे को इस तरीके से जो है सवाल दिया हुआ है यहाँ पर problem क्या और यह सबसे पहले question को bar notation में लिखना बार notation में लिखने का मतलब क्या हो रहा है यह बनेगा 0.67 ऐसा आ जाएगा sorry 9 रिपीट हो रहा है ना दो बार क्यों लिखा मैंने एक ही बार लिखेंगे 9 बार second time में answer क्या आएगा 0.182 बार तो कि 8282 रिपीट हो रहा है तीसरे केस में क्या रिपीट हो रहा है बई? 0.6723 बार और आखरी केस को कैसे लिखोगे 10.0741 बार ठीक इस तरीके से मैंने लिख दिया इसको अब इसमें आप answer कैसे लिखोगे यह देखो इसका answer कैसे आएगा? Anyone? सबसे पहले decimal के बाद जितने भी numbers हैं उनको लिख लीजे इसमें से आप minus कर दो non repeating part को divided by जितने numbers repeat हो रहे हैं उसके लिए आपको 9 लिखना पड़ता है यहाँ पर एक ही number है जो repeat हो रहा है तो 9 आ गया और जितने numbers नहीं repeat हो रहे है उनके लिए आ जाता है 0 यहाँ पर दो numbers हैं जो repeat नहीं हो रहे थे 6 and 7 therefore this is the final answer therefore this is the final answer numerator आप समझ गये हो denominator में मैं लिख देता हूँ यह 9 क्यों आया number of digits repeating और यह 00 कहां से आया number of digits non repeating ठीक है यह माइनस करो कि तो मिल जाएगा आपको कितना 612 by 900 उसको आगे आप और further divide कर सकते हो क्योंकि दोनों तरफ even number है तो एंड मेंसर आएगा वो आप डिवाइड करके फाइंड कर लेना कि इस दिस लॉजिक क्लियर इस दिस लॉजिक क्लियर यह वाला नंबर के फिर से लिखते हैं देखो 0.182 बार इसको मैं कैसे लिखूंगा इसको मैं लिखूंगा नियूमरेटर में पहले पूरे नंबर्स लिख लो 182 माइनस करो किस से नॉन रिपीटिंग पार्ट से मतलब माइनस 1 divided by कितने नंबर से जो रिपीट हो रहे हैं दो नंबर से रिपीट हो रहे हैं इसे लिए आज आएगा डबल 9 दो बार 9 आएगा कितने नंबर है जो नहीं रिपीट हो रहे हैं वन सिर्फ एक सिंगल नंबर है जो रिपीट नहीं हो रहा देयरफोर एक ही 0 यह आगे आपका एंसर ठीक 181 बा 9 90 इसको फर्दर सिंप्लिफाई कर लेना तुम लोग इसको तुम लोग फर्दर सिंप्लिफाई कर लेना अगर एक और केस लें कौन सा कुश्चन था 0.6723 बार .6723 bar इसको कैसे simplify करोगे सबसे पहले पूरे numbers को लिख दो 6723 minus जो आपका repeating part था उसको हटा कर कितने numbers बच रहे है 672 whole divided by कितना number repeat हो रहा है सिर्फ 3 repeat हो रहा है एक ही number 9 और कितने numbers नहीं repeat हो रहे है 6723 numbers repeat नहीं हो रहे है therefore 1,2,3 एंसर यह नहीं calculate करके simplify कर ले न वो मैं आपको नहीं बता रहा calculate करके सिंप्लिफाई कर लीजेगा ठीक एक आखरी question है कर लेते हैं friend करेंगे इस topic को क्या था सवाल 10.0741 देखो 10.0741 बार यह question था हमारा इसको मैंने बताया था जब भी integer present है आप क्या करोगे इसको parts में break कर लो 10 प्लस 0.0741 बार थीक कई किताबों में अलग अलग ट्रीक बताता है बट उतना याद नहीं रखना इसको fraction दो पार्ट में break कर लेना इसको find करने का तरीका बता चुका हूं अब देखो 10 तो 10 रहेगा इसको कैसे लिखेंगे पहले पूरा नंबर लिख लो 0741 माइनस किसको माइनस करना है 07 whole divided by कितने नंबर repeat हो रहे है इसर कितने about 99 कितने नंबर नहीं repeat हो रहे हैं रही है हलाकि जेयरो का कोई significance नहीं है लिखने का बड़ तुम confuse ना हो इसलिए मैंने लिख दी है इसको ऐसे actual में यह क्या बनेगा यह बनेगा 10 प्लस 741 में से अगर मैं 7 हटा दूँ तो कितना हो जाएगा यह बचेगा आपका 734 divided by नहीं 734 divided by this thing कैसको आगे solve कर लोगे हुआ है है ना तो को तुम्हें एक कुश्चन देता हूं पी वाई क्यों just give me a minute gisen रहा सवाल here I go the question is the recurring decimal representation 1.272727 is equivalent to options आपको दिये हुए है 13 by 11 14 by 11 C 1 27 by 99 option D 137 by 99 क्या अंसर आएगा इसका find करो answer इस सवाल का नहीं नंदनी calculator maths optional में अलाऊ होता है आपको simplify करना पड़ेगा जल्दी जल्दी अलग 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 एंसर क्यों आ रहा है वह बी और सी यह रखो क्या सॉल्द होगा यह 1.2727 को क्या लिख सकता हूं 1 प्लस 0.27 बार इसको ऐसे लिखा जा सकता है अब 1 प्लस 0.27 बार को क्या लिख सकता हूं 27 बाय 99 क्या यह सिंप्लिफाई होगा यह यह जाएगा नाइन से अगर डिवाइड करो तो 3 हो जाएगा और यहां पर आ जाएगा 11 तो 1 प्लस 3 बाय 11 इडिज नथिंग बट 14 बाय 11 यही तो आ रहा है option नंबर भी 14 बाय 11 126 बाय 99 को अगर आप सिंप्लिफाई करोगे तो 14 बाय 11 ही बनेगा क्लियर कर दो कि यह तरह को यह अखरी पेंडिंग टॉपिक था नंबर सिस्टम का तिक यह मुस्टी जो ब्रॉट क्याटिग्री ऑफ टॉपिक है वो हम लोग पढ़ चुके हैं बट अब हुमारा काम है आज का सेशन और कल के सेशन में जितने मैक्सिमम कोश्चन सॉल्फ कर सकते हैं अलग अलग टाइप के क्या डाउट है सर क्या सी रॉंग होगा मैं सी रॉंग नहीं होगा या लगां डाइनटीन हरत और को麼 इसको अगर बीना सिम्प्लिफाइब कि अटीना में यृट exh écrit ऑ एक्या क्या ready हो different different types के question solve करने के लिए जहाँ पर कोई formula कोई trick नहीं है आपको सिर्फ और सिर्फ common sense आपको apply करना है ठीक चलिए यह रेखो the question is when a certain number is multiplied by seven thick the product entirely comprises of only one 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 what is the smallest such number what is smallest such number options are 1 5 7 1 3 1 5 7 2 3 1 5 7 8 3 और 1 5 8 7 3 बनाओ तो इस सवाल को क्या question समझ में आया कि एक को एक number था जिसको जब मैं seven से multiply करूँ तो मेरे को one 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 के sequence मिल रहे हैं तो वो सबसे छोटा number कौन सा होगा should I solve डी आ रहा है एंसर one five eight seven three क्या question solve करने की जरूरत है do we need to solve this question या आगे चलो one five eight seven three को अप seven से multiply करोगे आपका answer आ जाएगा one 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 मैं सुमित multiply करके देख लो और क्या है चलो एक और सवाल देता हूं इफ एन इसा नंबर विच कंटेन वन जा रूको ऐसे नहीं लिखते हैं उसी लॉजिक पर कोश्चन बना रहा हूं सॉल करूंगा तो दोनों सवाल बन जायागा ठीक है परशान मत होना कि सॉल नहीं किये कर दूंगा सॉल कोई भी कोश्चन पेंडिंग नहीं रखता मैं इफ N is equals to 1 1 1 1 1 return up to 100 times N क्या है? sequence of 1 which is return up to 100 times if N which is this is divided by 7 find the remainder find remainder बता options नहीं है option अपने मंद से कुछ भी लिख लेना cancer आयागा इस question का इस सवाल का जवाब क्या होगा exact value बताओ मुझे कि 111 करके सौ बार लिख रहा हूं और उसको 7 से divide कर रहा हूं then what should be the remainder अगर आपने पहला question बनाया था concept से तो आपको इस question में problem नहीं होगी और अगर आपने option से वहाँ पर answer लाया था तो इस question में फस जाओगे क्योंकि वो जो question था वो UPSC ने पूछा था पहले बट इस टाइप का सवाल last year पूछा गया था 99 के terms में उसको भी solve करवा दूँगा क्या मैं solve करूँ should I solve this question 15873 तो खतम हो गया ना वो question इसका answer बताओ चलिए देखो सबसे पहले यही वाला question लेता हूँ मैं इस question को solve करने का एक तरीका यह होता है कि आप options के थूँ direct solve कर लो आपको जो भी number दिया हुआ है 15713 इसको 7 से multiply कर लो 15783 इसको 7 से multiply कर लीजे 15723 इसको 7 से multiply कर लो और 15873 इसको 7 से multiply कर लो ठीक आपने यही तरीका अपनाया था कि आप इन सब को 7 से multiply करके देख लो तो आपको यहां पर एक 111 का sequence मिल जाएगा बाकी cases में नहीं मिलेगा ठीक क्या यही लॉजिक हमने लगा तो इस question को solve करने के लिए जो की गलत नहीं है इस नोट रॉंग क्या इसी तरीके से किये थे हम लोग solve जब multiply केज़े तो आपको आखरी वाले में ही मिल रहा होगा 111 बाकी में कुछ और value आ रही होगी बट एक बात बताना मुझे exam में आखरी option तक पहुँचने से पहले मुझे शुरू के तीन option चेक करने पढ़ेंगे multiply करके क्या ये method time consuming नहीं होगा क्या ये method time consuming